चलिए, स्टार्ट करते हैं, न्यू चेप्टर है, और चेप्टर का नाम है सर, फाइनल अकाउंट, हमारे एक्जाम में कितने नंबर का आएगा ये, ये फिफ्टीन मार्क्स का कुश्चन आएगा, और सर, इसके अंदर दो तरीके का टॉपिक करेंगे फाइनल अकाउंट पे, एक with जी एस्टी, एक without जी एस्टी, सबसे पहले final account की हम बात करें, तो आपको पता होना चीए, final word से ही इसको final account भी बोलते हैं, financial statement वाला account भी बोलते हैं, तो final account का मतलब क्या है basically आप देखो तो हमारे accounting का जो सबसे end process है final का मतलब क्या होता है last जो accounting का हमारा last process है उस पे जो हमें काम करना होता है वो final account होता है तो अगर accounting का मैं process बताऊं तो आपने जैसे कि सबसे पहले journal सीखा journal के बाद sir आपने क्या सीखा laser laser के बाद आपने सीखा sir trial balance trial balance के बाद आपने सीखा balance sheet that is accounting process यह ना accounts का हमारा process है सबसे पहले हमने journal फिर laser फिर trial balance और फिर balance sheet और balance sheet को बनाने के लिए आपको थोड़ा बहुत 11th class का idea होगा और मैं पहले बता दूँ जो मैं class लूँगा और काफी बच्चे science के भी होते हैं तो मैं यह मान के चलूँगा कि आपको कुछ नहीं आता उसके according हम आगे चलेंगे तो balance sheet बनाने balance sheet हमारा तब तक तक तयार नहीं होता जब तक हमारा profit and loss नहीं बन जाता यानि यह आपस में एक आपस में यह दोनो connected रहते हैं यह चीज़ हमें समझना होगा तो sir यह accounting process है journal फिर laser फिर trial balance और then balance sheet यह चीज़े और यह चीज़े आप किताब का भी पता होना चाहिए आप सभी ने अगर book लिया हो तो book के अंदर ना जो यह book design होता है basically जो आपका syllabus बना Arts का बच्चा भी become लेगा science का बच्चा भी become लेगा and commerce का बच्चा तो बट OVVS है कि become लेता ही लेता है तो अगर Arts का बच्चा गलती से become ले लेगा तो जब तक उसे basic concept नहीं पता होगा तो वह आगे accounts नहीं कर पाएगा science का बच्चा same become ले ले कितना भी पढ़ने में intelligent हो लेकिन जब तक basic नहीं पता है तो नहीं कर पाएगा तो हमारे syllabus में journal भी है किताब में आप जब देखोगे तो आपको journal भी मिलेगा आपके syllabus में leisure भी मिलने वाला है और आपके syllabus में trial balance में मिलने वाला है लेकिन ये exam में नहीं पूछा जाएगा सर जर्नल लेजर और trial balance तो exam में नहीं पूछा जाएगा exam में आएगा आपका सिर्फ और सिर्फ final account that is balance क्योंकि ये वो बच्चों को सीखना जरूरी है जो की बच्चे arts के या science के इसलिए आपकी किताब में या जो आपका DU का syllabus है syllabus भी पढ़ोगे तो वहाँ पर भी दे रखा है framework में journal, leisure, cash book और सारी चीज़ा आपको देखने को वहाँ पर मिलेगा तो same इस किताब में भी मैं अगर बात करूं सर तो लगभग लगभग हमारे 8 चेप्टर 8 नहीं बोलेंगे, हम 7 इतने 7 चेप्टर जो है वो पूरा 11 वी का है 7 चेप्टर जो starting के आपकी किताब में है वो 11 वी का है 7 चेप्टर के बाद जितने भी आपको चेप्टर दिखेंगे इसमें, वो सारा आपका graduation become के अंदर आएगा तो पहले 7 chapter में से सिर्फ theory वाला part आपके exam में आएगा और बागी के chapter में से practical वाला part भी आ सकता है और theory वाला part पढ़ने का तरीका काफी सारे बच्चे क्या करते हैं starting से पढ़ रहे हैं और पता चला उन्होंने सिर्फ 7 chapter ही exam में तयारी करके गए और बागी का छोड़ दिया तो उनको दिक्कत हो जाएगी बागी में से कुछ भी नहीं आने वाला तो इसी तरीके से हमारा जो ये chapter है ना final account आपके किताब में अगर हम देखें मैंने सभी को बोला किताब कौन सा लेना है तो उसी के according चलेंगे final account जो है हमारी इस किताब में और नई बुक लेना है क्योंकि पुरानी बुक में बहुत सारी चीज़े changes आ चुकी है ये हमारा 11 चप्टर नंबर क्या है हमारा 11 तो हर किसी के पास book होना चाहिए book का नाम मैंने पहले ही बता दिया था जी अर्मोंगा तो final account basically क्यों है क्योंकि final stage पे आ गये हैं सर हम जब हम final stage पे आ गये हैं तो final stage पे क्या बन रहा है हमारा balance sheet that is called final account सर इस topic में क्या क्या सीखेंगे इस चप्टर में और क्या सीख लें ताकि हमारा ये clear हो जाए तो हमारा final account की अगर हम बात करें तो final account आने के लिए अगर आपको final account तभी माना जाएगा कि आपको final account आता है जब जब आपको तीन चीजों की knowledge हो जाए सर किस किस की knowledge चाहिए एक आपको trading account की knowledge हो ली चाहिए दूसरा आपको यहाँ पर profit and loss जिसको पी एंडल बोलते हैं शाट फॉर्म में मैं पूरा ही लिख देता हूँ जिसको हम कहेंगे profit and loss profit and loss account और finally last हमें knowledge लेनी पड़ेगी balance sheet balance sheet की सर total देखें ये चीज़े सीखनी होगी मैं ऐसा नहीं के देखिए 11th class में आपने final account करा हुआ है अगर मैं कहूँ के 11th class का extension थोड़ा से और मुझसे आगे लेके चलो तो फाइदा नहीं है क्योंकि हो सकता है पहले कुछ बच्चों ने पढ़ाओ और ये भी possible है पहले कुछ बच्चों ने पढ़ा ही ना हो तो हम सबसे पहले समझेंगे सर ट्रेडिंग अकाउंट फिर समझेंगे P&L account और फिर last में balance sheet आज ही समझ लेंगे हम ये ट्रेडिंग अकाउंट समझने के लिए आपको दो चीजों का knowledge होना बहुत जरुरी है सर आप ट्रेडिंग अकाउंट को समझने के लिए दो चीजों की knowledge चाहिए सर क्या पता होना चाहिए ट्रेडिंग अकाउंट बनाने के लिए सर पहला जो ट्रेडिंग अकाउंट बनाने के लिए होना चाहिए आपको पता होना चाहिए डायरेक्ट एक्सपेंस एक आपको direct expense का पता होना चाहिए trading account सीखने के लिए और साथ के साथ अगर मैं बात करूँ तो direct expense के बाद कुछ हम यहाँ पर basically अगर आप दो तरीके के खर्चे को separate करना सीख गए direct खर्चा जो है direct expense तो इस account को बनाने में help करेगा और indirect expense इस account को बनाने में help करने वाला है पहले हमें समझना होगा what is the direct expense what is the indirect expense trading account से सर बना के फाइदा क्या है trading account जब भी बनाएंगे तो यहाँ से एक result निकलता है और जो result यहाँ से निकलता है उसको बोलते है gross profit या gross profit हो सकता है या फिर और जो ये gross profit या gross loss हुआ न इस gross profit या gross loss को पता है कहाँ transfer कर देंगे profit and loss loss हुआ तब भी जाता है और profit हुआ तब भी जाएगा जैसे ही gross profit, gross loss P&L बना लेगे तो सर P&L से भी हमारा जो result निकलेगा या तो निकलेगा हमारा net profit या निकलेगा हमारा net loss इस net profit या net loss को हम आगे फर्दर लेके जाएंगे और वो लेके जाएंगे हम balance sheet finally balance sheet से क्या answer आएगा सर balance sheet से कोई answer नहीं आता basically यहाँ पर prove हो जाता है कि हमारा assets is equal to liability होना चाहिए या liability is equal to assets आप बोल सकते हो तो finally एक मज़े की बात आपको भी पता ही कि exam में आपको already पता होगा कि इसका answer क्या है क्योंकि अगर assets liability आपका match होता है तो ठीक otherwise आपने कहीं न कहीं error किया है 11th class में जितना पढ़ा था वो सारा तो आएगा ही आएगा उसके अलावा भी इसके अंदर extension उनको तो already पता होगा सर ये तो पहले से करते आए और जो बच्चे नए होंगे जो commerce के नहीं है उनके लिए ये नई बाते हैं तो मैंने जो बता दिया चलिए सर अब हम समझते हैं सर direct expense क्या होता है कुछ एक example लेते हैं बड़े simple सी बात है उस example से लेके चलेंगे अगर मैं example की बात करूँ तो मैं बात करूँ अगर factory की सर मैं बात कर लेता हूँ एक factory की आप ध्यान से सुनिएगा आपको clear हो जाएगा ये हमारा factory है सर factory की बात करें तो factory के अंदर जो काम होता है वो किसी चीज को manufacture करने का होता है manufacture मतलब तयार करने का हलाकि इस account से पहले भी एक account बनता है जो कि हम सीखेंगे थोड़ा सा hint लेंगे जिसे बोलते है manufacturing account जो आपने पहले कभी नहीं देखा है तो हम इसलिए factory से start करते है factory के अंदर क्या होता है कि factory के अंदर कहीं न कहीं से अगर मैं बात करूँ ये factory है तो factory में कहीं न कहीं से समान आता है सर, factory में कहीं न कहीं से समान आएगा अगर हम बात करें तो factory के अंदर आएगा और जैसे ही यहां पे माल तयार होगा माल तयार होने के बाद यहाँ से समान कहीं दूसरी जगह चला जाएगा जिसे हम बोल सकते हैं जहां से माल बिखता है उसको normally अप कुछ भी नाम दे दो या नाम दे दो अप showroom नाम दे दो या office नाम दे दो या retail दुकान दे दो कुछ भी नाम दे दो वहाँ पे जाकर बिकता है यानि माल बनेगा यहाँ पे और बिकेगा दूसरी जगह पे सबसे पहली बात सबसे पहली बात जब यहाँ से हम माल खरीदेंगे जब कभी भी यहाँ से हम माल खरीदेंगे तो जो माल फैक्टरी के अंदर आएगा तो इस जो ट्रक है जिस ट्रक पे माल आ रहा होगा इसको देना होगा सर किराया ठीक है इसको देना होगा किराया सेम जब यहां से यहां से बात करें आपका समान जैसे तयार होगा आपने समान इसके अंदर डाला और आप कहां पहुचा दोगे मान लेते हैं इसको हम आफिस मे ले जाओगे ठीक है ना आप कहां ले जाओगे इसको भी जब ले के जाएगा इसको भी देंगे किराया सर दोनों किराये में डिफरेंस है हिंदी में तो बोलने को एक ही वर्ड होता है कि किराय दिया हमने एक यहाँ पर बोला जा सकता है समान को लाने का किराया और एक समान को पहुंचाने का या भेजने का किराया हो सकता है दोनों तो इस किराय को क्या बोलते हैं सबसे पहले हम वो वर्ड देख लेते हैं जब समान आएगा तो इसको हम बोलेंगे पहली वर्ड एक तो होता है कैरीज जब सिर्फ कैरीज वर्ड का इस्तमाल किया जाए तो हमेशा समझ रहा है कि समान लाने वाला ही क्राया है या फिर आपको बोला जा सकता है carriage inward inward इसलिए क्योंकि factory के अंदर आपके समान in हो रहा है तो जब factory के अंदर in हो रहा है इसलिए क्या नाम रखा गया carriage inward साथ के साथ कुछ इसके synonyms भी use किये जाते हैं सर जैसे freight या फिर cottage ये सभी नाम एक ही है लेकिन सभी के नाम अलग अलग हैं लेकिन सभी का मतलब एक ही है क्या नाम है मतलब है और किराय समान को लाने का अब जो ये समान ले जाने का किराया है सर इसको भी यही बोलना है मैं इसको भी बोलेंगे हम carriage परक ही रहेगा outward सर ये carriage outward इसलिए क्योंकि ये दुकान फैक्टरी से समान निकल गया तो जब फैक्टरी से समान निकल जाता है तो उसको हम बोलते हैं outward तो ये हो गया हमारा carriage outward ये समान को ले जाने का खर्चाए अब कुछ और भी चर्चा कर लेते हैं जैसे आपको पता है अगर नहीं भी पता तो फैक्टरी के अंदर लाइटिंग भी लगी होती है फैक्टरी के अंदर देखोगे तो लाइटिंग लगी होती है और सर फैक्टरी के अंदर अगर मैं बिजली की बात करूं electricity की बात करूँ तो normally factory के अंदर जादा मातरा में electricity इस्तमाल होता है जादा मतलब वहाँ का power जादा चाहिए voltage, high voltage का चाहिए और compared to office के अंदर इतना power consumption नहीं होता तो factory के अंदर हो सकता electricity जो होगा जादा होगा तो electricity को हम बोलेंगे power यानि जहाँ पे जादा voltage का आपका काम आजाता है ना वहाँ पे बिजली के बिल को हम power के नाम से डिनोट कर देते हैं अकाउंट के अंदर जैसे आपके घर के अंदर भी दो socket होते हैं एक जहाँ पे आप प्रेस करते हो या पानी गरम करने के लिए rod वगएरा यूज करते हो उसका switch थोड़ा बड़ा होता है और जहाँ पे आप TV वगएरा mobile charge करते हो उसका socket थोड़ा छोटा होता है अगर जिसमें आप TV चला रहे हो या mobile charge कर रहे हो उसके अंदर अगर प्रेस वगएरा heavy use करोगे ना खराब हो जाएगा आपका switch क्योंकि वो power socket नहीं है तो power socket आप दुकान पे भी जाओगे ना तो बोलो कि आप switch दे दो तो वो पूछेंगे power switch चाहिए या normal तो आप बोलो कि power तो power का मतलब ही एकी word आता है निकल के सर जहाँ पे बिजली ज़्यादा ही तो फैक्टरी में ज़्यादा होगा तो फैक्टरी के अंदर अगर बिजली बिल की बात करें तो वो कौन सी electricity बिल की बात करें तो उसे किस नाम से जाना जाएगा सर power के नाम से सेम फैक्टरी के अंदर कई जगह पे फैक्टरी के अंदर देखा जाए तो power नहीं होता तो महाँ पर generator भी use किया जाता है आप तो घर में नहीं करते generator वगरा use बाकि Delhi के अंदर तो हमेशा light रहते है तो इतनी दिक्कत नहीं है लेकिन गाउं वगरा area में अभी भी generator की जगा पर inverter use होता है generator भी है कई जगा तो generator जब use करते हैं तो generator की tension नहीं है उसके अंदर क्या खर्च होता है डीजल पेट्रोल से नहीं चलता generator generator किससे चलता है डीजल से या कुछ ऐसे भी equipment वो use करते हैं जैसे koila वगरा से वो अपना काम चलाते हैं जैसे माल लेते हैं किसी का काम bakery का है तो bakery का काम है जब बिजली रहेगा तो electricity से काम कर लेते हैं और बिजली नहीं है तो वो koila से भी अपने भटी को जला सकते हैं तो मैं बात कर सकते हूं koila यानि coal तो coal भी हो सकता है अब सर बात करते हैं किराय की यहाँ पे अगर हम बात करें अगर दो चीज़े हैं यहाँ पे यह इंडिया है अगर मैं इंडिया की बात करता हूं तो इंडिया के विदिन सिटी समान है तो बड़ी इजी किराया देके मंगवाए जा सकता है मैं डेली में हूँ और मिर को अगर अगर फटाफट फट फून करूँ और विदिन डे आ जाएगा लेकिन अगर समान मुझे महरास्टरा से मंगवाना है तो मुझे क्या लगेगा टाइम लगेगा और महरास्टरा से दूर चले जाए चाइना से मंगवाना है तो और भी टाइम लगेगा अगर वदीना इंडिया के बॉर्डर से मंगवा लेते हैं तब तो यहाँ दो तरीके के साथ हमोते हैं एक आप बाय बस मंगा सकते हो या बाय बस या ट्रेन ठीक है ने बाय एयर भी हो सकता है लेकिन हम दो बेसिकली करते हैं जब ट्रेन से आता है तो वहां ट्रेन के लिए और पर एक तरीके का टेक्स कह लो या कहलो किराया जो कि हमारा दीया जाता है समान को मंगवाने के लिए लेकिन सर अगर आप इंडिया से बाहर निकल गए तो बाहर निकलने का मतलब आपके उपर बहुत सारे boundaries लगा दिये जाते हैं मैं simple सी बात करूँ iPhone आप सब जिससे ज़्यादा connected हो मैं उसी example की बात करूँगा iPhone की बात करूँ तो iPhone इंडिया के अंदर भले ही आपका एक लाग का बिख रहा है तो difference कितने का आगे 20,000 तो हम ऐसा क्यों न करें कि iPhone बहुत सारा यहाँ पर खरीद के लिया है दुबई से और यहाँ बेचने लग जाए तो government कहता है अगर ऐसा करोगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी government कहता आप जब कभी भी बाहर से कोई समान इंडिया में लेके आओगे कोई भी समान आप बाहर से लेके आते हो इंडिया के अंदर तो ऐसे situation में उपर आले बूँ बीचे फर्स प्रोर के पूछ लो तो ओक्ट्री या टेक्स की किराये की में बात कर रहा था अगर आप इंडिया के बाहर से समान मंगवाते हो तो वहाँ पे एक special text भी देना पड़ता है special text क्या होता है सर special text की हम बात करें तो वहाँ पे हमें देना पड़ता है क्या सर हमें देना पड़ता है वहाँ पे excise और custom duty याद रखना यह वर्ड, excise और custom duty, सर, excise duty या custom duty होते हैं दो तरीके के, अगर excise duty की बात करें, यहाँ से आप जब लाओगे, एक परकार का यह क्या है, सरकार को दोगे text, और उस text को लगाने के बाद भारत के अंदर समान आता है, और वो समान थोड़ा महंगा होके फिर बन ज जाता है, जिसको बोल सकते हैं, custom duty, सर, duty शब्द का मतलब होता है काम करना, लेकिन accounts के अंदर duty का मतलब है, text से, यहाँ पर एक excise duty भी हो सकता है, और एक हो सकता है custom duty, मैंने simple एक लिख दिया क्या, custom duty, अब इसके बाद बात करें, factory के अंदर क्या हो सकता है, सर, factory के अंदर हम right होगा, यहाँ पर power का use नहीं होगा, यहाँ पर electricity, bill का इस्तमाल होने वाला है, यहाँ पर electricity, bill का इस्तमाल होने वाला है, साथ के साथ और क्या हो सकता है, सर, यहाँ पर भी मजदूर काम करेंगे, यहाँ पर मजदूर काम करने वाले हैं, सर, जो यहाँ पर मजदूर काम करे तो वो दो तरीके के हमारे वर्क होते हैं, एक होता है कि हम दिमाग से काम कर रहे हैं, और एक होता है कि हम अपने फिजिकली वर्क कर रहे हैं, जैसे अगर हम बात करते हैं मजदूर की, जैसे कि सिमेंट वगरे आपने देखा होगा लेना ना, तो उनका दिमाग से काम नहीं कर जो कि दिहारी तौड ते दिया जाता है। यहाँ पर जब लोगों को तंखागी घाएगा तो इसको बोला जाएगा कोई हो जाता ही तो जो कि दिमाग से काम करता हुज आपका बोने जिंग वेक्टरी के अंदर भी अगांटेंट होगा है, यानि दोनों होंगे। यहां पर ना दो स्रार्टी के अंदर यह आपका वरक कर रहा है दिमाग से। ऐसे सिचुएसन में, हम यहाँ पर common नाम दे देंगे, San नाम देंगे wages and यानि सर मजदूरी के लिए wages और जो काम अच्छे तरीके से कर रहा है, कम्प्यूटर पर काम कर रहा है, टाई वगएरा लगा के काम कर रहा है, उसके लिए क्या वर्ड आ गया है, salary, तो यहां पर वर्ड क्या आ गया है सर, वेजिस और salary, सेम बात करें, यहां पर भी कुछ न कुछ लोग काम कर रहे होंगे, और ज़्यादा तर office में जो काम करते हैं न, वो ज़्यादा से ज़्यादा क्या होता है, customer relationship बनाना वगएरा होता है, जो customer से बात करते हैं, तो उसों देखोगे, तो वो मेहनत वाला काम कम होता है, तो यहां पर जो दिया जाता है न, इन वरकर को, वो होता है, salary, लेकिन यहां पर भी कुछ मज़दूर तो काम करते हैं, यह सर, loading, unloading का कुछ, तो यहां पर अगर दूसरा काम हो रहा होगा, तो हम बोल देंगे, salary and wages, तो सर, यहां पर देखिए, अगर पहले word लग गया, wages और salary, तो इसका मतलब वो कहां पर खर्चा हो रहा होगा, फैक्टरी में, अगर word आ गया, salary and, तो कहां पर खर्चा हो रहा होगा, office के अंदर खर्चा हो रहा होगा, सर, office में भी और बहुत सारे खर्चे होते हैं, बहुत सारे खर्चे, जैसे मैं बात करूँ, sweeper का, यह journal expense बोल लूँ, आपको basically यह tentative लेना है, कि जितने खर्चे हमारे factory के अंदर होते हैं न, यह सारे खर्चे जो factory के अंदर होगे, that is called direct expense, और सर, direct expense की बात करूँ, तो कहां से related होगा हमेशा, trading से, अब मैं खर्चे की बात करूँगा, जैसे कि मैंने कहा carriage, सिर्फ carriage word का इस्तमाल किया, तो carriage कहां पर हो रहा होगा खर्चा, और factory का खर्चा किस से related है, trading account में, अगर मैं कहूँ, carriage बताओ, कहां जाएगा, दो account आपके सामने, P&L और trading, तो कहां जाएगा ये, trading में, ऐसे मैंने बोला, octree कहां जाएगा आपका, trading में, क्योंकि किस से related है, octree, factory, ऐसे ही मैं बोलू, exercise duty या custom duty कहां जाएगा, trading में, ऐसे ही मैं बोलू, diesel का खर्चा कहां जाएगा, trading में, क्योंकि कहां से related है सारा, अगर मैं बोलू, wages कहां जाएगा, trading, अगर मैं salary और wages कहता हूँ, तो कहां चला जाता है, ये office में, यहां जितने भी खर्चे होंगे न, office में, यानि factory के gate से निकलने के बाद जितने भी खर्चे हैं, वो सारे indirect expense है, indirect expense है, वो सारा, वो सारा कौन सा expense माना जाएगा आपका, indirect expense, मैंन तो trading में जाएगा, अगर मैं electricity की बात करूँ, तो कहां use हो रहा है, office में use होगा, तो इस तरीके से एक तो हमें खर्चे का पता भी होना चाहिए, और एक conceptual mind में भी पता होना चाहिए हमें, कि सर ये खर्चा यहां से related है, तो इसके यहां देंगे, हां जी बताईए, अब rent common प भी हो सकता है, factory क्या हो इसता है, लेकि normally factory को rent पे लिया नहीं जाता, normally, क्योंकि factory पता है किस area में होता है, ऐसे area में होता है, जहां पे दूर दूर तक पूरा खाली होता है, और ऐसा area जहां पे कोई सुभीदा ना हो और खाली हो, वहां की जमीन अकसर क्या होती है, हमें सा, बहुत सस्ती जमीन होती है, तो जब जमीन बहुत सस्ती है, तो ऐसे situation में वो rent पे लेंगे या खुदी खरीद लेंगे, खुदी खरीद लेंगे, तो इसलिए अगर rent बोला जाए, तो आपका हमेशा किसका consider करना है, office का, लेकिन अगर specify कर दे factory rent, तब तो यहीं का माना जाएग ठीक है न, इसके बाद एक मैं बात कर रहा हूं, समान कहां से बिकेगा, बताओ, factory में से बिकेगा या office में से बिकेगा, जब समान बेचते हैं न, तो बेचने को word बोलते है, trading, trading का मतलब basically होता है, वेपार, तो trading, तो जब कभी भी office से समान को बेचा जाएगा, तो एक trading expense भी तो trading expense होगा हमारा कहां का, trading expense होगा हमारा trading account से related, factory का लगता है, लेकिन वो हमेशा कहां का मानना है आपने, office का मानना है, यहां तक समझ में आ रही है बात आपको, same rent का भी मैंने बता दिया, जब rent के आगे कोई clarity ना हो, तो क्या मानोगे आप, office का rent मान के उसको खदम करोगे तो हम account बनाएंगे अभी, laser भी सीखेंगे कि क्या क्या रहेगा, तो हमने सीख लिया direct expense और indirect expense में, क्या difference आपको पता चलिया है यहां पे, direct में क्या difference है और indirect, balance sheet तो हम बाद में देखेंगे, तो पहले यहां तक कोई दिक्कत, कोई परिशानी, दो खर्चे में divide कर दिया, पता हो, चाहें नहीं पता, चलिये सर, आप trading और P&L में एक साथ format बनाऊगा, और साथ के साथ में balance sheet भी बनाऊगा, आप सभी को भी इसी तरीके से बनाना होगा चलिये सबसे उपर लिखेंगे ट्रीदिंग अकांट या हम common लेखे चलेंगे trading and profit and loss नीचे लिखेंगे हम for the year ending date सबसे पहले यहां लिखना है, two opening stock सारी information आपको question में given होगा, कुछ भी find नहीं करना होता नॉर्मली, इसके बाद लिखना है हमें two purchase purchase को inside क्यों लिखा है क्योंकि purchase पर होगा adjustment और adjustment क्या होता है हम देखेंगे, less इसमें से कर देंगे purchase return सर पर्चेज return का एक और नाम है, क्या नाम है purchase return का एक और नाम है return outward purchase return का एक और नाम है return outward इसके बाद हम यहां पर लिखेंगे और भी सारे के सारे, अभी मैं trading बना रहा हूँ तो direct expense यानि wages और क्या हो सकता है, sir wages के अलाबा हो सकता है हमारा आपका हो सकता है freight freight के साथ carriage भी हो सकता है sir और क्या हो सकता है यहां पर पावर और क्या हो सकता है आपका meditating and एक कर दो और भी बहुत सारी चीज़े हो सकती है लिखिन मैं यहां दिखाने गाई बाइ साइड में लिखना है आपने सेल्स और सेल्स पर अड़िस्मिन्ट होगा सर लेस सेल्स रिटन हांजी बोर्ट पर ध्यान दीजिए सेल्स रिटन इसका एक और नाम है रिटन इन वर्ड आप लोग का एक्जाम का न थोड़ा सा डेट सड्यूल हुआ है एक्जाम आपका मार्च में नहीं है इसका ध्यान डखना रिटना मार्च है बाकि जितने भी सब्जेक्ट है हर बच्चों को बोलूँगा जैसे भी तैयारी होती है बहीं कर लो स्टार्ट क्योंकि उनको दियू में फेल होने में उनको कोई मतलब भी नहीं होता बच्चा एक नंबर से भी फेल कर देते हैं ग्रेस पर्मोशन का पर्मोटिंग का कोई चक्कर नहीं होता तो आपका उन्होंने कहा है कि हम फैब हम 20-22 से स्ट करेंगे और हम 10, 12, 15 मार्च हतर खतम कर लेंगे यानि सेक इनकी तैयारी है मार्च में ही स्ट करेंगे इस बात का ध्यान रखना थे हमारे पास बसता है सर्थ सुर्पर दिसमबर में हमारे साथ दिन निकल चुके हैं मैं 10 दिन मान के चलू, तो 20 दिन दिसंबर में और जनवरी, तो हमें स्लेवस थोड़ा सा फास्ट खीचना पड़ेगा, तो उसके according ही मैं लेकर चलूँगा, तो आपकी भी responsibility के ऐसा छोड़ना मत के exam आएगा, तो हम revision कर लेंगे, या exam आएगा, तो तैयारी कर लेंगा, उस time पर कुछ नहीं होगा, revision करने का मौका मिलेगा, तो definitely करेंगे, और ऐसा भी हो सकता है कि revision करने का मुझे मौका ना मिले, उसी के हिसाब से अभी notes वगएरा सब तैयारी करके चलना है आपको, क्योंकि time कम है, syllabus ज़्यादा है, by closing, sir closing stock, अभी पहले chapter हम start कर रहे हैं, अभी starting है, तो अभी ज़्यादा जल्द बाजी नहीं कर रहा है, अभी तीन दिन alternate लूँगा, जैसे ही 15-20 दिन एक बार एक chapter में हम आ जाएंगे, तो शायद मैं सुभे साम की class regular basis पे लगाऊँगा, ताकि आपका syllabus complete है, सुभे साथ बजेगी रहे, अब देखो syllabus खतम करने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा, अरे college देखेंगे वो तब provision चुट्टियां भी पड़ेगी ना आपकी इसमें तो, sir यहाँ पे आप ध्यान दीजिए, यह क्या है हमारा trading account, और trading account के अंदर से जो निकलेगा, हमने क्या देखा सर, trading account से जो result आता है, वो आता है, यहाँ तो gross profit, gross loss, तो अब हमने trading account का format तयार कर लिया है, अगर इस side निकल के आया, तो होगा हमारा gross, और तरिफ gross profit नहीं लिखना, इसके आगे tf लिख रहा हूँ, transfer to profit and loss, क्यानि gross profit को transfer कर दो, और अगर in case इधर निकला, तो उसे बोलेंगे, gross loss और उसे transfer करेंगे, उसे भी पी एंडल में, अगर हमारा निकला gross profit, तो transfer हो जाएगा इधर, by gross profit, अगर निकला gross loss, तो to transfer हो जाएगा, gross loss, यानि आप ध्यान दीजिए, transfer की अगर मैं बात करूँ ना, तो transfer कैसे हो रहा है, ये वाला हिस्सा इधर जा रहा है, और ये वाला हिस्सा इधर आ जाएगा, बड़ी सी बात है, अगर transfer की हम बात करेंगे, ठीक है, अब sir, यहाँ पे सारे खर्चे, basically P&L है, इधर सारे खर्चे लिख रहे हैं, तो अब ये वाला जो हिस्सा था ना, इतना एरिया, ये trading के लिए reserve है, अब इसके नीचे का काम होगा सारा P&L, और आपको पता है P&L में कौन से खर्चे लिखने हैं, बताईए, अब संद्री एक्सपेंस, सर और क्या हो सकता है, इंट्रस्ट, और क्या हो सकता है, इलेक्टरिसिटी बिल, और क्या हो सकता है सर, मैं नोटिंग के राज प्राफ्टर टाइमिंग दूँगा, अभी सिर्फ नोटिंग करिये, इलेक्टरिसिटी बिल के साथ और क्या हो सकता है सर, बेड डेट्स, और क्या हो सकता है सर, डेप्रिशेशन, और क्या हो सकता है सर, वाटर बिल, और हो सकता है हमारा रेंट, और क्या हो सकता है लीगल चार्ज, और क्या हो सकता है सर, रिपेर, और क्या हो सकता है कैरिज आउटवर्ड, और क्या हो सकता है कमीशन, और सर, इस साइट बड़े कम इनकम होते हैं, जैसे कमीशन, जैसे इसकाउंट, जैसे इंटरस्ट, जैसे प्रोविजन, चलिए सर, हम बात करें, इस तरीके से हमारा पी एंडल, देखे, यहाँ पर हमने खर्चा लिखा ट्रेडिंग और नीचे पी एंडल, अगर इधर से आंसर निकलता है, हमारा जो भी आया आंसर, उसे हम बीजेंगे टू, इसे लिखेंगे नेट, और इधर से निकला तो बाई नेट, और सर इस नेट प्रोफिट, नेट लॉस को यहीं ने लिखना, इसे ट्रांसफर करेंगे, तू, यह हमारा पूरा का पूरा है, ट्रेडिंग और पी एंडल का एक फॉर्मेट, इसके बाद लगे हाथ हम बैलेंच शीट का भी देखेंगे, नोटिंग करने के लिए मैं प्रॉपर टाइम दूँँ, अभी चिंता मत परो, सिर्फ आपको एक कॉंसेप्ट को फोकस करना है, चलिए सर, अभी बताएंगे, रुख जाएंगे, डेप्रीशेशन भी मैंने लिखा है, देखूंगे, इस साइड लिखते हैं लाइबिलिटी, और इस साइड एसेट, यहाँ पर बैलेंग शीट, इस एट और डेट आजाएगा, सर यहाँ क्या क्या आने वाला है, इधर सबसे पहले आएगा कैपिटल, और कैपिटल में प्लस हो जाएगा नेट प्रॉफिट, माइनस हो जाएगा नेट लॉस अगर है तो, माइनस हो जाएगा ड्रॉइंग, तो यह कुछ पॉइंट आपको ध्यान रखना है, कि इन चीजों को प्लस करना है, और इन चीजों को माइनस करना है, इसके बाद इस साइड में लाइबलिटी जैसे बैंक लोन, बैंक लोन, जैसे क्रेडिटर, जैसे बिल्स पेबल, जैसे एडवांस इंकम, जैसे आउट्स्टेंडिंग, इस साइड में एससे आजाएगा, जैसे लैंड एंड बिल्डिंग, लैंड एंड बिल्डिंग के साथ साथ देखा जाएगे तो फरनीचर, मसीनरी, कैश, बंक का बंस, बंक का बंस, नि्म्त बंस, तक्डेटर, ब्ड्र, प्रेपद इपेंड, प्रेपेड ऐटर, एक्डे़, और फाइनली ये दोनों साइड हमारा और भी सारी चीज़ें हो सकती है बट मैंने इतना ही लिखा है दोनों हमारा एक्वल आ जाएगा तो ये हमारा है बैलिंशीप से तो एक पर फटा-फट से हलाकि मैं आपका एक टेलीग्राम पे आपको कल वाटसप आ जाएगा और ये जि भी नोट करना है आपको और ये नोट आपको PDF के फॉर्मेट में नेक्स क्लास के अंदर मिल जाएगा जो कि आपके नोट करने है कई बार हाँ टेलीग्राम का लिंक दूँगा एक चैनल बनाऊंगा और वहीं भी मिलेगा ठीक है जिससे कि आपका कई बार मैं कुस्टें करा और साथ के साथ वीडियो भी मिल जाएगी जो कि रिकॉर्डिट पॉर्मेट में भी होगा लाइव सेक्शन में भी होगा जिसे आप जितनी मर्जी बार उतनी बार रिवाइज करके देख सकते हैं जो अच्छे लाइव में है चलिए अब फटा फट से एक बार आप नोटिं अब ठीक है कि यहां से नोट करते जाएए मैं बताते जाएएगा मैं उपर करता जाओंगा जितने बच्चे लाइब में किसी का डाउट है तो बताईए फटा फट आप इसको नोट करिए फटा फट जैसे नोट डन हो जाए मुझे बताईएगा बच्चे पूछें साथ ड्रॉइंग, ड्रॉइंग माइनस होगा किसे? जो कभी ओनर अपने प्रसनल यूज के लिए बिजनस से बिडरॉल करता है उसे कैतने ड्रॉइंग जो माइनस हो जाएगा हमारा capital से बिल्स टेबल बिल्स पेबल हमारा वो आइटम है जो की हम पेमिंट करते हैं क्रेडिटर के तरीके से होता है अब काफी बच्चों को देखो कुछ डेफिनेशन में प्राबलम हो सकती है तो अल्रेडी मैं कंटेंट में वीडियो डाल दूँगा सारे बेसिक डेफिनेशन के ड्राइंग क्या होता है बिल्स पेबल क्या होता है जिन बच्चों को देखना होगा वो चीज़े देख सकते हैं वोइस चेक कर लीजेगा जितने बच्चे लाइव हैं वोइस चेक कर लीजेगा और जितने बच्चे लाइव में चलिए मैं फॉर्मेट बना लेता हूं इतने आप भी फॉर्मेट बना लिजिए फटा-फट से यह कुशन स्रिफ और स्रिफ आपका आपका झाल झाल थोड़ा कंजेस्टर यह हमारा बैलेंच शीट है और यह ट्रेडिंग और यह ट्रेडिंग और प्रॉफिट और लॉस और प्रॉफिट और लॉस आप भी एक फॉर्मिट बना लीजिए साथ के साथ करेंगे सार अब रेजिस्टर जो आपका होता है ना एफ फोर साइस का होता है जर्नली तो रेजिस्टर कैसे यूज करना है मैं बता दूँ अगर मैं रेजिस्टर यूज करने के मान लेते हैं आपका ये रेजिस्टर है तो यूज करने का तरीका भी देख लो आप कि आपको कुश्चन्स जो करने हैं एक्जाम में भी इंफेक्ट इस तरीकी के पेजिस पर करना है एक पर पूरा हमारा प्रॉफिट एन लॉस जाएगा और यह पूरा बैलेंश शीट तो नहीं जाएगा लेकिन हाँ यह पूरा हमारा लगबग लगबग मान के चलो 75% एरिया क यह रखना काफी सारे बच्चे क्या करते हैं तो जो प्रॉब्लम फेस करोगे जैसे मान लो यहां हमने पी इंडल बना लिया और इधर हमने बैलेंश बना लिया तो हमें बार बार पलट पलट के देखना पड़ता है जिससे की गलती के चांसे बढ़ जाते हैं तो आप लिया था सर हमने देखा था सबसे पहले कि डारेक्ट एक्समेंस क्या होता है इंडारेक्ट एक्समेंस क्या होता है जितने भी फैक्टरी में होने वाले खर्चे होते हैं वो सारे के सारे कौन से खर्चे होते हमारे और ओफिस में होने वाले होते हैं इंडारेक्ट एक्समें कदमें लिए इन्धर आफिस अंधरा इससे जबी नहीं दो रौइन अगर स्भॉल एसके अगरद शब्फ एक माम में सिय। हम शरी को इन हो विकों। सब्सक्राइब करींगे हाला कि इस कोद्र कंटन में भी इनन क्वेacements दे रख़ है तो हम दीरे-दे स्कस्स करेंंगे एक्जाममें सर कैलकूलेटर लावड है तो से आप एक्लिवलेटर यह लिगें मेरे पास अभी हैable इनकलिकलेटर नी तो मैं दिखा देता है सिटीजियम और आदत अभी से डालना है। काफी सारे बच्चे पता क्या करते हैं कि अभी से मोबाइल पे जैसे कि सोचना कैल्कुलिटर टो यूज़ ही है। मोबाइल से कर लेते हैं तो मोबाइल पे करने के पाद मोबाइल पे आपका habit हो गया ठीक है जो कि आपके किताब में question number two है जिनके पास book है वो book में देख सकते हैं जिनके पास book नहीं है मैं सामने display भी कर रहा हूं question हलाकि सर क्या कहता है question में question में कहता है कि आपका trial balance दे रखा है और इससे आपको मदद से balance sheet बनाना है थोड़ा मैं इसको बड़ा कर दूँ आपके लिए चलिए मैं पढ़ता जाओंगा समझ में आता जाएगा करने का तरीका क्या होना चाहिए काफि सारे बच्चों का मानना होता है कि हमें काम करते हैं पहले ट्रेडिंग बना लेंगे फिर पीएंडल बनाएंगे और फिर balance sheet format में सब बनाते गए लेकिन पता चला है यहां जगह बचा ही नहीं तो फिर दिक्तत हो जाती अच्छी खासे तो मैं इसके लिए भी आपको बता देता हूं कि क्या करना है format के अंदर format के अंदर देखा जाए तो आप ट्रेडिंग के अंदर दस लाइन से दस से बारा लाइन से उपर का कभी ट्रेडिंग बनी नहीं सकता सर दस लाइन मैक्सिमम बोल दिया मैंने 10 लाइन से उपर का कभी ट्रेडिंग नहीं बन सकता पी एंडल बागी का बैलेंस पूरा लाइन छोड़िये नीचे जितने भी register में तो मैं मान के चल रहा हूं मेरा ट्रेडिंग इतने म और ये हमारा asset है प्रॉपर चीजे लिखनी है आपको exam में आपने अगर इतके नीचे az नहीं लिखा तब भी mark deduct हो जाएंगे तो सबसे पहले हम लिखेंगे capital हमेशा याद रखिएगा जैसे जैसे जो data मिलेगा वैसे वैसे मैं fill करता रहूँगा आप देखते जाईएगा कि क्या क्या चीजे कैसे होना है ठीक है तो सबसे पहले capital में देखें तो 101500 तो capital हमेशा insight लिखिएगा 101500 capital हमेशा insight क्यों sir insight क्यों रखा आपने क्योंकि इसके अंदर profit भी हो सकता है और drawing भी format में करवाया था तो हमेशा insight रखेंगे सर इसके बाद capital के बाद देखते हैं cash in hand cash in hand assets है तो यहाँ पर आगे हमारा cash सर cash in hand देखा जाए तो 6470 इसके बाद आगे देखा जाए तो cash at bank है तो सिर्फ हम bank भी लिखेंगे तब भी चलेगा सर bank का balance है 17190 इसके बाद देखा है opening stock सर ओपनिंग स्टॉक हमारा ट्रेडिंग का पार्ट होता है सबसे पहले यहां लिखेंगे opening stock अगे opening stock सर कितने का है opening stock देख लेते हैं amount opening stock का हमारा 40,000 रूपीज तो सर यह आ गया हमारा 40,000 रूपीज ओपनिंग स्टॉक के बाद देखा जाए तो और क्या है हमारे पास available opening के बाद हमारे पास है furniture account तो furniture कितने का है हमारा सर 66 तो furniture यहां लिखेंगे furniture 66 नीचे कोई adjustment है नहीं मैं adjustment पे तो बाद में ही discussion करूँगा furniture के बाद sundry debtor दे रखा है आप debtor के अंदर दे रखा है आपको अलग अलग नाम तो आपके पास दो option है debtor को लिखने का पहले तो आमने जितने भी debtor देखे कभी नाम देखने को मिलता नहीं था तो आप simply क्या कर सकते हो यहां पे आप debtor का heading डालोगे आप simple क्या कर सकते हो मानलो मैंने यहां लिखा debtor आपके पास option अवेलिबल है सभी debtor को आप एड़ कर दो bracket में और एक ही बार लिखतो टाइम तो है नहीं एक्जाम रेने अलग अलग लिखा है उससे कोई मतलब नहीं अठारा पांसो प्लस चार हजार और सर प्लस 3400 प्लस क्या जाएगा हमारा 3400 चार हजार और इसमें प्लस कर देते हैं 3400 इन सभी को एड़ करके 81 डेटर के आगे लिख सकते हैं बच्चे बोलते हैं सार हमारा ऐसे दूसरा और क्या तरीका है दूसरा आप यहां पर दिखाओ भी मत लिख सकते हो और क्या option available आप सबका जैसे नाम लिख रहता है वैसे लि कर लेंगे वैसे कितने बन रहे हैं आठ और चार बाइस पांसो और तीन पच्चिस नौसो तोटलिंग आप क्रॉस वेरिफाई करते जाएगा कमेंट में लिख दीजिएगा कि आपका लाइव लेक्च्चर बाद में देख सकते हैं बिल्कुल लाइव लेक्चर आप बाद म capital के बीच में चार लाइन कम से कम gap देके चलना है क्यालाइन कि यहां पर प्रॉपिट एड हो सकता है और लॉस लेस हो सकता है विए नहीं होता हमें से ओफिस का होता है तो पी एंडल में चला जाएगा एडविटीजमेंट, एडविटीजमेंट, तो 500 रुपए, मैं थोड़ा शॉट लिख रहा हूँ यहाँ पे, एडविटीजमेंट, सर इसके बाद आगे देखा जाए तो क्या है सर ट्रेड एक्समेंस, ट्रेड एक्समेंस मैंने क्लास के लेकिन ट्रेड होता कहा है, ओफिस में तो कहां डालना है पी एंडल में, तो यहाँ पे डालना है अपने ट्रेड एक्समेंस पी एंडल में, ट्रेड एक्समेंस, कितने रुपए है सर, 100 रुपए का ट्रेड एक्समेंस है, इसके बाद आगे देखा जाए तो सेलरी एंड व दो हजार और एक चीज़ ध्यान रखिएगा कॉलेज के अंदर ना एक चीज़ मेंडेटरी नहीं होता कि तू और बाई लगाएं आपके 11 12 में तो बोला जाता है तू और बाई लगाईए या मत लगाईए लेकिन ऐसा मत करिएगा कि आधे में टू लगाया और आधे में नही लगाया या तो फूरे में लगाईए या तो बिलकुल भी मत लगाईए ध्यान रखना हो बैलेंशीट में तो सुरू सही तू और बाई का कॉंसेप्ट होता नहीं है सर सेलरी के बाद अगर देखा जाए तो क्या है मारा ऑफिस स्टोर क्या होता है एसेट्स होता है मारा ले लेते हैं ऐसेट्र कर बोफिस स्टोर में अड़र जयस्मेंट है नीचे इसलिए मैं इससे अंदर लिखूंगा अब अब अड़िसमेंट क्या होता है काफी बच्चों को पता होगा काफी बच्चों को नहीं पता होगा so that मैं अभी थोड़ी धीरे-धीरे discuss करूँगा उस बात पे sir traveling charge traveling office का खर्चा माना जाएगा two traveling charge sir कितने रुपे का 50 रुपे का आप सभी के पास किताब में भी गए टेलीफोन चार्ज generally sir telephone तो office में भी होता है और factory में भी होता है तो telephone charges कहा लिखे तो जब कुछ ना बोला जाए तो हम office का मानेंगे telephone charge के case में ठीक है तो telephone charge office का मान लेते हैं तो यहाँ आजाएगा two telephone 250 sir इसके बाद telephone charge के बाद rent कहां का होगा बताइए office का होगा तो मैं यहाँ लिख देता हूँ यहाँ भी two लगा देते हैं और two rent क्योंकि space थोड़ा सा कम है two rent कितने का rent है sir पंद्रा सो का पंद्रा सो का रेंट है stationery डेड़ सुरुपे यह भी हमारा यहीं का खर्चा है 150 stationery के बाद sir क्या है हमारा हमारा discount allowed है प्यान रखिएगा कई बार examiner आपके साथ क्या करेगा सिर्फ लिख देगा discount और discount लिखने के बाद यह नहीं बताएगा कि वो discount allowed है या discount receive है नहीं बताएगा examiner तो आपको दिमाग लगाना है अगर debit में है तो वो खर्चे वाला है अगर debit में है तो discount allowed वाला है और credit में है तो discount receive वाला है अगर allowed receive बता दिया तो पता ही चल गिया और नहीं बताया सिर्फ discount लिख दिया उसने तो आपको पता करना पड़ेगा जी debit में लिखा या फिर credit में तो यहाँ पर पहले हमारा discount allowed है 170 डेबिट में तो डिसकाउंट 170 सर डिसकाउंट के बाद आगे जीखा जाए तो discount receive भी है 3000 का तीन अजार का ने discount receive तो income है तो buy side में आ जाएगा discount receive और सिर्फ discount भी रिख देंगे तो चलेगा examiner को पता है कि बच्चे ने अगर credit में लिखा ने तो receive ही होगा चलिए सर इसके बाद दिखा जाए तो और क्या given है हमें बैडिट की बने बैडिट कितने का है अ एक मैं डिस्कांट receive है हमारा डी और 320 मेर यह गलत होगे है ठोड़ा संद तीन 속 यस 00.000 कतने वैं har duas q eat अ the number तो बैड़्ड ज़ार तो यहां लिखने बंदाट 322 कि अभी सिब कि ट cần कर दे tends लुए लुए सर अब इसके बाद ट्रेट क्रीटो इसी तरीके से देखो ट्रेड क्रीटो बहात सारे दे रखेए कौन कौन सेता अ और आपका रहा और आगे मॉडन है तो हम क्रेडिटर को इसके नीचे हम सब को प्लस करके दिखा देते हैं सर क्या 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 प्लस करके दिखाओंगे कौन कौन है कितने कितने बताते जाओं तो शोलह हजार अठाइस हजार और चार हजार और भी है चार हजार के बाद 48 अच्छा इसका टूटल 48 अगया चलिए सर फॉर्टी एट लिख दिया इसके बाद आ जाते हम आगे continue आगे चलते हैं सर यह तीनों हमारा हो गया अब सेल्स की बात करता है अब सेल्स यहां पर जो किया हुआ इसने टोटल सेल्स आपको कहां देखने को मिलेगा सर क्रेडिट में क्रेडिट में कितने का सेल्स है सर 38,900 तो सेल्स हमारा यहां आता है हमेशा सेल्स अंदर लिखिएगा 38,000 क्यों अंदर लिखते हैं क्योंकि 99% चांस है कि आपका पर्चेज रिटन भी होगा और इस कुश्चन में नहीं हुआ तो वह अलग बात है लेकिन आप अंदर लिखिएगा बाद में बाहर कर दे चाहिए आप लिखके डिलाइट एंड से क्रेडिट में डेबिट में लिखता है डिलाइट सेफ एंड कंपनी अब यह तो पता ही नहीं चल रहा है क्या है ना तो कई बार हमारे सामने ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है कि हमें पता ही नहीं चलता सर इसे क्या है और क्या माने सर इसे खर्चा माने इंकम माने एक्स्पेंस तो यहाँ पर लिख देंगे हम डिलाइट कितने रुपए का सोला सो क्या सार इतने सारे पॉइंट हमें सोचने पड़ेंगे नहीं बस एक कोशन यही है बागी सभी कोशन जैसे करोगे ना दो तिन कोशन क्लियर पता चल जा जाएगा तो फाइनल अकाउंट क्या है बस आपको अमाउंट उठाना है और सही जगह पर फ्लेश करना है टोटलिंग सही से करना बस आप क्योंकि आप तो देखो कैलकुलेटर भी अलाओड है ग्यारवे क्लास के अंदर तो मान सकता हूं कि आप लोगो से गल्ती हो जाती दिए लेकिन आप तो कैलकुलेटर है कैलकुलेटर पर ध्यान से टोटलिंग करना और उसके हिसाब से चलना है पर्चेज अकाउंट सर पर्चेज कितने का हमारा 91 तो यहां पर्चेज और पर्चेज भी कहां लिखना है सर अंदर लिखना है 91940 ठीक है इसके बाद देख सेल्स रिटन आगे ना आपका सेल्स रिटन तो सेल्स अब कई बार एक्जामनर चला की क्या करेगा सेल्स रिटन लिखे गाई नहीं सिर्फ लिख देगा आपका रिटन ऐसे लिख दिया उसने रिटन आप बोलोगे सर रिटन में तो क्या है सेल्स एक पर्चेज से बताओ तो ध्यान देना अगर रिटन हुआ डबिड में और यह होगा credit में अगर return credit में है तो पता ही क्या है purchase return और return debit में है तो क्या है इस बात का अपने ध्यान रखना है तो यहां पे देखिए sales return आपको debit में देखने को मिल रहा है 2000 रुपए तो यहां से minus कर देंगे sales return sales return 2000 रुपए और purchase return क्रेडिट में मिलेगा तो यहां से माइनस कर देंगे परचेज रिटन सर कितने का है परचेज रिटन क्रेडिट में 32 रुपए का परचेज रिटन ठीक है ना इसके बाद आगे चलते हैं सर इसके बाद परचेज रिटन के बाद आगया पोस्ट डेटीड चेक अकाउंट क्या सर पूस्ट डेटिट चेक की अगर हम बात करें तो मान लो एक मिस्टर राम है मिस्टर राम है और एक मिस्टर मोहन है राम को ना पेमिंट करना है सर राम को पेमिंट करना है मोहन को और मोहन को जो पेमिंट देना है आज मान लेते हैं, आज तारिक है, no, और इसको payment देना है, मान लेते हैं, 10 तारिक को, 10, 12, 2022 में इसको payment देना है, लेकिन आज रात को ही जो राम है ना, राम जा रहा है, out of Delhi, और यह आने वाले समय में नहीं आप आएगा, 3-4 दिनों तक, इसका payment कब करना है, sir, 10 तारिक को, हम और हम्हें ये मानगे चलते हैं थोड़ी देर के लिए हमारे पास कोई फोन पे नहीं है हमारे पास कोई netbanking नहीं कुछ नहीं भिस चेक के धुथ ही पेमिंट होना अचा धूEG तो सर इसने क्या करता इसको पेमिंट देना है और आज यह नो तारिक को ही इसको जाना है और आएगा यह तीन दिन के बाद देखा जाए तो आएगा तो तीन दिन के बाद तो बारा तारीक हो जाएगा लेकिन मोहन ने बोला भहिया तू मुझे आज पेमेंट देखे जा अगर आज पेमेंट नहीं देगा तो मैं हजार रुपे penalty ले लूँआ तिर से ऐसे situation में राम के पास एक option बसता है कि आज ही बुला ले किसको आज ही बुला लेगा उसको किसको मोहन को मोहन को बुलाएगा अब इसके account में पैसे है चाहिए नहीं है सर मोहन को बुलाएगा और यहां पर इसने नाम लिखा सर मोहन नाम लिख दिया इसने और यहां पर अमाउंट लिख दिया मान लेते हैं एक लाक रुपए अमाउंट लिख दिया और साइन वगेरा सब कर दिया है बस डेट में यह पता है क्या डालेगा 10-12 डाल देगा और यह प्रभाते वाला जो चेक है ना ये चेक किसको उठा के देदेगा बताओ ये देदेगा जाता आगा जो चैक टो दिया है लेखिन पोस्ट देडे नमादी का मतलब शेट बोस्वेट हम Spidered check आप इसके पुइंट आप ढहाए चो इसको कर दो मिली जाएगा इस लिए इसको क्या बोला जाता है पोस्टी टीड चेक हमारा क्या होता है कितने रुपए है इसके बात सब्सक्राइब है कि जुरॉइंग अकब्सक्राइए जाएगा है कि कि किस्ट सो था हैнок 15-20 बशेटा फिरांट बसलिब में कहता है क्लोजिंग इस्टॉक अभी मैं फिलान के लिए क्लोजिंग इसके बाद अज्जस्मेंट स्टार्ट करेंगे हम लोजिंग इस टॉक यहां पर आ जाएगा हमारा वाइशाइड में वाइख क्लोजिंग इस टॉक कितने का है एक लाख रुपए का यह मैंने लिखा एक लाख और एक बैलेंस शीट के एसेट्स में भी आ सब्सक्राइग ने अश्ट यह बैलेंस का मतलब यह बच गया है पहले चेक करो ऑफिस इस्टोर था कितने का 12 रुपएक अब आपका बच गया कितने का है इसका मतलब बाकी का डैक टैकरीशेशन होगा यहां पर आपको पता चलिया सर रुपे स्यट्यय को नियुट। कि यहां तक देखने सो कोई कर दो यहां तक किसा दर ऑष यहां तक किसी कोकूई है एक पर चैट में बता दीजिए वोइस क्लियर नहीं आ रही तो एक पर बताईए का फटा-फट से हैं वोइस तो क्लिए चैट में लिख दीजिए आप हेंड्रेज अभी मैं लास्ट में लूँआ यहां तक किसी को कोई दिक्कत समझ में आ तो मैं अब देखा आपने कि मैंने को कैसे किया मैंने देखा कि मेरा करने का कभी भी इंटेंशन नहीं था पूरे एक ट्रेटा दिया अब इसके बाद आपने दस लाइन छोड़ा हो बच जाएगा अब टोटलिंग करते हैं सर यहां का टोटलिंग क्या एगा हमारा 2000 माइनस कर दो के तो 36,000 तो एक लाग 36,000 यही टोटल सेम इधर लिखना है केल्कुलेटर लाएव आप मेरा केल्कुलेटर एक और लेना पर लेगा मैंनेस करिए क्या रहा है बताईए फटाफट क्या रहा है अरे माइनस करिए जल्दी से अले टी एट एक टी एक टी एक टीएट सेवन पॉट्टी अब इसमें से टोटल में से सबको माइनस करिए जीपी क्या रहा है बहिए जीपी बता दो जो बच्चे लाइब में उनकी भी बताने रिस्पॉन्सलिटी है पूछना है सार जो drawing दिया है वो क्या है drawing हमारे लिए capital को कम करना जाता है ना तो expense है ना तो income है जब कभी भी हम capital में से business में से पैसा निकाल लेते हैं that is drawing है तो drawing इसलिए हमारा capital में से minus हो जाता है क्योंकि business का capital क्या हो रहा है यहां पर कम हो रहा है पताइए इसका total gp क्या है कितने 8000 पटाफ़ टोटलिंग करिए अगली क्लास में calculator लेके आईएगा 8100 और देखिए यह वाला जीपी इदर आ जाएगा इसके बाद यहां निकलेगा नेट प्रॉफिट कुछ बच्चे कह रहे हैं मैं बेजबल नहीं अभी दिखाते हैं टोटल करिए यहां पर मेरे खाल यह वाला ज्यादा है न आट हजार और यहां पर तीन दो पांच दो साथ देखिए लॉस प्रॉफिट क्या रहा है मेरे खाल प्रॉफिट ही आएगा त्रासी चुरासी अस्सी माइनस कर दीजे जल्दी से टू नेट प्रॉफिट मानेस करके बताइए क्या रहा है टू नेट प्रॉफिट अधा अधा हाँ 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 कि कितने हैं साट रुपे ओनली है हां जी साट रुपे यह आ रहा है वैसे साथ रुपे ठीक बता रहे हो सर्माने की कोई दिक्तत नहीं है कि अब यह नेट प्रॉफिट है यहां पर एड हो जाएगा नेट प्रॉफिट तो क्या हो गया अब कुश्चन में कम प्रॉफिट आएगा तो एक्जाम में छोड़के थोड़ी आ जाएगा यहां पर प्लस करते हैं नेट प्रॉफिट 60 अब साथ इसमें से माइनस प्लस करके बताईए capital माइनस प्लस करके बताईए अगली क्लास में सब के पास calculator होगा किस टाइप का है वह मेर पास आज है नहीं तो मैं आपसे इतना बोलता है नहीं के टूटल करिए टूटल करिए नहीं नॉर्मल आप citizen का मिल जाता है आपका 100 रुपे के आसपास का calculator आता है और कोई original original के चक्कर में मत पढ़िए लोकल लीजिए क्योंकि वो गिरते पढ़ते रहते हैं कि क्या है पताइए इसको माइनस करके क्या नाइंटी अब इसको टूटल कर दीजिए अब जो लाइव में बच्चे हैं वो क्या कर रहे हैं आपको भी बताना है कैल्गूलेटर आपने भी लेना है ठीक है टूटलिंग के आ रहे हैं से चेकर के बताईएगा है एक लाइख चेकर यह आंसर अलग आ रहे हैं से मैं बुक में देखने हैं ठीक है किसी को डाउट डाउट है तो बताईए समझ बहा रहे हैं यह अभी तक सवाल क्या था बेसिक आपको एक पॉर्मेट बताया गया और थोड़ी से ग्यारवी क्लास के याद जो थी पुरानी हो चुकी थी उसको थोड़ा सा बस रिमाइंड किया गया अब हम इसके बा करेंगे कि इसको एक बार फटा फट नोट करिए नेक्स क्लास से नोटिंग का थोड़ा सा प्रोविशन में अलग रहूँगा इनका मैं पीडियाफ शेयर करा करूंगा घर पर जाके नोटिंग का काम रहेगा ताकि मैं यहां से ज्यादा से ज्यादा क्योंकि अभी देखो करने में लगा लेकिन उसके लिए मैं अ करूंगा टेलीग्राम पर बना दूंगा और उसके अंदर आपको दे दिया जाएगा अ कि अिए बड़ से लुद्गे जाओ प्रा झालेे का-2 जुद्गरा वु ऐन। कि अनवता से लुदरा झालेेंगा ऴुद्गा भी कि अन्हान ज्यवता बादा टो झाल झाल तो मैं अगर बात करूं मैं यहां पर तो जो स्टूडेंट रेगुलर कॉलिज का है उसके लिए प्रावलम नहीं एंसी वेब कॉलेज के लिए बच्चों के लिए प्रावलम नहीं है जो एसोल में स्टूडेंट है क्योंकि अभी आपने ट्विल्फ पास किया है ट्विल्फ हमें सारे चीज का वेरनेस रहता हे अच्छ़ बिंए आपके कॉलेज का इग्जाम उन्होंने क्या कह दिया सकर्फैर में है अब बच्चे उच रहे है अभी टूओ स्टार्ट वाई नियु नहीं बच्चे इस है इसमेस्टर वाइब के एक्ज चल रहे हैं कल भी एक्जाम है फाइनल यह वाले बच्चों का उनको कल एक्जाम है और आज दे क्या है फ्राइडे उनको वेड़नेश दे को मैसेज आएका अपने बुक ले जाओ आके सिंपल सी बात कह रहा हूं नोटिस आप देख सकते हो एस वेल की साइट पर ऑफिसियल है तो दो दिन पहले बुक दे सकते हैं वह एड्मिट कार्ट पहले आ गया रोल नंबर सेंटर बाद में बुक आया तो पहली बात सर आप बुक का वेटना करें उनका कहना है सर हम बुक हा को आने वाला है ना कुछ सीधा आप मानके चले फैब में एक्जाम है जब भी एक्जाम होगा एक्जाम तो वन विक भीपोर आपके पास के आद आएगा सीधा एड्मिट कार्ट फिर आप परिशान हो जाओगे सर हम ने तो कुछ पढ़ा ही नहीं हमने तो कुछ किया ही नह होगा ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला सार वह इसनेमा सिनेमा होता है और रियल लाइफ होता है थे कहां है ना फिक ă्मा सब्सक्राइब होती है और रियल लाइफ रियल लाइफ होती है आपके दो हजार तेईस में सार 21 पेपर होने है ये तैह है आप पटा-फट से आप पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए इस बरुसे मतलब यह बुक मैंने बुक बटा दिया सर अकाउंट के लिए आपका लगना है जे आर मोंगा आ करेंगे तो कोई फाइदा नहीं होने वाला तो यह मैं वाले बच्चों के लिए आपके साथ जितने भी फ्रेंड वगरा होंगे वह आपसे कई बर पूछेंगे क्या भी तो भोलेंगे भी अभी तो मैसेज भी नहीं आया क्लास भी स्टाट ऐसे थोड़ी पेपर हो जाएगा तो यह स्कूल नहीं है यह कॉलेज है और कॉलेज के अंदर वह मानते हैं कि आप सभी बच्चे होशियार हो होशियार का मतलब आप से जब जो बोला जाए उस ताम करने के लिए तैयार हो आप इसक प्रकत नहीं है उनके अभी इंटर्नल अगले मैंने इंटर्नल आ जाएंगे दो तीन चप्टर उनके टेस्ट में भी आ जाएंगे तो संडे की क्लास रखते हैं इसके बाद हम जो भी हो संडे अच्छा खासा अजिस्मेंट करेंगे चाहिए दस से ग्यारा साड़ी ग्यारा तक लेके जाएंगे उस दिन हमें सिर्फ अजिस्मेंट करने और मंडे भी क्लास है मतलब कंटीनी हो जाएगा ठीक है ना ए ओलग की लाख संडे की अगली ऐगली किलास से होगा क्योंकि मैं अभी इस टाइम पर न समस्टर के भी पेपर चल रहीं इंकम टेक्स के समेस्टर पांच के भी पेपर चल रहें आपके और फिर समेस्टर छे के छे नहीं पांच में काफी सारे सब्जेक्ट है तो मैं अभी तो फिलाल दिन बर भी क्लास ले रहा हूं तो मुझे कमी पढ़ रहा है क्योंकि सबकी रिकॉर्डिंग करना अभी आपका म कुछ कोश्चन नहीं करना डेफिनेटली संडे से कोश्चन करना स्टार्ट कर देंगे हैं ठीक है चलिए मिलते हम नेक्स क्लास में हमने अभी तक फाइनल अकाउंट में क्या कर लिया सर फाइनल अकाउंट के लिए हमें ट्रेडिंग अकाउंट का नॉलेज होना जरूरी है profit and loss का होना जरूरी है और balance sheet का trading account में sir बनाने के लिए आपको direct expense का जरूरत है direct expense किसों बोलते हैं जो कि related होता है हमारा sir factory से P&L account के लिए आपको indirect expense का पता होना जरूरी है जो कि related होता है हमारा office से balance sheet में हम assets और liability को लिखते हैं इसके बाद हमने क्या देखा था sir इसके बाद हमने देखा था आपका trading and profit and loss का format trading and profit and loss trading account से दो चीजे निकलता है हमारा या तो gross profit निकलेगा या फिर gross loss gross profit निकला चाहे gross loss निकला कहां चले जाएगा sir ये चला जाएगा हमारा P&L के अंदर P&L बनाने का purpose क्या है या तो आप यहां से net profit निकल लोगे या फिर net loss निकल लोगे इस net profit और net loss को कहां लेके जाओगे आप balance sheet के अंदर अगर profit आया तो balance sheet के capital वाले section में add हो जाएगा और loss आया तो capital वाले section में क्या हो जाएगा minus हो जाएगा बुक का कुछ बच्चे अगर जितने भी live class में मैं clear कर दूँ सर बुक का PDF notes वगरा के चक्कर में मत रहीएगा PDF से कभी पढ़ाई नहीं होते किताब खरीद लिजी Amazon से खरीदना Amazon से खरीदिए nearby shop से खरीदना नियरबाई shop से खरीदिए latest book होना चीए syllabus change है आपका पुरानी बुक अगर लेते हो अपने सीनियर से तो पूरी साल परिशान रोगे आप साल तो नहीं खेर दो ही मैंने बचिये हैं आपके पास सर आज देखेंगे हम major topic है हमारा adjustment post-dated check वगरा देख लिया था आज करेंगे हम adjustment सर इसको इतना संभाल के करना है आपने और इस तरीके से करना है कि exam के time पे आपका पूरा revision हो जाए तो हम जो आप question करेंगे अभी question नहीं फलाल हम adjustment करेंगे 20 से 22 adjustment हमें एक page पे एक जगही रखना है मतलब के sequence में क्योंकि final account के अंदर अगर आपसे सैलरी कहां जाएगा तो हर बच्चा जाएगा और wages Q जाएगा तो हर बच्चा जानता जाएगा कि trading में जाएगा आपको opinion करना आता है आपको exameln कहां परेशान करने वाला है सर परेशान करने वालब इसका अब का adjustment के कह लो जो आया हुआ है उनका कहने उनका यही परपस है कि बच्चों को हम वर्सटाइल करेंगे यानि उनका एजूकेशन इस तरीके से हम एक्सपैंड करने वाले के उसको हर चीज़ कि नौलेज दी जाए तो जोः स्कूल का माहूल था सर्व वह बिलकुल अलग था और काया माहूल बिलकुल अलग होने वाला पटने में तो चलिये स्टार्ट कर लेते हैं कि अध्जस्मेंट नमबर वण adjustment No.1 मैं adjustment कराने का देखो, पढ़ने का तरीका क्या रहेगा? अगर मैं question No.1 करा दूह। 1, 2 वैसे 1 और 2 में तो कुछ नहीं था, 3, 4 करा दूह। महाँ हाँ चार adjustment तो जितने adjustment मैं करा दूह। उससे related अगर कोई question देखेगा तो पहले हम question practice कर लेंगे फिर आगे adjustment पर carry forward करेंगे ऐसा नहीं करने वाले कि मैं पहले 20 adjustment करा दूँ नहीं, अगर मान लो 4 adjustment करा है और मुझे लगा कि 4 adjustment इस question को करने के लिए capable हो जाएंगे तो फिर हम पहले वो question करेंगे, फिर हम जाएंगे किस पर 5 वे adjustment पर चलिए सर्थ, adjustment number 1 हमारा है होगा किस चीज़ पर होगा सर्थ, stock के उपर और basically closing stock closing stock अगर मैं closing stock की बात करूँ सबसे पहले एक concept समझ लेते हैं, what is adjustment सर, what is adjustment, ठीक है, पहले समझ लेते हैं, फिर apply करेंगे यह हमने बनाया trial balance अब आप सब को पता होना चाहिए, सर, जो trial balance बन रहा है, वो कहां से बन रहा होगा यह हमने बनाया trial balance, ठीक है न? trial balance से पहले मैंने क्या किया, सर, सबसे पहले मैंने किया journal, journal के बाद किया, मैंने laser, जैसे ही journal और laser किया, तो laser की हमने जो totaling था, उस totaling को हम यहाँ पे धीरे धीरे लिखते गया, जिसका नाम दे दिया गया trial balance, trial balance का दोनों side total हो जाता है, done लेकिन कुछ item हम भूल जाते हैं, सर, लिखते लिखते हमें याद नहीं रहा, अरे मैंने closing stock नहीं लिखा, या फिर मैंने किसी का salary नहीं दिया, किसी का मैंने wages record करना भूल गया, तो जब कोई चीज भूल जाते हैं, तो हम लिख देते हैं trial balance के बाहर कि भाया, आपका ये trial balance जो है, ये 100% ठीक trial balance नहीं है, इसके अंदर कुछ गलतियां रह गए ये, उन गलतियों को बाहर लिख देते हैं, जैसे सर, depreciation लगाना भूल गए, closing stock लिखना भूल गए, जैसे की outstanding salary लिखना भूल गए, जैसे की prepaid, तो जो गलतियां होगे, उनको कहां लिख देंगे हम, बाहर, अगर आपको एक trial मिलता है, और उसके trial balance के बाहर कोई चीज मिलता है, तो ये सारी चीजे जितनी भी बाहर मिल रही है ना, इनको call करते हैं, सर, adjustment हमीशा आपको पता है, accounting के दो entry होते हैं, एक debit होगा, एक credit होगा, ये पता है rule, जो trial balance के अंदर आया होगा, वो journal के रास्ते से लेजर में आया होगा, लेजर के लास्ते से trial balance में गया होगा, इसका मतलब double entry के साथ गया है, adjustment तो हम करना ही भूल गया है, सर, complete omission में चल रहा है, तो क्या इसका journal हुआ होगा, नहीं हुआ होगा, क्या आगे का काम हुआ, नहीं हुआ, तो इसलिए हमारा adjustment की भी कितनी entry करें होगी, तो rectify हो जाए, दो, यानि हर एक adjustment के सर दो entry होगी, एक क्या होगी, debit और एक होगी, credit होगी, नॉर्मली, तो जो trial balance के बाहर given होता है, उसे क्या बोलेंगे हम, adjustment बोलेंगे, और जो trial balance के अंदर given होगा, उसे हम normal entry बोलेंगे, और trial balance के अंदर जो होगा, उसकी posting करेंगे स्रिफ और वो कहा जाएगा एक जगह जाएगा सपोस्ट एट मैंने यहां पर लिखा मसीनरी तो बस में लिख देंगे और कहीं पर नहीं लेके जाएंगे लेकिन अगर यहां लिखा मसीनरी पर्चेस वर सब्सक्राइब तो उसकी दो एंट्री होगी एक तो मसीनरी में भी जाएगा और एक लाइवलेटी में भी जाएगा तो हम दीरे-दीरे सारी आध्यासी चीजह सीख लेंगे तो adjustment पता चल गया तो इसी तरीके से हमारा क्या है पहला पइंट closing stock closing stock दो जगह देखने को मिल सकता है एक हो सकता है आपको ट्राइल बैलेंस में देखने को मिले और हो सकता है कहाँ देखने को मिले अड़्जेस्मेंट में हो सकता है trial balance में देखने को मिले या फिर हो सकता है आपको देखने को मिले कहां पर adjustment में सर अगर आपका मिलता है यहां तो सर ट्राइल बैलेंस वाले कितनी एंट्री करते हैं एक एंट्री अगर ट्राइल बैलेंस में निकला आपका तो सिर्फ कहां ले जाएंगे यह जाएगा सिर्फ और सिर्फ बीएस लिख रहा हूं बैलिंशीट को कहां चला जाएगा सर यह बैलिंशीट और सर बैलिंशीट म मिला तो सर अड़्जस्मेंट में एक जगह से बात नहीं बनेगी अड़्जस्मेंट में मिला तो कितनी जगह लिखनी पड़ेगी आपको सर दो जगह कहां कहां लिखनी पड़ेगी वह देख लेते हैं सर दो जगह लिखना पड़ेगा आपको एक तो लिखना पड़ेगा ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रेडिंग अकाउंट में सर ट्रेडिंग अकाउंट में आपको लिखना पड़ेगा और ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर किस साइड लिखोगे आप ट्रेडिंग में तो दो साइड है तो ट्रेडिंग अकाउंट में आ जाओगे आप लिखने के लिए क्रेडिट साइड जिसको हम क्या बोलते हैं जिसको हम बाई साइड भी बोलते हैं जिसको हम बाई साइड यानि दूसरी साइड जो होता है क्रेडिट साइड और सर एक तो ए बेलीन शीट में या मैं पूरा ही लिख देता हूं क्योंकि ये मेरे को नोटस आगे में किताब में भी डालने हैं ऒगा Begin should आद आगा कर दो श कर दो श कर दो वहां कि अनदर हैं या जाएगा अणदा एसेट साइप अधु बैलन कर बन शिट में कभी कंड एक और आपके साथ और आपका क्लोजिंग इसेट कहानी खतं में अगर आपका वह अचला करेदिंग के एक डिशोष साइड में पिछला देख Sono वूपन के अंहीं take closing stock था यह था closing stock इसलिए मैंने इससे कहां लिखा आप बताइए यह मेंट का part closing Stock यह without adjustment है यह क्योंकि यह trial balance के कहा है पिछली class के अंदर हमने देखा था यह closing stock सर इस closing stock को हमने कहां use किया था पता है आपको इस closing stock को एक हमने यहां लिखा था और एक हमने कहां लिखा था assets में दो जगह entry हम करके चले थे मैंने बोला था debit होगा और credit होगा तो आप ध्यान से देखिए मैंने credit तो लिख दिया और asset side में लिखा तो asset side का मतलब यह क्या हो रहा है हमारा एक तरीका से देखा जाए तो यह debit ही हो रहा है तो एक तो credit में चला गया और एक debit में चला गया यानि हम accounting रूल को अच्छे से follow कर रहे हैं समस्य तब आती है नोट कि प्रॉब्लम तब create हो जाता है हमारा जब आपको closing stock का दो value गीवन है वेन कि मार्केट वेल्यू और मार्केट वेल्यू को हम कहता है रिलाइजिवल वेल्यू वेन मार्केट वेल्यू या फिर रिलाइजिवल वेल्यू एंड बुक वेल्यू या फिर हम बोल सकते हैं कॉस्ट प्राइज बोथ हर गीवन जब दोनों दे दिया जाए ऐसे situation में क्या होगा सर ऐसे situation में इसका answer हो जाएगा अगर दो वेल्यू गीवन होगा तो always taken इस पर अकांटिंग इस सेंड़ टू एक्जाम्पल देखें सर मान लो closing stock आपको adjustment में गीवन है भले ही adjustment में गीवन हो चाहे आपका trial में गीवन है closing stock गीवन है आपका मान लेते है closing stock आपको गीवन है 40,000 और इसके bracket में लिख दिया गया सर market price जिसको मैं MB बोल रहा हूं ठीक है market value बोल दो या market price market price 60,000 तो बच्चा confused हो जाएगा सर आपने यह तो बता दिया कि closing stock trading में आएगा और कहा आएगा balance sheet में लेकिन closing stock की तो दो-दो amount दिख रहा है तो हमें कौन सा लेना है तो accounting standard 2 कहता है भाईया confused मत हो दोनों में से जो कम होगा वही लेना है always तो सर यहां पे दोनों में से कम कौन सा है closing stock का 40 या 60 40 तो आपने लेना है 40 तो इसका answer क्या हो जाएगा सर 40,000 सर एक और example हो जाएग चलिए example नंबर टू closing stock sir closing stock आपको दे रखा है मैंने 50,000 market value 30,000 तो अब कौन सा लेंगे हम very simple 30,000 क्योंकि rule के इसाब से whichever is lower का मतलब जो दोनों में से कम है ऐसा कभी मत समझना कि जितने का खरीदा है वही लिया जाएगा या फिर जितना market में बिख सकता है उतने का होगा दोनों चीजे possible आपको इसके according लेना होगा कोई दिख्कत यहां तक कोई परिशानी समझ मैं adjustment number one हो जाता है हमारा done इसके बाद चलते हम adjustment number two पे नोटिंग के लिए या फिर मैं आपको PDF शियर कर दूँगा सब एक साथ नोट कर लेंगा है ठीक है चलिए adjustment number two adjustment number two करते हैं हम किस पे सर अच्जेस्मेंट नंबर टू आउटस्टेंडिंग नो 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 आउटस्टेंडिंग आउटस्टेंडिंग को हम एक और नाम से जाते हैं अनपेड इसको एक और नाम से जाना जाता है एरियर इसको एक और नाम से जाना जाता है पेवल इसको एक और नाम से जाना जाता है दिव इसको एक और नाम से जाना जाता है In not paid, इसको एक और नाम से जाना जाता है, एक्रूड , ठीक है तो इतने सारे नाम मैंने पता है किया लिख दिया कई बार क्उश्चन में आ जाता है तो आपको समझ में आना चेये कि सर इतने सारे नाम है तो मतलब आउटसेंडिंग की दे सकते हैं आपको है ट्राइलबैलेंस के अंदर दो ही तो चीजे कर रहे हैं यहां तो activating हो सकत is development में या theho giving by अगर सर्फिवन हो था एक हमें कििंड इंट्रि करेंगे अगर और गीवन एक अगने अगर घिवन इन trial balance अगर given वह trial balance में तो entry कहां कितनी करेंगे बताओ एक ही होनी चाहिए तो sir outstanding का nature देखा जाए तो liability होता है तो हमें लिखना है liability side liability गलत हो गया liability side ठीक है अगर आपका given हुआ sir कहां sir given हुआ adjustment में मैंने पीछे adjustment सब्सक्राइब इस्तिमाल किया ना हाँ ठीक है अगर given हुआ आपका adjustment में तो sir adjustment में जैसे ही दे दिया एक जाएंगे हम profit and loss या फिर trading मतलब सब समझा नहीं profit and loss या trading outstanding की बात कर रहे है न तो यह सारा का सारा outstanding income भी सब्सक्राइब आपको ओखिते थे एक या कर Pero profit and loss या फिर trading में क्या होगा sir profit and loss या trading के अंदर बहुत basic सी चीज है इसको हम add कर देंगे add कर देंगे in expense जैसे sir अगर हुआ outstanding wages तो हम कहाँ add करेंगे trading में जाएंगे और उस trading के अंदर क्या करेंगे add कर देंगे wages के अंदर अगर हुआ outstanding salary तो कहाँ जाएंगे P&L में जाके add करेंगे तो दोनों जगा जा सकता है वो add हो जाएगा तो आपका क्या होगा add in expense हो जाएगा और ये कहीं भी जा सकता है add in expense related to account यानि sir trading से related है तो trading में PL से related है तो PL में सर अगर बात करें अब दूसरा कहाँ जाएगा सर balance sheet में सर balance sheet में कहाँ लेके जाओगे इसे balance sheet में लेके जाएंगे इसे किस साइट बताईए लाइबलिटी साइट लाइबलिटी साइट लाइबलिटी साइट बैलेंस चीट में कहाँ जाएगा लाइबलिटी साइट अगर मानलो मैं example भी ले ले लेता हूँ example सोचो हमारा पहले से rent given है चार हजार रुपए खेक है और outstanding rent दे दिया मान ले थे हजार रुपए तो यह हजार रुपए तो दोनों यह कहाँ पे चला जाएगा सर पी एंडल मेंों और पी एंडल में क्या आ गया हमारा तोटल 5000 अब कहां चले जाएगा बैलेंस शीट के तो लाइबलिटी में 5000 लेकर चार लेकर जाएगे या एक हजार लेकर जाएगे तो सर यहां पर कितना लेकर जाएंगे हम 1000 लेकर जाएगे इस बात को आप समझवाइए तो यहां पर हो सकता है लेकिन अब कुछ हो trial balance में तो हमारा यह दे रख है और एक adjustment चलिए ठीक है एक और adjustment होता है hidden adjustment मैं उसके लिए separate ही एक concept ले के आ जाओंगा कई बार balance sheet trial balance के अंदर होते वह भी और adjustment का पार्ट बन जाता है जिसको मैं hidden adjustment बोल रहा हूं तो मैं अलग से ले लूँआ ठीक है चलिए सर अरजस्मेंट नंबर टू में कोई doubt 3 पर आ जाते हैं मैं इस पर star भी लगा देता हूं सर इसका एक पार्ट पेंडिंग है अभी outstanding का एक पार्ट पेंडिंग है यह outstanding का part A मालो B हम कभी करेंगे hidden adjustment में सर 3 प्रेपेंड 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 या फिर नेख्पार्ट या फिर सर रिलेट तो नेक्स्ट बस रिलेटेटेट टू नेक्स ए ए यह हो मतलब अगले साल से रिलेटेड है ऐसा कुछ बोला जाए तो अगेन कितनी जगह होगा कि दो जगह है कि सर कहां कहां दो जगह है कि कि सर दो जगह जो होगा न कि वह होगा कि या तो ट्राइल बैलेंस में कि अगरे कि अगरे कि अगरे कि अगरे कि या फिर होगा इन अड्जिस्मेंट में या तो गीवन होगा अड्जिस्मेंट में कि सर अगर ट्राइल बैलेंस में हुआ तो कि इतनी जगह जाएगा एक जगह और एक जगह जाएगा यह बैलेंस शीट के इसेट साइड बैलेंस शीट के इसेट साइड दूसरा जाएगा सर अगर अड्जिस्मेंट में है तो आपको पता ही कि दो जगह लेके जाना होता है हमें एक चला जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस और ट्रेडिंग अकाउंट ठीक है सर दूसरा जाएगा बैलेंस शीट सर प्रॉफिट एंड लॉस में कहां जाएगा ये है लेस हो जाएगा और बैलेंस शीट के कहां जाएगा सर एसेट साइड बैलेंस शीट के कहां जाएगा एसेट साइड जैसे एक्जामपल आपका मैंने कहा रेंट दे रख रहा है पहले से बीस हजार रुपए है और मैंने बोला प्रीपेड रेंट दो हजार है तो उस बीस हजार जो आपने रेंट पी एंडल में लिखा है ना उसमें से 2000 माइनस कर देंगे तो पी एंडल में रह जाएगा 18 और 2000 रुपे कहां चले जाएगा सर एसेट साइड में समझ में आ रहा है आपको तो ये था adjustment number 3 जो किस से related था सर प्रीपेड एक्सपेंस या नेक्सपाइड या रिलेटिव तो नेक्स नहीं इंकम नी एक्सपेंस प्रीपेड एक्सपेंस की बात कर रहे हैं इंकम पे तो अभी आए नहीं हम अभी सारा खर्चा चल रहे है ठीक है कोई दिकत यहां तक क्लियर है चलिए आगले पॉइंट पे चलते है है और ज्यस्मेंट नमबर पूर है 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 up अधियुक्रेश्म अब नरव फूर है कि डेप्री शेशन कि इसको तो पार्ट में करेंगे देखें जिसके उपर मैं स्थार लगा रहा हूं नो इसका एक और पार्ट आएगा कि यह कमिंग सून में मान दूआ है कि इसके उपर भी कि डप्रीशेशन कि अगर हम डप्रीशेशन की बात करें कि तो सर कि अगें यह दो जगए गीवन हो सकता है कि यह तो गीवन होगा आपको ट्राइल बैलेंस में कि गीवन इन कि ट्राइल बैलेंस कि सर दूसरा कहां गीवन हो सकता है कि अड़्जस्मेंट में कि अगर यह आपका गीवन हुआ कि ट्राइल बैलेंस में तो कितनी एंट्री एक एंट्री और कहां जाएगा सर अगर डप्रीशेशन गीवन हुआ तो प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइट अगर हुआ ट्राइल बैलेंस में प्रॉफिट एंट्री एंट्री कहां बहुत सिंपल सी बात है एक तो चला जाएगा बैलेंस शीट में और एक चला जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में लॉस में एक चला जाएगा प्रॉफिट एंड सर बैलेंस शीट की अगर बात करें तो बैलेंस शीट में हो जाएगा लेस प्रॉफिट एंड लॉस में डेबिट साइड चला जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में डेबिट साइड चला जाएगा सर एक्जामपल मान लेते हैं मसीनरी पचास अजार है एंड डेप्रीशेशन 10 पर्सेंट है डेप्रीशेशन कितने पर्सेंट है 10 पर्सेंट आंसर आप एसेट साइड में जाओगे सर एसेट साइड में जाने के बाद आप लिखोगे मसीनरी और पचास अजार यहां से माइनस कर दोगे डेप्रीशेशन पांच हजार और बैलेंस शीट के एसेट में बच जाएगा अब बताएए पी एंडल में कितना जाएगा पी एंडल में चला जाएगा हमारा पांच हजार रुपे क्लियर है यसका second part आते हैं जब provision for depreciation देता है यह सरिफ था depreciation इसके बाद देखेंगे हम provision for depreciation मैं यहाँसका adjustment number 4 था इसको 6 नाम दे देता है sorry 4 के बाद 5 नाम दे देता है adjustment number 5 provision for depreciation sir, provision for depreciation provision for depreciation चलिये है अगेन प्रोविजन फोर डेप्रीशेशन पहले समझ लेते हूथा क्या है है हलाकि एक चैप्टर भी हमारा डेप्रीशेशन ए इस 10 के अंदर कवर करेंगे मैं अगला चप्टर या उससे अगला चप्टर जो भी है वह करने वाला हूँ तो डेप्रिशेशन प्रोविजन मे आजाता है कुछ इस तरीके से आप ध्यान लेज़ेगा मान लेते हैं यह है लाइबिलिटी और यह है एसेट यहाँ पर एक्जाम्पल देखिएगा मैं मिटा दूँँगा इसके बाद समझाने के लिए आपके पास मसीनरी है 50,000 का और सर डेप्रीसेशन चार्ज करना है आपने 10% तो पचास अजार के मसीनरी पे 10% डेप्रीसेशन चार्ज करना है एक मेथड तो यह कहता है सर आप मसीनरी लिखिए है यहाँ और मसीनरी लिखें यहां पर 50,000 और इसमें से माइनस कर दीजिए सर डेप्रिशेशन 5,000 और यहां शो कर दीजिए आप दूसरा मेथर्ड सर हमें बोलता है सर मसीनरी लिखिए पचास अजार और इसके उपर का depreciation माइनस ना करके liability में लिख दीजिए provision for depreciation और इसका एक और नाम है accumulated depreciation सर इसका एक और नाम है कहीं एक्जाम में confused बिल्कुल भी नहीं होना एक और नाम है accumulated depreciation तो सर आपके सामने ना दो तरीके या तो मैंने क्या करा एक इस तरीके से करके दिखा दिया आपको और दूसरा मैंने आपके सामने करा इसी सवाल को इसी question को इस तरीके से अब सवाल होता है कि सर कौन सा method सही है कौन सा method गलत है आप इसमें से अगर ध्यान से देखे ना इसके अंदर तो इसके अंदर आपको net reflection 45,000 है और यहां भी ध्यान से देखे ना तो आपको net reflection कितना मिलेगा आपको तो यानि सर जब हम assets में से depreciation को माइनस नहीं करते हैं बजाए हम liability में दिखा देते हैं तो इसका मतलब concept को बोला जाता है यह जो follow कर रहे हैं वो कर रहे हैं प्रोविजन वाला और यह जो follow कर रहे हैं सर नेक्स्ट येर के अंदर मसीनरी जो है वह पीछे से आएगा मसीनरी उठके तो मसीनरी पर आएगा पता है कितना कि नेक्स्ट ये ये टू में है ठीक है न और सर इसके अंदर depreciation wdv हुआ तो 45 पर माइनस करेंगे और SLM हुआ तो कितना डेप माइनस कर देंगे पूरे 5000 यानि जो चल रहा है SLM में वही रहेगा मैं एक पल को SLM मान लेता हूं तो यहां कितना बचेगा लेकिन सर दूसरी साइड क्या करेंगे फिर हम इस ये टू के अंदर अगर दूसरे साल में ये टू पर चला जाओं ये टू तो सर यहां पर ये वाला रहेगा हमारा पांच इसमें कोई छेड़ानी नहीं होने आला ये पचास अजार ही रहेगा अगले साल हमारा इसके अंदर क्या होगा सर और डेप्रिशेशन एड हो जाएगा करंट येर का डेप्रिशेशन 5000 एड होके यहां पर जाएगा अगले साल में और 40 में से कितना माइनस करें हैं फिर से 5 35 बच जाएगा लेकिन जब ये वाला अगले साल जाएगा तो इसमें कोई चेंज ये तो पचास ही रहेगा यहां पर 5 और एड हो जाएगा हाला कि अल्टीमेटली तो देखो यहां पर भी आपको ध्यान से चालिस ही नजर आ रहा है और यहां पर भी कितना है चालिस है तो इसका मतलब सर अगर प्रोविजन फोर डेप्रीशेशन होता है सवाल में तो प्रोविजन फोर डेप्रीशेशन के केस में एसेट्स में से डेप्रीशेशन माइनस नहीं होता है एसेट्स में से डेप्रीशे मुझे नहीं मतलब आपने 11 वी में क्या पढ़ा है बार वी में क्या पढ़ा है अगर बेसिक से लेके चले नहीं तो मसीनरी अगर मैं लेके चलूँ प्रोविजन वाला ट्राइल बैलेंस एक बना के दिखाता हूं तो यहां मसीनरी आएगा और यह डेबिड में आएगा पूर प्राल थी ट्राइल बैलेंस नॉर्मल के अभट से तो कैसा बने का एक पर दिखाओ से नॉर्मल के हिसाब से बना होcondu l कि सब्णृम नॉर्मल के थाप से इसकरा ट्राइल्स भ्रैंस बनेगा ना तो यहां पर मसीनरी आएगा आएगा चालिस अजार और डेप्रिशेशन आएगा ऐसे दिखाएंगे यानि जो माइनस करके एसेट से अल्रेडी देखा रखा है हमें पचास और पांच हजार जो करखर डेप्रिशेशचा है ना डेБिडमे आ गया एल्टीमेटल यहां दिखाए जाये तो कितना दिखा दिया हमने पांच हाजार रुपे current year का debt अर हमने ये दिखा लिया पहले यहां तक देखे कोई दिखा अब हम बनाते पी इंडल इसका मतलब कहने का मतलब है सर current year का कर यह वाला debt कौन से साल का है सर है यह करेंट और यह वाला debt कौन से साल का है सर current year प्लस परक्त तो होगा न ठीक है अल्टीमेटली आप देखेंगे यहां पर ट्राइल वैलेंस के टोटल अलग-अलग आ सकते हैं अलग-अलग मतलब debit credit यहां भी मैं अच्छ नहीं हुआ यह तो मैं सर्फ extract लेके चल रहा हूं ठीक है चलिए सर आगे चलते हैं अब इसके लिए मैं आपके लिए पींडल भी बन depreciation या assets और यए अगर मैं पींडल वाले के लिए बताूंगां प्रोविजन वाले के लिए काम करता हूं यहाँ पे एक दिखाये जाएगा लेकिन दिखाये जाएगा कितनाadалоं आफ्टाज़ाफन हाँ और सर यहाँ बैलेंस चीट में मसीरी दिखाये जाएगा कितने दिखाए जाएंगे और सर यहां पर पी एफडी दिखाए जाएगा कितना दिखाए जाएगा पूरे दस अजार क्योंकि पी एफडी तो जुड के आ रहा है ठीक है न और करेंट इयर का डेप कितना आ कितना है आपको पता हो तब पहले तो देखो यह ऐसे जाएगा मान लो मैं सारी डिटेल दे रहा हूं तो आपको पता है सर करन्ट का डेप्रिशेशन चार्ज करोगे यहां क्योंकि प्राफिट और जो कहता है क्या कहता बड़ी सीदी सी बात बोलता है कि यहां मेरे अंदर जो दस अजार तो कितने साल का खर्चा हो और बैलें शीट में आपको कितना दिखाना है सर 40 अब मैं इसके लिए बना तेता हूं दूसरे के लिए नॉर्मल के लिए यह हो गया पी एंडल और यह हो गया बैलेंच शीट सर पी एंडल में करेंट येर का डैप आ जाएगा सर कितने का और सर बैलेंच शीट में मसीनरी आ जाएगा कितने आगे 40 कैसे 40 सर जो था कि ट्राइल बैलेंच ले लो 40 का 40 आ गया 5000 करेंटियर का डैप है यहां पहुंच गया अब दोनों अकाउट को देखो दोनो एकाउट के अंदर अगर अगर आपफ डिटेल में जाओगे ना तो दोनों कोई फ़रक ही नहीं है इक परक एससमस्डारी में यहां पर भी बैलन सीट में चालिस दिखा रह Совर खर्चा यहां पर भी बैलन सीट में कितना दिखा आया नहीं है तो ऐसे सिच्यूएशन में 10% का डेप्रीशेशन जब चार्ज करोगे तो सबसे पहले डेप्रीशेशन चार्ज अगर सेलम हुआ तो 10% यह कोई सा कॉस कॉस प्राइज है इसके उपर चार्ज होगा बट डेप्रीशेशन किस पर चार्ज होता है चालिस तो पहले हम यहां पर निकालेंगे चालिस और चालिस के उपर 10% डेट इस 4000 रुपिस चार्ज करेंगे बैलेंस शीट में दिखाने का कैसे रहेगा अगर यह एडजस्मेंट में हो गया तो बैलेंस शीट के अंदर हम पूरा 40,000 पचास जार दिखाएंगे और पी अपडी जो पहले से 10 था वो भी 10 दिखेगा बैलेंस शीट में लेकिन करन्ट येर वाला भी इसमें कितने चार समझ में आ रही बात तो इस तरीके से कुछ प्रोविजन का ट्रीट्मेंट रहता है लेकिन मैं तो पूरे डिटेल में लेके जा रहा हूं शुरू से लेके एक्जाम में बड़ा सिंपल सा सवाल है का ट्रायल बैलेंस के अंदर गीवन है आपको स्रिफ फिल करना होगा ठीक है समझ में आई बात आपको ये तो बड़ा सिंपल सा है तो ये आप नोट करेंगे नोट करने का मेरे साब से बनता नहीं है बाकि आपको नोट करना हो तो वीडियो मैं इसको देदूआ और यह वीडियो को देखके आराम से नूट कर लिजेगा पॉज कर करके क्या है है कि आप पीडियाप देंगे लेकिन पीडियाप में यह आएगा नहीं आप तो देखो डिलीट मार रहा हूं को कहा कि पीडियाप से गाइब झाल झाल चली आज़ेए सर अब बात करते हैं प्रोविजन फोर डेप्रिशेशन ये भी दो जगे गीवन हो सकता है या तो गीवन हो सकता है कहां गीवन हो सकता है बोलो ट्राइल बैलेंस में या गीवन हो सकता है सर अगर गीवन हो ट्राइल बैलेंस में तो कितनी एंट्री एक एंट्री और अगर गीवन है ट्राइल बैलेंस में प्रोविजन तो ये चला जाएगा सर बैलेंस शीट में बैलेंस शीट के लाइबलिटी में पी एंडल में नहीं जाएगा लेकिन अगर गीवन हुआ कहां सर अड्जेस्मेंट में तो सर इसकी दो एंट्री कि अगर हुआ अगर हुआ अड्जेस्मेंट में तो दो एंट्री सर एक तो जाएगा हमारा profit and loss में सर एक जाएगा profit and loss में सर profit and loss के कहां debit side और जो debit side जा रहे है न वो होगा current year का debt only current year क्योंकि जब प्रोविजन होगा तो एक साल का डेटा नहीं होता हमारे पास कितने टाइम का डेटा होता है मोर देन मतलब कि टोटल लाइफ का ही होता है वो उसके सेम अगर हमारा होता है यह कहां पर दूसरी एंट्री पी एंडल में चला गया दूसरा एड हो जाएगा सर यह इन प्रोविजन पोर डेप्रिशेशन अच्छा इसके न दो ट्रीटमेंट है इसके दो ट्रीटमेंट है या तो आप एड कर दीजिए इसमें से या अगले साल से आपका अगर चाहते हो जैसे मानलो या आपके सामने बैलींगशीट है बैलेंशीट में आपने लिखा मसीनरी पचास अजार और यहां आपने लिखा पी एफडी-दस में ऻकी है अगली साल 2 अगलೈ यह सब अलगर्द बातं चल रही है चलते तो आप balance sheet को इस तरीके से बनाना चाहते हो अब जो current year का डैप आया है current year का तो current year का provision में नहीं दिखाऊ गया भले ही provision for depreciation पहले से था current year का डैप बोलोगा हटाओना अगले साल से इस कहानी में नहीं पढ़ना अब डैप current year का minus कर देंगा जो कि 4000 आता है तो यह बच जाएगा हमारा कितना 36,000 एक तो यह तरीका है दूसरा सर तरीका क्या है आपका दूसरा तरीका है कि आप machinery को फिर वही दिखाओ कितने रुपे और आप PFD जो दिखा रहे हो ना PFD पहले कितने का था आपका 10 का 4 और जोड़ दो कितने का हो जाएगा दोनों को आप ध्यान से देखो त किताब में कई बार ऐसे आंसर होगा कई बार ऐसे आंसर होगा तो परिशान भी मत हो ना कि सर आपने दूसरी तरीके से बता दिया समझ में आगी बात आपको हंजे क्या आपके मर्जी है ना वो तो किताब बताएगा SLM और WDB किताब बताएगा मैंने तो WDB मान के कर दिया वो तो बुक बताएगा आपको SLM लगाना या फिर और कुछ ना बोला जाए तो भईया SLM लगा के कहानी खतम करिया और नोट दीजिए इस पर सर इस के अंदर इसे भी हटा दिया जाए इसके न एक और में और आंसर हो सकता है इसका और में और आंसर हो सकता है इसको क्या कर सकते हैं दूसरा आपके पास एक option available है सर दूसरा option available है आप कर दिजिए less from एसेट मैं थोड़ा और डिटेल ले जाता हूं इसको कि अ कि अ कि बैलिंग शीट में इसको कि अ करिये बैलिंग शीट में जाएगा और बैलिंग शीट में क्या होगा एड प्रोविजन हो जाएगा प्रोविजन कि साइड होगा आपको पता है न लाइबलिटी में या फिर दूसरा हो सकता है लेस फ्रॉम एसेट्स और एसेट्स में क्या क्या लेस होगा सर करंट येर का भी डैप लेस होगा प्लस पी प्रोविजन फोड जो दूसरा वाला पैटर्ण बता है था आपका या तो आप ऐसे वाला फॉर्मेट फॉलो कर लिए या ऐसे वाली वह आपकी टूटल इच्छाय के किस तरीके से करें अच्छा पीडिया प्रोविजन फोर या पूरा ही लिख देते हैं आप सब मान के चलो मैं पूरा इसलिए लिख के चल रहा हूं मैं अपने लिए आप शॉर्ट फर्म लिख सकते हैं क्योंकि अभी 10-15 दिन में मार्केट में बुक आजाएगी मेरी तो जो मार्केट में बुक आएगी तो उसके इंदर यही चार्ट में डलवाऊंगा सारा ठीक ह आपके पास पहले से नोटिंग है उसमें आपको प्रिंटिड फॉर्मेट में मिल जाएगा जितने भी डेली उनिवर्सिटी के बच्चे वो सब इसी चार्ट से पढ़ रहे होंगे तो आने आले टाइम है दस दिन के बाद दस या पंदा दिन में मार्केट में बुक साथ आपके उसको solution करने का easy way होगा डेली के अंदर total एक लाख बच्चे जो उस book को पढ़ रहे होते हैं उसके अंदर सारे बच्चे तो मेरे पास नहीं पढ़ रहे हैं आप पढ़ रहे हो आपको detail में होगा वो बच्चे चाहें कहीं भी पढ़ रहे हो मतलब नहीं है लेकि समझढे बिना पास होगी नहीं सकता बच्चा सीदिसी बात है तो वह लेना ही लेना पड़ेगा जिसको बोलते हैं 10 YEAR जिसको क्या बोलते हैं 10 YEAR आगे चलके जाओगे तो 10 YEAR उसके बिना कोई बच्चा मतलब कि किसीभी सब्चेक्ट का सातों सब्चेक्ट के आपको 10 YEAR ल किसी मार्किट में आपको इंकम टेक्स का मंड़ी मिरा मार्किट में हमारा है है आप देखोगे तो वहां पर आपको बुक्स मिल जाएंगे सारी कोलेज के आतै अभी आने वाला है कॉर्परेट का अभी आने वाला है कॉस्टिंग का दो और आने वाला upside क Rio आपके रिलीज होंगे इस साल में बुक तो आप लोगों को तो पहले ही पता चल गया आप जब जाओगे तो वहाँ पे वह बुक के अंदर प्रिंटिट फॉर्म में यही अड़्जस्मेंट मिल जाएगा हाँ टैनियर होगा सिफदास के नाम से आएगा मार्किट में अभी तो देखो अभी नए नए बच्चे सेमेस्टर को सिम बोल रहे हैं अभी ज्यादा पता नहीं होगा ठीक है ना तो पता कब चलेगा जैसे जैसे कॉलेज में जाओगे तो आपको पता चलेगा अभी आपको लेते हैं के यह नहीं पता कि यहीं दुनियामें किताबी नहीं मिलेगी एक यह कुर मिल रहोगा सिर्फ 10-year पखड़ो गया चलो भी इसी से पढ़ लेते हैं आपके और भी ऐसे से रंग-मंच सब्जेक्ट भी आपका अब रंग-मंच में मंच नहीं सब्सक्राइब करी तो आपको मैं पहले बता दू डेली युनिवर्सिटी से स्रिफ स्लेबस रिविल किया जाएगा और कौन से राइटर का किताब लेना राइटर भी फॉर्णर लिख देंगे और जिसके अंदर आपको समझी नहीं आएगा भाई बुक लिया है मैंने या जंजट ले लिया क्योंकि कोई भी नया स्लेबस है मार्केट के अंदर जियार मुंगा देखो पिछले कई सालों से जो है बुक लिख रहे है तो जियार मुंगा बुक डेली के अंदर आपको इन्युवर्सिटी में मिल गया प्रैक्टिकल की ट्रेंडिंग में है बाकी EVS हर बार बदल रहा है भीया व अगवान जाने कुछ बच्चे बोल रहे हैं एडिशनल नहीं है कंपल्सरी है उसमें से चूज करो पास होना जरूरी है ध्यान रखना चूज करके जैसे एक मैंने देखा है के एवरी फाइनेंस फिर रंगमंच है एक एविस हो गया एक और क्या था है हां हिस्ट्री वगए कणक का इंटेन्मेंट हो गया होगा तो च्टे अज़्यस्मेंट बेचलते हैं है सार च्छाटे अधिस्मेंट है च्छाटा अधिस्मेंट है बेड़ेट्स अब सर बेड़ेट्स दो जगें गीवन हो सकता है सर दो जगें गीवन हो सकता है बेड़ेट्स कहां गीवन हो सकता है एक तो गीवन इन और दूसरा गीवन हो सकता है अधिस्मेंट सर अगर हम ट्राइल बैलेंस की बात करें तो एक ही एंट्री होता है ट्राइल बैलेंस का आपको पता है जैसे मैंने डिसकस किया है तो यह चला जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में डेबिट साइड इसके बाद अगर बात करें अज्जस्मेंट में तो दो जगे चला जाएगा दो जगे जाएगा सर दो जगे कहां चला जाएगा एक चला जाएगा हमारा बैलेंस शीट में दूसरा आ जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में अगर बैलेंस शीट की हम बात करें तो बैलेंस शीट में भी कहां और क्या होगा बैलेंस शीट में हो जाएगा लेस फ्रॉम देटर और आपका पी एंडल क्या जाएगा डेबिट साइट अ कि देबिट साइट कि अगर बैडेट हुआ तो यह अब बैडेट के अंदर थोड़ा सा ट्विस्ट है एक होता है प्रोविजन फोर डाउट्फूल डेट्स तो प्रोविजन फोर डाउट्फूल डेट्स को भी मैं अलग लेके चल रहा हूं फिर दोनों को मिक्स करके लिए चलेंगे तो यह था अड्जस्मेंट नंबर छे यह समझ में आए क्या करना है साथ पर चलते हैं कि अ कि अ कि प्रोविजन कि अ कि अ कि अ बैडेट्स अगर हम प्रोविजन फोर बैडेट्स की बात करें तो यह भी दो जगए गीवन हो सकता है एक गीवन हो सकता है गीवन इन दूसरा सर गीवन हो सकता है कहां पर अड्जस्मेंट गीवन इन अड्जस्मेंट अगर ट्राइल बैलेंस की बात करें यह चला जाएगा हमारा फ्रोविट ecc क्डेडिट साइट ड यहां पर क्रेडिट और क्डेडिट साइट यहां पर भी नीजान है और ġपीड साईट लेंगेंड दो जगह जाएगा कि है कि सर कहां दो जग है पहले तो आप कर दोगे लेस यानि पहले चला जाएगा बैलेंस शीट में और दूसरा चला जाएगा सर प्राफिट एंड लॉस में सर अगर मैं बैलेंस शीट की बात करूँ तो बैलेंस शीट में क्या होने वाला है सर लेस प्राउम डिटर और अगर पी एंड ल की बात करूँ तो डेबिट साइड प्राफिट एंड लॉस अकांट सर ध्यान दीजिएगा यहां पर ट्राइल में होता है तो जाता है है credit side लेकिन adjustment में तो होता है तो कहां जाता है यह प्रोविजन कि debit side जाता है अर्जस्मेंट में होगा तो कहां लिखेंगे हम इसको लेकिन trial में होगा तो कहां जाएगा यह ध्यान रखना है आपको बच्चे गलती कर देते इसमें कई बार इसको करने के काफे सारे pattern है लेकिन हम इस pattern को follow करेंगे जिस से हमारा गलती होने का chances भी नहीं है कई बार बुक के अंदर इसको adjustment कर दिया जाता है उस adjustment को नहीं करेंगे हम direct individual करेंगे answer 100% हमारा accurate रहेगा चाहिए आप किताब से मिला लो चाहें आप टेपर में लिख किया उसमें कोई फरक नहीं पढ़ने वाला ठीक है अद्जस्मेंट नमबर आठ कि आप कि प्रोविजन कि पोड़ेटर कि एंड कि बेड़ेट्स के अलावा भी और चीज ले लेता है इसमें कि एंड डिसकांट कि अग्राइब अग्राइब। कि अग्राइब। कि अपिए कि अब आप कि अब कि अब कि अब कि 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 सर या तो गीवन हो सकता है आपका गीवन हो सकता है आपका ट्राइल बैलेंस में हम गीवन हो सकता है आपका ट्राइल बैलेंस में सर दूसरा गीवन हो सकता है हमारा अडजस्मेंट में अगर ट्राइल बैलेंस में गीवन है तो सर यहां पर तीन चीज़े आप गौर करो नोटिस करो यहां तीन चीज़े लिखा है एक तो डेटर होगा यानि एक प्रोविजन वाला पार्ट होगा एक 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 बैडडेट्स होगा दो एन डिसकाउंट ऑन डेटर होगा तीन तो अगर ट्राइल बैलेंस में भी गीवन है तो में भी पॉसिबल हो एक है में भी पॉसिबल हो दो हो और में भी पॉसिबल हो तीन हो तो मैं तीनों को को ले लेता हूं यहां पर तो हम पहले बात करें बैडडिट्स की फिर बात करते हैं प्रोविजन की फिर बात करते हैं प्रोविजन फोर डिस्काउंट की प्रोविजन फोर डिस्काउंट की देट्स की बात करें तो पता है कहान जाएगा यह profit and loss में और debit side profit and loss के debit side अगर हम बात करें provision तो सर आप individually सोचिए इसको मैंने जब बोला था bed dates होगा तो कहां जाएगा profit and loss के और यहां भी मैं क्या बोल रहा हूँ debit side अगले adjustment में मैंने बोला था अगर provision हुआ तो कहां जाएगा profit and loss के अगेन इसके लिए मैं कहा लिख हूँ profit and loss के कहां पे अगर provision for discount हुआ तो यह भी जाएगा profit and loss के credit side हम example भी लेंगे पहले मैं बता रहा हूँ के कहां कहां जा रहा है फिर एक example लेके फिर समझ लेगे ठीक है ना चलिए सर गीवन अगर adjustment में हुआ तो क्या करना है अगर adjustment में given हुआ तो दो जगए entry जाएगी पार थीक हुआ तो हुआ तो कि सार दो जगा एंट्री कहां जाएगा एक तो पहले बैलेंस शीट में एक तो जाएगा बैलेंस शीट में एक बैलेंस शीट में भी इसका एक और्डर फिक्स है कि डेटर लिखा होगा आपके पास कि डेटर में से सबसे पहले माइनस करना है हमें बैलेंस करेंगे जो बैलेंस आएगा माइनस करेंगे प्रोविजन पूर बैलेंस यहां बैलेंस आया इसमें से माइनस करेंगे यह फिर जो बैलेंस निकल के आएगा नमबर तीन पर अगर अगर अजस्मेंट में गीवन है डिसकाउंट तो माइनस करेंगे प्रोविजन माइनस करेंगे प्रोविजन पूर डिसकाउंट और यह फाइनल अमाउंट हमारे बैलेंस शीट में रह जाएगा अब डबल एंट्री कहां जाएगा सर इसका अगर हम डबल एंट्री की बात करें तो दूसरी एंट्री जाएगे अपकी प्रोविट एंड लॉस में प्रोविट एंड लॉस अकाउंट में सर प्रोविट एंड लॉस अकाउंट की अगर बात करें तो यहाँ पर प्रोविट एंड लॉस में किस-किस को लेके जाना है तो बड़ी सीधी सी बात है एक तो हम लेके जाएगे प्रोविट एंड लॉस में इस bad debts को एक लेके जाएंगे प्रोविजन को एक लेके जाएंगे और एक लेके जाएंगे यानि तीन आइटम जाएगा एक तो bad debts जाएगा एक पि्रोविजन जाएगा जब में से माइनस करते है न यानि adjustment वाला जो पार्ट होता है सर उसको जब हम लेके जाते हैं तो यह पता ही क्या होने वाला है आपका सर यह debit होगा कहाँ P&L के यह भी सर और यह भी मैंने गलत नहीं लिखा है कुछ बच्चे सोचें का सर गलती तो नहीं कर दिया भी तो credit बताया था आपने तो यह जाएगा हमारा इतनी जल्दी समझ में नहीं आएंगा सर यह इसके उपर जब तक एक एग्जामपल नहीं कर लेंगे तो समझ में नहीं आएगा पहले तो मैंने यह बता दिया कि सर होना क्या है अब आ जाते हैं एक्जामपल पर दो चिन्ता मुझे नहीं हीं अगर आपको समझ नहीं आ रहा तो तो चुटी कर देते हैं आ रहा है तो फिर मज़ा आना चाहिए सर एक ट्राइल बैलेंस और उसके नीचे मैं कुश्चन भी लिखने वाला हूं और दो तिन कुश्चन कर लेंगे तो बेटर रहेगा सबसे पहले हमारा है डेटर मान लेते हैं एक लाव डेटर के बाद बेट डेट्स पांच हजार प्रोविजन डेटर छे अजार प्रोविजन पूर डिस्काउंट यह पूरा का पूरा ट्रायल बैलेंस नहीं होगा यह ट्रायल बैलेंस का एक एक एक्स्ट्रेक्ट है जिसके उपर हम काम कर रहे हैं एक्स्ट्रेक्ट का मतलब साथ थोड़ा सा हिस्सा जितना पार्थ हम सीख रहे हैं उसी के इसाब साथ अट्जस्मेंट पॉइंट नमबर वन प्रोविजन ओन देटर दस परतीशक्त बैड देट्स पांच हजार प्रोविजन पॉर पॉर दिसकांट था ए है इक आपके सामने कुशं जिसके अंदर आपको ट्रायल बालेंस के अंदर भी जानकारी गीवन है अधिक एक इक्जामपल पहले लेता है फिर हम इसको शूल्स करेंगे नॉर्मली जो मैंने पीछे लिखा है ऐसा क्यूं लिखा है मान लो एक सपोस करो हुआ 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 है नाम दे देते हैं सर हमने इसको समान बेचा है इसको हमने ध्यान दो ध्यान दो इंट्रस्टिंग है इसको मैंने समान बेचा है 5000 का इसको 5000 का इसको 20,000 का इसको 6000 का इसको 4000 का इसको 20,000 का समान बेचा है मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं मेरा डेटर बता दो है टोटल डेटर कितना होगा मैंने सब को समान बेचा है उधार तो जब उधार माल बेचते हैं किसी को तो डेटर होता है तो डेटर का मतलब एक वेक्ति नहीं होता सर सब को जोड़ गे तो 10,000 20,000 40,000 और एक मान लेते हैं अब कितने वेक्ति हैं छे सपोस करो जो परसन नंबर हमारा सी है परसन नंबर सी है इसको मैं बिल्कूल अलग कर देता हूं परसन नंबर सी कि इस परसन नंबर सी की बात करें तो किसी रीजन से उल्टा नहीं हो गया इसे मा रहा है यानि सर एक वेक्ति सी जो था उसकी देथ हो गई जब इसकी देथ हो गई तो उससे पैसे ले लोगे क्या लेने के लिए आपको भी जाना पड़ेगा है ठीक है न तो इससे पैसे तो नहीं ले सकते इसे बोलते हैं जैसे एक नुकसान हुआ मुझे लगता है इसमें से भी कोई ना मर जाए इसमें से भी कोई मर गया तो और टेंशन है चालिस एक तरीक है अब भाईया जो यह बच गया ना पांच इन पांचों के उपर आप डाउट करोगे और डाउट करने के है नहीं हो सकता नुकसान कोई मर सकता है या पैसे लेके भाग भी सकता है तो फ्यूचर में लॉस हम मान लेते हैं कि यार कितना लॉस होगा कि एक परसंटेज करूंगा और वह परसंटेज मैंने इन डीटर्माइन कितना कर लिए सार मान लेते हैं दस परसंट मैंने डीटर्माइन किया कि 10 परसंट शायद और ।ो मैं यहां पर मै्नेस करूंगा शर्रिद मान लेते हैं जाता है प्रोविजन है दस परसेंट है कि बचे कितने है अब देखो यहां पर डेटर के कैटिगरी आ गया यह वाला जो डेटर था हमारा यह डेटर के अंदर थोड़ा मतलब यह पूरे पैसे तो नहीं मिल रहे हैं तो मैं बोल सकता हूं इसके अंदर वो भी वैक्ति जुड यह इन दोनों को मैंने गंदे डेटर को निकाल दिया दोनों को जब इन दोनों गंदे डेटर को निकाल दिया तो अब यह जो बचा यह सारे अच्छे अब डिसकाउंट देने की बारी आएगी तो डिसकाउंट किसको दिया जाता है जो अच्छे डेटर है अब यह मर गया के हमने discount रखा है 5% यह मेरे लिए खर्चा है प्रोविजन का मतलब यह भी हमें खर्चा ही मानना पड़ेगा और यह तो हमारा discount दे रहे हैं तो यह भी क्या होगा हमारा खर्चा होगा एक तो इसका solution करने का तरीका यह है अब एक solution ऐसे भी कर सकते बच्चे तो आप अब्जर्व करिएगा मैंने डेटर लिखा पहले माइनस कर दिया इसमें से प्रोविजन पांच हजार आ जाएगा बच्चे कितने फिर माइनस किया इसमें से बेड़ेट्स पहले से गीवन था हजार तो बच्चे कितने 35 अब दिया मैने डिसकाउंट 1750 अब समझना मैंने इस पचास हजार पे पहले माइनस किया प्रोविजन यानि पचास हजार के उपर मुझे डाउट है कि मुझे पैसे नहीं मिलेंगे 10% 50,000 पर डाउट तो सर किस्के उपठो आपने मतलब आपने किस ऐउट किया इस पे प्रमेशंचे मर गया है को मैनेमे प्रोविजन मैं वही चीज समर्जाने ते Mmm माइनस किया प्रोविजन अब आप इस पर भी डाउट कर रहें इसका मतलब यह गलत है सर आपका आप यह कर ही नहीं सकते तो आपको डाउट किस पर करना है पहले डेटर में से जो बेट डेट्स हो चुका है उसको हटाओ कि जो बच गये उसके उपर डाउट करो डिस्काउंट सबसे प्योर डेटर को दो जो बढ़िया डेटर है आपके अड़्यस्मिंट में कैसे गी बने नंबर वन पर बोलता है प्रोविजन है सर क्या मैं पहले प्रोविजन लगा सकता हूं पहले क्या करना पड़ेगा फिर यह यही चीज मैं यहाँ पर बता रहा था यह sequence फोलो करना जरूरी है क्यों sequence बना है by logical समझो ऐसा नहीं के पहले दे दिया यार पहले बेड़ेट्स माइनस कर देते हैं नहीं logical है अगर मैं पहले provision माइनस कर दूंगा तो इसका मतलब सर आप उसके उपर भी doubt कर रहे हो जो debtor आपक चार हजार अगर आपने सोचा पैसा डूबेगा लेकिन actual कितना डूबा तो 2000 तो एक्स्रा खर्चा मान के बैठे हो जब अगले साल के पी एंडल बनाएंगे तो इसको income मान लेंगे है तो compensate हो गया ना इस साल 4000 खर्चा मान के बैठे अगले साल क्या मान रहे हैं income तो 4000 अगले चीट को टेली करोगे तो कितना खर्चा बुक किया सरफ हमने इसलिए मैं बोलता हूं जो trial balance के अंदर provision given होता है न यह वह given होता है जो हुआ ही नहीं यानि यह ओल्ड है तो जो trial balance के अंदर गीवन है जो हुआ ही नहीं तो इसलिए trial balance वाले provision को मैंने कहा दिखाया है income है समझ रहे हो सेम discount में भी तो यह हो सकता है हमने discount या कोई बोलता है मुझे discount नहीं चाहिए तो same उसके बाद क्या बन जाएगा income बन जाएगा यह point समझ में आया पहले यह सारा point समझ में आगे अब इसका treatment कैसे कैसे handle में करेंगे यह देख लेए इसे मैं अगेन यहां से हटाने जा रहा हूँ जिन बच्चों को इससे पूरा note करना है मैं कहूंगा example note करेंगे तो मैं यह video दूँगा बच्चों को तो वो अराम से pause करके धीरे-धीरे समझ समझ के note कर लिजेगा सर अब इसका answer करते है एक तो बनेगा थर पी एंडल और एक बनेगा balance sheet दो ही चीज़ तो करना है आपको झाल सर यह बना रहा हूं मैं आपके लिए पी एंडल और यह बना रहा हूं मैं आपके लिए balance sheet इदर particular इधर liability और इधर asset same यहाँ particular यहाँ पी पार्टिकुलर और यहाँ amount यहाँ सबसे पहले न हम trial balance के काम को करते हैं उसके बाद क्या करते है adjustment तो trial balance के काम को किया जाए तो trial balance में हम देख लेते हैं क्या क्या information उसके according हम यहाँ पर लिख लेते हैं इसाफ से ट्रीट करना है adjustment को adjustment के इसाफ से ट्रीट करना है दोनों को अलग अलग लेके चलो कई बच्चे बार बार पता है क्या पूछते हैं सर adjustment में भी bad dates है और ट्राईल में भी bad dates है तो क्या करें तो मैंने बोला भी यह adjustment लिख वाया है तो है बोला था समझ में आ गया लेकिन अब adjustment वाई में भी है दोनों जगा है नहीं जो यह जो प्राइल का है तो ट्राईल के इसाफ सबसे सोच के कर दीजिए और जो यहां लिखूंगा बेड़िट्स कितने अंदर लिख रहा हूं समझाएंगे क्यों बाहर लिख दो कोई बुरा ही नहीं है इसके बाद सबसे पहले मैंने क्या बता है तर बैलिंस शीट में से पहले माइनस करिए उसके बाद सबसे पहले क्या माइनस करें आपके सामने तीन चीज़े हैं पहले बैड़ डेट्स कितना है पांच हजार अब बचा कितना 95,000 अब माइनस क्या करेंगे PFD प्रोविजन पूर डाउटफूल डेट्स तर प्रोविजन पूर डाउटफूल डेट्स परसंटेज के टम में है तो कितने परसंट 10 परसंट यानि 95,000 अब माइनस करके कितना बच्चेगा हमारा अगर 10,000 माइनस करेंगे तो 85,500 वा जाएगा यह समझ रहे हूं चलिए सर अब इसके बाद अगला क्या माइनस करें इसमें से सबसे लास्ट में माइनस करेंगे डिसकाउंट डिसकाउंट कितने परसंट है 5% तो इसका 5% निकाल लिए क्या बनता है मेरे तो कैलकुलेटर 4,000 4,275 ठीक है अब फाइनल इसमें से माइनेस कर दीजिए क्या बसता है माइनेस करके हम सीधा कि यह लिख देंगे बैलेंच यह क्या है सर क्या है यह बैलेंच शीट कितने आ रहे हैं अरे माइनेस करना है बच्चों को नहीं दिख रहा होगा तो इसके लिए उपर कर देते हैं ठीक है कितने आ रहे हैं कि 81,225 सर गलती अगर यह आंसर आए तो कि अगर गलत हुआ तो यह माइनस तो आप दुबारत चेक करके ठीक है अब मैंने एक ही एंट्री किया है भी तो और अट्जस्मेंट में था तो अट्जस्मेंट की कितनी एंट्री पहली एंट्री कर चुके हैं दूसरी एंट्री कहां बोला गया है करने को कहां बोला गया है पी एंडल के सभी debit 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 एके करके debit ले जाते हैं सर पहले bad dates सर पहले भी bad dates है यहाँ तो इसको बोल देंगा further bad dates कितने सर पहले provision था वो तो credit था इसे तो इधर लिखो provision 4 कितने अरे 95 थोड़ी है हाँ 95 ना पिच्चानवे सो बोलो ना 95 पिच्चानवे जाएगा for discount for two तो मैं एक बात बोलू सबसे मुश्किल जो बच्चों को लगता है एक ही यह वाला लगता है जो की है नहीं अगर आप समझ लेते हो तो आपको सीरी सी बात है पहले क्या माइनस करना है किसको क्या प्लस करना है पहले यहां तक देखे डाउट अभी पैक नहीं करना अभी है टाइम काफी टाइम में किया नहीं है यहां तक देखें क्लियर है कितने आट्जस्मेंट कर लिया है एक पड़ फटा फटर से पड़ पट रिवाइस सर, adjustment number one, closing stock, closing stock आपके दो जगह given हो सकते हैं, सर, कहां कहां given हो सकता है, हो सकता है trial balance में हो, और हो सकता है adjustment में हो, trial balance में होगा, तो हमेशा single entry होगा, और वो जाएगा आपका balance sheet के assets में, लेकिन अगर adjustment में हुआ, तो वो दो जगह जाएगा, एक जाएगा trading account के credit side में, और दूसरा जाएगा balance sheet के asset side में, same amount जाना है, लेकिन कई बार यहाँ पे आपको दो value देता है, एक purchase price और एक market value, यानि cost price और market value, तो आपको कौन सा value इसमें से pick करना है, जो दोनों में से कम रहेगा, whichever is lower, सर, ये कहां लिखी ये बाते, accounting standard 2 हमें ये बोलता है, कैसे करने को, इसलिए हम इस तरीके से trade करते हैं, चलिए सर, adjustment number 2, सर, adjustment number 2 क्या है हमारा, हमारा है outstanding, इसके बहुत सारे नाम है, outstanding कह लो, आप या फिर area कह लो, unpaid कह दो, payable कह दो, due कह दो, not paid कह दो, तो ये भी दो जगए given हो सकता है आपको, एक हो सकता है हमारा कहां पे, trial balance में, तो trial balance में हुआ तो एक ही entry करेंगे, सर, एक entry कहां पे करेंगे, liability side में balance sheet के, लेकिन अगर adjustment में हुआ तो दो हो जाएगा, एक तो add हो जाएगा expense में, चाहे trading हो, चाहे आपका P&L हो, दूसरा चला जाएगा balance sheet के liability में, ये किसका adjustment था सर, final account में, ये था हमारा outstanding expense का, adjustment number 3, third adjustment क्या है सर, third adjustment देखा जाएगा तो prepaid का, prepaid बोल लो या फिर unexpired बोल लो या related to next month बोल लो, तो सर, ये adjustment अगर trial balance में हुआ, तो single entry जो की जाएगा balance sheet के assets में, लेकिन अगर हुआ ये adjustment में तो दो, एक less हो जाएगा expense से, किस expense से सर, trading में हुआ तो trading वाले से और P&L वाला हुआ तो P&L से, दूसरा चले जाएगा कहां पर सर, ये, दूसरा चले जाएगा हमारा balance sheet के assets में, चलिए, adjustment number कुन सा है, 4, depreciation, depreciation की बात करें तो अगेन दो जगह हो सकता है सर, एक हो सकता है balance sheet के assets में, और एक हो सकता है आपका adjustment में, trial balance में हुआ तो स्रिफ और स्रिफ profit and loss के debit में दिखाना है अगर adjustment में हुआ तो दो जगए entry कर देंगे कहां कहा adjustment में होगा तो दो जगए entry करेंगे सबसे पहले तो less कर दीजिए assets से जिस assets पे depreciation लग रहा है दूसरा आप जितना amount आपने less किया है सिर्फ वही amount कहां दिखा दिजिए balance sheet के debit side मेंने लिख दिया है बाकी मुझे यहाँ पर क्या लिखना चाहिए balance sheet के asset side लिख देना चाहिए अच्छा यह profit and loss ठीक है तो balance sheet के आपका asset side में क्या हो जाएगा less हो जाएगा अगला point बात करते हैं provision for depreciation provision for depreciation हो सकता है trial में या हो सकता है आपका adjustment में trial में हुआ तो आपने क्या करना है liability side में दिखाना है एक और option यहाँ पर available है sir आप liability side में नहीं दिखाना चाहते तो आप कर दिजिए सीधा less from sir less from कहां से कर दे assets में से दूसरा यह भी option आपके पास available है जब हम practical questions करेंगे तो clear हो जाएगा दूसरा अगर adjustment में वो तो दो entry करेंगे एक entry क्या होगा sir या तो हमें क्या करना है एक तो debit side P&L के अंदर दिखा देंगे दूसरा आपके पास again दो option होता है या तो आप liability side दिखा दीजिए इसको या फिर आप क्या करें assets में से minus कर दीजिए इसका मतलब अगर यह वाला follow किया है तो इसके लिए यह treatment हो जाएगा और यह वाला follow किया है तो इसके लिए treatment हो जाएगा बड़ी simple सी बात है इसके बात चलिए sir कौन से adjustment की बात करते है छे adjustment number 6 था bet debts का तो bet debts अगर हुआ तो अगर trial balance में given है तो एक ही जगह जाना होता है sir कहा अपना P&L के अंदर और वो भी debit side और अगर adjustment में हुआ तो दो entry सबसे पहले तो आप minus कर दीजिए किस से minus कर दीजिए debtor से उसके बाद जो amount minus किया उसे कहा दिखा दीजिए आप profit and loss के debit side adjustment number 7 sir provision for doubtful debts provision for doubtful debts हुआ तो अगर आपका होता है trial balance में तो यह होता है पुराना प्रोविजन जो अंदाजा लगाया था वो हो नहीं पाया उस प्रोविजन की बात करें तो income की तरीके से record करना है अगर आपका trial balance में हुआ तो profit and loss के कहा लिखेंगे sir credit side में लेकिन अगर आपका adjustment में हुआ तो यह current year का होता है पुराना नहीं होता तो एक तो minus कर देंगे आप assets में से और दूसरा आप profit and loss के debit side में दिखा देंगे इसको sir adjustment number 8 provision for doubtful debts और साथ के साथ मिलके क्या आ जाए हमारा provision for आपका bad debts और provision for discount अगर ऐसा हुआ और trial balance में अगर हुआ तो provision for doubtful debts credit, provision for discount credit और bad debt कहां जाएगा debit होगा यानि bad debts तो sir कहीं भी हो जाएगा debit adjustment में हुआ तो सबसे पहले हम debtor को sequence से minus करेंगे debtor में से पहले क्या minus करने वाले सर पहले minus करेंगे bad debts फिर क्या minus करेंगे प्रोविजन फिर क्या minus करेंगे discount logically यह मैंने clear भी किया है आपको और सारा amount जो minus किया है आपने सब पी एंडल के debit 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 में चला जाएगा तो अभी तक हमने बस यह adjustment done कर लिया है next concept है हमारा adjusted purchase ठीक है ना पहले word समझते है sir adjusted purchase क्या है उसके हिसाप से करते है adjustment number है हमारा यह हमने पहले कर लिया था 8 तक कर लिया adjustment number 9 देते हैं इसका ना adjustment number 9 सर अडजस्मेंट नंबर 9 क्या कहता है अधिजस्टेड पर्चेस और एक चीज मैं आपको बता दूँ कि जो मैं numbering लिख रहा हूं ना तो ऐसा नहीं है कि यह adjustment number 9 पर ही adjusted purchase होगा adjustment number 1 हमारा आप इसे कैसे भी revise कर सकते हैं बलकि मैं तो अपने हिसाब से इसको filter कर रहा हूं जब आप इसको revision करने बैठे तो अपने हिसाब से filter कर ले जो जो adjustment आपको ज़्यादा आसान लगता है पहले लिखें उसको और जो थोड़ा सा मुस्किल है उसको उसके बाद लिख अपने हिसाब से आपको उसको filter कर लेना चाहिए तो adjusted purchase की बात करें तो सबसे पहले हमें समझना होगा सर, adjusted purchase होता क्या है और इसका मतलब क्या है, इसका formula क्या है अधिजेस्टेट पर्चेस होता है हमारा इस इकल टू ओपनिंग स्टॉक प्लस परचेस माइनस में क्लोजिंग स्टॉक ठीक है ना माइनस में क्लोजिंग स्टॉक और माइनस पर्चेस रिटर्ण माइनस और यह अधिजेस्मिंट का पार्ट जनरली होता नहीं है, यह नॉर्मल पॉइंट है, जो कि एक कुश्चन मुझे दिखा और उसकी वजह से मैंने यहां लिख लिया, सर अड़जेस्टिट पर्चेस जैसे कि आपका सिंपल से लेंग्वेज में समझीए, यह ट्रेडिंग अकाउंट है, हमारा यहां पर ट्रेडिंग अकाउंट है, सर, नॉर्मली हम ट्रेडिंग अकाउंट में क्या करते हैं, इधर लिखते हैं, टू ओपनिंग स्टॉक, सपोस करो 10,000, यहां लिखेंगे टू पर्चेस, सपोस करो 50,000, इसमें से माइनस क्या करते हैं, पर्चेस रिटर्न, सपोस करो 5,000, इसके बाद हम क्या करते हैं, यहां पर 45 लिख देते हैं, और इधर हमारा होता है, बाइ साइड में सेल्स, मान लेते हैं, 1,00, और बाइ साइड में हमारा होता है क्या, क्लोजिंग स्टॉक, मान लेते हैं, 5,000, तो अल्टीमेटली, अडजिस्टिट पर्चेस का फॉर्मूला क्या कहता है, सर, ओपनिंग स्टॉक, पर्चेस, इन दोनों को जोड़िए, यान कहता है, इसमें से माइनस क्या करिए, सर, यानि ये वाला हिस्सा इसमें से माइनस करिए, और क्या कहता है, माइनस क्या कर दीजिए, पर्चेस रिटन, तो अगर हम यहाँ पे देखें, आप एक पल को सेल को निकाल दो, यहां से, एक मिनट के लिए मैं सेल को निकाल देता अगर मैं यहां sales निकाल दूँ तो हमें यहां पता है क्या balance देखने को मिलेगा sir balance देखने को मिलेगा हमें 45 और 55 और 5 तो यानि यह तो 55,000 रुपए हो जाएगा और 55,000 रुपए और ultimately जो balance हमारा निकलेगा यहां पर that is हमारा 50,000 रुपई का निकल के आ रहा होगा sir adjusted purchase भी लिख लेते हैं sir opening stock कितने का है sir यह opening stock है हमारा 10,000 का opening stock है 10,000 रुपए का plus purchase कितने का है sir 50,000 का minus में return कितने का है 5,000 का और आपका closing stock कितने का है sir minus 5,000 that is यह भी क्या आगया तो आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि अगर मैं आपको 50,000 रुपए adjusted purchase दे दूँ और अगर मैंने आपको 50,000 रुपए adjusted purchase दिया है इसका मतलब उस purchase के अंदर आपका closing stock पहले से ही minus plus हो चुका है या नहीं हो चुका हो चुका है यानि जब मैं adjusted purchase दूँगा तो मैं इसको एक काम ऐसा भी कर सकता हूँ सर डारेक्टली लिख सकता हूँ यहाँ पे adjusted purchase और that is 50,000 अब सवाल के अंदर आगर आपको opening stock लिखा हुआ है तो क्या हम opening stock को यहाँ पे लेंगे क्योंकि इसी में already plus हो चुका है अगर question के अंदर purchase return देता है तो क्या purchase return लेंगे हम यहाँ क्योंकि वो हो चुका है अगर हमे closing stock देते तो लेंगे क्या नहीं लेंगे यानि जो major entry है न opening stock और closing stock का उसको हमने treatment कहां कर दिया है purchase के अंदर ही कर दिया है तो मैं कह सकता हूँ जब adjusted purchase given होता है तो हमें opening stock और closing stock और purchase return को क्या कर देना चाहिए ignore उसको हम account में नहीं लिखेंगे अगर आपका adjusted purchase नहीं है तब तो आपका ये वाला तरीका ठीक है करने का अगर adjusted purchase है तो फिर यहाँ पे आप नहीं कर सकते होगा समझ महीं बात आपको तो adjusted purchase basically आपका adjustment का part नहीं है यह सिर्फ एक समझने वाला concept था कि जब आपका adjusted purchase given होगा तो हमें क्या करना चाहिए तो जवाब है sir जब adjusted purchase given होगा when adjusted purchase given then when adjusted purchase given then opening stock and closing stock will be ignore बस आपको यह note लिखना है जैसे हम पहले कहते थे थे ना कि इसकी दो entry होगी इसकी आपका एक debit में जाएगा credit में ऐसा कोई role इसका नहीं होने वाला है adjusted purchase होगा तो सरफ adjusted purchase यह लिखेंगे opening stock को भी नहीं लिखना और closing stock को भी नहीं लिखना ठीक है clear है यहां तक point बताओ मैंने अगर यहां adjustment कर दिया है तो purchase return भी नहीं आएगा ठीक है ना आपके exam एक question है आपके पास देख लेते हैं आपके किताब का एक question है जिसका कोई फाइदा नहीं है नहीं देखोगे बहूत बुलते हैं मेरे सुआ हमें पता नहीं था बताया नहीं तो ये चीज़े देखो जिसको पता है उसके लिए क्या बता रहे है तो टाइम खराब करें, जिसको नहीं पता, वो बोल रहा है, सही करा बता दिया नहीं, तो फिर मेरे साथ क्या हो जाता, चलिए अगले adjustment पर चले, important adjustment, life insurance, पहले life insurance premium कर लेता है, पहले life insurance premium कर लेता है, बच्चे करें, टेलिग्राम पे share कर देना, यह sir, image, पिलकुल कर देंगे, चलिए, loss by, sorry, insurance premium, सबसे पहले तो आपको समझना हुआ, sir, insurance premium होता क्या है, हमारे insurance की category देखा जाए न, तो sir, insurance न नॉर्मली तीन तरीके का होता है, आपने 11 वी class के अंदर पढ़ा हो अगर तो ठीक से, कौन-कौन सा होता है, एक होता है sir, life insurance policy जिसे LIP भी बोल देते हैं, और एक होता है, journal insurance जिसे GI बोल देते हैं, और एक होता है, marine insurance जिसे MI बोल देते हैं, marine insurance जो ship का होता है, तो ship के लिए, तो ये वाला तो हमारे slayvers का कुछ लेना ही देना नहीं है, sir, इसे तो हटाई दिया, अब बात करते हैं, sir, journal insurance और life insurance, तो यहाँ पे किसी natural person का होता है ये, natural person बोले तो sir, मालिक ही है, वो अपना करा सकता है, क्योंकि हमारा soul proprietor है, तो दुकान के अंदर एक ही मालिक होगा, GI के अंदर ये होता है goods का, ये हमारा समान का होता है, किसी भी goods का हो सकता है, तो अगर आपने insurance करवाया है अपने समान का, तो वो तो connected हो गया business से, business का खर्चा है, लेकिन अगर आपने insurance करवाया है अपना personal, life का insurance, तो sir, वो business का खर्चा नहीं है, वो आपका खर्चा है, और अगर आपने business में से पैसे निकाल के दिये हैं, तो that is directly, indirectly क्या हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा, indirectly, drawing हो जाएगा, पहले यहां तक देखे, clear है, यानि आपका life insurance premium क्या होता है, sir, drawing, क्यों life insurance premium drawing होगा, क्योंकि sir, वो business से तो हो नहीं, वो किसका और है, मालिक का, खुद का, और अपना जब कभी भी कुछ भी कराओगे, तो वो क्या होता है, हमारा personal use, औ जाता है, वो क्या माना जाता है, drawing, अगर drawing होगा, तो कहाँ चला जाएगा, सीधा capital में से minus हो जाएगा, अब बात करते है, sir, journal insurance, journal insurance कोई भी हो, किस से related होगा, business से related होगा, sir, अब insurance आपका journal insurance हो, चाहे कोई भी हो, insurance हो सकता है, आपको 15 महीने का दे दे, 15 महीने का दे तो आप P&L कितने महीने के लिए prepare करते हो, 15 महीने या 12 महीने के लिए, 12, अगर 15 महीने का कोई insurance दे रखा है, जिसे आपको P&L में दिखाना है, तो 3 महीने का आप क्या करोगे, वहाँ से हटा के सिर्फ 12 का दिखाऊगे, और 3 महीने के balance sheet के assets में दिखाऊगे, तो इसी के उपर पूर का based है हमारा सर, क्या based है, life insurance premium, include in general insurance, तो मैं इसके आगे की line और club कर देता हूँ, आगे की line club करता हूँ मैं, plus, include in general insurance, general insurance या सिर्फ जब मैं बोलू न, insurance, तो मतलब सर, business वाला है, एक बच्चा पूचता है सर, हमें कैसे पता चलेगा, कौन सा insurance है, सिर्फ insurance लिखा है, तो सिर्फ insurance में कौन सा मान होगे, business वाला, general, और जब तक life ना बोले, तो life insurance नहीं consider करना है, चलिए सर, अब यहाँ पे देखा जाए, तो दो बाते हो सकती है, और यह हमेशा adjustment में होगा, या तो आपका दे रखा होगा, या तो आपका दे रखा होगा, मैं बात कर लू ट्राइल बैलेंस में, ट्राइल बैलेंस में, ट्राइल बैलेंस के बाद, या दे रखा होगा, कहां दे रखा होगा सर, adjustment में, या फिर हम इसको बाद में देखेंगा, पहले ट्राइल बैलेंस में देख लिए थे, सर ट्राइल बैलेंस में दो चीज़ें हो सकती है, अब बताएए, life insurance और general insurance एक ही अलग-अलग है, अलग-अलग है, अगर ट्राइल बैलेंस में दे रखा है life insurance, तो सर, ट्राइल बैलेंस में अगर life insurance दे रखा है, तो क्या करेंगे इसका, ये तो हमारे business का खर्चा है नहीं, तो इसको क्या करना चाहिए, less कर दीजिए, from, capital, less from, capital, सर, अब बात करें, अगर journal insurance या सिर्फ insurance दे रखा है, तो सर, सिर्फ insurance कौन से वाला insurance होगा, journal जो कि business से ही connected है, इसे कहां दिखाईएगा, profit and loss के, debit side, अब बात करते हैं, अगला, अगर दे रखाओ, adjustment में, तो सर, adjustment में कैसे दे सकता है, पता insurance के बारे में, दो तरीके से, या तो सिर्फ insurance के उपर देगा, अकेला insurance की बात करेगा, या तो सरिफ कहेगा, वो insurance पर adjustment होगा, या adjustment बनेगा, आपका insurance, life वाले, प्लस journal वाले दोनों पर, या होगा life, प्लस journal, सर, अगर life प्लस journal हुआ, अगर सिर्फ insurance हुआ, तो सर, यहाँ पर दो बाते हो सकती हैं, यहाँ पर या तो वो adjustment जो रहा होगा, या तो रहेगा, prepared से related, या फिर किस से related होगा, outstanding, यही तो होगा हमारा, है ना, यानि अगर insurance के उपर adjustment की बात करें, तो सर, या तो prepaid बोलेगा वो, या outstanding, जैसे कि पिछला सवाल देखो आप, यहाँ पर भी था ना insurance के उपर, तो adjustment पर था, insurance तो क्या कह रहा था सर, prepaid कह रहा था, तो prepaid का क्या treatment है और outstanding का क्या treatment है, तो मैं यहाँ पर इसको पता है कैसे finish करना चाहूँगा, आपका normal जैसे before adjustment है, सर, कौन सा adjustment है, आपका, जैसे normal adjustment हुआ था हमारा, prepaid वाला और normal हुआ था, outstanding वाला, वही treatment होगा, अगर prepaid हुआ तो minus, assets में, out sending हुआ तो add और liability में, तो इसका normal adjustment की तरह, मगर दोनो include हुआ, अगर दोनो include हुआ सर तो, अगर बोथ हुआ, दोनो, life insurance, general insurance, तो first, आपको calculate करना होगा, calculate करना होगा, life insurance कितना है, and, sir, journal insurance कितना है, sir, जब तक मैं इसका एक example नहीं लूँगा न, आपको मजा नहीं आएगा इसमें, सर, मजा नहीं आएगा, देखिए, मैं एक्जामपल यहां ले लेता हूँ, यह हमारा trial balance है, trial balance में insurance लिखा, मान लेते हैं, पाँच हजार, नीचे adjustment लिखा, insurance include, रुपीज दो हजार, पुर प्रोप्राइटर, life, and balance, and balance, balance, अप्टू, 31, साथ, दो हजार तेईश, accounting कर रहे हैं सर हम, 21 और 22 के लिए, या 22 तेईश के लिए, accounting चल रही है सर, 22 और 23 के लिए, ठीक है, यह हमारा सवाल है पूरा, यह पूरा सवाल, जिसको visual नहीं होगा, पढ़ लेजी आप, question में क्या कहता है, 22 और 23 के लिए हम काम कर रहे हैं, यानि हमारा साल सर, स्टार्ट होता होगा, 142 हजार, बोलिए, 22 और खतम होगा, 31 तीन, 2 हजार, 23, कहता है सर, यह जो insurance है, तो मैंने बोला, first calculate, आपको पहले calculate करना पड़ेगा, तो सबसे पहले, आपको calculate करना होगा, कि जो यह insurance है, हमारा 50,000 रुपेगा, इस 5,000 रुपेगा, इस 5,000 में से, कितना part आपका honor का है, कितना part यहाँ पे, तो सर, जब calculate करेंगे, कितने part honor का है, तो very, very simple सी बात है, कि यहाँ question ने बता दिया है, कि सर, इसमें 2,000 रुपेगा तो honor का है, जो कि क्या हो गया हमारा life, और बाकी बच गये कितने, 3,000, और 3,000 रुपेगा जो payment कर रखा है, जो कहीं न कहीं इस साल से आगे चला गया है, यानि 3,000 कहां तक का payment कर रखा है, 31,000, दो हजार, यानि साल को cross कर दिया उसने, यही है न, हमें तो 12 महिने तक निप्टाना है, आपको कुछ नहीं बोल रखा है, तो आप मान के चलिए, सरी यह 3,000 रुपे जो दे रखा है, वो 12 महिने का होगा, और इसके अंदर extra भी है, तर एक बास समझ में नहीं है, अगर 12 महिने का हुआ, तो extra कैसे हुआ, insurance अगर हम बीच में लेते हैं, तो 12 महिने का अगर लेते हैं policy, मान लो मैं आज की date पर policy लेता हूँ, अभी December है, तो यह तो अगर यह December तक चलेगा, policy तो 12 महिने की हुई, लेकिन financial year में कितने महिने का, जाना चीए सिर्फ 3 महिने का, जो की 3 या 4 महिने जो भी कर लो, तो policy date के उपर depend करता है, तो यह 12 महिने का, आपको advance देखना है कितने महिने का, वासर मार्स तक छोड़ दो, April, माई, जून और जुलाई, कितने महिने का हो गया, 4, तो multiply by 4 करोगे, तो इससे आपको क्या पता चलेगा, कितना part prepaid है, क्योंकि इसके आगे वाला जो year होगा, इसके आगे वाला time, सारा advance वाला होगा, और इसके आगे वाला जो सारा advance वाला है, advance को क्या कहते हैं, prepaid कहते हैं न, तो यह क्या होगा हमारा, prepaid, तो यह 3000 रुपे में से, कुछ हिस्सा क्या माना जाएगा prepaid माना जाएगा कितना हिस्सा prepaid माना जाएगा इसको अगर solve करते हैं तो क्या आता है बताईए 1000 रुपे सर इसमें क्या है हमारा prepaid है यानि P&L के अंदर insurance क्या आएगा तो इसका solution कैसे करेंगे वो भी मैं लिख देता हूँ पहले solution जब आप P&L बनाएगे न तो कैसे करना है देख लिजिए फिर मैं वहाँ लिखूँगा तो आपको सब समझ में आ जाएगा सर solution में क्या होगा पहले मैं लिखूँगा आँख बंद करके insurance सर insurance कितना है फिर सबसे पहले minus कर दूँगा drawing drawing कितने का था यहाँ से minus करके कहां ले जाएंगे capital में से minus क्योंकि यह क्या है drawing है बचा कितना 3000 फिर minus क्या करेंगे कितने 1000 कहां ले जाएंगे assets में ले जाएंगे बचा कितना 2000 अब 2000 बस P handle के अंदर रह जाएगा finally समझ मैं रही है बात आपको यानि सर अगर इस type का question हुआ तो क्या करना है सर इस type का अगर question हुआ तो इसके दो हिस्से हो जाएंगे तो मैं यहीं पर example भी ले ले लेता हूँ आपके लिए सर यही example ले लेता हूँ 5000 है इसके दो टुकडे करेंगे एक तो LICS में से निकालिएगा Life Insurance Policy LIP लिख रहा हूँ मैं यहाँ पे एक तो Life Insurance Policy को separate करिए और Journal Insurance को separate करिए जो हमारा LISP है इसकी दो Entry करेंगे इसकी भी सर दो Entry कहां कहां करोगे एक तो हो जाएगा Less सर लेस हो जाएगा कहां से फ्रॉम Insurance दूसरा क्या होगा सर लेस हो जाएगा कहां से फ्रॉम Capital सर दूसरा Less हो जाएगा फ्रॉम Capital बताईए समझ में आया यह तो यह मैंने कौन से आला हिस्सा किया यह वाला हिस्सा अब दूसरा Aspect Pending है कौन सा है अगर सिर्फ Journal हुआ तो ऐसा ही छोड़ देना अगर 12 महीने का ही है तो लेकिन अगर Prepaid इसके अंदर निकला अकसर examiner इसमें Prepaid देगा जान कुछ के अगर जर्नल वाले में क्योंकि वो बोल देगा आप तू इतने महीने तक अगर जर्नल निकला तो इसके अंदर क्या करेंगे अगर हुआ Prepaid तो की बात बता रहा हूं मैं अगर हुआ Prepaid तो एक हो जाएगा Less from Insurance कब In case Prepaid Sir Outstanding भी हो सकता है तो Outstanding में Add हो जाएगा Simple से बात है और दूसरा कहा जाएगा Sir Balance Sheet Asset Site Balance Sheet Asset Site यह तो आएगा नहीं ऐसे खीचते हैं चलिए एक छोटा सा कॉंसेप्ट था हमारा Prepaid Insurance का Clear है आपके बुक में एक कोस्चन भी है Casio 12 डिजिट हाँ यह भी चल जाएगा Casio कभी बस Tax की नहीं होना चाहिए आपके किताब में एक एक एक्जाम्पल है Heading कौन सा है Sir 10 दसवे में देखिए आप यहाँ पर Prepaid Insurance Last में क्या कहता है Insurance include चार हजा Toward the Proprietor Life Insurance Balance कब तक के लिए इसने Balance के बारे में क्या बोला है सवाल में बताईए एक बार कौन सी डेट से लेके कौन सी डेट तक है यानि एक चार से दोजार अब डेट दे रखा Specify Starting भी और Ending भी तो आप Days Count को लोगे तो कितने महीने हो जाएंगा Sir 18 महीने तो आप जो डिवाइडिंग करोगे ना उस केस में 12 से नहीं 18 से डिवाइड करना है समझे बात आप अगर आपको मेरे Question में ये थोड़ी था कि इसने बोला भाई आपस इतिस दी नहीं खतम हो जाएगा तो हमने पूरे साल का जम्शन लेके कर दिया अगर Question के अंदर आपको Starting और Ending डेट दे दे तो आप उतने Month Calculate करोगे Divide उससे करोगे और जितना Prepaid है उससे करोगे फटा फट उसका Insurance एक पर निकाल के दिखाओ कि कितना P&L में आएगा जो आपके पास सवाल है हमारे Exam में ना Calculator का हम जब जाते हैं Market में तो Initial चीज़े जब Starting में होता है तो हम Calculator दो तरीकी के Market में सस्ते भी है और महंगे भी है Matter ये नहीं करता कि सस्ता और महंगा है Matter ये है कि Exam में कौन सा Allowed है अब Exam में जो Allowed होगा वही ले जा सकते है Examiner कहता है कि Sir उस Calculator के अंदर आपका Key नहीं होना चीज़े टेक्स का नहीं होना सही है Sign ठीटा, Cost ठीटा का तो आपको क्योंकि तीन सालों तक आपको Use करना है Calculator से आपको Used to होना पड़ेगा तीन सालों तक और तीन सालों तक लगातारी रहना पड़ेगा तो Sir Calculator मैं Simple सी बात करूँ ना तो Normal Citizen का Calculator होता है एक आप Citizen का Calculator लेंगे देखे, यहाँ पर Different Calculator है मैं कहूंगा यह Normal Calculator यह वाला लेना है देखो यह भी Citizen है, यह भी Citizen है कौन सा कितने का भईया, आपकी मर्जी है कहां से खरीदिएगा, वो मैं matter नहीं करता अब यहाँ पर मैं Calculator कुछ बच्चे यह वाला ले लेता है, Calculator या यहीं पर Visual कर देता है कुछ बच्चे यह Calculator ले लेता है तो प्लीज इस Calculator को ना ले यह आपका Folding होता है यह खराब हो जाता है अब यह Calculator और यह तीन तरीके के Calculator है इस Calculator में सर क्या फारक है इस Calculator में आपको देखिए Rate का और Tax का Button मिल रहा है यहाँ पर देख रहे हैं आप Examiner बाहर कर देगा बुलेगा भी यह यह नहीं चलेगा तो यह भी Out हो गया मैं किस Tax की बात की बात कर रहा हूँ अब देखो अगर देख लिया Examiner ने तो बाहर कर देगा यह भी नहीं चलेगा सर अब इस Calculator में है गया Tax तो यह Simple Normal Calculator चलने वाला है आपका इस Key का आपको ध्यान रखना है और यह ऐसा Calculator है जो की Forever कहीं भी मिलेगा आपको तो आपका Citizen का आता है Normally Key का Basically ध्यान रखना है आपको Key इसी तरीके से होना चाहिए और ऐसा नहीं है कि आपका क्या है क्योंकि आगे जब हम Final Year में जाएंगे या फिर आगे फर्दर पढ़ेंगे तो अभी तक आपने Calculator का सारा इस्तमाल नहीं किया लेकिन अब आने वाले टाइम पे हम पूरे Calculator के एक-एक फंक्शन को अच्छे से इस्तमाल करना सीखेंगे सर एक ये Calculator हो गया Tax का Rate आगया नहीं चलेगा सर अब कुछ इस टाइप के Calculator होते हैं वो भी नहीं लेना है यानि बेसिकली मैं बात करूँ तो इस टाइप का Calculator लेना है आपको और इसके अंदर बड़े सारे Companies होते हैं डेली का है आगर थोड़ा महंगा लेंगे Citizen का लेंगे तो वो थोड़ा आपका Durability तीन साल तक चल जाएगा नहीं तो कुछ Keys ऐसे होंगे Calculator 100 रुपे का भी मिल जाएगा ऐसा और 80 रुपे का तो ये भी एक छोटा सा देखो First year में बच्चे ने नादान होते हैं वो किसी तरीके से एक्जाम में पहुंच जाते हैं पता चलता है वहाँ पर Very very good evening कुछ adjustment हमने कर लिया है जितने बच्चे new join हुए हैं उन सभी student को मैं कहना चाहूँगा कि आपको previous जो भी adjustment है ना वो आप कर लेंगे ठीक है एक से दो दिन बाद यानि मैंने कल या आप परसों से मानके चलो आपके classes को मैं live कर दूँ मतलब कि regular करने वाला हूँ चलिए हमने क्या क्या कर लिया था final account में सबसे पहले बात करें final account का तो trading profit and loss हमारा start हो गया था इसके अंदर से एक adjustment हमने किया था adjustment पहले हमने पहले basically structure format देख लिया था format के बाद हम बात करें एक question करने के बाद हमने adjustment start कर दिया था adjustment में पहले था closing stock closing stock trial balance में given हो तो सिर्फ जाता है हमारा balance sheet के assets में adjustment में given हो तो दो जगए जाता है कहा जाता है trading के buy side में और balance sheet के assets में इसी तरीके से हमने कुछ adjustment देख लिये थे तो आपको videos में वो सारा देख लेना है जितने बच्चे live में है आज हमने इससे आगे चलेंगे और insurance premium last खतम हुआ था हमारा इसके आगे to be continue अब करने वाले हम इसके आगे to be continue करेंगे adjustment number कौन सा है 12 यह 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 number कौन सा है 11 चलिए एक book दिखा दीजिए अगला adjustment कौन सा करें हम चलिए प्रेपत उसके आगए चलिए यह यह दूस्याली बुकते ना दूस्याली आरोले कि बुकते हैं नह पुशिए बखने दो बखने कर दो फिर देख जो बखने कर दो लोगगा है चलिए अगले अड़्जस्मेंट पर चलते हैं ओमेटेड आफ पर्चेज फिक्सेट ओमेटेड आफ पर्चेज फिक्सेट ओमेटेड आफ पर्चेज फिक्सेट वोईस क्लियर है एक बार बता दिजिए जितने बच्चे लाइव हैं सभी बता दे फटा फट से वोईस क्लियर है आपको सो देट मैं आगे बढ़ पाऊं मेरे मुझे तो वोईस क्लियर देख रहा है आप भी बता दिजिए जल्दी से कमेंट बे देखें ओमेटिड पर्चेज सर ओमेटिड का मतलब क्या होता है बेसिकली ओमेटिड का मतलब होता है भूलना और पर्चेज और पिक्सेट अब यहां पर हम ओकिसेट्स भी भूल शकते हैं मोड़, और साथ के साथ इसी में मैं इंकौर्प्रेट कर देता ओर भूमर मकियर इसी में लिख देता हूं गुड्स या तो आप गुड्स भूल सकते हैं लिखना या सर आप भूल शकते हैं लिखना तो असे brand हेर ध्यान देजे रहा या तो हम assets को भूल सकते हैं या फिर हम भूल सकते हैं purchase goods को सर दोनों होता क्या है देखिए जब कभी भी हम समान को खरीदते हैं हमने कोई भी goods खरीदा और खरीदने के बाद हम भूल गए तो भूलने का मतलब है आप उसी समान को भूलोगे आपको एक assumption लेना होता है जो आपने उधार में खरीदा होगा यानि credit पर खरीदा होगा अगर जब आप उधार में खरीदते हो तो उसका पैसा देना भी भूल जाते हैं हम साथ के साथ हम assets या फिर expense में भी record करना भूल जाते हैं मान लेते हैं कि मैंने एक machinery उधार खरीदा है सर एक machinery उधार खरीदा है तो ये दो जगह जाएगा एक तो balance sheet के assets में चला जाएगा क्योंकि आपने खरीदा तो machinery है और क्योंकि उधार खरीदा है तो पैसे देने बाकी है तो दूसरी entry कहां चली जाएगी liability में पहले तो ये समझो अगर आप इसको लिखते तो कैसे लिखते सर balance sheet के assets में लिख देते हैं मैं कोई machinery खरीद के लाँगा दूसरा कहां भीज दूँगा मैं liability side में सेम अगर आप लिखना भूल गए तो सर जब आप लिखना भूल गए तो आपको क्या करना होगा इसे correct करना होगा तो जब कभी भी आप assets को लिखना भूलेंगे ना तो इस situation में क्या होगा दो बाते हो सकती है दो बाते हो सकती है सर क्या number one एक आपको add करना होगा in asset जिस assets की बात चल रही है suppose अगर बात चल रहा है building तो building में add करिएगा machinery तो machinery में add करिएगा दूसरा क्योंकि आपको payment करना बाकी है तो so हो जाएगा ये in a liability side liability side और इसे as creditor so कर सकते हैं as creditor so कर सकते हैं as creditor so किया जा सकते हैं लेकिन समस्या ये आता है कि मान लेते हैं कि मेरे पास ये balance sheet है और मैं machinery भूल गया तो मैं यहां लिखूंगा sir machinery जैसे मान लो 2,00,00 रुपे का अब नीचे adjustment में depreciation है तो sir अब depreciation कैसे charge होगा इस पे challenge ये है तो depreciation charge हो भी सकता है इस assets पे और नहीं भी अगर आपने इस assets को खरीदा end of the year में और फिर भूले यानि साल के end में खरीदा और फिर भूले तो depreciation charge नहीं होगा sir हो सकता है साल के बीच में खरीदा और फिर आप लिखना भूल गए तो साल के बीच से charge होगा और starting है तो starting तो इस case के अंदर depreciation जो लगेगा if आपको date given हुआ if date of purchase given अगर आपका date of purchase given है then depreciation will be calculate calculate according to date तब date के साब से निकलेगा but in case in case date नहीं given हो date not given then आपको depreciation ignore कर दीजिए then depreciation क्या करिए आप ignore कर दीजिए बड़ी सीधी सी बात है यहां तक कोई दिक्कत है यानि सर जब कभी भी आप fix assets खरीटते हो कई बार अक्सर हम ना खरीट तो लेते हैं लेकिन उसे भूल जाते हैं और सर यह बात है कैसे पता चलेगा हमें always यह वाला information गीवन होगा आपको adjustment कहां गीवन होगा adjustment में गीवन तीक है अगर आप क्या भूले assets एक तो assets में add और दूसरा balance sheet के liability में लेकिन आप normal goods भूल जाते हैं जैसे की purchase अगर आप normal goods भूल जाते हैं तो क्या करेंगे normal goods के case में फिर दो जगा इंट्री जाएगी आपके normal goods के case में दो जगा इंट्री जाएगी सर कहां कहां एक हो जाएगा हमारा add in purchase add in purchase add in purchase दूसरा चले जाएगा यहां पे balance sheet liability side आप समझेए फिर से आप समान को खरीद लिया लेकिन आप record करना भूल गए तो कौन से वाला समान हमेशा record करने भेशने अजमशन देता है उधार वाला उधार वाला record करना भूल गए तो समान खरीद अब उसे ठीक कैसे करें हम purchase में add कर देंगे और क्यूंकि अब उधार वाला transaction है तो इसका मतलब liability में भी हम उसको क्या करेंगे शू कर देंगे इसमें depreciation का तो कोई समस्या ही नहीं है depreciation का सारा काम कहां पर आएगा जब हम assets में होंगे बताइए कोई doubt adjustment number 12 12 कोई doubt है तो बताइए किसी को कोई doubt है तो बताइए जितने बच्चे live class में उनको भी doubt है तो बताइए अभी adjustment कर र चलिए अगले पर देखें adjustment number बार तेरा interest on capital interest on capital या तो trial balance में given हो सकता है में given हो सकता है या फिर दूसरा option बनता है ये adjustment में given हो सकता है adjustment में given हो सकता है trial balance में अगर given हो तो single entry होगा और सर्थ trial balance में given हो तो कहां जाएगा ये जाएगा हमारा profit and loss के debit side याद रखिएगा interest on capital जो होता है न वो पता ही क्या होता है ये business के लिए एक expense होता है हमें देना होता है ठीक है न अगर balance sheet में होगा तो दो entry balance sheet में हुआ तो दो entry सर एक चला जाएगा हमारा कहां पर profit and loss के debit side दूसरा हमारा add हो जाएगा ये जाके capital में add हो जाएगा हमारा कहां जाके सर ये capital में इसी से related एक adjustment number 14 है जो मैं यहीं कर रहा हूं interest on drawing interest on drawing sir ये भी हो सकता है हमारा कहां given हो प्राइल बैलेंस में और यहा गीवन हो सकता है अब मैं आपसे पूछूँगा ये interest on drawing जो business के लिए हमेशा income होता है sir income क्यों होता है क्यों क्यों drawing हमने निकाला है honor अलग होता है और business तो भाई honor business में से पैसा लेगा तो हमें business को ब्याज देना होगा तो business के point अब भी सो कहां जाएगा पीएंडल में बताओ पीएंडल के किस साइड जाएगा पीएंडल के credit साइड sir adjustment में हुआ तो कहां जाएगा दो जगह जाएगा अगें दो जगह जाएगा सर कहां दो जगहें एक चला जाएगा पीएंडल के क्रेड़िट साइड और एक चला जाएगा हमारा लाइबिलिटी या फिर लेस फ्राँड़ क्यापिटल क्यापिटल से लेस हो जाएगा बताईए कोई डाउट समझ में आ रहा है सर अगर इंटरस ऑन閉टल वा बिजनस के लिए खर्च आए तो अगर हमारा ट्राइल में गीवन ऊटे तो .... ये अंट्री करेंगे पीएंडल के डैबिट में लेकिन अगर अगर अड़ज्यस्मेंट में तो दो एंट्री चला जाएगा और कहां चला जाएगा अट्जेस्मेंट नमबर पंद्रह मैं बेसिकली कहूंगा इंट्रस्ट आन लोन और ये एक हिडन अट्जेस्मेंट है इसको मैं रखूँगा हिडन अट्जेस्मेंट की कैटेगरी है नोटिंग के लिए आपको पीडियाफ मिल जाएगा आज नमबर अपडेट कर देंगे सकता पहले हम समझ लेते हैं ये है क्या जर्णली नॉर्मली आपने क्या देखा है सर आपको ने एक ट्राइल बैलेंस गीवन होता है एक डेबिट ट्राइल बैलेंस गीवन है ठीक एक डेबिट एक क्रेडिट है हमने अगर इंट्रेस्ट ओन लोन लिखा मान लेते हैं पचास हजार मान लेते हैं पचास हजार है या आपका अड्जस्मेंट अभी तक क्या सीखा है सर इस ट्राइल बैलेंस के नीचे जो बाते लिखी होती है उसे हमें एक नाम दे देते हैं जो होता है अड्जस्मेंट और इस अड्जस्मेंट की कितनी एंट्री करते हैं लेकिन कई बार आपको नीचे ना देखे ना जो बात अलग से नीचे बताना होता है वो चीज़े ना trial balance के अंदर वो bracket में कह जाता है तब trial balance के बाहर तो नहीं हुआ trial balance के अंदर कहां हो गया तो इसलिए ये भी किसका part बन जाता है ये तो इसलिए इसका नाम मैंने दे दिया hidden adjustment जो कि आपको नीचे adjustment में तो नहीं मिल रहा लेकिन trial balance के अंदर मिल रहा है जैसे सर इसमें क्या हो सकता है अगर हम बात करें तो क्या हो सकता है example के साथ करेंगे फिर मैं पहले मैं समझाऊंगा फिर मैं इसका treatment बताऊंगा debit मैंने लिखा 10% loan समझिएगा कभी भी loan के आगे जो percentage लगा होता है ना वो indicate करता है interest rate को कि सर इस पे 10% ब्याज हमें देना है क्योंकि loan लोगे तो ब्याज तो देना ही होगा मैंने लिखा 10% loan एक लाक रुपए तो सर इसका मतलब है इस loan पे हमें ब्याज देना पड़ेगा अब loan पे ब्याज कैसे देना होता है मानलो यह आपका पूरा साल है सर साल सुरू होता है आपका एक चार को और end हो जाता है हमारा एक 33 को अगर loan मैंने इस डेट पे लिया है तो हमें उससे पूरे साल का ब्याज कैलकुलेट कर लेना चाहिए loan अगर मैंने इस date पे लिया हो कहीं बीच में तो यहां से यहां तक व्याज calculate होगा, loan अगर मैं इस date पे लूँगा बीच में तो यहां से यहां तक व्याज calculate होगा, loan अगर मैं end में लूँगा तो व्याज ही नहीं calculate होगा, simple सी बात है, यानि loan आपने कितने दिन अपने पास रखा है, कितने दिन पैसे इस्तमाल के है, उतने दिन का ही आपको क्या देना है, सर यहाँ पे, उतने दिन का ही आपको ब्याज देना है, बड़ी सीधी सी बात है, तो अगर देखा जाए, तो मैंने यहाँ पे बताया नहीं कि आपको interest कितना होगा नहीं बताया जी तो ऐसे situation में आपको अजंशन लेना पड़ता है पूरे साल का कितना देना है आपको मैंने नहीं बताया तो आपको अजंशन क्या लेना है पूरे साल का लेकिन अगर मैं bracket में लिख दूँ कि 1-4 2022 इसका मतलब है ये लोन आपने लिया 1-4 2022 को साल हमारा ये है आपने इस डेट पे लोन लिया कितने का लिया सर एक लाग का लोन लिया तो ब्याज बताओ कितना बनेगा पूरे साल यानि अगर कुछ ना बोला जाए सिर्फ परसंटेज दे दे तो पूरे साल का डेट दे दे अगर मैं इसकी जगह पे डेट को बदल के और ये डेट कर दू मैं 30 9 2022 तो ये क्या बताता है सर आपने लोन लिया है 309 कहीं साल के मिड में अब जो ब्याज कैलकुलेट होगा वो यहां से आप देखों यहां 3 केसी सो गया जब कुछ ना दे तब इंटरस पता ही क्या बनेगा सर इंटरस बनेगा 10% के इसाफ से 10,000 कैसे बना सर 10,000 एक लाग के उपर सीधा 10 बाए जब हमें बोल रखा था के सर हमने लोन इस तारिक को लिया तो सर फिर से इंटरस कैलकुलेट अगर हम करते हैं तो फिर से 10% ही कैलकुलेट होगा जो की आएगा 10,000 जब डेट दे रखा था दूसरे बार का तीसरे केस में क्या होगा सर एक लाख रुपए है इसका 10% ठीक है लेकिन आप ये भी ये तो देखे इस्तमाल तो सर कुछ दिनों के लिए किया है कुछ महीने के लिए किया है तो अब कितने महीने का हो गया है 6-5 यानि इस वाले point से पता है क्या पता लगता है हमें कि जब कभी हमें interest निकाले गए न तो interest निकालते time पे बहुत सिंपल सी बात है, डेट का important role होगा, पहले तो ये समझे है, क्या मैंने कहीं बाहर adjustment लिखा है, नहीं, अगर मैं बाहर adjustment लिखता हूँ, और मैंने suppose करो कि यहाँ पे मैंने कुछ भी नहीं लिखा, और मैंने बाहर adjustment में लिख दिया, कि loan taker on 30 September तो ये वाला adjustment बाहर पता चल गया, और इसी को अभी थोड़ी दिर पहले मैंने कहा लिखा था, इसके अंदर लिखा था, interest तो निकलेगा आपका, ठीक है ना, अब सर, interest adjustment का part बनेगा के नहीं बनेगा, ये calculate कर रहे हैं, छे मैने का, पूरे साल का कितना है, दस अजार और छे मैने का बनेगा हमारा, पांच अजार, छे मैने का क्यों, क्योंकि September, October, November, December, January, February, March, September तो counting नहीं करेंगे, खेर क्योंकि 30 है, October, November, December, January, फर्वरी, मार, छे मैने का ब्याज निकलेगा, अब कई बार क्या होगा, जो बाते मैं बता रहा हूँ, बाद में आपको ये PDF दे दूँआ, जो बच्चे live देख रहे हैं, बाद में वीडियो भी देखेंगे, तो वीडियो देखते टाइम पे आप इन चीजों को ensure कर लेना, कि जो बाते मैं बता रहा हूँ, लिख नहीं रहा है, लेकिन उसे record जरूर कर लेना, मान लो, मैंने यहां लिखा interest, सर, इसका मतलब क्या हुआ, मान लेते हैं, अब ये line नहीं गीवन नीचे, मैंने लिखा interest, पहले तो ये बताईए, interest को भूल जाईए, interest लोन कितने महीने का निकलेगा, पूरे साल का, जब कुछ ना बोला जाए, तो कितने टाइम का निकलेगा, तो सर, आप एक बार मुझे बता दिजिए, interest बनता कितना है, सर, काइदे से दिखा जाए, तो एक लाख रुपे का करजा है, और दस परसेंट पूरे साल का निकालेगे, क्योंकि डेट नहीं गीवन, तो काइदे से interest बनता कितने का है, समझ मारी बाता है, लेकिन इसका मतलब है, सर, दस में से दो आपने payment कर दिया है, इसका क्या मतलब है, दस में से दो, इसका मतलब आपका जो अभी जो adjustment वाला part हो जाएगा, वो सिर्फ बच्चे का दस का नहीं करेंगे, हम किसका करेंगे, यानि आठ हजार का हमने payment नहीं किया, तो अब adjustment कितने का बनने वाला है, आठ हजार का, पहले बताईए, यहां तक विटाओं, यहां तक समझ में आ रही है बात आपके, सर, अगर मैं interest यहां पे 6000 कर दूँ तो, कितने का adjustment बनेगा, चार का बनेगा, अगर मैं यहां interest 10,000 कर दूँ तो, तो adjustment बनेगा ही ने, क्योंकि zero हो गया, यह कह रहा है नीचे, adjustment भी बोल दे के, interest आपका एक साल का निकलेगा, लेकिन आपने चेक कर लिया पहले, यानि, सर, interest की calculation करने से पहले आपको check कर लेना है, कि trial balance में पहले से कितना interest paid कर रखा है, फिर उसके बाद comparison करके आप बता सकते हूँ कि कितने रुपे का adjustment लगने वाला है, समझ रहे बात को आप, तो सर, interest के case में दो जगह हो सकता है ये, और ये hidden adjustment मैंने क्यों बोला पहले तो आप ये भी समझ लीजेगा, सर, hidden adjustment मैं इसको इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि, यहाँ पे देखेंगे, बाहर trial balance के कुछ नहीं लिखा हुआ, लेकिन फिर भी देखिए, आप direct और indirect होते हुए भी ये किसका part बन गया, एक adjustment का part बन गया, जो trial balance में given होगा, जो trial balance के अंदर given होगा सर, उसकी तो एक ही entry करेंगे, एक entry कहां जाएगा सर, वो चला जाएगा profit and loss के debit side, मेरे वाले example को देखते हुए आप बताईएगा, कि profit and loss के debit में कितना जाएगा, जो trial में given है, वही जाएगा profit and loss के debit side, मैं amount change कर देता हूँ, फिर से मैं पुराने वाला amount लिख देता हूँ, यहाँ पर that is 2000 रुपई, मैंने लिखनी है, यहाँ पर 2000, तो P&L के debit में कितना जाने वाला amount बताईए, सर 2000 चला जाएगा, adjustment में हुआ तो 2 entry, adjustment में हुआ तो 2 entry, adjustment में कौन सी 2 entry, एक चला जाएगा profit and loss के debit side, मैं भी करके भी दिखा हूँगा, और दूसरा चला जाएगा balance sheet के liability side, as outstanding interest, as outstanding interest, as outstanding interest, मान लो, मेरा सवाल यही है, इसको represent कैसे करेंगे सर, मैं आपके सामने एक बना रहा हूँ, यहाँ पर P&L, और एक आपके सामने में बना के चल रहा हूँ, balance sheet, ठीक है, इसी को मैं करके दिखा देता हूँ कि कैसे करेंगे, तो यह होगी हमारा सर P&L, और यह होगया सर, हमारा balance sheet, आपको पता यह क्या है, liability और यह क्या है, सर P&L के अंदर सबसे पहले जो trial balance के अंदर दे रखा है, उसे लिखेंगे, सबसे पहले loan in 10% to liability में चला जाएगा, एक लाख रुपए, पूरा लिख दिया, trial balance के अंदर interest दे रखा है, कितने का, तो P&L के debit में चला जाएगा, यहां तक सुझ मैं, अब adjustment दे नहीं रखा, लेकिन हमें पता चल गया, कि भाईया, इसका interest जो बनना चाहिए था, वो काईदे से देखा जाए, तो कितना बनना चाहिए, सर, 10,000 बनना चाहिए, अब 10,000 रुपे बनना चाहिए, जिसमें से payment हम 2,000 रुपे का कर चुके हैं, तो 8,000 रुपे का still हमें देना बाकी, तो अब जो देखा जाए, तो इसके अंदर add कर देंगे outstanding interest, add कर देंगे हम क्या, सर, outstanding interest, कितने, और P handle के अंदर तो बन गए पूरे 10, दूसरा balance sheet के liability में चला जाएगा outstanding interest, और that is आपका चला जाएगा हमारा 8,000, समझे कैसे करना होगा आपको, ठीक है, कोई doubt, कोई परिशानी, यानि अगर आपको date भी नीचे दे देता है, तो आप date के according करोगे, अगर मैं इसी के नीचे bracket में इसी के अंदर लिख देता हमान लेते हैं, तीस, नौ, दो हजार, बाइस, अगर ये लिखता, तो total interest कितना बनना था? 5, 5 में से कितना दे दिया? कितने का adjustment लगेगा? 3 का लगेगा, बड़ी सीधी सी बात है, उस situation में यहाँ दो लिखता, दो में मैं यहाँ पर आठ हैड नहीं करता, सरिफ 3 और ये 3 का उठा कर डाल देता? लाइब लिखेंगा, समझ मैं आई बात आपको यह, तो ये था हमारा interest on loan की बात करता है, ये interest, किसी को doubt है तो बताएए, किसी को doubt है तो बताएए, अगले adjustment पर चले, सर, next adjustment बनता है हमारा, इंटर्स अविस्मेंट, सर, इंटर्स अविस्मेंट, ये भी सर, hidden adjustment का ही पार्ट है, पहले देख लेते हैं, सर, कैसा हो सकता structure, ये आपके सामने मैं एक trial balance बना देता हूँ, एक trial balance बना देते हैं, ये होगे हमारा debit और ये credit, मैंने लिखा investment, मैंने अब 10% investment लिख दिया, और सर, investment assets होता है, that's why ये assets side में दिखेगा एक लाग, मैंने यहाँ लिख दिया, सर, interest, जिसको पिछला समझ में आ गया होगे, वो फटा-फट कैच कर लेगा, interest लिखा 2000, interest 2000 credit में, trial balance में लिखने का मतलब है 2000 मिला है, और आपका investment पे आपको मिलना कितने पर्सेंट चाहिए था सर, और 10,000 एक लाग रुपे पे कितने बनते हैं, 10,000 बनते हैं, अगर 10% दिखा जाए तो एक लाग पे कितना interest बनेगा, यानि मुझे interest मिलना चाहिए था, interest is equal to हमें 1,00,00 रुपे पे 10% मिलना चाहिए था, जो कि निकल के आता है हमारा, अगर 10,000 का ब्याज मिलना चाहिए, लेकिन मिला कितना है, इसका मतलब 8 और लेना, जब कभी भी कुछ चीज़े हमें लेना बाकी होता है, तो वो assets बन जाता है, तो यहाँ पर कहानी फिर से वही आता है सर, दो जगे की हम बात कर रहे थे हैं, एक तो चला जाएगा, कहाँ पर सर हमारा profit and loss में, profit and loss के किस साइड? credit साइड, दूसरे हम बात करें, कहा जाएगा सर, adjustment में हुआ तो दो जगे जाएगा, अगर adjustment में हुआ तो दो जगे, आप दिमाग लगाईए, adjustment में होगा तो दो जगे कहाँ जाएगा, एक तो चला जाएगा हमारा, एक तो चला जाएगा कहां सर, एक चला जाएगा balance sheet, या balance sheet के बज़ाएं मैं लिख देता हूँ add in income add in income जो भी income होगा उसमें जोड दिया जाएगा किस नाम से as accrued as accrued accrued interest as accrued interest सर अगर हुआ हमारा कहां पर second देखा जाए तो add accrued interest दूसरा balance sheet के assets में चला जाएगा assets में किस नाम से as accrued interest बताईए कोई doubt यानि जिसको interest loan वाला समझ में आ गया ना उसको ये भी आ जाएगा जाएगा कोई इसमें समस्या किसी को कोई दिक्कत ये adjustment number कौन सा था कोई doubt है बताईए चलिए और चलते आगे outstanding rent या expense सर भाला कि इसका तो पता है आपको बताऊ outstanding का क्या करते है दो जगह entry जाती है outstanding adjustment में तो कितनी जगह entry जाएगी कहां कहां दो जगह जाएगी P&L के debit side में और एक liability में लेकिन जब वो adjustment बाहर trial balance के कहेगा तभी तो आपको पता लगेगा कई बार examiner क्या करता है कि आपको बताएगा नहीं क्या outstanding आप खुद पता लगा लो जैसे सर मैंने rent का example लिया कुछ भी हो सकता है wages salary कुछ भी हो सकता है ये हमारे पास trial balance है और अगर मैं आपसे पूछू ना कि इस trial balance के अंदर जैसे कि rent दे रखा है पांच हजार और नीचे मैं दूँ adjustment में outstanding rent 4000 तो इसका adjustment आप बड़े easily से कर सकते हो ये तो चला जाएगा P&L के debit side और ये उसी P&L के debit side क्या हो जाएगा add हो जाएगा और यही amount कहां चला जाएगा balance sheet के ये तो पता है लेकिन अगर मैं adjustment में ना दूँ और फिर भी मैं बोलू कि जब या इसमें adjustment है तो करके दिखाईए तो अभी तो इसमें adjustment है नहीं adjustment कब बन जाएगा examiner एक line add कर देगा इसके अंदर मान लेते हैं मैं amount change कर रहा हूँ मैं amount change कर रहा है हाँ या 22 कर देखा ब्रैकेट में लिख दिया 11 month adjustment मैंने बाहर नहीं दिया कहां लिख दिया मैंने जैसे ही मैंने ब्रैकेट में लिखा इसका मतलब क्या होता है समझना क्या बताना चाह रहा है बोल रहा है भाईया यह जो rent है ना आपका 11 महिने का rent है इस रिष्ट जबकि आपको अच्छे से पता है हमारा P&L और balance sheet कितने महिने का बनता है 12 महिने का एक साल बोल लो या फिर 12 महिने बोल लो और rent जो है वो 11 महिने का इसका मतलब एक महिने का rent अभी हमने payment तो आपको यहां पर एक महिने का rent निकालना पड़ेगा कैसे निकालोगे सर रेंट एक महिने का निकालने का तरीका है जो आपका rent दे रखा है divide करो कितने से सर divide करो आप 11 से तो अगर आपको यह 22,000 रुपे बड़ी सीरी सी बात है आपने equation सीखा हुआ है बच्चो वाली चीज है यह अगर 22,000 रुपे आपका 11 महिने का और 11 से divide करते तो कितने महिने काएगा एक महिने का और आपका outstanding कितने महिने का यह आपको पता करना है outstanding भी कितने महिने का है तो सर यहाँ पर क्या outstanding rent होगा यह नहीं होगा क्या adjustment में बोला है आपको नहीं बोला ये कहां बोला हुआ है, trial balance के अंदर ही, तो ये भी किसका part माना जाएगा, एक hidden adjustment बोलो या फिर adjustment का part माना जाएगा, ऐसे situation में भी दो जगए entry चली जाएगी हमारी, ऐसे situation में दो जगए entry जाएगी, एक profit and loss के debit side, क्या होगा, add in expense, और एक entry चला जाएगा, balance sheet के, liability side, balance sheet के, sir, liability side, sir, amount मेरे वाले example को लेके चलते हैं, तो एक मेहने का outstanding पता है, कितना निकलता है, 2000, तो इस तर चला जाएगा, 2000, और liability में भी कितना आजाएगा, अगर आप मैं P&L का structure बना दूँ, तो P&L पता है, कैसे बनाओगे, सबसे पहले तो आप लिख लोगे, यहाँ पे rent, और आपने लिख लिया कितने, इसमें plus कर दोगे, outstanding कितने, और PL के अंदर तो कितने आगए, 24, यह P&L में, balance sheet के liability में चला जाएगा, 2000, समझ में आ रहा है आपको, तो यह adjustment भी कैसा adjustment था सर, जहाँ पे आपको hidden adjustment था, अंदर गीवन था, मतलब balance sheet, मतलब अलग से trial balance के बाहर तो नहीं कह रहा, लेकिन trial balance के अंदर यह, फिर भी यह adjustment का part माना जाएगा, ठीक है, कितने adjustment होगे सर, यह कौ किसी को doubt है तो बताएगे, यहां तक किसी को doubt है तो बताएगे, पूजा, गौतम, भावेश को doubt है तो बताएगे, No, तो आज हम यहीं तक adjustment करेंगे, बाकि जिन बच्चों को note करना है, फटा-फट से note करेंगे, यहां से था, यहां से था, चीक है, आपका परसो एक और class है, परसो के बाद फिर हम regular class करेंगे, और परसो परसो एक और class है, उसके आप फिर regular का provision करूआँ, और परसो सारे adjustment में खतम कर दूआँ, आपको PDF भी मिल जाएगा और content में आएगा, noting जरूर कर लिजेगा, चीक है, ओके, good night, फाइनल अकाउंट के अंदर हमने क्या देखा था, फाइनल अकाउंट के अंदर बनाने के लिए आपको एक ट्रेडिंग अकाउंट, एक ट्रेडिंग के बाद profit and loss, profit and loss के बाद balance sheet, तीन चीजों में divided है, ट्रेडिंग अकाउंट का main purpose, main मकसद होता है कि वहाँ से gross profit निकाल ले या net profit निकाल ले, और, sorry, gross profit निकाल ले या gross loss, और P&L का main मकसद क्या होता है, वहाँ से क्या निकाले, net profit या net loss, और इन सभी को कहाँ भेज दें, balance sheet में और balance sheet में जाने के बाद वो दोनों tally हो जाता है, हमारा काम खतम हो जाता है, ट्रेडिंग अकाउंट बनाने के लिए आपको knowledge होना चाहिए, सर किस चीज का एक तो होना चाहिए, direct expense और indirect expense, तो direct expense कौन से होंगे, जितने भी factory से related खर्चे होंगे न, उसे direct expense बोले जाएंगे, जैसे कि carriage invert हो गया, जैसे cartridge हो गया, freight हो गया, या manufacturing expense हो गया, या octree हो गया, custom duty हो गया, wages हो गया, power हो गया, wages और salary है, तो ये सारे direct expense से किस से related होगा हमारा trading account से, एक दूसरा आ जाता है trading account यानि factory के बाहर के खर्चे, यानि office जिसको मैंने नाम दे दिया, तो office में क्या हो सकता है इसा, indirect expense उसे बोलेंगे, जैसे general expense, light, electricity, salary, ये सारे कहा जाते हैं हमारे office के अंदर के खर्चे आ गए, तो office वाले खर्चे कहा जाएंगे, पी एंडल में और जो कि हमारा trading वाला खर्चा है वो factory वाला ट्रेडिंग में, एक format बनाया था, एक trading account, उसके नीचे पी एंडल और ये, ये PDF मैंने आपको share भी कर दिया था, इसके बाद हम आगे continue चलें, तो सर एक question भी किया था, आपके book का ही question है ये, सर बुक कौन सा ले रहे हैं, जे आर मुंगा बुक को follow कर रहे हैं, हर किसी बच्चे के पास book होना चीए, पूरे डेली उनिवर्सिटी में मातर एकी book चलता है, जे आर मुंगा चाहे कोई बच्चा किसी college का हो डेली उनिवर्सिटी में, उससे college में एकी recommendation करते हैं वो, कुछ college में हो सकता है, मेभी के आपका DK goal कर रहे हो, लेकिन इतना popular नहीं है, जितना के JR मुंगा popular है, इसके बाद सर आगे हमने क्या किया था, आगे हम आगे थे सर adjustment करने के लिए, और adjustment करते करते हमने देखा के सर adjustment बोलेंगे किसे, तो जो trial balance के बाहर चीजे गीवन होगा, उसको क्या बोलेंगे हम, adjustment, adjustment में सबसे पहले हमने क्या देखा, हमने देखा closing stock पे, closing stock या तो आपको गीवन हो सकता है trial balance के अंदर, या गीवन हो सकता है adjustment में, तो trial balance के अंदर जो भी information गीवन होता है, हमेशा उसकी एक ही entry करते हैं, और जो adjustment में information गीवन होता है, दो entry करते हैं, तो trial balance के अंदर अगर closing stock गीवन हुआ, तो सरिफ और सरिफ हम कहां लेखी जाएंगे, balance sheet के asset side, लेकिन अगर adjustment में गीवन हुआ, तो एक कहां चले जाएगा, हमारा trading account के credit side में, दूसरा balance sheet के asset side, यहाँ पे एक twist आता है, कि आपका closing stock के दो value दे देते हैं, एक market value और एक book value, तो आपको कौन सा value, अगर दो value दे दिया, तो कौन सा value consider करोगे, तो जवाब है sir, इसके अंदर से आपको consider करना, whichever is lower, जो दोनों में से lower है, वो value आपको consider करना है, तो मैंने उसके हिसाब से सारी चीज़े यहाँ पे लिख भी दिया, बाकि previous वीडियो में मैंने धीरे धीरे बताया हुआ है, वो आप देख सकते हैं, इसके बाद एक आता है, outstanding, unpaid, accrued, या फिर आप कह सकते हैं, बहुत सारे नाम हैं इनके, अगर adjustment के अंदर हुआ तो दो entry, expense के अंदर add और balance sheet के liability में, अगर आपका होता है कहाँ पे sir, entry होता है आपका trading account में, तो कहाँ जाएगा trading account के case में, सिर्फ और सिर्फ जाएगा balance sheet के liability side में, balance sheet के liability side में, इसके बाद आगे देखा जाए, तो आगे क्या है हमारा sir, अगला point है हमारा prepaid expense, expired expense related to next year, prepaid expense की बात करें, तो यहाँ भी trial balance के अंदर होगा, तो सिर्फ जाएगा balance sheet के assets में, अगर adjustment में हुआ तो expense में से minus, और balance sheet में asset side पहुंच जाएगा, अगला देखा था sir, हमने क्या depreciation, depreciation अगर adjustment में है, तो assets में से minus, profit and loss के debit में, लेकिन अगर depreciation आपका है trial balance में, तो सिर्फ P&L के debit side में जाएगा, साथ के साथ provision for depreciation, इसके दिखाने के दो तरीके थे, अगर आपका trading, trial balance में है, तो ये चला जाएगा, या तो liability में दिखा दो, या फिर assets में से क्या करो, minus कर दो, लेकिन अगर adjustment में हुआ, तो आपको एक P&L के debit में तो दिखाना ही पड़ेगा, साथ के साथ आपकी मर्जी है, कि आप assets में से minus कर दीजिए, या फिर आप उसे provision for doubtful debt, जो पुराना पड़ा हुआ है, उसके अंदर add-on करके liability में दिखा दीजिए, इसके बाद हमने देखा था bed debts, अगर trial balance के अंदर bed debts given है, सार तो P&L के debit में जाएगा, अगर adjustment में bed debts given है, तो दो जगह जाएगा, कहाँ P&L के debit में चला जाएगा, और दूसरा चला जाएगा balance sheet, balance sheet में debtor में से minus, अगर आ जाता है provision for doubtful debts, trial balance में है, तो इसे हम दिखाएगा profit and loss के credit side, हाँ, answer में कई बार आपको अलग जगह देखने को मिल सकता है, लेकिन आपको दिखाना है profit and loss के credit side, लेकिन अगर adjustment में given हुआ, तो दो जगह दिखाना है sir, कहाँ P&L के debit side में, और दूसरा sir, एक जाएगा हमारा P&L के debit side में, दूसरा उस debtor में से क्या तरेंगे, minus कर देंगे, इसके बाद आपका आगे दोनों अगर साथ में आ जाए, दोनों के तीनों साथ में आ जाए, एक provision for discount भी है, तो क्या treatment होना है sir, trial balance वाले को, तो bad debts को तो हम दिखाएंगे sir, debit में P&L के, provision for doubtful debts दिखाएंगे credit में, और provision for discount दिखाएंगे credit में, लेकिन जब adjustment में होगा, तो सबसे पहले हमें minus करना है bad debts, फिर minus करना है provision, फिर minus करना है discount, और ये तीनों खर्चे P&L के, कहाँ चले जाएंगे sir, debit के अंदर आ जाएंगे, इसके बाद हमने देखा था sir, क्या, एक question हमने देखा, और इसके basis पर trial balance का, जो कि जो adjustment किया, उसके उपर हमने एक question कर लिया था, एक adjusted purchase, adjusted purchase में में मैंने कहा था, आपका opening stock plus purchase minus closing, purchase return somehow कई बार minus होता है, और कई बार नहीं होता, adjusted purchase के case में, आगे था goods use, goods use कहां कहां हो सकता है, proprietor अपने लिए use कर सकता है, charity में हो सकता है, free sample में हो सकता है, या lost by fire हो सकता है, अगर अपने personal use करता है, तो that is a drawing, अगर trial balance में है, परचेस से minus हो जाएगा, free sample में भी अगर adjustment में दे रखा है, तो मैंने बताए, less from purchase P&L के debit में, और अगर trial में है, तो सरफ P&L के debit में, charity का बिल्कुल same adjustment आपका होना था, lost by fire अभी हमने करा नहीं है, इसको हम अलग से करेंगे, इसके बाद देखा था हमने एक question, जो की हमने कर लिया था, आपके book का ही question number 7 है, honors में कोई और question हो सकता है, program में कोई और, आप question के digit देखके, इसको मिला सकता है, इसके बाद हमने और adjustment आगे लेके गए थे, prepaid life insurance, और including the general insurance, तो life insurance, कभी-कभी insurance के अंदर, एक life insurance का पार्ट जुड़ा हो आता है, तो वो life insurance का पार्ट वहां से हटा, कि कहां ले जाते हैं, capital में minus कर देते हैं, और normal insurance कहां चले जाएगा, prepaid में, लेकिन normal insurance को चेक करते हैं, क्या पता वो 12 महिने से ज़्यादा का है, तो सिर्फ 12 महिने का चला जाएगा, P&L के अंदर, बागी का हिस्सा आपका चला जाएगा, कहां पे सर, बागी का हिस्सा चले जाएगा, balance sheet के assets में as a prepaid, इसके बाद हमने देखा था, omitted purchase, omitted purchase के अंदर, आपका या तो goods भूल सकते हो, लिखने के लिए, या फिर assets भूल सकते हो, अगर आप goods लिखने के लिए भूल गए, तो उस situation में क्या होगा, एक तो purchase में add-on हो जाएगा, और एक creditor बन जाएगा, आप assets लिखना भूल गए, तो उस situation में assets बढ़ जाएगा, और दूसरा कहां चले जाएगा, हमारा balance sheet के liability में as a creditor, लेकिन मुद्दे की बात है, अगर आप assets लिखना भूलते हैं, तो depreciation का सवाल आता है, तो depreciation आपकी इच्छा है, अगर date दे रखा है, तो according to date लगाई, या date नहीं दे रखा, एक P&L के debit में और एक capital के अंदर क्या होखा, add हो जाएगा सरी, इसके बाद देखा था interest on drawing, interest on drawing, interest on drawing इसी के नीचे था हमारा, जो की same P&L के credit side, adjustment में तो P&L के credit side, और drawing में add या less from capital कह दो, इसके बाद था सर हमारा interest on loan, interest on loan hidden adjustment का basically part होता है, interest on loan, अगर आपको adjustment में दे रखा है, तो P&L के debit में और balance sheet के liability में, लेकिन अगर आपका trial balance में है, तो सरिफ P&L के debit में, यहां मुद्दे की बात है, कई बार आपको insight date दे देता है, trial balance के, तो date के according calculate करके, आप पता करोगे कितना part हमारा outstanding है, same interest होता है आपका investment पे, तो बिल्कुल same हमने यह वाला topic भी complete कर लिया था, इसके बाद हमने देखा था, outstanding rent expense, outstanding का पहले भी discussion किया था, उसका अगला part था, trial balance के अंदर ही आपको rent, wages, salary, किसी के अंदर आपको bracket में डाल देगा है, 11 महने, 9 महने, 8 महने, जैसे कि मैंने एक example के अंदर आया यहाँ पे, 11 महने डाल के दिखाया हुआ है, तो सर जब trial balance के अंदर ही basically यह डाल दिया जाता है, 11 महने, तो यह 11 महने का है, जबकि हमें कितने महने का दिखाना होता है सर, 12 महने का, तो जितना part outstanding निकलता है, वो निकालके हम आगे continue कर लेंगे, यहाँ तक हमने पूरा का पूरा part जितना अभी तक किया है, 5 से 6 classes में वो में हमने cover किया, आज हम इसके आगे देखेंगे, और property, plant and equipment का एक थोड़ा सा concept करने वाले हैं, चलिए, अब जो बच्चे नए जोइन होते हैं daily basis पे, मैं उन सभी को चाहे offline में हो, चाहे आपके online में बच्चे हो, पुरानी classes के जो बच्चे live classes में हैं, या online classes में उनको तो videos content में मिल जाएगा, जो बच्चे offline में हैं, उनको मैं link provide कर दूँँगा, ताकि पिछला backup आप देख क्या है, आपका exam FAB में start हो जाएगा, तो इतना समय नहीं है, कि आपको बार बार वो classes कराया जाए, क्योंकि ये chapter अभी चलके, बस 26 तारिक तक रुख जाईए, 26 के बाद, एक paper 28 का है, Christmas Day निकलते ही, आपके classes को मैं क्या करने वाला हूँ, regular, और जल्दी से जल्दी मेरी courses है कि आपका syllabus को पहले खतम कराया जाए, revision का तो मैं guarantee नहीं लेता, लेकिन हाँ, जैसे मैं short revision की बात करूँ, मैं एक घंटे के अंदर पूरा syllabus खतम करने की बात करूँ, तो जैसे fast, rapidly मैं इसको खतम कर सकता हूँ, rapidly आपको तभी फाइदा मिलेगा, जैसे आज वाला adjustment मैंने पूरा revise करा है, मुश्किल से 10 minute लगा, उस बच्चे को सारी बात समझ में आ जाएगा, जिसने पढ़ रखा है, जिसने नहीं रहेगा कि 5 से 7 परवरी तक हम अपना पूरा असले बस complete कर लें, जिसमें से अभी पहला ही चप्टर स्टार्ट हो है, हमारा final account, काफी बच्चों को तो अभी ये भी नहीं पता है सर, कि हमारा become के अंदर अभी पढ़ाई अंदर मान लेते हैं 10 चप्टर है, तो कुछ बच्चे सोच रहें के semester 1 और semester 3, तो बच्चों के माइंड में है 5 चप्टर अभी आ जाएंगे और बाकी के 5 चप्टर हमारे semester 2 में काम आएंगे, तो ऐसा नहीं है, यहाँ पे ही आपका पूरा का पूरा भुक खतम होगा, यह reality है, बहुत बच्चे के माइंड में यह चल रहा होता है, कि semester 1, semester 2, school वाली आदत लगी होती है, first term, second term, तो वहाँ पे क्या होता है, first term के अंदर आधसली बस आता है, और second term में क्या होता है, पूरा, तो यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ जो है semester 1, first term मान लो, final term मान लो, जो है, तो यही है, पूरी किताब, second semester के अंदर तो आपको दूसरे subjects मिलने वाले हैं, यह subject तो सारे कातम हो जाएंगे, दूसरे subject, अब मैं यहाँ पर बोलूँगा, काफी सारे बच्चों ने न, एक न कुछ बच्चों का मैंने देखा mentality के दो subject था, एक था finance for everyone, subject, और एक subject था finance for everyone के जगाए पर रंग मंच के नाम से था, हिंदी का subject था, कुछ, तो बच्चे सोचते हैं के नाम से वो, देखो, मैं कहूं तो finance for everyone का, आपको ना तो study material मिलेगा, ना classes मिलेगी, कुछ नहीं मिलने वाला market के अंदर, आप परिशान रहोगे, इंदी का study material upload भी हो चुका है, आप side पर जाओगे, तो जिन बच्चों ने finance for everyone, पहले आप देख लिजिएगा, मेरे कहने पर नी, study material पहले आप देख लिजिएगा, content देख लिजिएगा, आपको समझ में आ रहा है, क्योंकि उसको finance for everyone का मतलब होता है, कि आप अपने जीवन काल में, अपने normal day to day routine में, हर चीज जो की commerce related है, वो आना चाहिए, चाहे आपको banking हो, चाहे आपको insurance हो, चाहे आपको accounting हो, चाहे आपका taxation हो, याने each and everything की थोड़ी थोड़ी knowledge दी गई है आपको, चाहे आपका company से related हो, तो वो हो गया finance for everyone, तो उसको पढ़ना एक systematic मेरे हिसाब से syllabus, देखो, real life के लिए ठीक है, लेकिन उसको पढ़ाने वाला भी होना चाहिए, और उससे related कुछ systematic हमारे पास study material भी होना चाहिए, जो की market में available नहीं है, लेकिन हिंदी एक ऐसा subject है, जो आप पढ़ते आए हो, 10th के अंदर तो आपके पास compulsory था, कुछ बच्चों ने 12th मे चोड़ा होगा, और first year में तो आपके compulsory होंगे, चाहे बच्चा regular का है, चाहे SOL का है, चाहे NC web का, कहीं का भी है, हिंदी से बच नहीं सकते हैं, तो एक रंगमंच नाम से subject था, या फिर history नाम से subject था, मेरे हिसाब से उसके अंदर आपको ज्यादा benefit easy तरीके से आप कर सकते हो तो जिन बच्चों ने ले लिया सर वो क्या करें, फॉर्म तो भरा जा चुका, वो free of cost जाके SOL department में जाके अपने subject को change करा सकते हैं, कब करवा सकते हैं, सर एक्जाम से पहले पहले तक आप syllabus को जाके change करवा सकते हैं, core subject को नहीं बदला जा सकता है, लेकिन option में चाहे साइवर कैफर वालों ने गलती कर दी चाहे, आपने जल्द बाजी में गलत भर दिया, तो उसको change कराया जा सकता है, उसको कोई charges नहीं होता, लेकिन date sheet exam के आने से पहले, role number आने से पहले, यानि आप मान के चलिए, जनवरी आपके पास पूरा है, एक बार देखिए, समझे किसी बच जरूर इस पर notice करिएगा, चलिए, अब एक section देखिए, ध्यान दीजिएगा, तो चलिए start करते हैं, सबसे पहले मेरा करने का simple सा तरीका है सर, हम कभी भी ना, हम चीजों को अलग-अलग करके नहीं लिखेंगे, जो चीजे मिलता जाएगा लिखते जाएंगे, सबसे पहले देता है सर, cash in hand है सर, 1400 रुपीज, तो मैं ये asset side है, आप देखते जाएए, cash in hand, आपका 1400 रुपीज, इसके बाद cash at bank 2600 रुपे है, तो आप simply bank लिख लीजिए, 2600 रुपे, इसके बाद sundry debtor है, 8600, हमेशा याद रखिएगा, debtor पर adjustment होता है, और नहीं होता तो एक बार check कर लिजिएगा, सर, बिल्कुल है, और ये दे रखा है, 86000, तो मैं अंदर के side लिख रहा हूँ, 86000, इसके बाद stock के आगे date दे रखा है, तो सर, ये opening stock है, तो यहाँ आ जाएगा two opening stock, opening stock, सर, opening stock है, कितने का यहाँ पे given, 62,000 रुपीज का opening stock है, ये trading और profit and loss है, format व अगर लिखना है for the year ending, अगर ये सारे formatting नहीं करोगे, marks नहीं मिलने वाला आपको, इसके बाद सर, given है, आपका furniture and fixer assets है, तो यहाँ लिख देता हूँ, मैं फरनीचर, सर, फरनीचर कितने का 21,400 का, इसके बाद सर, क्या है, office equipment है, मैं यहाँ लिख देता हूँ, office equipment, सर, office equipment कितन का है, सर, 16,000 रुपे का, adjustment बाद में देखेंगे, इसके बाद क्या given है, सर, building, मैं यहाँ लिख देता हूँ, building, सर, building कितने का है, यहाँ पर, adjustment देखा जाए, तो building पे भी है, furniture पे, office equipment, motor car पे भी है, तो building कितने का है, 60K का, इसके बाद, building के बाद, motor car 20 का है, motor car कितने का है, सर 20, जिस पे adjustment होगा, अंदर लिखेंगे, creditor कितने का है, 43 का, तो मैंने इधर लिख दिया, creditor, कितने का 43,000, keyword का इस्तमाल कर रहा हूँ, ताक कि आपको visible हो सके, अब loan, loan में हमेशा ध्यान रखिएगा, loan का मतलब कभी भी liability हमेशा नहीं होता है, आपको अगर credit side में given है, तो liability ह और अगर debit side में given है, तो क्या मानूगे, वो loan क्या है हमारे लिए, assets है, वो क्या होगा हमारा, assets, तो यहाँ पे loan देखो, आपका कहा दिख रहा है, credit side में, तो liability है यह loan, तो इसलिए हम इसे loan को side put करेंगे, कितने रुपए सर, 30,000, इसके बाद reserve for doubtful debts, मैंने बताया था, trial balance में हो, तो P&L के credit में लिख देना है, तो by reserve for doubtful debts, सर कितने रुपए का है amount, amount है सर, 3000 का, इसके बाद सर आगे है purchase 1,40,000 रुपीज, तो purchase inside लिखना है, 1,40,000, minus कर देंगे सर, purchase return, देखेंगे कब आता है, purchase return आगे ही आगया, 2600 रुपए, ये भी यहीं direct minus हो गया, आगे देखेंगे सर, sales दे रखा है, 230, और sales return भी है, तो by side में आजाएगा sales, और that is 230, और minus कर देंगे सर, sales return कितने का है सर, 4,200, इसके बाद ये भी हमने कर लिया, फिर salary, 11,000 रुपए, profit and loss के debit में लिखेंगे, तो मैं मान लेता हूँ, मेरा यहां trading खतम हो जाएगा, 10-12 line में, यहां पर लिखेंगे salary, और salary सर, कितने का है, 11,000, एक बात देखना होगा, क्या adjustment किस पर है, जरूर पढ़ लिजेगा, building पर, furniture पर, plant equipment पर, हमारा motor car पर, closing stock पर है, reserved debtor पर है, insurance premium पर है, और life insurance premium है, और इसके आगे salary बगेरा पर नहीं है, rent for go down, go down कहां होता है, सर, factory में होता है, तो इसलिए rent यहां पर आएगा, go down basically factory में होता है, तो rent for go down, पच्पन सो रुपे, trading में आ गया, rent for go down के बाद आपका given है, interest on loan 2700 रुपे, तो P&L में आएगा, interest on loan 2700 रुपे, इसके बाद सर दे रखा है, rent and taxes 2100 रुपे, यहीं पर आएगा, rent हमारा 2100 रुपे, इसके बाद given है, discount allowed 2400 रुपे, यहीं आएगा discount, discount, discount आगया सर 2400 रुपे, discount के बाद है, आपका discount receive है, तो credit में आ जाएगा, discount receive, कितने रुपे है सर, discount receive, 1600 रुपे, हाला कि आप पहले कर चुके इन question को मैंने दिया था, freight on purchase 1200 रुपे है, trading का part है freight, कितने रुपे सर, 1200 रुपे, carriage outward है, तो P&L का part होगा, तो carriage outward, कितने रुपे carriage outward, 2000, carriage outward के बाद drawing है, drawing सीधा minus हो जाता है, capital पहले हम capital mention कर देते हैं, और minus कर देंगे यहाँ drawing, और drawing amount is 12,000, drawing के बाद printing और stationery अठारा सो, printing अठारा सो, printing और stationery के बाद electric charge, electric charge बाइस सो है, तो electric charge, चार्ज कितने रुपे, बाइस सो, इसके बाद देखा जाए, electric charge के बाद, बाइस सो के बाद, insurance 500 रुपे है, सर इसके उपर adjustment है थोड़ा सा, मैं अलग से लिख देता हूँ, insurance, कितने रुपे है insurance, पच पन सो रुपे, इसके बाद journal office expense 3000 रुपे, यहाँ बीच में डाल देते हैं, सर, जगह है नहीं, कितने रुपे, 3000 रुपे, इसके बाद आगे कहता है, bed debts 2000, यहीं डाल देते हैं, कहीं, bed debts 2000, इसके बाद गीवन है, bank charges 1600 रुपे, कहीं नहीं, कहीं adjust तो करना है न, bank charges, मैं यहां adjust करता जा रहा हूँ, इसको कैसे नहीं कैसे करते हैं, charge, कितने रुपे, 1600, अगला आगया motor car expense 3600 रुपे, यहां लिख देते हैं, motor car, आप इसको मैं बोलता जा रहा हूँ, तो आप verdict से भी आप ध्यान रखिएगा, capital दे रखा है, 162, 162, सर यह मैंने पूरा का पूरा पार्ट complete कर लिया, इसमें transfer में किसी को doubt, यह तो clear है कि कौन सा item कहां लेके जाना है, अब adjustment पढ़ लेते हैं, prepare trading account सर वही तो बना रहे हैं, ठीक है, depreciation लगाना है, 5% building पे, तो building यह रहा, इसके उपर depreciation लगा देते हैं, तो depreciation, depreciation, यहां लगाते हैं, depreciation, तो depreciation minus में debt, सर 5% that is 3000, और double entry depreciation का कहा जाएगा पता है, पी हेंडल के debit में, मैं बाद में लिख लूँगा, मैं अलग से लिख लेता हूँ, इखटा लिख दूँगा मैं, ठीक है, मैं depreciation यहां लिख रहा हूँ, rough work कर रहा हूँ, 3000, furniture पे आपका कितने % है, 10%, minus कर देंगे debt, furniture पे, तो 2140, तो furniture पे आएगा 2140, मैं एक खटा दिखा दूँगा जगह नहीं है, equipment पे 1500 है, तो 1500 कितना आएगा, equipment पे minus कर देंगे, depreciation, लेकिन एक adjustment नीचे है, इसलिए मैं बाद में करूँआ, motor car पे 20% है, तो depreciation motor car पे 20%, that is 4000, तो depreciation आगया सर 4000, मुद्दे की बात है, हाला कि एक class के अंदर ये कर चुके हैं, हम फिर भी में बता देता हूं, कहता है, insurance premium 4000 to what the proprietor की life से related, तो सर यहां से सबसे पहले तो LIC घटा दो, LIC कितने का था सर 4000, proprietor का था, जिसे बोलेंगा, drawing तो minus में LIC 4000, यहां तक समझ में आई, अब जो बचा हमारे पास, यह बचा सर 1500 रुपए है, चलो थोड़ा उपर जगए ले जाते हैं इसको, क्योंकि हमारा नीचे का काम है, mainly, चलिए, तो 1500, और 1500 में भी क्या कहा नहीं कहा रहा है सर यह, यह देखिए कहता है कि 1500 रुपए में भी 1 से 20 से लेके 31 6 सक है, यानि कहता है 14 2020 से लेके बाकी का insurance 36 2021 तक का है, यानि सर टोटल देखा जाए तो 15 महीने का है, जबकि हमें तो यहां 12 महीने का दिखाना था, तो सर 3 महीने का extra है, तो 15 100 रुपए जो है आपके, divided by 15 into में 3, that is 300 रुपीस extra है, तो क्या करेंगे, यहां से minus कर देंगे किस नाम से, prepaid के नाम से 300 रुपे, अब आगया actual figure 1200 और balance sheet के assets में आ जाएगा, prepaid कितने रुपए का 300, समझ में आ रहे हैं यहां तक, यह हम पहले भी कर चुके हैं एक बार detail में, ठीक है न, तो इस पे ज़्यादा focus नहीं करता है, अगला adjustment जिसके लिए पूरा question हम कर रहे हैं, कहता 31 मार्च 2021 में, it was deducted the management revalued the office equipment of 20,000 before charging current depreciation, कहां management ने एक फैसला लिया कि हम equipment की जो value है न, आप 20,000 करने जा रहे हैं, तो अब आपको चेक करना होगा, sir, equipment की value जो 20,000 हो रही है, वो चेक करते हैं, तो सबसे पहले equipment था कितने का 16 का, question क्या कहता है, भाईया इसे 16 मत मानो, इसके value को बढ़ा दो, इसके value को कितना कर दो आप, 20,000 करने को कह रहा है, तो जब assets का increment लगेगा, तो एक इधर revaluation भी create हो जाएगा, sir, यहाँ पर एक revaluation create होगा, revaluation कितने रुपे से बढ़ गए, sir, 4000 रुपे से बढ़ गया, समझ में आ रही है बात आपको, 4000 रुपे से बढ़ गया, तो depreciation अब लगाया जाएगा इसके उपर, तो इसके उपर depreciation जब लगाएगे, कितने percent लगाने, sir, 15%, तो यह कितना आएगा, sir, 3000, sir, यहाँ पर भी आपको depreciation का impact दिखाना होगा, 15,000, 4000 जो बढ़ गया, उसके उपर कितने percent, sir, 15%, that is, 600, तो यहाँ पर जो increment आएगा, वो 36,000 आएगा, और यहाँ पर कितना आजाएगा, sir, 17,000, अब मुद्दे की बात है, sir, depreciation कितना दिखा है, यहाँ पर इसका, तो मैं depreciation दिखा रहा हूँ, basically, इसका plant, किसका equipment का, तो equipment पर वैसे तो लगा था कितना 3000, लेकिन 600 इधर deduct भी तो हो गया, तो आपको समझ में आजेगा, नए adjustment जो मैंने किया, उसको देखे, कैसे करना है, तो सबसे पहले जितना पार्ट बढ़ गया, हमने किदर दिखा दिया, sir, liability side, liability side दिखाने के बाद, हम depreciation लगाने गया, तो दोनों side depreciation लगा दिया, दोनों amount पे, अब जब P&L में depreciation लेके गए, तो assets वाला भी ले जाएंगे, और liability वाला भी ले जाएंगे, तो liability assets दोनों आपस में debit credit minus हो के, net amount यहाँ पे कितना आगया हमारा sir, 2400 रुपए, in case of हमारा assets का revaluation upside जाता है, तो फटा-फट से देखिए, हमने जो adjustment सीखा है कि इसमें यह लिखा है सारी बाते मैंने, मैंने काता है, increase होता है, तो उस case में आपका depreciation 10% लगेगा, तो यह देखे, दोनों side ले गए, अब P&L के debit side में कितना आएगा, इस बात को आगे continue करते हैं, सर, P&L के debit side में जो depreciation आएगा, आप बताइए देखके कितना आना चाहिए P&L के debit में, कितने, 100 रुपए आएगा P&L के debit में, क्यूंकि 200 रुपए तो था ही, और 100 रुपए वो minus हो जाएगा जो liability, तो इसका मतलब यह कितना आजाएगा P&L के, 100 रुपए, अब यह आपको समझ में आ गया होगा, क्या कहानी है यहापे, ठीक है ना, कैसे treatment करना है, तो सर, यह question हमने जो किया, यहाँ तक का treatment हमने खतम कर दिया है, सारे depreciation को add कर देते हैं, इनको 3 और 4, 7, 2, 9,140 रुपए, तो मैं और बाकी के depreciation लिख देता हूँ, अब फटा-फट से एक काम रहे गया, totaling का, तो totaling कर देते हैं, सर, 2, 30, एक तो रही गया, closing stock, closing stock कितने का 44,000 का, तो by closing stock 44,000 के, और यह कहां जाएगा, closing stock आजाएगा 44,000 के, देखो, space थोड़ा सा कम रहेगा, इस chapter में, क्योंकि मैं दूसरे page पर जाना नहीं चाहता, जाने नहीं जाने का main reason यह है, कि एक ही जगह दिख जाए आपको, हाँजे, आरे हाँ, reserve for bed dates भी रहे गया, कितने percent, 5%, तो debtor पे minus, reserve, 5%, 8600 पे 5%, 3300, और यह आजाएगा, provision for doubtful debt, liability side में 36 ठीक तो है, 4000 में से 600 माइनस होगा, 34 आएगा, यह आएगा, 3400, यह आएगा, 3400, यह रहे ठीक है, 32, minus 42, यह रहे ठीक है, 222, 5800, प्लस 44, 269, 800, यह रहे ठीक है, 269, 800, माइनस कर लेते हैं, एक चालिस में से 2600 माइनस कर लेते हैं, तो क्या आएगा, 137, 400, माइनस 62,000, माइनस 137, 400, माइनस 55, प्रॉफिट आगया, 63, 600, चेक कर यह ग्रॉस प्रॉफिट, सर, जी पी चेक कर यह किताब में, 69, 63, 600, चीक है, ठीक है, ठीक है, कोई बात ने हमारा ठीक है, हम यही पर लेके चलेंगे, 63, 600, सर, रेंट गो डाउन में ले लिया, आपने तो बोला, यहां लेंगे, आप इसके लिए नोट देना पड़ेगा, देखिए, क्योंकि रेंट जादा से जादा इसने ओफिस में भी हो सकता है, लेकिन मैं गो डाउन कंसिडर करूँगा, तो हमारा सवाल भी ठीक माना जाएग यह आगे, 68,300, लेकिन सर, प्रॉफिट नेट अस्रीम आना चाहिए, 68,300 में से माइनस कर देते हैं, कि करके, 36,000, 11,000, 3,000, 27,000, 21,000, 24,000, 1600, नेट प्रॉफिट 16,800, चेक करिए, 16,800, तो देखें, नेट प्रॉफिट आपका से माना चाहिए, इसको बदल देते हैं, थोड़ा कलर चेंज कर देते हैं, कर लिजेगा, वीजूल हो जाएगा, तो सर, एड हो जाएगा, एनपी, माइनस, 12,000, माइनस 4,000, 162, 860, मैं ये डेप्रीशेशन यहां से हटा रहा हूँ, ये तो मैं ऐज़ा वर्किंग नोट कर रहा था, 44,000, ये आगया, 239, मैं यहां लिख रहा हूँ, 239, 260, सर, यहां पर भी डिफ्रेंस आपका, आएगा नहीं आएगा, नहीं आएगा, चेक करिए, यहां जाएगा, 239, 260, आप इसका टोटल करके चेक कर सकते हैं, मैंने आउटर में नहीं लिखा लिखेंगे, आप लिख सकते हैं, सर, पेज नंबर प्रोग्राम में नहीं मिल रहा, सेम कुश्चन है, बस थोड़ा सा अजिस्मेंट अलग है, पेज नंबर पे मत जाईए, आप हेडिंग देखिए, उसके अकॉर्डिंग मिल जाएगा, वहां प्रीपेड इंसॉरिंस दे रखा है, चलिए, नोटिंग करिए फटा-फट से इस कुश्चन को, अजिस्मेंट नंबर, कौन सा होगा बताओ, 19, अजिस्मेंट अजिस्मेंट नंबर 19, लॉस्पाइ, प्रीपेड, या फिर, या फिर, लॉस्पाइ, लॉस्पाइ, फिर, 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 लॉस तो वो कैसे treatment होगा तो वो slivers का party नहीं है तरिफ क्या है goods अब मान के चलो आपका loss by fire या theft यानि यह जो नुकसान है ना इस नुकसान को हम कहेंगे सर यह abnormal नुकसान है नुकसान दो तरीके का होता है एक होता है normal एक होता है abnormal नॉर्मल तो routine nature का होना ही तैह होता है abnormal का मतलब होता है सर इसके अंदर शायद कभी कभी हो जाए तो lost by fire या फिर theft कोई भी goods हो जाता है तो कभी कभी होने वाला है तो आपका कभी कभी होने वाले का अगर आपका मान लेते हैं stock बहुत महंगा है तो insured होगा goods insured यानि insurance करवा रखा होगा या फिर दूसरा circumstances possible है कि goods not यानि आपने insurance लिया ही नहीं है goods not insured यानि या तो आपने insurance करवा रखा है या फिर insurance नहीं करवा रखा है सर अगर insurance की बात करें अगर आपने करवा रखा है तो यहां दो बाते निकलेगी या तो आपको insurance claim मिलना तो तय है क्योंकि insurance करा है तो insurance claim तो मिलेगा तो सर दो बाते हो सकती है या तो आपको मिल सकता है पार्टली claim जो कि जनरली होता है पार्टली क्लेम या मिल सकता है आपको फुल क्लेम एक एक्जामपल के मदद से भी हम इसको समझेंगे एक एक्जामपल से समझ लेंगे इसको मान लेते हैं कि मैंने इंसॉरेंस करवाया था गुड्स का और मेरा गुड्स का जो कीमत था वो था सर एक हजार रुपए का अब insurance करवाया था तो या तो insurance company मेरा जो नुकसान हुआ loss by fire insurance company बोले भहिया तेरा नुकसान हजार का हुआ हम भरपाई कर देंगे पूरा हजार या बोल देगा insurance company भहिया हजार का हुआ हम तो हजार नहीं देंगे हम आपको 700 रुपए देंगे तो ऐसे situation में partly claim मिलेगा तो सर कितना मिलेगा आपको सर 700 और full claim में कितना मिलेगा आपको पूरे हजार अगर partly claim आपका होता है तो partly claim का मतलब आपका पैसा पूरा नहीं मिला है और insurance में हमेशा याद रखना जब कभी भी पैसे नहीं मिलते हैं आपको या जब कभी भी insurance company से पैसा मिलता है तो वो सारी चीजों को चेक करते हैं सर अब सुनते भी जाना क्या करते हैं सर चेक कैसे चेक करते हैं वो वो देखेंगे कि भाया यह actual में नुकसान है भी या फिर नहीं है FIRE की copy देखेंगे आज पर उससे पूछेंगे उसके बाद उनको तसली होगा फिर आपको insurance का पैसा ऐसा नहीं है कि आग लग गया और देखा रहे आग लग गया आपने बोल दिया और आपको payment दे दे ऐसा कभी नहीं होता पैसे आने में एक से दो मेने का वक्त भी लगता है तो अगर partly claim हुआ 700 रुपए तो सर जितना claim आपका हुआ है जितना claim वाला part है यह अभी मिलेगा नहीं सर कब मिलेगा यह थोड़े समय के बाद लेकिन कुछ तो ऐसा part है जो कि आपको मिलेगा जितना claim हुआ है वो मिलेगा थोड़े समय के बाद और जो part आपको नहीं मिला तो यहाँ पर entry देखना एक तो यह entry जाएगा सर profit and loss के debit side में profit and loss के debit जो आपको नुकसान हो गया दूसरा एक हो जाएगा स्टाक से भी माइनस करते हैं तो लेकिन मैं less from purchase कर रहा हूँ दोनों का मतलब एक ही रह जाता है दूसरा क्या होगा सर profit and loss के debit side आजाएगा debit side सर profit and loss के debit side क्यों क्योंकि आपका नुकसान हुआ है सर अगर 1000 रुपे का आपका समान जला और 700 मिला तो नुकसान कितने का हुआ है आपका 300 तो आपको 300 रुपे जो दिखाना है वो दिखाना है सर कहा profit and loss के debit और purchase से कितना minus होगा अगर समान 1000 का है insurance claim मिल रहा है समान तो 1000 का ही जला न तो purchase से 1000 minus और P&L में कितना आजाएगा 300 minus नहीं 300 claim जो भी मिला है वो चला जाएगा सर balance sheet में वो कहां चला जाएगा balance sheet में सर balance sheet के कहां पे asset side balance sheet के asset side सर balance sheet के asset side में claim चला जाएगा और कितने रुपे से जाएगा amount बताओ जितना आपको मिलने वाला है that is 700 रुपे अगर आपको partly मिलता है फुल क्लेम अगर आपको मिले गा न, फुल क्लेम का मतलब क्या है sr? इंसरेंस कंपनी वो लिए चिंता मत्कुरर, हम आपको सारे पैसे देंगे, तो सारे पैसे जब कंपनी देगी, तो दो ही जगए इंटरी जा सकता है, तो जगए कहां जाएगा, एक तो जाएगा सर आपका less from purchase less from purchase और दूसरा चले जाएगा balance sheet के assets में balance sheet के assets में as a claim अगर मेरा पुराने वाला ही example लो तो 1000 में कितना मिल गया हमें पूरा? 1000 मिल गया तो 1000 रुपे कहां से minus हो जाना है सर? सर यहां से आपका 1000 minus हो जाना है और दूसरा balance sheet के asset side में चला जाना है कितने रुपे जाएगा बताओ? कितने जाना चाहिए? सर पूरे 1000 रुपे यहां चले जाएगा पूरे 1000 रुपे balance sheet के assets में पहले देखिए समझ में आई बात आपको तो यह कई book के अंदर ना closing stock में से minus plus करते हैं लेकिन हम ना simple तरीके से यही follow करेंगे answer उनका और हमारे answer में रत्ती भर का भी फरत नहीं रहेगा पूरा full same रहेगा ठीक है अब कहतना है goods not insured तो जब insurance नहीं करा रखा तो insurance company के पास जाओगे भईया claim दो तो भगाई देगा आपको किस बात करके है ना तो insurance company का तो कोई लेना देना है यह नहीं तो यहाँ पे सारा का सारा आपका हो जाता है सर नुकसान एक तो सर लॉस हुआ है तो एक तो less from कहां से हो जाएगा सर less from purchase सो तो हो गई सर कई बार examiner ना चला की दिखा सकते है book value, cost value दे रखा है तो हमेशा यहाँ पे जो लिया जाएगा आ always लिया जाएगा बताओ दो value दे दे तो कौन सा लोगे हमेशा cost price whichever is lower मत कर देना यहाँ पे कौन सा लिया जाएगा हमेशा cost price examiner ना अगर दिया तो दूसरा क्या होगा सर दूसरा होगा profit and loss के debit side में पूरा का पूरा नुकसान हो जाएगा यहाँ तो सर profit and loss के debit में अगर 1000 वाला ही example ले तो यहाँ भी 1000 और सर यहाँ भी 1000 तो यह adjustment loss by fire हो चाहे loss by theft हो करना ऐसे ही लेकिन सबसे बड़ा game changer सबसे बड़ा जो examiner आपको हमने इतना concentrate करके इसको सीखा होता है और ध्यान से सीखा होता है बातों बातों में एक बात भूल जाते हैं क्या भूल जाते हैं जैसे कि मान लो मैंने एक example दिया आपको आप इसका treatment बताना मैंने कहा कि मेरा trial balance है ठीक है trial balance दे रखा है और 31,3,2,021 का है ये मैंने कहा loss by fire loss by fire 14,2,021 का था 1,000 रुपे का और हमें full claim मिल गया full claim 1,000 मिल गया तो इसका treatment क्या होगा loss हमारा 14,2,021 का था 1,000 रुपे और हमें full claim मिल गया तो कहा कहा entry जाएगी बताइए इसका full claim मिल गया बताइए कहा कहा जाएगा कितने का नुकसान हुआ कितने का नुकसान हुआ 1,000 का मिला कितना 1,000 अगर हमसे method की बात करो तो कुछ ही ये वाला लग रहा है full claim तो कहा कहा जाएगा एक balance sheet के बोलने वाले बच्चे बोल रहे हैं balance sheet के assets में और एक purchase में से minus लेकिन हम ध्यान को इतना ज़्यादा concentrate कर लेते हैं adjustment पर date को ध्यानी ने देते हैं ये अगले साल loss हुआ है मेरा trial balance कब का है तो एक चार तो अगला साल आ गया loss कब हुआ है ये यही examiner game आपके साथ खेलेगा यानि इस adjustment का कोई treatment इस adjustment का कोई treatment तो date भी आपको ध्यान देना है समझ में आए मैं क्या समझाने की कोईसिस कर रहा हूँ वो देखता है 2021-2021 date का क्या काम है यार यह तो ऐसी देते है आपने देखा सर ये तो पढ़ रखा अच्छा आधा loss हुआ आधा मिला, claim मिला आपने पूरा जैसे मैंने समझा है वैसे करके आगए लेकिन examiner वहाँ कट लगा देगा बोलेगा इसको तो करना ही नहीं था क्योंकि ये loss कब हो रहा है next financial year में होके जाके हो रहा है इस बात का आपको ध्यान रखना है इसलिए मैंने ये point आपको बता दिया जो जो चीजे मैं बोलूँगा नहीं के ध्यान रखना है वो चीजे exam के अंदर आता है और वो चीजे बच्चे गलती करते है बस जैसे कि अभी भी पूछा तो आप blank होगे आप लोग का दिमाग date पे नहीं रेज गया आपका दिमाग चली गया कि कैसे करना है नहीं करना है सारा focus इसके उपर आ जाता है ठीक है clear है बताईए कोई doubt तो voice check करिए check one two three check mic check चलिए start करते है आज last class में हमने adjustment देखा था और भी आग आज सारा adjustment लगबग खतम हो जाएगा हमारा है कर दो वह अच्छाइब करेंगे अच्छाइब करेंगे अच्छाइब करेंगे पूजारिया चलिए जितने बच्चे भी नए जोईन हुए हैं उनको मैं बोलना चाहूँगा कि आपको अड़्जस्मेंट स्टार्टिंग से देखना होगा उसके बाद आपको आगे का वैसे तो अड़्जस्मेंट कहीं से भी समझ में आ जाएगा लेकिन कुश्टन्स आप तब तक नहीं कर पाएंगे जब तक कि पुराने अड़्जस्मेंट आपको क्लियर ना हो इससे आगे हमने 19 तक last class में अड़्जस्मेंट कर लिया था अब सर इससे आगे देखते हैं अड़्जस्मेंट का नाम क्या है सर अड़्जस्मेंट का नाम है sales on approval basis approval basis बड़ा simple सा टॉपिक ध्यान से देखिएगा सबसे पहले आप समझेंगे कि sales और approval basis होता क्या है sales on approval basis होता क्या है एक सेकंड रूखेगा कर नाम होता क्या है यहां बुर्जानी तुर्ज अजरी टार्जाब घ्टेस्ट अजय कुट्ट स्टॉ्डॉश्य को की जए विधिश्त। झाल झाल करते हैं जैसे मान लीजिये बड़ा सिंपल सा कॉंसेप्ट है Mr. X समझने वाली चीज है आपके एक्जाम में प्रिक्वेंटली टाइम तक यह अजस्वेंट होता है कुछ एक अजस्वेंट ना इस फाइनल अकाउंट के कुश्चन में वो जरूर डालते हैं जैसे की प्रिपेड आउस्टेंडिंग जैसे की क्लोजिंग स्टॉप टोटल दस अजस्वेंट के आसपास हो सकता है आपके एक कुश्चन में और जैसे की आपका हो गया बेडिट वाला पार्ट जैसे की हो गया डेप्रीशेशन यह तो होता ही होता है उसके बाद के जो अजस्वेंट होते है यह कौन से अजस्वेंट होगे सर यह कौमन अजस्वेंट होगे जो कि हम हमेशा करते आएं पहले भी क्लास में इसके बाद के जो अजस्वेंट होते हैं थोड़े से टफ वाले अजस्वेंट होते हैं हाता है मान लेते हैं let's suppose example कि Mr. X है और Mr. X ने क्या करा कि भाया यह है दुकानदार यह है एक दुकानदार तो यह समान बेचेगा इसने समान जो है इसका मान लेते हैं cloth का काम है ठीक है ना कपड़े का काम है इसका एक friend है Mr. Y Mr. Y है अब Mr. Y इसके दुकान पर आया आपका Mr. Y जो है दुकान पर आया Mr. X के दुकान पर आया दोनों आपस में friend है जब तो Y चल के आता है Mr. X के पास है जब friend उसके शॉप से कुछ शॉपिंग करने के लिए तो X ने अपने friend को बहुत सारी variety दिखाई शर्ट की काफी सारी और X का मैं आपको थोड़ा सा ना पुराना balance sheet बता दूं क्या है सर X ने ने क्या कर रख़ा है पहले से लिखा हुए सर sales और ये X का balance sheet है पहले से ठीक है sales पहले से पांच लाक रुपए है इसका no doubt और पहले से इसका closing stock जो है न वो 20,000 रुपए है suppose let example तो सर 20,000 रुपए यहां भी होगा closing stock 20,000 रुपए दोनों जगे होता है न और debtor इसका पुराना भी है पहले से debtor है माल लेते हैं के एक लाक रुपए कुछ यह कहानी पुरानी है अब इसका friend आया इसने बोला भी और बताओ कैसे आयो बड़े दिनों बाद आयो आज उसने बोला एक shirt दिखा दो मुझे इसने क्या करा shirt दिखाया बोला भाई देखो अभी बहुत अच्छा माल आया हुआ है तो आप इस product को ले सकते हो बहुत अच्छी quality का आप मेरे कहने पे ले लो उसने बोला कि नहीं मुझे एक shirt चाहिए इसने क्या करा और जब इसको दिखाया इसने जब अपने friend को दिखाया तो इसको पसंद नहीं आया X Y Z किसी reason से बोला कि मुझे समझ में नहीं आ रहा है ये shirt क्या है मैं तो चलो देखा था कि आ जाए तो समझ में ठीक है नहीं तो मैं जाता हूं दुकानदार ने इसको बहुत forcefully क्योंकि जब दुकान में कुछ चीज़े अच्छी आती है नहीं समान तो सबसे पहले वो दुकानदार खुद रख लेता है अगर ऐसा कोई product आया और फिर सबसे पहले जानने वाली को पहले prefer कर देता है ये समान ले जाए ये बेक्टर रहे तो आप अपने friend को बोलूँगा मेरी बात मान ये वाला ले जाए बार बार नहीं आता है ऐसा समान तो ऐसे situation में इसने अपने friend को बहुत force किया force करने के बाद ये shirt इस दुकानदार ने यानि इसने खरीदा था 500 रुपए का और इसको बेच दिया इसने 600 रुपए का दोस्त तो क्या हुआ कि अब प्रॉफिट नहीं कमाएंगे फिर दुकानदारी किस बात की है दुकानदार का चाहिए दोस्तों चाहिए रिष्तेदारों प्रॉफिट मार्जिन तो रखेगा इसने कितने का शर्ट 500 का शर्ट कितने का इसको बेचा लेकिन बोला यार मेरे को रही है 31-3 को कब बात चल रही है और हमारा बैलिंशीट कब बनता है 31-3 को तो बनी नहीं सकता उसके बाद अगले साल ने बाद में कम सकम 31-3 को तो हमारा फञेंशल एर क्लोज ही हुआ एकदम से बैलिंशीट प्रिपेर करना क्या पॉसिबल है नहीं है उसके बाद 2-3 मैने तक हम बैलिंशीट को बनाते हैं और आप जो बैलिंशीट बना रहे हो ना यह सारे वो बना रहे हैं कि 31-3 को सारा काम ड़न हो चुका है उसके बाद हम बना रहे हैं डेट भली डाला जाता है ताकि यह पता चलता है कि भीया यह बैलिंशीट के ओपर जो डेट डाला गया है यह इतने दिनों तक का है समझ भारे हो बात तो 31-3 को सारी बात चल रही है उसने बोड़ा चल मैं तिरको दे देता हूँ तू ले जा पसंद आए तो रखियो नहीं तो नहीं जबरदस्ती न एक्स ने वाई को दे दिया अब जैसे ही एक्स वाई को देता है तो एक्स क्या करेगा यहां से निकल जाएगा अपना समान लेके जो वाई था वो क्या करेगा यहां से चला जाएगा सिंपल सी बात है कि भाई यह जब दे दिया तो समान लेके चलो जो वाई है वो सिंपल सा समान लेके यहां से चला जाता है मान लेतने के चला गया वाई जब Y चला गया तो अब accounting करने के जिम्मेदारी किसकी X की X बुलेगा भाई मेरा sale बढ़ गया 31 तारीक है तो closing तो करी देते हैं sales लिख दिया मैंने और कितने का sales किया मैंने और 600 और यार closing stock तो ये stock तो रहा नहीं क्योंकि 20,000 में से कुछ समान तो मैंने दे दिये हैं तो यानि मेरा closing stock ये हमेशा cost price पर होता है maximum time तो less कर देते हैं यार closing stock में से कितने का 500 और या debtor भी मेरा बढ़ जाएगा है कि नहीं बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा बढ़ जाएगा debtor बोलेगा यार मैंने उधार माल बेचा है अपने friend को तो friend को कितने का 600 से और उसके बाद मेरा ये closing stock भी घट जाएगा यहां भी घटाओ closing stock तो less हो गया कितने से 500 से तो ये उसके जैसा ही जाते ही हमने ये किया ये sale confirm नहीं है मैंने ये बोल के भीजा कि भीया देख सही लगे तो रखना नहीं तो वापसी कर देना तो मैंने जो sales किया approval यानि ये sales तब तक पक्का sales नहीं माना जाता जब तक वाई नहीं बोल देता done मैंने ले लिया यह अब वाई घर जाते ही अपने घरवालों को उसने शर्ट दिखाया घरवालों ने बोला यह मुझे पसंद नहीं आए घरवालों ने वापस कर दे तो फागल हो गया कि इस शर्ट पहनेगा इसने कॉल कि अपने फ्रेंड को और बोला भाई मेरे को नहीं चीए शर्ट मैं तरको कल सुबह दे जाओ इसका मतलब सर एक्स ने अकाउंटिंग क्या कर ली जलत हो गई ना अकाउंटिंग तो जो सेल्स अप्रूबल बेसिस पे था एक्स ने इस तरीके से मानके सेल कर लिया अब इसको देखा जाए तो एक्स अपनी सेल्स कितनी मान रहा है पांच लाक 600 मानके बैठा है और क्लोजिंग स्टॉक बोल रहा है यार मेरे पास तो उननिस और डेटर मानके बैठा है एक लाक 600 और यहाँ पे उननिस पान सो अब जब इस फ्रेंट ने मना कर दिया कि बैईया मैं नहीं लूँगा तो अब इसको अपनी अकाउंटिंग सुधाधनी पड़ेगी तो क्या क्या करना पड़ेगा इसको सबसे पहले माइनस करना पड़ेगा सेल को कितने से माइनस करना पड़ेगा सेल को 600 से स्टॉक में क्या करना चाहिए प्लस करना पड़ेगा यानि जो चीजे उसने कर दिया पहले उसको हटाओ वहां से तो हम हटाने का मतलब वहां मिटा तो नहीं सकते कि पर पढ़ेगा पढ़ेगा उधार माल जो उसको भीचा था तो आड़ किया था तो डैटर में से क्या करना ज़िए कि माइनस कर देना चाहिए क्लोजींग स्टाक बिलकुल प्लस कर देना चाहिए तो से रूपरूबल बेसिस का जब रिजेक्शन आता है सामने वाले से तो कितनी जगह एंट्री करी हमने चार जगह दो जगह पे हमने 600-600 लिए और दो जगह पे हमने 500-500 लिए जो ये 500 रुपए था ये क्या था और ये 600 क्या था the market price कहीं अलों या जैलिंग प्राइस क्या और च्टर में से digits और और प्लास होगा प्लस होगा ट्रेडिंग में भी ऑगा और balance sheet में भी वह दोनों जेगा होगा, यहां तक बात समझ में आ रही है, तो यहीं से adjustment बनता है हमारा क्या sales and approval basis, यानि सर इसकी कितनी entry जाने वाली है, total चार entry जाएगी, जो कि मैंने अभी आपको समझाया है, तो सर चार entry, अब मैं आपको करूँ आना तो आपको कोई दिक्कत ही नहीं है, लेकिन बस इसमें एक और point समझना पड़ेगा हमें, कई बार हमें वो selling price ही नहीं देता examiner, तो उसको अभी देखते हैं, चोटा सा concept है, सर, sales on approval basis, तो impact पड़ेगा किस पे सर, adjustment में होगा, ऐसा नहीं के अंदर होगा, adjustment में ही होगा, एक impact पड़ेगा किस पे सर, sales पे, एक impact पड़ेगा कहां पे सर, एक हो जाएगा debtor पे, और एक impact पड़ेगा closing stock, closing stock, trading, एक impact पड़ेगा सर, closing stock कहां पे, balance sheet, सर, क्या क्या करना है, आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा, कि सर, sales में से क्या कर दीजिए, और debtor में से क्या कर दीजिए, closing stock में से क्या करना है, और ये वाला closing stock से क्या करना है, तो बड़ी सीरी सी बात है, सर, करना simple सी बात है, sales में से minus कर दीजिए, less कर दीजिए, सिर्फ less करने से बात नहीं बनेगी न, दो price दे रखा होगा न, तो less करने के साथ साथ आपको ये भी पता होना चाहिए, क्या कौन से वाला price minus करना है, तो sales में से less कर देंगे, selling price, कौन सा, समझ में आ रहा है, selling price क्या मैंने बोला है, सर, इसके बाद sales में से जैसे selling price minus करेंगे, तो अगर देखा जाए, तो debtor में से क्या करें, तो exactly, बिल्कुल, same debtor में से भी, क्या होगा सर, minus हो जाएगा, और यहां से भी क्या minus होने वाला है, selling price, दूसरा क्या करें सर, stock में क्या करते हम, stock में कर दीजिए सर, add up, लेकिन add करने के तो बाद ठीक है, लेकिन क्या add करेंगे, cost price, इसमें कर देंगे add, cost price, तो cost price add करता ही, हमारा काम हो जाएगा, और सेम यहां पर भी यही करना होगा, cost price add, पहले यह बात समझ में आ गया, अब मुद्दे की बात आती है, कि सर, आपको ना selling price और cost price निकालने में, examiner उल्जाएगा, क्योंकि आपको मान लितने cost दे देगा, और एक percentage दे देगा, बुलेगा, cost खुद निकालो, तो हमेशा याद रखना, sales जो बनता है ना हमारा, sales कुछ भी हो, sales इसके इलावा कुछी से नहीं बन सकता, sales is equal to gross, sales is equal to cost plus gross profit, हमेशा याद रखिएगा, sales is equal to, समझे रहे हैं बात को, सर अगर sales is equal to cost plus gross profit है, तो इसके इंदर कैसे question पूछे जा सकते हैं, examiner कैसे उल्जा सकता है, चार example समझ लिया, सारी दुख दर दूर हो जाएगी, example मैंने कहा के, sales, sales मैंने कहा आपको 500 रुपए, मैंने कहा cost, cost मैं बाती नहीं कर रहा भी चलो, मैंने कहा sales है आपका 500 रुपए, मैंने कहा gross profit, gross profit on sale, 20%, आपको सवाल में अच्छे से पता है, sales होने approval basis होने, तो आप तब तक नहीं कर सकते, जब तक आपको cost ना पता हो, और selling price नहीं पता, अगर हम selling price भी सरिफ आपको देते, तो नहीं कर सकते कुछ भी, क्योंकि आपको cost price चाहिए ही चाहिए, तो आपको examiner ने क्या दे दिया, sales दे दिया, और gross profit दे दिया, तो आपको निकालना क्या पड़ेगा, दो ही चीज़ तो चाहिए, आपको क्या क्या चाहिए, cost price और selling price, तो सर क्या cost sales दे रखा है, cost price यहां से निकाल लेंगे, sales पता है, gross profit हम निकाल सकते हैं, तो यहां पे निकाल सकते हैं, हम क्या, formula में put करना है, जवाब दे दिया के cost क्या आगया, 400, अगर आपको यह दोनों बाते पता चल जाए, तो क्या आप सवाल को solve नहीं कर पाएंगे क्या, बिल्कुल कर पाएंगे, बताईए, यह समझ मैं है, लेकिन सिर्फ इतने से बात नहीं बनेगे न, examiner देखों, दूसरा example देगा, कहेगा सर, sales, examiner देगा, sales, माल लेते हैं 500 रुपे, gross profit on cost, माल लेते हैं आपका 25%, gross profit on cost 25%, सर आपको दो चीजे चाहिए, क्या-क्या चीजे चाहिए आपको, एक तो आपको चाहिए sales, जो कि आपको पता है, और एक चाहिए cost, जो कि sales यह से profit निकालके, आप माइनस करके पता कर सकते हो, यहाँ बड़ी basic सी चीज है, sales 500, GP on cost कितने percent, सर 25%, अब देखा जाए तो हमें cost निकालना है, तो formula क्या कहता है, sales is equal to cost प्लस में GP, अगर sales प्लस cost प्लस GP है, तो हमें sales पता है क्या, जवाब दीजिए sales पता है क्या, 500, sales पता है 500, cost पता है क्या, नहीं पता है, एक समान लो चलो, GP क्या कहता है, सर जीपी ना आप sales के उपर नहीं कह रहा है, GP किसके उपर कह रहा है, तो अब जैसे हमने पीछे निकाल लिया था, ना सीधा, GP कह रहा है था, तो हम इसके उपर सीधा direct percent निकाल के, और फिर हमने निकाल लिया था, वैसा आप कहानी नहीं घूम सकता है, अब कहता है सर, GP किसके उपर है सर, cost पर, तो या cost तो पता ही नहीं है, तो यानि हमें cost की value को एक put कर लिया, क्या put कर लिया हमने, x, तो इसका मतलब GP होगा हमारा, x into में 25 बटे में 100, इसको solve अगर कर ले हम, तो x by 5, 4 भी हो सकता ही है, अगर shortcut में करूँ, card पीट के मैं अगर बात करूँ इसको, तो क्या हो जाएगा सर, x by, यानि आपको x by 4 पता है, x पता है, क्या यहां से x की value sort out हो जाएगी आपकी, तो यहां पर क्या करेंगे सर, आप 500 रुपे is equal to, 4x plus x, 5x, divided by 4, अब 4 से multiply और 5 से divide, तो x is equal to कितने आगे, 2000 divided में direct कर दिया, इतना तो आपको थोड़ा बहुत तो पता है, direct कर दिया, आप बागी घर पे कर सकते आराम से, ठीक है, तो यहां पर क्या निकाल लिया, आपने x निकाला है, x is what, आपको दो ही चीज़तों चाहिए, यानि देख रहे हो, examiner आपको बड़ी आसानी से, सिर्फ adjustment नहीं देगा, adjustment के साथ साथ उस question को solve करने के लिए भी कहेगा, अब आप बताओ, ये वाला आसान है, मुश्किल कौन सा है, अगर देखा जाए number one example, number two, तो number two में दिमाग लगाना था, number one में direct, अगर मैं ये चीज़ें नहीं भी बताता था, आप बोलते हैं, बड़ी आसान सी बात है, 500 पे 20% निकाल के माइनस कर दो, ना कहानी खतम 400 रुपे सीधा आजाएगा, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं कह सकता था, अगर आपको जो element दे रखा है, और उसी के उपर GP बोल रहा है, तो आप direct निकाल सकते हैं, लेकिन जो element दे रखा है, और GP किसी और element पे बात कर रहा है, आपको sales दे रखा है, GP cost की बात कर रहा है, तो भईया आपको एक equation मना के निकाल लेना, चाहिए, इसके बहुत सारे short cut भी हैं, लेकिन वो हम बाद में branch वाली chapter में सीखेंगे, यहां तक समझ में आई बात आपको, एक और example, चार example में मैंने कहा ने, चार example मैं करवाता हूँ हर बार, example number three, मान लेते हैं, अब आपको क्या दे दिया, उसमें cost दे दिया, cost कितना दे दिया, 500 रुपए, और कहता है GP on cost, GP on cost, 20%, तो सर, sales on approval basis में, दो चीज़े चाहिए, cost चाहिए, selling price चाहिए, तो यहां पे cost तो पता है, अब क्या चाहिए आपको, selling price, sales निकालने का formula, एक ही लगेगा, हर जिगा है formula, sales is equal to cost, प्लस में GP, तो सर, sales नहीं पता, let x कर लो, आप इसको माल लो, cost पता है, जी सर, 500 रुपए पता है, GP किस पर बात कर रहा है, cost पर, क्या cost element आपको दे रखा है, GP किसना percent कह रहा है, 20%, किसके उपर, क्या आपको cost पता है, बिल्कुल पता है, तो आप हमें कोई x let करने की जूरत नहीं है, सीधा हम multiply करके, हम GP निकाल सकते हैं, तो सर, GP कितना होगा सर, इसके उपर सीधा 20%, cost के उपर, यानि cost के उपर सीधा 20% देखा जाए, तो कितने बनेंगे, 100 रुपे, that is x बन गया आपका, 600 रुपे, देखे, अगला example देखे, सर, example number 4, क्या कहता है सर, cost given है आपको, सर, cost कितने given है, सर, 500 रुपे cost given है, GP कहता है सर, आपका कितने given है, सर, GP आपका 20% given है, बड़ी सीरी सी बात बोली, GP कितने बर्तंट है, अब यहाँ पर यह नहीं बता है, GP sales पे है, तो जब ना बोले, तो हमेशा consider करोगे, sales पे है, यह भी बात आपको सोचने वाला है, कि अब जब ना बोले, GP कहाँ पे है, तो हमेशा कहा consider करोगे सर, sales के उपर है, हमेशा consider करोगे, sales पे है, तो सर यहाँ पे, देखा जाए, formula क्या कहता है, सर, sales is equal to, cost प्लस में GP, सर, sales तो पता ही नहीं है, x है, cost तो पता है ना 500, और GP लेकिन अब इसके उपर निकलेगा, GP किसके उपर निकलेगा, बताओ, अब GP जम्प करेगा, इसके उपर percentage के लिए, क्योंकि कुछ नहीं बोला हुआ, तो यह किसके उपर होगा, sales के उपर होगा, अब इसके उपर जम्प करेंगे, तो भाईया, इसका percentage अगर निकालते हैं, तो x का percentage निकालना पड़ेगा 20, तो क्या होगा, that is x by 5, समझ रहे हो, कैसे होगा x by 5, तो क्या होगा हमारा, x by 5, अब जब x by 5 होगया, तो x की value solve करेंगे, तो क्या आएगा, x minus x by 5, is equal to 500, मैं directly solve कर रहा हूँ, वैसे चलो, मैं पूरा ही कर देता हूँ, कितना आएगा, 4x, 4x divided by 5, is equal to 500, तो 5 से multiply हो जाएगा, कितने बनेगे, 2500, और divided by 4, 5 से multiply हो जाएगा, divided by 4, तो ये x की value मैं, सीधा निकाल दूँ क्या, आप इसको solve करेंगेंगे, तो यह ही आएगा, अब क्यूंकि question की demand क्या है, भया, आपको selling price चाहिए, और आपको चाहिए cost price, तो examiner हो सकता है, कि आपको महरबान रहा, आपके उपर examiner तो क्या करेगा, ये sales on approval basis है, 5000 रुपे का समान, हमने 6000 रुपे में बेचा, अपने friend को, या approval basis पे बेच दिया, तो समझ लो examiner आपके उपर महरबान है, क्यों, 5000 का समान 6000 बता दिया, बस फटा-फट क्या करना, माइनस प्लस करना है, लेकिन उसने बोल दिया, कि 5000 कीमत का समान, उसने 20% profit on sale पे बेचा हुआ है, तो अब भाईया परिसानी है, उसने 5000 कीमत का समान दिया, मतलब, stock cost दिया है, और बोल रहा है, 20% profit कमाते हैं, किसमें? Sale पे, तो अब आपको let करके, इसमें से 4 कौन सा example लगए है, वो आपको देखना है, कि क्या दे रखा है, और क्या निकालना होगा, समझ में आरे बात आपको, तो एक आप भी समझ सकते हो, कि इसके अंदर थोड़ा सा, complication कहलो, या थोड़ा सा इसके अंदर logical points तो है, तो इसलिए मैं कहूंगा, कि ये exam के point of view से काफे important है, sales on approval basis, बताईए कोई doubt, है कोई doubt, किसी बच्चे को doubt है तो बताईए, ये adjustment number 20 है ना, clear sir, clear sir, clear sir, एक और adjustment पर आजाए, adjustment 20 के बाद sir, adjustment number 21, बस कल कल की बात है, कल आज एक paper था income tax का, और एक paper फिर परसो है income tax का, बस एक paper परसो वाला निकल जाए, फिर आपकी class regular track पर आ जाएगी, या तो मैं एक दिन ही आपका time, बढ़ा दूँगा, 6 से कर दूँ, 6 साड़े 8 कर दूँ, जैसे भी कर दूँ, सीधी बात है, चाहे आप कितने भी कोसिस कर लो, alternate dates है, अब देख रो इसके adjustment है, अभी इसके अंदर और भी adjustment हैं, बहुत सारे, जो कि मुझे questions के अंदर cover करना है, फिर GST है आपके, मैं आपको इसलिए बोल रहा हूँ कि या पढ़ लो, और बाकी subject को भी साथ के साथ ले के चलो, जो आइसलिए वाले बच्चे हैं, जिनका other subject था, वो upload हो गिया, आइसलिए के website पर आप जाके, उसको download करके, print out निकालिए, चाहे आप आइसलिए के building जहाँ books वगरा मिल रहा है, अगर allot करना चालू कर दिया, ये paid वाली book, कहाँ पर मिलता है, अभी तो आपको देखो, अभी तो ये book आई नहीं है, निउस लेबस है, अब second semester से जब जाओगे न, तो मैं बता देता हूँ, SOL के अंदर जाईएगा, वहाँ पर एक उनका department, लाइबरीरी है वहाँ पर उनका, ठीक है न, आपको जो ID card मिला है, और जो fee slip, जो download होता है, वह library आपको वहाँ पर ले के जाना है, और वह tickets आपको ले के जाना है, और आपको बोलना है book चाहिए, जैसा ही आप उनको देते हो, तो वह आपको library 2-3 floor का उनका बना हुए, आप वहाँ पर जाईए, और अपने हिसाब से जो book चाहिए, एक बार में आप 2-3 book ही pick कर सकते हो, और ये जितनी भी book हैं, आप सारी नई नई book आई हुई होती हैं, ऐसा नहीं की पुरानी book, तो other subject के जैसे आपके books है, जैसे law का है, business और गाना, या तो MC कुछल ले लो, या ND कपूर ले लो, जैए वहाँ पर available है, आपका जैसे मैंने कहा के, बॉम का आता है, आपका सुसमा रोडा करके कोई आता है, तो वो जैए वहाँ पर मिल जाएगा, तो वहाँ पर आप book easily free of cost, कोई charge नहीं देना, लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा, आपको book return करना है, नहीं तो आपके result नहीं आएगा, ठीक है, कहीं आप book लेके आगए, और यहाँ फैक रहे हो, इदर उदर आरे, कोई बात नहीं फाड़ दिया, वहाँ return नहीं करा, तो जब तक आप book को return नहीं करोगे, रिजल्ट आपका आएगा नहीं डिस्प्ले के, भोल लिकर देते होगे, तो एक यह, आप यह risk आपको तब लगेगा, जब आप ला परवाओ, चलिए सर, एक और, common debt, सर, एक और important adjustment, इन adjustment के अंदर ना, अच्छा, बार-बार पूचता है, सर, यह दे रखाए, तो क्या करें, यह दे रखाए, क्या करें, बड़ा simple सा funda होता है, इसका करने का, पहले हम by concept समझ लेते हैं, कि यह है क्या चीज़, अगर बड़ी सीरी सी बात करें, तो मान लेते हैं Mr. X, Mr. X, Mr. Y, मान लो Mr. Y, Mr. Y जो है, इनकी factory है, सर, Mr. Y की factory है, इनकी क्या factory है, चीज़ी की meal है इनकी, चीज़ी की meal है, वट ओबेस है, यह क्या करता होगा, यह क्या करता होगा, इस गन्ने को बेच देता होगा, किसको sir वाई को यानि जैसे ये गन्ये को वाई को बेचता होगा तो ये क्या करता होगा sir अपने balance sheet में basically balance sheet में अगर देखा जाए तो ये consider कर लेता होगा कि मेरा determine लेते हैं कि 500 रुपे का गन्या बेचा ये 50,000 रुपे का गन्या बेचा 50,000 का पहले से 25,000 पड़ा हुआ था हमारे पास तो सर ये क्या करेगा एक्स बड़ा चलाक है इसने का भई या गन्ना बेचा है वाई को तो वाई का नाम लिखा फटा फट और 50,000 और इसने बोला मीरा डेटर तो हो गया इच्छतर अजार कोई गलती करी का एक्स ने नहीं करी ऐसा करना भी चाहिए अब मान लो एक्स को अपने सिस्टर की मेरेज करने है और उस मेरेज के अंदर शादी के अंदर बहुत सारे मिठाई वनमाने हैं उसके लिए क्या ज़रत होगी चीनी की अब बताओ वो दूसरी दुकान में जाएगा जिस सेक्टरी से लिए लेगा हुआ इसने क्या करा वाई को बोला भाई साब मैं आपको गन्ना सप्लाई करता वोला हाँ हाँ एक काम करिए आप मेरे पास मुझे अर्जेंट है इसने क्या करा इसको चीनी बेच दिया यानि इसने अपने बैलेंशीट भी बनाई होगी वोला भाई तूने बनाई तो मैं भी बनाऊंगा बैलेंशीट मेरा डेटर पहले से पड़ा था मान लेते हैं के पच्चिस हजार का पहले से डेटर कितना पड़ा था पच्चिस हजार का इसने जब इसको समान बेचा होग तो मान लेते हैं कि 40,000 का समान बेचा तो इसने किस नाम से रिकॉर्ड किया होगा Mr. Mr. X के नाम से इसने क्या कराओगा सर 40,000 रुपए यानि यह बोल रहागा अब तो मेरे के 55,000 रुपए suppose करो यह transaction और यह deal जो हुआ है वो credit basis पे हुआ है उधार पे तभी तो डेटर लिखा है तो साथ के साथ जैसे यह deal हुआ ना तो देखो एक आसपेक्ट आप missing कर रहे हो यह कर रहे हो आसपेक्ट कि इसने जो है इसको समान बेचा डेटर लिख लिया लेकिन भाई समान खरीदा creditor भी तो लिख खरीदा है नहीं खरीदा इसने तो creditor भी तो लिख तो creditor कितना लिखेगा माल लेते हैं इसके पास पहले से 50,000 का creditor था तो इसने बोला जी मेरे पास कितने creditor हो गया अब 90,000 तो बोलेगा भाई तू भी तो creditor लिख तूने तो इससे समान खरीदा था debtor तो बना लिया तो तू भी लिख creditor ये कितना creditor लिखेगा यानि यहाँ पर कहानी है कि एक ही वेक्ति से में समान बेच रहा है वही मेरा debtor वही मेरा creditor यही हो रहा है यह भी क्या बोल रहा है भाई तू मेरा debtor है और तू ही मेरा क्रेडिटर है यानि तू मेरे लिए assets और तू मेरे लिए liability तो ऐसे situation में क्या होगा यहां पर एक तो यह हो सकता है, बेव कुफी आला काम, कि यह ले भाई, तू पचास हजार, अब उसमें से 10 अजार रख ले और बागी मेरे दे 40 अजार, हो सकता है, तभी सेटल्मेंट हो सकता है, तो बेव कुफी हो गई, भाई अजब तेरो को उसे 50,000 दे के 40,000 तिरे को set of करवाना था सीज़र 10 ही दे देता ना या फिर ये कह सकता है ऐसे भाई एक काम कर ये ले 40,000 ATM गया 40,000 निकाला भाई तेरा मेरा हिसाब किताब खतम 40,000 अब मेरे लाँ 50,000 उसने क्या करा इसके 40,000 में और मिला जैंको दे दीए तो ये तो क्या हो गया ये तो भीव कुपीया आली बात हो गई सिंपल सी बात है कि net of हो जाना चीए कि भीव एक काम कर 10 इसको दे दे और 10 ये ले-ले जोने खतम हो जाएगी 10 तू ले-ले और 10 के हिसाफ से कहानी खतम हो जाएगी नौक अप हो जाएगा वह दस मतलब दस इंदा सेंस कहा रहा हूं कि नेट करके ऐसे सिच्वेशन में एक और इसका उपाए हो सकता है क्या उपाए हो सकता है सर आपका क्रेडिटर और इधर डेटर है दोनों में से कम क्या है मैं इसकी बैलेंस शीट को सुधार देता हूं इसकी बैलेंस शीट में कुछ मिस्टेक से लेने देने वाली तो एक डेटर कितने का है क्रिडि Dublin कितने क्या लेने देने वाला state दोनों में से कम क्या आए RAW पचास या चालिस जोनों दोנुप से कम वाला माईनस कर दो कि अलटीमेंटली स्के पास जो बचेखाए पर छालिस माईनस कर दो दो कि तो 35 इसका मतलब 10 लेने रहे ए ए St और यहां से knock-off हो गया, इसको देने कुछ भी नहीं रहे, तो अब सही entry नहीं हो गया, यह बाई सीधी बात है, अब तेर से मेरे को कितने लेने हैं, बस 10 ही लेने है, सेम इधर से आप point करोगे, तो दोनों में से lower क्या है, 50 और 40 में 40, यह 40 माइनस कर देगा, तो यह बोलेगा, कॉमनली हम एक ही व्यक्ति को बेचते हैं, और वैपार के अंदर बिजनस में बहुत सारे ऐसे transaction होते हैं, एक मैंने example ले लिए और ऐसे example धेरो example है, किसान के साथ तो बिसिक लिए होता है, बहुत सारी company क्या करती है, जैसे कि मान लेते हैं, किसी company ने Tata Steel से, क्योंकि Tata का का क नाम लोहे बनाने का भी है, Tata Steel से उसने Steel खरीदा, अब उसी ने क्या करा है, Steel के pipe बगएरा बना के Tata Motor को बेच दिया, यानि मैं खरीद रहा हूं किस से Tata से, और बेच भी किसको रहा हूं, तो मेरा debtor creator common हो गया, तो बड़े-बड़े business में बड़े सारी चीजे ये रहती है है महाँ पर, तो बड़ी simple सी बात है सर, इसका क्या transaction होगा, इसके transaction की बात करें, common debt का, तो debtor में से भी minus होगा, और creditor में इसे भी minus होगा, लेकिन amount कौन सा minus होगा, बच्चा हर बार यही पूछता है, कि सर कौन सा minus करें, मैं बोलता हूं कि less from, सर debtor करिए, दूसरा मैंने बोला कि less from कहा कर दीजिए, सर कौन सा amount minus करना है, lower, lower amount, less from creditor, lower amount और यहाँ पे भी, lower amount समझ जाएंगे न, lower amount समझ जाएंगे, कोई परिशानी समस्य बताएंगे, समझ मैं आएंगे, adjustment number कौन सा है सरी है, 21, 21 adjustment, तो देखो जो बच्चे नए हैं, वो उनको adjustment बड़ा अच्छे से समझ मैंगे, असा नहीं कि कहीं नए class start हो गई है, लेकिन हाँ जब questions करने बैठो गए, तो उन बच्चों को दिक्कत आएगी, क्योंकि previous भी तो करने है, bad dates भी है, बड़े सारी चीज़े हैं वहाँ ते, यहाँ तक कोई दिक्कत, bills of exchange वाला कराया था, एक बार चेक करो, bills of exchange dishonor, नहीं कराया, हाला कि आपके किताब में यह सवाल है नहीं, लेकिन मैं फिर भी हर बार करवाता हूँ, नहीं adjustment नहीं है, लेकिन examiner दे देता है, अगर मैंने बोला, अगर मैंने बोला, अगर स्लेवस क्या होता है, स्लेवस examiner ने बोल दिया कि final account है, अब हम कुछ भी पूछेंगे final account में, किताब जो बनी होती है, वो past paper के हिसाब से बना होता है, दियू की सबसे बड़ी मेरे को जो गलती लगती है, वो बस लिख दिया एक chapter final account पूछेंगे, भाई उस final account का दाइरा भी बता दो, कि इतने adjustment पूछेंगे, इतने points होंगे adjustment में, यानि वो चीज़े बताते नहीं है वो, और जो किताब में आपने पढ़ा, इसी तरीके से सेम होता corporate account, second semester में होता है, honors में और fourth में होता है, उन्होंने बोला कि हम share capital पूछेंगे, या फिर उन्होंने बोला कि हम balance sheet पूछेंगे, बताए नहीं कितना पूछेंगे, अब वहाँ के balance sheet बहुत बड़ी-बड़ी होती है, जब आप आगे जाओगे ने, फर्दर आगे, तो company account होता है, corporate account, वहाँ पे बहुत सारा होता है, अब मान के चलो, आप accounts पढ़ रहे हो, same accounts कौन पढ़ते हैं, CA वाले भी पढ़ रहे होंगे, CA में वाले पढ़ रहे हैं, tax आप पढ़ रहे हो, same tax CA वाले भी पढ़ रहे होंगे, CA में, बदलता तो नहीं है, फर्द क्या है, आप जो tax पढ़ रहे हो, उससे क्या होगा वहाँ पे, advance होगा, level क्या होगा, tough होगा, यह आप भी जानते हो सार, यह वाले बच्चे जो होंगे, वो accounts के अंदर, advance level कर रहे होंगे, तो यही तो बाट भी नहीं बताता, बोलता है final account, भाई यह भी बता दो कि हम इतने level तक पूछेंगे, तो दिक्कत हो ही ना, तो इसलिए मुझे, as a safe side, मैं, वो adjustment में भी आपको बताता हूँ, लगता है यार, इसका तो यह होना चाहिए, लेकिन वो निकलता नहीं है, और examiner इसी में काम, एक एंट्री गलत करवा के examiner अपना काम कर जाएगा, बस एक entry गलत करा दिया, काम हो गया उसका, पी एंडल गलत, balance sheet गलत, बस, बियू के हलात अभी अच्छे नहीं चल रहा है, मुझे लग रहा है, system ना उनका थोड़ा से बिगड़ा हुआ है, पता नहीं कब सुधा रहेंगे, पहले इतना बढ़िया system था, सब बताते थे पहले, अब कुछ नहीं बता रहे हैं, subject क्या बना लेते हैं, लगता है, रात में सोचते हैं, नींद आता है, उनको और सुबह subject बना के डाल देते हैं, यह syllabus में आ गया, समझ में नहीं आता है, एक होता है, BR से related dishonored, जितने बच्चे पास हो रहे हैं, मैं guaranteed कह सकता हूँ, 90% बच्चे से, 90-80% बच्चे ऐसे होंगे, जिनको कुछ subject के बारे में पता हैं नहीं, आपके subject में है, finance for everyone, English, Hindi, रंगमंच, history, आपको दिया जरूर गया है, लेकिन इसका आपको core पता ही नहीं होगा, क्या है नहीं है, आपको सिर्फ पता क्या होगा, account से बियस्ती है, law है, बात खतम, और सब को क्या करना, बस कैसे ऐसे paper है, जो मन में लिख दे, भाई, pass होगे, कल बला टल गई, मतलब उनका पढ़ाने का क्या purpose है, नहीं पता, और आपको पढ़ाने का क्या purpose है, आपको भी पता चलता है, अब आपको finance for everyone दे दिया, क्या करेंगे, नहीं करेंगे, समझ नहीं आ रही, book नहीं है, कुछ नहीं है, at least सबसे बड़ी गलती में, S.O.L. की देखो, मैं क्या बोलूँगा, कि भाया, वो admission से पहले date sheet देते हैं, admission हुआ नहीं, उससे पहले date sheet देतेंगे, तो अब बच्चा क्या करेंगा, book है नहीं, आप जाओगे, और book कब देंगे, जब आपका admit card आ जाएगा, तब आपके पास message आएगा, कि अपने-पने book allot कर दो, ले ले, तो यह तो बड़ा, या तो सीधा-सीधा मना कर देंगे, भाई हम book नहीं देते, आप इस study material से पढ़िए, और study material reference में भी कुछ बच्चे देखते हैं, मैं भी देखता हूँ, उनके क्या-क्या आया इस study material में, तो referencing में ऐसे-इसे नाम डाल देंगे न वो, जो कि Oxford University में पढ़ाया जा रहा है, आप book के नाम पढ़ना उसमें, आप book के नाम किसी भी एकनॉमिक्स वाख पढ़ ले ना, काल्स पियरसन की book बता रखी है, जो कि India के अंदर मान के चलो, डियू के अंदर बच्चा जो S.O.L. का है, वो 10 येर पढ़ ले, सीधी सी बाते हो बहुत है, तो ऐसी-एसी book बता देंगे, सारे book बताएंगे, पांचे book बताएंगे, foreign writer के, भी आप book बता रहे हो, तो book के साथ-साथ ये भी तो बता दो, कितना चप्टर पढ़ना है, और वो book पढ़ोगे ना, तो उस book पे लिखा होता है, जनल प्रैक्टिस, पोर एवरिवन, हर किसी के लिए है वो, आप चल रही है, इसके पीछे कारेन है ना, पूरे डेली उनिवर्सिटी में, आप देखो के पहले दो पन्ने में, तो सारे college के professor के नाम ही लिखे हुए है, अब जिस college के professor का नाम लिख जाए, जिस किताब में, वो कौन बोलेगा, दूसरी किताब खरीद लो, वो क्या कहाएगा, वही किताब खरीदो, मेरा नाम लिखा वा, और class के अंदर भी बताएगा, देखो मैंने भी बनाया है, इसमें मेरा भी contribution है, अब जिस college में चले, हर college का भी या नाम है, उसके अंदर हर college का ढूंड लो, जो की account पढ़ाते होंगे, तो उससे पता चल जाता है, बच्चे का recommendation वहीं से होगी, sales यहीं से आनी अनकी, और इस किताब में ऐसाच कुछ, बहुत बड़ा नहीं का रखा, बस past year के question उठा के डाल दिये हैं, और systematic नहीं है, गलतियां तो भरमार है, दुनिया भर की गलतियां मिलेगी, आप जब question करोगे नहीं practical, तो देखना कितनी गलतियां मिलती है, इस किताब में, लेकिन वही है न, आप है नहीं कुछ तो यहीं लेना पढ़ता है, चलिए सर, एक होता है सिर्फ BR dishonored, कहानी समझिएगा, BR की पहले कहानी समझ लीजिए, होता क्या है, पहले माल लेतने Mr. X ने, Mr. X ने good sold किया Mr. Y को, Mr. X ने good sold हिया Mr. Y को 5000 रुपए का, तो अब Mr. Y जो है that is debtor, लेकिन Mr. Y को बोल दिया मैंने के भाईया तुने जो समान लिया है, उसके बदले तु मुझे एक promise letter दे दे, तु एक मुझे लिख के दे दे कि I promise मैं तुझे 5000 रुपए इतने दिन में दूँगा, तो जैसे ही Mr. Y ये वाला letter इसको दे देगा उठा के, वैसे ही ये debtor से नाम बदल जाएगा, पहले इसका नाम debtor हुआ करता था, अब इसका नाम क्या बन जाएगा, बिल्स Receivable, ये जो document है ये बन जाएगा, अब बिल्स Receivable में इसने ना promise किया थे कि भाईया दो महीने बाद दूँगा, तो जैसे इसने बी आर दिया, मैंने क्या करा, अपने balance sheet में फट से debtor था मेरा कितने का एक लाग का, जैसे ही बोला भाईया, बी आर दे रहा हूं तो debtor को मैंने 20,000 रुपे का अगर 5,000 का अगर debtor है, तो मैंने फटा-फट यहां से 5,000 रुपे माइनस किया और एक नया कॉलम बना लिया और यहां पर 5,000 डाल दिया, कहानी यह घूम फिर क्या आई, समझ रहे हैं बात को, हुआ क्या बाईया debtor है, तो debtor एक लाग का, उसमें से 5,000 रुपे क्यों माइनस कर दिया, क्योंकि जैसे ही हम उससे acceptance ले लेते हैं, बी-यार का, तो वो debtor रहता है नहीं, उसका नाम बदल जाता है, रहेगा assets ID, अब जैसे ही बी-यार dishonored होगा, जैसे ही बी-यार dishonored होगा, तो क्या होगा आपका बताओ, फिर से वापस debtor में add हो जाएगा debtor में जाके, लेकिन dishonored के case में तो आपका जो है double entry होना चाहिए, तो debtor में जूट जाएगा मज़ सोचना, यहाँ पे बी-यार से minus भी होगा, यह भी सोचना है आपको, सब्सक्रों पहले से बी-यार आपका एक लास रुपए होता, तो क्या होगा एंट्री, बी-यार में से minus और debtor में plus, तो जब कभी भी आपका बी-यार dishonored होता है, सर, जब कभी भी आपका बी-यार dishonored होता है, बी-यार dishonored होता है, तो सबसे पहले क्या करते हैं, less from, कहां से less कर देंगे, less from, बी-यार, less from bills receivable, समझ रहे हो न, कैसे करना है, less from bills receivable, और add कहां कर देंगे, सर, add कहां करेंगे, add in, add in debtor, sir, debtor में add कर देंगे, बताइए कोई दिक्कत, कोई problem, नहीं, अब मान लेते हैं, बी-यार dishonored हुआ, तो अगर मान लो, लेकिन बी-यार कब dishonored हुआ, जब पहले से क्या हो रखा था, discounted, entry, ये वाली problem नहीं है, इसमें तो थोड़ा बहुत हम समझ जाते हैं, अब बताइए इसमें क्या होगा, चलिए अब journal opinion पूछते हैं, थोड़ा बहुत debtor, बी-यार का, तो कहां नहीं समझ लिया, अगर बी-यार discounted था, dishonored हो गया, तो कहां कहां entry जाएगा, discounting था, और dishonored हो गया, discounting था, और dishonored हो गया, हमारा खर्चा कैसे हुआ, discounting पहले हो चुका था, discounting मैं देखो कहां नहीं बताओं कैसे होता है, मान लो X है और Y है, समान बेचा, इसके पास BR आया, BR कितने का है सर, 10,000 रुपे का, इसके पास मजबूरी है, ये भाग के चला गया कहां पे सर, bank के पास, और bank को बोला, भाई साब मुझे पैसे दे दो, bank ने बोला, भाईया, पिच्चानवे से लो और निकलो, और ये 95 से लो बैठ गया, due date पे bank भाग के गया, Y के पास बोला भाईया मेरे पैसे दो उसके पैसे देने थे Y ने मना कर दिया तो B.R. क्या हो गया Dishonored हो गया B.R. क्या हो गया लेकिन Dishonored इसके पास से हुआ बैंक के पास से लेकिन उसको पहले से इसने discount करा रखा था बैंक भाग के किसके पास आएगा बोलेगा ला भाई पैसे ला यानि हर जेकर B.R. के पैसे मिलते थे यहाँ पर B.R. के पैसे क्या करने पड़ रहे है देने पड़ेंगे किसको देने पड़ेंगे क्योंकि पहले मैंने लिये थे एक हमारे क्या माइनस हो जाएगा bank minus हो जाएगा पहली बात तो समझो bank क्यों minus होगा क्योंकि BR क्या हुआ discounting था तो मैं पहले पैसे bank से उठा के बैठ गया हूँ dishonored हुआ फिर banker बोलेगा ला भाई तिरको पैसे दिये से तेरा जो person है तेरा जो बंदा वो पैसे देने से मना कर रहा है मुझे नहीं मतलब तू इससे समझ मेरे 10,000 रुपर ला हलाकि इसने 95,000 दिया बोला मैं तो दूद 10 ही लूँगा क्योंकि इतने दिन का ब्याज हो गया समझ तो banker इससे 10,000 लेगा तो अगर X के point of view से देखे तो इसका bank क्या होगा minus होगा या कम हो गया और यहां की कहानी क्या होगी अगर discounting है इस बात का ध्यान रखना इसलिए मैंने दोनों पैरलर रखाए के सर आपना कभी confused ना हो अगर discounting है अगर discounting है तो एक तो क्या होगा सर bank माइनस हो जाएगा और एक क्या होगा सर डेटर कुछ बच्चों को अगर यह कहानी ना बताए जाने तो उससे समझ नहीं होता सर बिया डिसॉनर्ण होगा पैंक माइनस कर दें बैंक से क्या तालूग है इसका及टर में आझ़र लेकिन बैंक क्योंै और कई वार तो अगर bank में balance नहीं तो वो पता है कहा पहुंच जाता है liability में क्योंकि वो क्या बन जाता है bank overdraft सुझवाई बात आपको अगर आपके पास bank में balance नजर नहीं आ रहा है तो आप कहा ले जाओगे sir liability में ले जाओगे as a bank overdraft bank overdraft बताईए यहां तक कोई doubt किसी को कोई दिक्कत परिशानी समस्या clear है यहां तक फटा फट से एक बार note करिए debtor मां में ज्यादा आएगा debtor में अच्छा हैं बच्चे पूछरे finance for everyone में करना गया है यह adjustment number कौन सा है इस सब पर न adjustment लिख देते हैं यह सर 22 ताकि आपको noting करने में easy होगा 21 और यह था सर 19 नोट करिए 19 ने 20 फटा फट नोट करिए परसो से class आपकी regular या जैसे भी रहेगा परसो decide करेंगे हम अभी नोट कर लो जितने बच्चे लाइव है उनमें से किसी को डाउट है तो बता दीजिए किसी को डाउट है जो बच्चे लाइव है आपको PDF मिल जाएगा और वीडियो जो लाइव सेक्शन में थोड़ी धिर में अपडेट हो जाता है वो दो से तीन घंटे में बाकी आपको कंटेंट के अंदर PDF और वीडियो दोनों मिल जाएगे तो मैं यहां पर डिस्कनेक्ट करता हूँ थोड़ी देर बाद आपके अपलूट हो जाएगा फोल्डर में अगली क्लास से अब रेगुलर और फिर थोड़ी लंबी क्लास होने लगीगे चीकर चलिए वो इसके लिए रहे फटा फट से चेक कर लीजिए एक बार आज का टॉपिक हां ये ध्यान दीजिए बोर्ड पे मैं आज जो GST का कॉंसेप्ट आपसे डिसकस करने वाला हूँ वो आसपेक्ट मैं अकाउंटिंग आसपेक्ट से लेके चलूँगा पूरा तो मैं थोड़ी सी चीज़े आपको क्लियर कर दूं कि जी एसटी के अंदर पहले टेक्स का क्या सिचुएशन है हम बिलकुल कोर लेवल से समझेंगे क्या भी या स्टार्टिंग कहां पूंटिंग ट्रीट्मेंट समझना जरूरी है उसके बाद फिर हम आगे कंटेनिव करेंगे यानि अभी थोड़ा आपको ध्यान से समझना होगा वैसे हर किसी को पता है कि जीएस्टी एक परकार का टेक्स है लेकिन हम उसको और थोड़ा सा डिटेल में एक्जाम पॉइंट ओव यू से लेके चलेंगे आगे ठीक है क्यिस हमारे इंडिया में हम जीएस्टी को बाद में देखेंए इसलिए मैं पहले जीएस्टी लिख दिया अगर हम बात करें तो पहले चारे था है अगर हिंदुस्तान के अंदर हम टेक्स की बात करें तो इंडिया की बात कर रहा हूं टेक्स को दो पार्ट में बाट दिया गया है सर एक बाटा गया है डायरिक्टेक्स डायरिक्टेक्स और एक है इंडायरिक्टेक्स इंडायरिक्टेक्स direct text और indirect text बड़ी सीधी सी बात है example से समझते जाईएगा direct text क्या होता है हमारा और indirect text क्या होता है बड़ी simple simple से example लेते जाऊँगा समझते जाना suppose करिए Mr. X जिसकी income जिसकी income 10 लाक रुपे है Mr. X जिसकी income कितनी है सर 10 लाक रुपे अब Mr. X को government के पास Mr. X को government के पास जाना होगा government की बात करें हम तो यहाँ पे government का मतलब है जो text collect करते हैं यानि text department अगर Mr. X ने text government को सीधा सीधा अगर नहीं दिया तो यहाँ पे possibility है कि government X को punishment कर सकता है यानि यहाँ पैसा कमाया X ने तो text भी देनी की जिम्मेदारी बनती है किसकी? X के यानि यहाँ पे X और government का सीधा सीधा direct relation बन रहा है तो इसको इसलिए बोला गया direct text सर इसका example है हमारा income tax इसका example है हमारा income tax जो की semester third के अंदर है income tax का हमारा एक subject यह पूरा एक subject है income tax तो इसका नाम है सर income tax अब बड़ी basic सी बात है एक हुआ करता था हमारा wealth tax wealth tax उठको हटा दिया गया हाला कि तो direct tax क्या है जिसके उपर tax लगेगा जो पैसा कमाएगा उसी को tax देना है तो direct tax हो सकता है आप में से बहुत सारे लोग जितने भी person है उन्होंने सरकार को अभी तक tax नहीं भरा है तो मैं बोलूँगा कि आप direct tax नहीं जमा करवाते सरकार को तो अब दूसरे aspect पर चलते हैं indirect tax indirect tax का example देखते हैं माल लेते हैं कि Mr. X है और Mr. X और इसका सीधा relation जो है एक दुकांदार से है एक दुकांदार से है Mr. X ने कोई समान परचेश किया सर किस समान परचेश किया दुकांदार से माल लेते हैं इसने कुछ X goods करीदा या माल लेते हैं इसने cloth करीदा इसने क्या खरीदा? cloth खरीदा खड़े हो जाओं से इधर बैटाओं खड़े हो जाओं इधर हो इसने cloth खरीदा इसने क्या करा? के cloth खरीदा और cloth की कीमत कितनी थी सर? 100 रुपए की इसके उपर दुकानदार ने बोला सर आपको ना tax भी देना पड़ेगा और 10 रुपे का tax है दुकानदार ने 110 रुपे वसूल लिए किस से customer से अब जो दुकानदार के pocket में है 2 तरीके का पैसे आया 100 रुपे और 10 रुपे दुकानदार के pocket में 110 रुपे लेकिन दुकानदार जो 100 रुपे अपने पास रखेगा और ये 10 रुपए जो कि इस से लिए थे किस से लिए थे सर ये 10 रुपए इसने ये 10 रुपए की बात करूँ जो customer से वसूला था इसने ये 10 रुपए किसको दे देगा जाके सर ये ये सीधा दे देगा जाके government को कौन से government को मिलेगा किसको मिलेगा हम अभी बाद में बात करेंगे यानि ये जो 10 रुपे दुकांदार के पास आया ये 10 रुपे उठा के देदेगा गवर्मेंट को Ultimately अब जो Tax Payment किया है यहाँ पे भी X ने Payment किया था और यहाँ पे भी किसने Payment किया है सर X ने ही Payment किया है फरक यह है कि एक Mediocre आ गया बीच में X पहले इसको देता है पैसे Tax और फिर ये इसकी Responsibility है कि Government को ऐसा क्यूं है ऐसा इसलिए है क्योंकि हर किसी वेक्ति से आप सब School में पढ़ रहे हो तो क्या आप से Government Tax वसूल सकता है और अगर आप से वसूलता भी है तो आप नहीं दोगे बड़ी सीधी सी बात है तो Government ने क्या करा जिस चीज को आप Consume करोगे, Usage करोगे उसी के उपर Tax लगा दिया So that जब आप वो समान खरीदोगे तो Already उसके अंदर Include होता है Tax जिसको बोलते है Inclusive Tax तो ये तो Indirect Tax की लिस्ट लंबी है जैसे होता है हमारा Sales Tax Sales Tax के बाद होता है Value Edit Tax That is WET इसके बाद होता है सर्विस Tax मैं कुछ एक एक एक्जामपल ले रहा हूँ इसके बाद होता है Entertainment Tax इसके बाद होता है सर हमारा Sales Tax होगे Central Tax या Excise Duty कुछ इतने तरीके के Taxes है जो एक्जामपल है हाला कि 30 से बड़ी लंबी लिस्ट है ये ये Tax है और ऐसे करते करते कम से कम ये Tax की लिस्ट कम से कम 45 है 35 लिस्ट है अब अब अगर मैं आपके स्कूल की बात करूँ बड़ी छोटी से एक्जामपल है स्कूल की बात करूँ तो CBSC है State Board है इसके आइसी एसी भी है इसके बात ओपन लर्निंग भी है और युनिवर्सिटी की बात करूँ देली युनिवर्सिटी है आइपी युनिवर्सिटी है इग्नू है और स्टेट युनिवर्सिटी भी है तो जो अगर मैं बात करूँ डियू की तो डियू सरिफ अपने बच्चे का ख्याल रख सकता है अपना सारा हिसाब किताब रख सकता है क्या डेली युनिवर्सिटी आपका इग्नू के स्टूरेंट का डिटेल रख सकता है आपने पाथ नई रख सकता है यानि वह दुनों सेपरेट है यह सब अपस में separate हैं यह सभी आपस में separate हैं यानि इसको एक अलग तरीके से और्गनाइजेशन के लिए वैट को एक अलग और्गनाइजेशन की जुरुत पढ़ नh you इसको एक अलग किनाइज करने के लिए एक इसको एक अलग ंर्गनाइज करने के लिए अलग अलग डिपार्टमेंट के जुरूरत थे कि जब ऐसी दिक्कत आई तों ग Join को इसको इसको सम्हालना थोड़ा सासा मुस्किल लग रहे था कि हम expense अपना बढ़ा रहे हैं क्योंकि अब sales tax के अंदर जितने worker होंगे फिर वो sales tax का detail देखेंगे दूसरा जो दुकानदार है अगर मैं दुकानदार की बात करूँ तो दुकानदार को भी बहुत सारे लोगों की बातों को मानना पड़ रहे हैं अगर एक दुकानदार है जो मान लेते हैं कि वो service provide कर रहा है किसी चीज की service provide in the sense या मैं इस दुकानदार को मान लेता हूँ कि ये railway की tickets देता है जो IRCity से आपने देखा होगा आस-पास ना बनाने वाले agent होता है तो ये service भी दे रहा है साथ के साथ इस दुकानदार ने उस ticket बनाने के साथ और भी क्या करता है goods भी बेचता है यानि सामान को बेचता है तो अब इस दुकानदार को क्या करना है जो service दे रहा है उस service पे इसको service tax की सारे compliance फॉलो करने है और goods जो बेच रहा है उसके उपर sales tax या wet का सारा compliances follow करना है यानि एक दुकांदार अगर ये सारेट काम करेगा तो उसके पूरे के पूरे tax के हिसाब से अपना अलग-अलग file maintain करना है तो एक दुकांदार के लिए भी complicity है बड़ी मुश्किल की बात है तो इसलिए government ने क्या करा government ने करा कि भीया देखो income tax तो अलग है और इसके अंदर भी जो income tax है ना ये सारा का सारा पैसा जाता है center के पास center के पास center government के पास center government आप simple से शब्दों में समझ सकते हो जो की परधान मंत्री अभी है तो उन government के government है अगर इसमें कोई भी changes करनी हुई ना इसके अंदर बदलाव कोई भी जैसे income tax आपका 20% हो गया 30% हो गया तो इसको central government ही बदलाव कर सकते है और कोई दूसरा राज्ये का नहीं कर सकते है सारा पैसा इनके पास जाते है और जो ये वाली list है ना indirect tax इसमें मिला जुला रहता है सर मिला जुला क्या रहता है जैसे कि इसके अंदर रहता है आपका center का भी हिस्सा कुछ और कुछ हिस्सा state का भी कुछ हिस्सा center का भी होता है और कुछ हिस्सा state का भी होता है state government अपने tax का अपना decide करता है center government अपना all you the state government को जो भी पैसा चाहिए वो अपने ले लेता है और आपका सैंंटर गवर्मन्ट को जो भी चाहिए वो अपने ले ले लेता है है जो इनक्स से पैसा वसूली करता है कि उसी से एक एक अपना क्या करता है राज्ये को चलाता है यानि जैसे अगर UP की बात करें तो UP चलाने के लिए वहाँ के सड़के बनाने हैं जो भी करना है गौर्मेंट टेक्स तो लेगी उस टेक्स के बदले वो वहाँ पर फैसलेटी देगा है स्टेट गवर्मेंट लेकिन कुछ सेंटर गवर्मेंट भी वहाँ पर फैसलेटी प्रवाइड कर देए तो मिला जुला के मैं बात करूं के हिंदूस्तान को अगर मैं चलाने की बात करूं तो कंट्री को चलाने की बात करें तो दो लोग मिलके चलाते हैं एक जिसे बोला गया center government एक जिसे बोला गया state have been the state government क्या करती अपने छोटे छोटे राज्ये को चलाती यहर State का अपना अलग मुख्य मंतरी एक तरीके से कह सकते हैं के हर राज्ये का अपना अलग राजा है जैसे पहले राजा रुआ हुआ करता था आप कोन मुख्यमंतरी अब सेंटर गवर्णमेंट क्या करती है कि इसको भी निगरानी रखती है यानि जैसे आपके क्लास के अंदर टीचर है हर टीचर अपने क्लासरूम को अपने हिसाफ से मैनेज करता है उनको देखने के लिए भी एक कौन है प्रिंसिपल जो उनको देख रहा है तो फाइनली जो वर्डिक होता है वो तो प्रिंसिपल कहीं चलता है लेकिन बहुत सारी चीज़े प्रिंसिपल ये थोड़ी बोल सकता है कि इस बच्चे को काम मत देना यानि कुछ पावर आपके क्लास टीचर्स के पास भी है कुछ पावर प्रिंसिपल के पास भी है सेम ऐसे स्टेट गवर्मेंट के पास पावर है कि किस चीजों पर टेक्स लगाया जाए जो उसके अंडर है और किस चीजों पर ना लगाया जाए और सेंटर गवर्मेंट उसके देख रहता है तो ये टेक्स बहुत complicated हो रहा था इसमें से मैं बताओ ना क्या क्या सेंटर के पास जाता है और क्या क्या स्टेट के पास जाता है तो कुछ ऐसा कहानी है ये जाता है स्टेट के पास यह जाता है आपका center के पास यह जाता है center के पास यह state के पास इसी तरीके से sales tax भी पहले हुआ करता था जो कि state के पास इन सभी को मिला जुला के इन्होंने करा क्या एक काम करते हैं इसको हम convert कर देते हैं एक ही नाम में GST में यानि क्योंकि यहां पे समान के उपर भी tax लग रहा है और service के उपर भी tax लग रहा है तो बोला गया कि हम इसको कर देते हैं एक ही single tax goods and services tax का नाम दे दिया गया इसको single tax में convert कर दिया गया that is goods or services tax GST लेकिन मुद्दा आया कि सर यहां पे अलग-अलग tax का नाम है तो कुछ tax तो state government पकट रही थी अपने पास और जो कुछ tax है वो center ले रही थी तो मुद्दे की बात आई जब GST आया तो GST के अंदर center कहती है जब recommendation आया तो अब एक ही tax हो गया यह center ने बोला मान लेते हैं center क्या कहता है कि यह सारा का सारा हमारा होगा center government ने बोला यह सारा हमारा होगा और जिस राज्य को जुरत पड़ेगी वो हम अपने हिसाब से time to time पे देंगे इस तरीके से जो state के राजा थे उनके power चली गई जाने लगी हमारे देश के अंदर कभी भी कोई भी तो कानून बनने के लिए हमारे देश के अंदर एक लोक सभा होता है और एक राज्य और होता है पहले लोकसभा फिर राज्य सभा दोनों के अंदर अगर सहमती बन जाती है सहमती बनने के बाद जब राष्ट पति उसके उपर signature कर देता है तो गिर बंज राश्टपती सिगनेचर तब तक नहीं करेगा जब तक दोनों सभाहों के यानि पार्लियमेंट और लेजिस्टेटिव एसेमली लोकसभा और राज्यसभा दोनों से सहमती बनके जब तक नहीं जाएगा मान लेते हैं 51% की वोटिंग से तब तक परसिडेंट यानि करती भी सिगनेचर नहीं करेगा तो जीएस्टी की हम बात करें तो जीएस्टी क्या लगता है अगर हम बात करें जीएस्टी आना था और इसका पैसा कौन रखेगा सेंटर इसका पैसा कौन रखेगा तो लोकसभा के अंदर तो चलो मूदी की गवर्मेंट का था हाथ तो ल अगर मेरे ही MP हैं सारे, तो वो तो हां कर देंगे, लेकिन राज्य सभा के अंदर पास कराना थोड़ा सा मुस्किल है, क्योंकि हर राज्य का मुख्य मंदरी अलग-अलग पार्टी से होता है, तो वहां पर मुस्किल है, तो क्या आपको लगता है कि राज्य सभा के अंदर बो और को तरीके से चलाए जाता है एक होता है측 के अंदर जसे कि छोटे-चोटे बना दिये गें और एक होता है अंदर कोई राज्य नाम का यहनि मुख्य-मंत्री नाम का कोई चीची नहीं होता है जैसे हम बात करें UK UK के अंदर आपका कोई ऐसा नहीं है स्टेट होगा सिर्फ एक ही होता है प्राइम इनिस्टर पूरे भारत पूरे UK को चला रहा होता है सेम फ्रांस वहाँ पे एक ही होता है सब को चला रहा होता है लेकिन ऐसे बहुत सारे देश है जैसे अमेरिका ले लो वहाँ पे भी राज्य है हमारे भारत के जैसे ही वहाँ पे राज्य भी है और एक सेंटर भी है तो जी-ेस्टी अगर लाए तो इंडिया के अंदर जितने भी स्टेट है उनको क्या लगेगा कि अगर हमने GST पर सहमती बना दिया एक Parliament में से तो पासो कि आ गया और अगर हमने GST पर सहमती बना दिया तो ये बिल चला जाएगा रास्टपती पे और राजपती ने सिगनेचर एक बार कर दिया उसके बाद तो हम भी कुछ नहीं कर सकते यानि इसका पैसा किसके पास जाएगा सीधा और फिर हमें जरूरत के हिसाब से उनसे पैसे लेने पड़ेंगे और वो फिर हो सकता है दे भी और हो सकता है ना भी दे वहाँ पे यह situation था तो राज्य सभा में हमेशा लोग सभा में पास हो जाता राज्य सभा में क्या हो जाता यह decline कर देते हैं बोलते हैं नहीं भी हम नहीं agree हैं तो अगर लोग सभा में पास हो गया और राज्य सभा में मना कर दिया गया तो क्या हमारे GST बन सकता है? नहीं बन सकता. तो यानि इसके लिए सबसे बड़ी चुनोती और सबसे बड़ी जो समस्या आई कि हमें दोनों जगे से बिल पास कराना है. और दोनों जगे से बिल पास कराने के लिए लोक सभा में भी जो government है राज्य सभा में भी वही government हो यानि अगर BJP की government की बात करूँ तो लोक सभा में तो पास करा सकती है लेकिन बहुत सारे state में BJP की government नहीं है तो BJP को एक ही काम करना था कि उसको जादा से जादा state में भी अपने मुख्य मंतरी बनाने थे और अपने जिसे MLA बोलते हैं वो बनाने थे ताकि मेरा दब-दबार राज्य सभा में भी रहे जो मैं बोलू राज्य सभार बालों ने भी yes कर दिया और लोक सभा से yes होई रहें वो बिल फटा-फट से पास हो जाए सिर्फ इसी का one of the एक example है के हमारा 370 हट पाया जो भी था और उसी का एक example लेकर हमारा GST आ पाया क्योंकि GST लाने की बात आज से नहीं चल रही थी सन 2000 में अटल बिहारी बाजपाई भारत के परधान मंतरी थे तो उन्होंने बोला था कि GST आना चाहिए हिंडिया के अंदर लेकिन उस तेम पर सबसे बड़ी दिक्कत थी कि सेंटर की गवर्मेंट भी थी वो एक गटवंधन में था गटवंधन मतलब क्या होता है कि दो अलग-अलग पार्टी मिलके बनाते हैं उस तेम वो नहीं लेके आ पाई क्योंकि वहाँ पर ना तो लोकसभा में रह पाएं ना राज्यसभा में जब 2004 का इलेक्शन आया तो उस तेम बीजेपी हार चुकी थी चुनाओ 1999 में चुनाओ जीता उन्होंने और 2004 में बीजेपी चुनाओ हार चुकी थी 2004 के बाद फिर गवर्मेंट किसका आगया हमारा कॉंग्रेस का कॉंग्रेस का गवर्मेंट आने के बाद फिर 2008 के अंदर 2008 के अंदर भी पहले देखो पार्टी क्या करती है कि जो चीजे अच्छी चीजे होती है चाहे बुरी चीजे होती है opposition का काम होता है कि इसको बेकार बताना सिर्फ बेकार बताना तो Congress ने 2004 के अंदर oppose किया कि यह GST नहीं आना चाहिए इससे वेपारी सारे क्या होंगे बरबाद हो जाएंगे इससे उनका यह कहना था लेकिन जब 2008 में government आई 2004 में तो 2008 के अंदर ही पी चितामरम जो कि इनके finance minister है इन्होंने पहला bill लेके आए कि GST आना चाहिए यानि पहले Congress ने मना कर दिया और फिर बाद में Congress ने बोला GST आना चाहिए फिर BJP ने मना कर दिया GST नहीं आना चाहिए तो यानि फिर GST हमारा नहीं आ पाया 2014 तक फिर UPA का government था यानि दो बार Congress की government बनी 2004 से लेके 2014 तक फिर 2014 के अंदर हमारी सरकार BJP की वापस आ गए 2014 में 2014 में government आई तो फिर government ने फिर बोला BJP ने की GST आना चाहिए और GST आने से बहुत सारी समस्याओं का समाधान हो सकता है लेकिन 2014 में ये इतनी powerful नहीं थी उस time पे सिर्फ मतलब के center में तो थी लेकिन state में अभी भी UP के अंदर कोई और था योगी नहीं था जो सबसे बड़ा अगर देखा जाए राज्यसभा के सबसे ज़्यादा member होते है वो UP से आता है क्योंकि बहुत बड़ा एक तरीके से वहाँ पे state है वो और भी बहुत सारे राज्ये में बीजे पी नहीं थी तो 2014 में नहीं लेके आपाई धीरे धीरे बीजे पी UP को भी जीतती है फिर धीरे राजस्थान को जीतती है MP में पहले से था तो बहुत सारे जब राज्ये को जब जीत ले देती है तो उस situation में बीजे पी की बहुत सारे क्या होते हैं कि मुख्य मंतरी भी बन जाते हैं फिर धीरे धीरे करते करते 2016 के अंदर बीजे पी ने decide कर लिया कि अब हम हर दोनों जगह से क्या करवा सकते हैं इस बिल को पास आउट करवा सकते हैं जब दोनों जगह से बिल पास आउट हो गया उसके बाद लेकिन जब बिल पास आउट हो रहा था तो उस टाइम पे पास आउट होते टाइम पे सबसे बड़ी समस्तिया थी कि कोई भी कानून पूरे भारत के इंदर एपलाई हो जाता था लेकिन एक जमू एन कश्मीर ऐसा रहता था हमेशा समुद्दा क्योंकि उनके मुख्य मंत्री से पूछना पड़ता था सेंटर को राश्टपती को भी पूछना पड़ता था कि हम आपके स्टेट में ये कानून लगाए या ना लगाई कुछ ऐसे शर्तों के साथ कश्मीर हमारे साथ मिला था आजादी के बाद जो कि वहां के राजा थे हरी सिंग उन्होंने कुछ ऐसे शर्तों के साथ इंडिया के साथ आना पसंद किया था कि कभी भी कोई भी कानून बनेगा तो हमारे स्टेट के उपर यानि जमू इंड कश्मिर पर अपलाई नहीं करेंगे तब ही हम आपके साथ मिलेंगे तो ऐसे सिचुएशन में धीरे धीरे करते करते GST पूरे भारत पर तो अपलाई हुआ लेकिन अभी भी जमू इंड कश्मिर ने मना कर दिया कि हम तो GST accept नहीं करेंगे तो अब GST क्यों मना किया जा रहा था सबसे पहले main ये theme समझेगा और बाद में धीरे धीरे acceptable क्यों हुआ ये भी समझेगा तो GST के अगर मैं background की बात करूँ तो GST सबसे पहले ऐसा नहीं कि अभी first time पे देखा अगर मैं GST की बात करूँ तो 1954 के अंदर France country France ने सबसे पहले GST लिया आई क्योंकि France में कोई मुखमंदरी नहीं है Center ने सोचा GST आना चाहिए ठीक आना चाहिए बात खतम वहाँ पे कोई opposition है ही नहीं वहाँ पे कोई ऐसा नहीं है तो वहाँ पे 1954 में सबसे पहले GST आया और उसके साथ साथ धीरे धीरे हमारे 160 countries के अंदर अभी GST है GST basically कोई ऐसा tax mechanism नहीं है GST क्या है सभी tax को एक club कर दिया गया और एक single सा एक department है कि अगर आपका services या goods से कोई भी related query होता है तो इस खिड़की बजाई है यहीं समाधान मिलेगा और कहीं जाने की ज़रत नहीं है जैसे कि आपका मान लेते हैं कि एक aims hospital बना दिया गया कोई भी बिमारी है वहाँ जाईए पहले क्या होता था कि यह बिमारी है तो यहाँ जाना है यह बिमारी है तो यहाँ जाना है simple सी कहान ही है जैसे किस किस country में जैसे Canada में GST है Australia में GST है Singapore में है UK के अंदर है Italy में Spain में है यहाँ GST है लेकिन US के अंदर GST अभी तक नहीं आया है America के अंदर सर अमेरिका के अंदर GST क्यों नहीं है क्योंकि वहाँ पे कहानी वही है राज्य सभा और लोग सभा और जितना पावर हमारे राज्य सभा में दिया जाता है मुक्रमंतरी को उससे कहीं ज़्यादा पावर वहाँ पे दिया जाता है किसको सा लोग सभा के अंदर वहां के मुख्यमंतरी को in fact वहां पे जो course करते न अकाउंटेंट का तो हर state का अलग-अलग अकाउंटेंट होता है हर state का अलग-अलग chartered accountant भी होता है जैसे आप दिल्ली के इंडिया के अंदर CA बनते हो तो आप पंजाब में CA का जॉब करो या फिर आप दिल्ली में करो या फिर बिहार में करो यूपी फरक नहीं पड़ता हो वहां पे हर state का एक अपना CPA माना जाता है जिसे हम certified public accountant भोलते हैं तो वहां पे अलग थोड़ा सा mechanism चलता है हम बात करें first time GST की तो first time GST जैसे मैंने कहा कि आपका first time जो GST आया सर वो first time GST 2000 के अंदर एक draft will paste किया गए कि भीया ऐसा तो होना चाहिए क्योंकि इंडिया को जूरत है अगर बात करते हैं GST की तो 2000 में सबसे पहले PM अटल विहारी वाजपाई ने committee to draft GST model बोला के भीया GST इंडिया के अंदर आना चाहिए फिर 2004 के अंदर भी इसका recommendation किया गया क्योंकि जब वहाँ पे उन्होंने एक committee बनाया तो 2004 के अंदर अटल विहारी नहीं रहे थे मतलब कि परधान वंतरी नहीं रहे तो वहाँ से तो हटी गए तो जो committee बनाया तो committee या government अधिकारी की में बात करूँ मान लेते हैं आप I.S. officer बनते हो तो आपको किसकी बात माननी होगी जो नेता current में है उसी की बात माननी पड़ेगी basic सी बाते हैं कि आगर आज मोदी है तो मोदी की बात माननी है तो जो यह committee बना था तो यह committee अब अटल भी हरी बाचपाई को तो वह सारी चीज़े डिटेल नहीं बता सकते थे तो इन्होंने बताया 2004 में जो की केलकर टास्क फोर्स के नाम से वह committee बनाया गया था GST must be implement उन्होंने बोला कि भीया GST को implement करिये और उससे ठीक रहेगा उसके बाद फिर 2006 मैंने पहले 2008 बताया 2006 के अंदर हमारा announce जब 2004 में बताये गया तो फिर budget आया पी चितामरम हमारे देश के एक टाइम पे finance minister रह चुके है तो पी चितामरम ने बोला कि भीया 2006-07 में के हम GST को introduce करने वाले हैं एक अपरेल 2010 से वहाँ पे decide बन गया था लेगिन 2010 में भी फिर से GST नहीं आ पाया 2014 में जैसे ही BJP की government बनी उन्होंने क्या करा amendment सम्हिदान को ही amend कर दिया constitution को ही amend कर दिया constitution मतलब हम constitution article होता है इसके अंदर तो हम उस article पर नहीं जाते अभी फिलाल article 356 है एक उसमें कहता है कि किसी भी जब सम्हिदान बना था बोला गया कि किसी भी देश को अगर कोई भी कानून बनाना है तो वो जो वहां के law है और जो rule and regulation है उसके according बनेगा तो वहां पे GST बनाने का कोई entry gate नहीं था तो वहां पे constitution किया गया 122 वा amendment हुआ इस बिल के अंदर बताया गया कि भी या लोक सभा के अंदर बनाया गया और लोक सभा में तो पता ही है कि 2014 में पास हो ही जाना था वहां तो रुखने वाले कोई सवाल नहीं था क्योंकि लोक सभा के अंदर मोदी की majority थी government single अपने पावर पे वो लेके आये थे कितनी सीटे थी 283 something सीटे आई थी उनकी total कितने सीटे होती है यहां पे तो थोड़ा सा मैं बता दू लोक सभा और राज सभा की अगर मैं बात क यह अलग अलग पार्टी के अपने अपनी कलर है अपने अपने जो भी वो मार्क लेके चलते हैं उसके अकॉर्डिंग है तो अगर आप ध्यान दोगे तो यहां पे देखा जाए तो छोटी से चीज़े हैं MP आपका परधान मंत्री बनेगा तो वो पां 543 सीटों पे चुना के MPs हो जाते हैं तो वो जीच जाएगा तो BJP का देखो यह 50% से क्या है अबब है लगबग यह सारा BJP का सारा है इसलिए वो अभी परधान मंत्री है ठीक है इसके बाद हमारे जो राज्य सभा होते हैं उसके अंदर 245 है तो 245 कभी मान लेजिए 50% अबब कितना होगा तो जो भी हमारा number निकल के आता है जयसे कि हमारा लग भग लग वग एक सो 23 की आसपास निकल के आएगा एकSO एस जिसके सीटे आजएगी वो क्या होगा अगर यहांपे आपके 123 मेंबर आ जाते हैं और यहांपे 143 का आप मान के चलेंगे तो 280 के आजपास माल लेते हैं, 280, अगर आपके यहां पे आपका person कोई 280 यहां पे हैं और यहां पे आपका person कितने हैं, 123, दोनों जगह अगर आपके person बैठे हुए हैं, तो आप देश के अंदर कोई भी कानून बनाईए, बाकि जो भी कुछ भी करता रहें, बदल नहीं सकता, क्योंकि यहां पे भी pass हो जाएगा easily, यहां पे भी pass होगा रास्टपती और रास्टपती को चुनने का अधिकार इन्हीं को यह होता है रास्टपती भी कैसे चुना जाएगा इन्हीं में से सभी लोग जो 51% बोलेंगे इस वेक्टी को रास्टपती बनाओ तो रास्टपती बन जाएगा तो बट अव्यस है कि यह उनी को रास्टपती बनाना समझेंगे जो उनकी बात को मानेगा आगे चलिए तो रास्टपती भी इनका हो गया जो सिगनेचर करने वाला है और यहां पे भी और यहां पे तो इस तरीके से जीएस्टी लाए जा सकता है तो 370 जो था ना आर्टिकल 370 वो थोड़ा सा अलग मुद्दा है वो आने का यही परपस था कि इन्हों रास्पती इनका था यहां पे इन्होंने क्या करा ज्यादा मेज्योरिटी लिए रखा था और अगर किसी राज्ये के अंदर किसी राज्ये के अंदर मान लेते हैं कोई ऐसा राज्ये है जहां पे गवर्मेंट है ही नहीं जहां पे मुख्यमंतरी नहीं होता भारत के अंदर भी कुछ ऐसे राज्ये है जहां पे मुख्यमंतरी नहीं होता है जैसे कि मैं for example लूँ तो आपका लक्षदी या चंडीगर्ड ऐसे राज्ये हैं जहां के मुख्यमंतरी कोई भी नहीं है उसको हम बोलते हैं union territory उनको गवर्न करने की सारी जिम्मेवारी किसकी होती है सर center की ही जिम्मेवारी होती है तो हमारे भारत के अंदर भी कुछ ऐसे territory है जहां पर मुख्यमंतरी नहीं होते हैं सर कौन-कौन से ऐसे territory है अगर मैं बात करूँ आपके सामने तो ये हमारे कुछ territory है जिसको के मैं नाम दूँगा जैसे अंडमान एंड निकोबार चंडिगर दादर एंड नगर हवेली दमन एंडियू जमू एंड कश्मीर पहले ये अलग state हुआ करता था लेकिन जब 370 हट गया तो ये नहीं रहा इसके बाद आपका लक्स दीप समो ये सारे ऐसे हैं जहां पर मुख्यमंतरी को हटा दिया बोला भईया तु यहां मुख्यमंतरी नहीं रहे क्योंकि यह सारे ऐसे sensitive एरिया है मुख्यमंतरी को दिया तो पता चला कि उसने कभजा कर वा लिया किसी और देश से ये सारे ऐसे जैसे कि मालो आपका जमू इन कश्मीर बॉर्डर है यहां पर अब भई यहां पर मुख्यमंतरी को आपने फाइदे के लिए वोट देने के चक्कर में पता चला कि भई वहां पर एक राज्य से दूसरे राज्य से पैसे वैसे के चकर में कुछ कर लिया तो यह ऐसे sensitive area है जह इनको क्या बोला जाता है सर union territory इनको क्या बोला जाता है union territory इसके बाद बात करते है सर 2016 के अंदर क्यूंकि 2019 में दूसरा चुनाव आता है क्योंकि 2016 तक जो BJP है बहुत सारे राज्ये जीट चुके थी, वो हड्याना को भी जीट चुके थी, यूपी को भी जीट चुके थी, in fact पंजाब में भी उसी की गवर्मेंट थी, जमु इन कश्मीर में भी कहींने कहीं उसी की दोनों की मिली जूली गवर्मेंट थी, तो 2016 तक बहुत सारे राज्यों पर जो मैंने यहां पिक्चर दिखाया, बहुत सारे राज्यों पर वो कबजा कर चुकी थी, 2000, और उस तरीके से इसने क्या करा, simply, बिल को पास करा दिया, लेकिन यहां पर आपको लगेगा सर, ऐसे तो कोई भी कुछ भी कर सकते हैं, तो यहां पर तो स कुछ भी गलत कर रहे हैं, जैसे कि एक टाइम पर आपने इमर्जेंसी का नाम सुना होगा, इंद्रा गांधी के टाइम पर इमर्जेंसी लगा था, उस टाइम पर बहुत लोगों के अपने उपीनियन है, सर, कोई बोलता है, गलत है, कोई बोलता है, सही है, वहां पर लोग कि मुखर्मेंट ने क्या करा कि यह तो इसा तो नहीं करने वाले कि हमारी बदनामी आज तक हो जैसे कि इंडरा गॉंटी की सिरेंदी कि इस कि वजह से बदनामी होती है जो कि गॉश्मींट वह हार अंपर सिर नाले refresh का GST है ना आप एक काम करें सीधी सी बात है आप उनकी मदद तो करेंगे ही करेंगे ऐसा नहीं है तो GST को पास राज्य सभा से कराना है अगर आपको GST से तो बड़ी सीधी सी बात है इस पैसे का बटवारा करती जिए क्योंकि आपका GST बिल इसलिए पास नहीं हो पा रहा थ था क्योंकि उनको डर लग रहा था कि यह पैसा किसके हाथ में पहुंच जाएगा सेंटर के बात में तो आप कुछ ऐसा तरीका निकालिए कि GST का क्या हो जाए बटवारा हो जाए जिससे वह क्या हो जाए थोड़ा सा कमपटेबल फील करने लग राज्य सभा में और जितने GST कांसिल की मिटिंग बुलाई और GST कांसिल क्या होता है कि यह मेंबर होते हैं सभी GST के राज्य सभा के तो वह चीजे हमारा रहेगा मार्च 2017 में GST कांसिल ने रिकमंडेशन किया उसके बाद उन्होंने बोला कि भाईया GST जो होना चाहिए आब हम बता देते हैं कैसे होन आपका GST है बिल्कुर ठीक है कोई इसमें दो राए और कोई दिक्कत है यह नहीं आपके GST में आप ऐसा करिए GST का पैसा बाटिए तो भाईया बाटने का नंबर आया तो बोला गया किस-किस में बाटना है तो बोला गया सबसे पहले तो भाईया सेंटर का अधिकार होगा सेंटर का अधिकार सबसे पहले होगा GST में जब बोला सेंटर का अधिकार होगा तो स्टेट ने बोला हमारा भी अधिकार होगा यानि स्टेट ने हमारा भी अधिकार होगा स्टेट ने भी अपना अधिकार मांगा स्टेट के साथ-साथ कुछ ऐसा भी था जो कि सेंटर ने एक क्या कहा कि भाया, हम चलाते तो उन्हीं को हम ही है, जो ये थे यहाँ पे ना तो कोई मुख्य मंत्री है ना यहाँ पे कोई सेंटर चलाती है तो इसने बोला के भईया इनका भी अधिकार अलग से देना पड़ेगा इसको तो यहाँ पे इन्होंने एक अधिकार लेके आएं किन के लिए Union Territory के लिए मैं UT लिख रहा हूँ Union Territory के लिए भी अधिकार रखा गया जब यह recommendation कर रहे थे तो Union Territory के लिए भी अधिकार रखा गया अब समस्या क्या आई यहाँ पे अब राज्ये को दिक्कत यह आ रही थी कि भाईया जितना हमें पहले मिल रहा था कम से कम उतना ही अब हमें चाहिए अगर माल लेते हैं हम UP की बात करते हैं तो GST आने से पहले है वैसे तो UP में BJP की government है वो तो BJP में हाँ हाँ ना ना में वही स्रीम चलेगा माल लेते हैं GST आने से पहले इसका 5000 करोड रुपे का अगर monthly tax collection होता था तो यह चाहते थे कि GST आने के बाद भी जो हमारे हिस्से में आ रहा है दूसरा बोलते थे अभी भी हमारे साथ आपका government बना है तो इस तरीके से होगा तो लोगों ने बोला देखो पहले हमें ना कई सारे taxes मिला करते थे total इनके पास 20 taxes हुआ करते थे लेने के लेकिन 20 taxes भी ऐसे थे जिसका कोई मतलब नहीं था बिल्कुल ना के बराबर तो जो 20 taxes इनके पास हुआ करते थे उसके accordingly इसने क्या करा कि बोला के भी या center और state तो इनका अगर मैं देखूं तो center और state तो पहले ये पैसा मिलता था किसको सीधा सीधा state को मैं अगर बात करूँ तो ये जो पैसा मिलता था ये state को मिलता था ये center को मिलता था ये center को मिलता था ये state को चला जाता था और ये center को चला जाता था center को तो कुछ मिला जुला ऐसा था और भी बहुत सारे taxes थे तो government ने बोला कि भीया ऐसे नहीं बनेगी बात कुछ चीजों में हम सब sacrifice कर रहे हैं कुछ चीजों में आपको sacrifice करना पड़ेगा कुछ चीजों में हम sacrifice कर रहे हैं कुछ चीजों में सबसे ज़्यादा जो tax collection होता है वो किस से होता है सर exercise duty से क्योंकि indirect tax किया है जब माल बनेगा तो बिकेगा ना और माल बनते टाइम पर ही जो टेक्स लगता था वो किसके पास चला जाता था सेंटर के पास माल बिके या ना बिके बन गया तो आपको tax देना पड़ेगा तो वहाँ पर सेंटर तो गवर्मेंट ने सेंटर ने बोला हम इसको छोड़ रहे हैं तो आपको भी ये सारे tax इसको क्या करना पड़ेगा थोड़ा compromise करना पड़ेगा इसके अंदर अगर हमने फिर से कर दिया कि इतने percent तुमारे पास आया इतने percent तो दिक्कत होगी तो government ने कहा कि ठीक है हम एक काम करते हैं बड़ी सी बात रखते हैं यहाँ पर बड़ी सी बात है जितना भी tax का collection होगा जोतना भी goods बनेगा हम भी sacrifice कर रहे हैं आप भी sacrifice कर रहे हैं इन दोनों के बीच में divide हो जाएगा इन कि माल लेते हैं 100 रुपए का टेक्स जी एस्टी लगा तो 50 रुपए चला जाएगा किस के पास सेंटर के पास और 50 रुपए किस के पास चला जाएगा यानि यह सहमती बना ली गई कि जितना भी टेक्स होगा पूरे इंडिया के अंदर वो 50-50 होगा लेकिन यह बात ध्यान रखिएगा डारेक्ट टेक्स को गवर्मेंट ने बोला डारेक्स तो सुरू से हमारा था और अब भी हमारा था तो उसका इससे कोई मिक्स करने की कोई अब शक्ता नहीं हो डारेक्स को अलग है वो तो हमारा पहले भी और अब भी हमारा ही रहेगा जो income tax था हम सरफ बात इस पर कर रहे हैं बोला गया भाया UT तो सेंटर ने बोला इसको भी एक state की तरीके से हम मानेंगे तो जो भी GST आएगा तो यहाँ पे इनको भी 50% दिया जाएगा लेकिन अब जो GST आता था दिक्कत सबसे ज़्यादा के सारे चोटे-चोटे राज्य और बड़े राज्य भी हैं हुआ यहाँ यहाँ पर finally के मानने थे डेली के बाद मानने लेते हैं UP мैप बन बना दिया तो मानने येतने up now Delhi असपास है अब बड़ी सीधिसे बाथ क्या है यूपी और डैली है यहाँ पर जी आटिर्श दी लाने का यहां एक उस्पट इप्छट को खतम कतने क्या होता है पहले टेक्स के ऊपर टेक्स लग जाये करता था एक ही टेक्स पे multiple टेक्स लगा करता था, टेक्स पे चोरी हो जाए करता था, हम आगे देखेंगे वो accounting aspect के अंदर, होता क्या था, UP government ने, UP government ने क्या करा, सेल कर दिया, किसको सेल करा, UP government ने, डेली को, आप जानेंगे तो डेली के अंदर manufacturing का कोई unit ही ने, बहुत कम है, सारा सारा का है, या तो आपका गुरगाओं चले जाओ, और गुरगाओं कहा जाता है सर, हरियाना में, या फिर आप चले जाओ, NOEDA, UP, जो की UP में आ जाता है, को लगाते थे, GST की बात करें, तो GST को लगा रहे थे, यहां पर योगी, योगी government यहां पर क्या लगा रहे थे, GST, यानि 100 रुपे का समान ये क्या करते थे, 10 रुपे महंगा करके बेच रहे थे, कितने का, 110 का, केजरी वाल के पास कुछ भी नहीं आ रहा था, क्योंकि मैंन जो डेली था, केजरी वाल सरकार, उन्होंने का सर, हमारे पास तो कुछ आई नहीं था, मान लिया कि CGST आधाधा हो गया, लेकिन आधाधा में एक तो योगी को चला गया, और आधा किसको चला गया, मोधी को चला गया, अधाधा, लेकिन इसके पास तो कुछ भी नहीं आया तो ऐसे situation में condition बन गई कि Delhi government भी क्या करने लगी कि भाईया कोई यूपे से माल नहीं खरीदेगा हम खुद manufacturing करेंगे और यहीं बेचेंगे यानि हम किसी और जगह से समान खरीदना ही बंद करना चाह रहे थे तो अगर हर एक स्टेट यह सोच लेके हम किसी स्टेट से समान नहीं खरीदेंगे तो वहां पर ग्रोध ही रुख जानी थी इंडिया के पुरी कि जब तक आप वहां से एक दूसरे से दूसरे राज्ये से समान लेके नहीं जाएंगे ट्रांस्पोर्टेशन रुख जाना तब बहुत सारी दिक्कत आने थी तो गवर्मेंट ने बोला कि भाया जो यूपी के अंदर बनके यूपी में बिक्रा है तो उसमें तो दिक्कत नहीं है तुमें और जो डेली के अंदर बिक्रा है कि जब समान एक जगह से दूसरे जगह बनके जा रहा है तो सारी दिक्कत वहाँ पर है तो हम इस दिक्कत का समाधान एक ही करते हैं कि अगर जाये हो घुख जह किसी स्टेट को देंगे ही नहीं हम क्या करेंगे तो आपकीunkारा किया और उसने बोला कि भाईया ना तो तुम्हारा और ना तुम्हारा ये टेक्स किसके हाथ में आ जाएगा मेरे हाथ में आ जाएगा और इसको नाम देंगे हम क्या IGST Integrated Goods and Tax उसको नाम दिया गया IGST Integrated Goods and Service Tax दोनों स्टेट गवर्मेंट जो थे वो बोले भाईया हमारा लड़ने का क्या फायता जो benefit था वो कौन ले गया सेंटर लेकिन सेंटर ने बोला रुको आप ऐसा मत समझो कि ये पैसा हम ले रहे हैं इस पैसे को हम अलग जगहां पे रखेंगे जैसे आपका जो पहले budget आपने था कि मंतली आपका 5000 करोड रुपए बंढ रहे है पहले आपका बजट कितना था सर पांच हजार करोड रुपे मंधली नाव हम ये चेक करेंगे कि अगर आपके पास अभी चार हजार पांच सो करोड रुपे है तो कहीं न कहीं वो राजजे किसमें रहे गया जी एस्टी आने के पास घाटे में तो हमारे पास जो एक्स्टर आमाउंट आई जी एस्टी में होगा हम आपको पांच सो करोड रुपे यहां से निकाल के दे देंगे याणि हम स्योटी देते हैं कि आने वाले तीन सालों तक आपकी एंकम को हम इंपक्ट नहीं होने देंगे तो यानि अब आपको इसमें भी टेंशन खतम कर दी गवर्मेंट ने, कि भाया आप ले लो GST, IGST, हमारी इंकम तो उतनी जितनी पहली बन रही थी, उतनी आएगी ही आएगी, तो गवर्मेंट ने शियोटी दिया कि इस पैसे को हम आपको यहां पे देंगे, तो इसमें सारे क राज्य जितने भी थे, वो मान गए, इसी तरीके से हमारा GST के अंदर जो रिकमंडेशन किया गया, तो पहला बोला गया सर, CGST होगा, मतलब सर, CGST, यानि सेंटर को जो पैसा जाएगा, उसको CGST बोलेंगे, CGST, जो सेंटर को पैसा जाएगा, उसको क्या बोलेंगे सर, CGST ब CGST, जो Union Territory को जाएगा, तो उसका नाम पढ़ गया, UT और GST तो ही, सर, Union Territory के अंदर कितना होगा, सर, बराबर, बराबर, और जो IGST है, तो IGST कब लगता है, जब एक राज्य की सीमा, दूसरी राज्य की सीमा को क्रॉस कर दे, एक स्टेट को दूसरा स्टेट क्रॉस कर रह होता होता है, तो कोई लड़ाई वाली बात ही नहीं थे, तो बोला गया भीया, IGST जो है, वो किसी के अंदर नहीं बठने वाला, यह सिंपल रहेगा, और एक परसंटेज रहेगा, जो किसके पास जाना है, सेंटर, गवर्मेंट के पास, तो यह वाला कब होगा, अगर इन ही की बात करूँ, यहां से लेके यहां तक की पॉइंट की बात करूँ, यानि यहां से यहां, तो यह सब एक राज्य के अंदर ही जब हो रहा हो तब, और एक राज्य के अंदर, यानि विदिन स्टेट होता है, तो उसे बोलते हैं, इंट्रा स्टेट, इंट्रा स्टेट, यानि intra state बनाया जाये, खरीदा जाये, बेचा जाये, तब लगेगा आपका दो परकार का tax, intra state के UNDAR, लेकिन जैसे ही एक राज्य से दूसरे राज्य में चले जाओगे, जिसको बोलते हैं, interstate, interstate, तो वहाँ पे क्या लगेगा सर, वहाँ पे हमारा लगेगा, enterprise मतलब एक तब वहाँ पर क्या लगेगा? जी एस टी. अगर मैं कहूं कि मैं दिल्ली के अंदर माल बना रहा हूँ और दिल्ली में ही बेच रहा हूँ और दौ सो रुपए का टेक्स आया तो सौ रुपए किस के पास चला जायगा? सेंटर के पास और 100 रुपे चले जाएगा स्टेट के पास अगर मैं कहूं यूपी में ही बना के मैं यूपी के पास बेच रहा हूं यूपी के अंदर ही बेच रहा हूं तो दो जगा चला जाएगा स्टेट के पास और सेंटर अगर मैं कहूं के यूपी से बना के मैं दिल्ली में बेच रहा हूं तो स्टेट को हमने क्रॉस कर दिया अगर 200 रुपए का टेक्स बंता है तो 200 रुपए टेक्स सारा का सारा किसके पास चला जाएगा सेंटर के पास इसको बाटने की कोई अवसकता नहीं है तो बाकी यह सारा मेकेनिजम कुछ कुछ लेके आया गया जब यह सारी बाते समझ में आई तो जो गवर्मेंट है इन्होंने क्या करा यह बिल मार्च में पास हो गया रिकमेंडिशन दिया गया कमेटी ने बोला के बिल जो है आपका फोर सेंटर्ल जी एसटी आपका लगेगा जहां पे चार पार्ट में बाट दिया गया एक, दो, तीन, चार चोकि आपके यह चारों पार्ट थे इस पार्ट में तोड़ दिय यह सिर्फ पैसे का बटवारा करने के लिए था एप्रेल 2017 के अंदर एप्रेल 2017 मार्च खत्म हुआ अवव फोर सेंटरल जीएस्टी आपका जो भी था जीएस्टी था उसके बिल को उपर राज्य सभाने भी बोला चलो भी आप हमें समझ में आ गया है और लोग सभाने भी बो गया एक्ट तो बिल जब एक गवर्मेंट बोलती है कि हम यह कानून लाएंगे दूसरा बोलता है कि यह नहीं आएगा तो जब तक राष्टपती का सिगनेचर नहीं होता तब तक उसको हम बिल नाम देते हैं और जैसे ही राष्टपती सिगनेचर कर देती है तो उसके खतम ना कर दिया जाए तो यह गवर्मेंट के पास पावर होती है इसके बाद जैसे जैसे टाइम बीटता गया एप्रेल आया क्योंकि अब सब चीज होई गया तो गवर्मेंट ने बहुत अच्छा समय है हम फटा-फट से काम करते हैं एप्रेल आया एप्रेल के बाद मई यून और एक जुलाई एक जुलाई को PM मोदी ने PM मोदी जी ने सहमती बनाया और एक मीटिंग बुलाया रात में करीब था पूरा एक organized करके festival के तरीके से बनाया कि आज से हमारा GST क्या करते है apply कर देते हैं आज से GST apply कर देते हैं तो जब GST बना पूरा website क्योंकि GST बनाने से नहीन था GST को फिर किस तरीके से पूरा manage किया जाए इनका website बना सब कुछ मना तो बोला गया कि आज से जी एस्टी, अप्लाई करते हैं तो पूरे हिंदुस्तान के अंदर एक जुलाईं 2017 से जी एस्टी अप्लाई हो गया। सतरा से पूरे हिंदुस्तान के उपर GST अपला हो गया लेकिन यहां पर एक्सेप्ट रहे गया जमू एंड कश्मीर उस ताइम पर वहां की मुख्यमंत्री हुआ करती थी महभूबा मुफ्ती उनसे बोला गया कि भाया आप भी अपने स्टेट के उपर आप भी कंसन दीजिए GST लगेगा आपका भलाई है ऐता रहेगा ये रहेगा वो रहेगा लेकिन उनका दिमाग काम नहीं कर रहा था उन्हें ने बोला हम तो नहीं लगाएंगे उन्हीं बिटविंदा क्या हुआ कि जमू इन कश्मीर में क्या आ गया सर बहुत भ्यानक एक तरीके से बीच में बा रखा दिया जाता है आपने देखा हैं कि अभी बार आ जाएं पने अपना उपना पैसा तो इस उपर आपदा गई तो इसके उपर आप खर्च करिए तो जमू इन कश्मीर ने जब एगरी नहीं किया तो क्या लगता था कि आपको परधान मंतिरी उनके उपर आपदा आने पर बोलती कि हजार करोर रुपे तुम भी अपनी पबलिक के उपर खर्च करो नहीं देती हो गवर्में तो लास्ट में कुछ दिनों के बाद यानि ठीक साथ दिनों के बाद समझ में आया कि इसको महबुवा मुफ्तिकों के मान जाने में ही फाइदा है तो साथ जुलाई साथ साथ दो हज 2017 को पूरे इंडिया के उपर GST अपलाए हो गया पूरे इंडिया के उपर GST तो ये था हमारे थोड़ा सा एक GST का बैक्राउंड के GST कैसे कैसे बनाया गया कितनी इसमें टेंशन हुई कितने अब जाके और जब GST आया तो बड़ी सारी दिक्कते थी बहुत दिक्कते थी इनका वेबसाइट नहीं चल रहा कोई कैसे लगाएगा नहीं लगाएगा तो लोग अकाउंटेंट भी परिशान हर जगा परिशान के कैसे करना है नहीं करना है अब इस GST को लाने के क्या-क्या फाइदे हुए हम एक बार उस फाइदे को भी देखेंगे GST को लाने के फाइदा क्या था सर हमारा सारा GST तो आ गया हमने ये भी समझ लिया सर Union Territory है या फिर हमारा यानि GST को देखा जाए तो कितने कैटेगरी में बाट दिये गए चार CGST SGST UTGST और IGST IGST का पैसा किसके पास जाता एक बार मैं इसको थोड़ा सा एक्स्प्लेइन कर दूँ देखो पैसा कौन सा कौन सा बटने वाला है अगर मैं बोलू GST को तो सर GST को चार भागों में बाट दिया गया जी एसटी को चार भागों में बाटा गया और इन चारों पैसों का हिसाब किताब कुछ पैसे तो ऐसे कुछ GST तो ऐसा रहा जैसे government बोलती है sir one nation one tax वहाँ जब आया था तब government ने यही बोला था और हलाकि GST के अंदर मतलब आप यह समझे कि जैसे मैंने बताया AIMS कोई भी बिमारी है तो AIMS में जाके वहाँ इलाज हो सकता है लेकिन ऐसा नहीं है कि सभी बिमारी के लिए एक ही दबाई मिलेगी आपको कोई भी टेक्स है आपका तो वह GST के अंदर ही आपको जाना पड़ेगा वहीं समाधान मिलेगा लेकिन ऐसा नहीं है कि हर किसी पे 10% पिक्स है तो 10% ही लगेगा इसके रेट सा लग अलग है जीरो परसंट रेट से 1% रेट है 5% रेट से आपका 12% रेट है 18% रेट है 28% रेट है लेकिन गवर्मेंट ने इसमें 28% से जादा GST नहीं रखा इसका रखने का एक और भी परपस था कि बाहार के लोग जब आएंगे इंडिया में बिजनस करने के लिए FDI आएगा तो उस situation में उनको क्या मिलेगा फाइदा वो सोचेंगा इंडिया के अंदर टेक्स जो कॉम्प्ली सिटी है वो नहीं है बहुत सी सरल है तो हम यहाँ पर बिजनस कर सकते हैं तो 28% हमारा रखा गया इसके अंदर क्या GST मैक्समम रेट कितना रखा गया सर मैक्समम रेट रखा गया 28% लेकिन गवर्मेंट ने चलाकी करी गवर्मेंट ने क्या चलाकी करी कि भाया कुछ ऐसे प्रोडक्ट थे जहां पर उनको यूज लॉस हो रहा था बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा था जिसके उपर टेक्स 200% के तक भी वो लगा रहे थे पहले 100% से उपर का भी टेक्स पहले लगाया जा रहा था गवर्मेंट ने कहा हमने मैक्समम रेट जहां 28 कर दिया तो जिसके उपर 200 रुपे का समान है मान लेते हैं 100 रुपे का समान अगर हम 300 रुपे में बेच रहे हैं तो अब तो हमें 128 रुपे से ज़्यादा का टेक्सी नहीं आएका जिसमें से था दो चीज़े एक था पेट्रोल और दूसरा था वाइन यानि जो भी आपका वाइन था इसके उपर बहुत ज़्यादा टेक्स लगाया जाता है और पेट्रोल के उपर भी बहुत ज़्यादा टेक्स लगाया जाता है आप कैल्कुलेट जब करोगे कई बार तो पेट्रोल पे आप पाओगे कि कम से कम हमारा अगर सारे टेक्सिस हटा देना पेट्रोल तो भारत के अंदर अभी इतनी महगाई होने के बाद भी सायद 25-30 रुपए लिटर पेट्रोल आपको मिलेगा इससे ज्यादा महगा नहीं होगा लेकिन सिर्फ टेक्स लगाने की वज़े से यह क्या हो जाता है हमारा 100 रुपए के और 100 प पॉर्टल यहां पे 500 रुपए की है सायद वहां पे 100-500 रुपए की मिल जाती होगी मुझे ज़्यादा आइडिया नहीं है लेकिन टेक्स के हिसाब से देखा जाए तो वह चीज़े ना वहां टेक्स के परपस्ते तो गवर्मेंट ने क्या चला की करी कि भाया पेट्रोल को और वाइन को इस कैटेगरी में रखेंगे यह नहीं हमने बोला पेट्रोल जी एस्टी विल बी एप्लीकेबल ऑन गुट्स और सर्विसे टेक्स बट एक्सेप्ट पेट्रोल एंड वाइन कुछ और प्रॉडक्स को रख दिया गया बोला गया पेट्रोल पे जैसे पहले कहा नहीं था सर्विस टेक्स वैट अभी वैसे ही चलता रहेगा तो पेट्रोल और वाइन के उपर अभी भी जी एस्टी नहीं लगता है उसके उपर वही पुराना टेक्स लग रहा है जो कि है वैट सर्विस टेक्स जो भी था हमारा पुराना रीजन उनके पीछे पेट्रोल झाल में अभी जाना यता करों को uz convicted नहीं है कि तो लोगों को जादा से ज्यादा होएड किया जाए लपिएदर रखा जाए जिसमें स्सक्राइव उससे क्या कर दिया जाता है कि थोड़ा टेक्स बढ़ाके महंगा दिया जाता है आप कि युद्ध कर इतना बड़ा इंकम का सोर्स था कि लॉप डाउन में स्कूल से पहले शराब की दुकाने खोले गई थी मेन रीजन यही था कि वहां से ज़्यादा टेक्स आएगा लॉकडाउन के अंदर देखो लॉकडाउन क्या था दो साल दो साल का ऐसा था situation कि गवर्मेंट के रही थी unlock कर रहे हैं कुछ धीरे धीरे पहले lockdown का process था फिर unlock का process था आप उसको monetary ट्रम में एक बास देखेंगे ना तो आप हटा दीजिए कितनी gathering होती है नहीं होती है वो सब चीज़े हटा दीजिए आप आप देखेंगे जिसके अंदर government का tax का loss हो रहा था सबसे पहले उसको open करते गए हुए आप इस समयसिया से समझिए आप बोलेंगे के सर सबसे पहले wine क्योंकि सबसे ज़्यादा monetary कहां उसका loss हो रहा था पहले wine को open किया क्या वहाँ भीड नहीं हुई बिलकुल भीड हुई वहाँ भी उसके बाद school colleges से उनका कोई revenue का source ही नहीं रहता government का बलकि उनको देना पड़ता है इसलिए सबसे end में इनको लेके गए मेजरली इनका ये concept था चलिए हम GST की बात करते हैं सर GST की बात करें तो एक तो tax हो सकता है जिसे हम बोलेंगे intra-state intra-state मतलब within state अभी इनके accounting aspect भी देखेंगे हम कि सर accounting aspect है क्या और उसके इसाब से फिर हम इसको सोचेंगे intra-state मतलब सर within state अब state भी देखो तो दो तरीके के हो जाते हैं सर एक तो वो बिल्कुल अकेला union territory हो जाता है और एक normal जो हमारा UP, राजस्थान, बंगाल, बिहार ये सब है ये भी हमारा state है तो कुछ जगह पर जब intra-state बोलते हैं within state तो कुछ जगह पर क्या CGST जो है वो हर जगह जिन्दा है CGST ये तो center government ने बोला हम तो पूरा चाह रहे थे लेने के लिए लेकिन फिर बाद में सहमती बनाएगी CAGST तो हो गई हर जगह इसके अंदर plus हो सकता है SGST SGST भी plus किया जा सकता है यानि अगर किसी राज्य में हम है तो sir क्या लगेगा CGST और SGST लेकिन अगर राज्य नहीं है वो union territory है तो CGST तो रहेगा ही रहेगा और उसमें plus क्या हो जाएगा sir UTGST उसमें plus क्या हो जाएगा UTGST अंदर अंदर काम करते हैं या union territory के अंदर काम करते हैं तो tax का दो बटवारा होगा एक कहां होगा sir center के पास और एक कहां होगा state के पास कितना होगा भाया जो भी rate है अगर 10% का rate है तो 55% बाट लेंगे और अगर 15% का rate है तो साड़े साथ वैसे जो rate 18% 12% आप कई बार देखिएगा बिल को देखिएगा उहां पर लिखा होगा GST तो वहां पर देखिएगा दोनों rate को आधा-धा करा होगा उन्होंने ठीक है SGST और तो वो rate आधा-धा चला जाता है उनके उपर इसके बाद देखा जाए अगर आप करते हो interstate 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 की अगर मैं बात करूँ तो sir interstate क्या होता है interstate होता है हमारा out of state बड़ा सीधी language में बोले out of state यानि simple सी बात है sir UP और डेली मैंने एक example ले लिया ताकि आपको याद रहे sir अगर हम बात करें interstate की तो interstate के case में क्या होने वाला है यहाँ पे सरिफ अकेला एक ही राज करेगा that is IGST और कुछ भी नहीं रहने वाला है अगर मैं accounting perspective से बोलू के मैंने एक समान दिल्ली में खरीदा और दिल्ली में ही बेच दिया तो वहाँ पे CGST और SGST लगेगा अगर मैं बोलू एक समान मैंने दिल्ली से खरीद के पंजाब में बेचा तो वहाँ पे क्या लग जाएगा IGST इस वाले केस में हमारा rate divide नहीं होने वाला इस वाले में हमारा rate divide नहीं हो रहा बच्चे सर fundamental नहीं कर रहूँगा मैं पहले अभी GST का देख लूँ चलिए आगे to be continue चलते हैं accounting aspect देख लें क्योंकि यह ज़्यादा जरूरी है इससे हमारा थोड़ा concept क्या हो जाएगा build up हो जाएगा अभी तक हमें यह समझ में आगे इसका नाम करन समझ में आगे है कि क्यों है ऐसा नाम और इसके मतलब समझ में आगे कि भीया इसका क्या क्या मतलब था क्या purpose था क्या origin था बैक्राउंड बहुत बड़ा है लेकिन मैंने थोड़ा सो short में बताने की कुश्स करिए इसको बिलकुल यह थोड़ा short में ही रखा है चलिए अब देखिए सबसे पहले समान बनके निकलता था मैं पहले की बात बताता हूँ पुरानी बात सबसे पहले समान जो बनता था वो बनता था factory में सब factory के अंदर एक goods बनाया गया that is 100 रुपे का मैं पुरानी बात कर रहा हूँ और इस 100 रुपे पे सरकार ने बोला assume के हम जो tax लेंगे जो कि हमारा पहले sales tax हुआ करता था हम tax लेंगे या excise duty हुआ करता था वो tax लेंगे 10 रुपे that is आपका हो गया 110 sir 100 रुपे का इसने समान खरीदा बेचने के लिए तयार हुआ 100 रुपे का और समान 110 तो ये समान किसको बेचेगा ये समान बट ओविस सी बात है कि ये बेचेगा किसी ने किसी दुकानदार को factory से सीधा जाएगा किस के पास sir एक दुकानदार के पास जाएगा जिसे retailer कह देते हैं दुकानदार ज्यादा लंबी chain ना करके एक दुकानदार कह देते हैं सर जब दुकानदार के पास गया तो दुकानदार ने इससे जब समान खरीदा तो बट ओविस है कि इसको जो गुड्स मिला वो गुड्स मिला सर कितने का सर 110 रुपए का तो ये 110 का तो नहीं बेचेगा इसमें पहले अपना प्रॉफिट मार्जन रखेगा मान लेते हैं इसने सोचा कि हम अपना प्रॉफिट तो जोड़े पहले इसने इसके अंदर प्रॉफिट एड़ॉन किया सर प्रॉफिट एड़ॉन किया 40 रुपए कितने का बन गया सर 150 का और 150 के बाद बोला अब टेक्स लगा देते हैं गौर्मेंट को टेक्स देना चलो दे इसने टेक्स 10% ही चल रहा है तो 15 रुपए का टेक्स लगा के कितना बन गया 165 रुपए 165 रुपए का जब इसका टेक्स बना तो इसने क्या करा जो भी इसके पास कस्तमर आएगा फाइनली इस कस्तमर को जब भी ये प्रोड़क्ट बेचेगा एक्स वाई-जेट जो भी बेचा जाएगा 165 रुपए का तो आप एक चीज़ सोचिए समान कितने का था सर समान 100 का था 100 रुपए के उपर 40 का प्रोफिट मान लो 40 का क्या मान लो प्रोफिट मान लो तो 40 का प्रोफिट 140 तो कम से कम इसको देखा जाए तो टेक्स इसे ना ज्यादा देना पड़ रहा टेक्स जादा इसलिए देना पढ़ रहा है भी फटा-फट से देखेंगे ये पहले पुरानी कहानी थी अब नई कहानी में गवर्मेंट ने क्या करा हाला कि गवर्मेंट का भी बहुत नुकसान हुआ है इसमें लेकिन कई बार ना गवर्मेंट अपना नुकसान बीर कर लेती कि फैक्टरी के उपर टेक्स कितना लगा सर गुड्स कितने का था सर गुड्स था 100 रुपए का इसके उपर टेक्स कितना लगा अब GST की बात करते हैं 10 रुपए लगा टोटल समान कितने का हो गया 110 का फैक्टरी के बाद समान कहां उठके जाता है हमारा सर फैक्टरी के बा डूकानदार के पास गया यह सोसे की दूकानदार ने क्या करआ इसको समान कितने का मिला 110 रुपै का अब दुकानदार 가족 हो गया 150 रुपए लेकिन यहाँ पर एक concept डेवलेप किया पहले भी concept था लेकिन यहाँ पर क्या concept डेवलेप किया कि ये 10 रुपए जो ये वाला 10 रुपए है ये factory के owner का जो भी factory था उसकी जिम्मेदारी थी किसको जमा करवा देना government को तो ये 10 रुपए इसने उठा के क्या करा सर ये वाला जो 10 रुपए था इसने उठा के किसको जमा करवा दिया government को यहाँ भी इसने जमा करवाया अब यहाँ पर 10 रुपए जो इसने payment किया था अब इसकी जिम्मेदारी बनती थी कि ये टेक्स वसूले कितना टेक्स वसूलेगा वो हम देखते है तो इसका जो समान है न ये जो 10 रुपए लगा है एक्चुल इसके समान की बाइफिक्रिक्रिशन जो बिल की करें तो 100 और प्लस में 10 है government ने का भाया तू 100 पर ही profit जोड़ेगा और उसके टेक्स लगाएगा यानि तू 100 के उपर अपना 40 रुपए profit margin जोड़ ले तेरा बनता है 150 रुपए अब इसके उपर तू टेक्स लगा 140 अब इसके उपर टेक्स लगा यानि कितना बनेगे हमारे 140 पर टेक्स लगाएंगे हम तो गवर्मेंट टेक्स लगाए इसके उपर टेक्स लगा that is 14 रुपीस और ये 14 रुपीस मुझे पूरा मत जमा करवा तूने पहले ही जो तेरे नाम तूने जो पहले पुराने दुकानदार था ना जिससे समान खरीदा था उसको तुने 10 रुपे दिया मेरे पास तेरे नाम के ही 10 रुपे आए तो अब तेरे पास कितना तूने कस्टमर से वसूल लिया सर अगर कस्टमर से देखा जाए तो अब जो ये समान बिकेगा वो किस के पास बिकेगा सर ये कस्टमर के पास जाएगा customer से मैं तुझे कितना वसूलने की बात कर रहा हूं customer से तूकितना वसूलेगाMM sir 154 to customer से वसूलेगा कितना 154 की तो चिंता मतग कर तू customer से 154 को ही वसूल और तेरे पास customer से कितने आ गए Texs के नाम का यानि 154 का Bif П summit बताओ तो तेरा यह बना 143 तो तेरे थे और 14 रुपए तुने कस्टमर से लिए तो 114 रुपए कस्टमर से ले लिए तो तेरे पास कस्टमर के कितने पैसे आगे 14 रुपए आगे यानि इसके पास कस्टमर के जमा हो गए 14 रुपए टेक्स और तूने पहले कितना पेड कर दिया 10 रुपए तो मतलब सर्क तो चार रुपे और दे दे, सरकार को टोटल 14 रुपे से मतलब था tax, क्योंकि पूरे समान पर कितने रुपे का tax लगा था, end तक जाते जाते, 14, तो सरकार को 14 रुपे चाहिए था, अब चेंज से टुकडो में मिल जाए, कहीं से 5 मिला, कहीं से 7 मिला, कहीं से 8 मिला, तोटल overall कितना चाहिए सरकार को? 14 रुपे चाहिए, तो ऐसे situation में देखा तो, देखो यहाँ पर government को 10 मिल गया, और इस ते कितना मिल गया government को? 4, तो government के पास 14 चला गया, और product की कीमत भी कितनी हो गई? 154 रुपे, 154 रुपे, तो यानि पहले जो product की कीमत कितनी थी? तो कहीं न कहीं product क्या हो गया? सस्ता हो गया, लोगों ने इसका बहुत नाजाईच फाइदा उठाए, GST लग गया, GST लग गया, GST लग गया, वेट, उन्होंने अपना profit margin बढ़ा दिया, customer को फाइदा पहुचने ही नहीं दिया गया, उन्होंने क्या करा, जहां पहले 40 रुपे का profit था, उन्होंने बोला, पहले customer 65 में ले रहे थे, तो अब क्यों दू में, 154 में, उसने क्या करा, यहां पर अपना profit margin अर्जिस्मेंट करके बढ़ा दिया, और इन्फेक्ट जादा भी कर दिया, कि सर अब तो GST लग गया है, rate बढ़ गया है, तो लोगों ने, मैं बात करूँ तो दुकानदारों ने पैसे बनाए हैं यहां पर, GST आने के बाद गवाए नहीं है मेरे हिजाब से तो, पहले देखो, government के पास कितना tax जाता था, government के पास पहले 10 रुपे गया, और यहां से कितना चला गया, इसने 10 रुपे मानलो अपना receive भी कर लिया, तो 5 रुपे यहां से government के पास गया, तो पहले government के पास कितना tax जाये करता था, 15 रुपे, और अब कितना जा रहा है government के पास, 14 रुपे, government का कहीं न कहीं loss तो है, लेकिन उसका एक यहां पर जो था न, यहां पर क्या हुआ था, कि सर आप 110 के उपर tax लगा रहे हो, 110 का मतलब ऐसा, जो यह 10 रुपे की value है, यह तो tax है, आप इस tax के उपर भी tax लगा रहे हो, कहने का मतलब उनका था, तो tax के उपर tax लग जाता था, पहले जिस से समान क्या हो जाता था, क्योंकि tax का mechanism कहता है, कि आप tax के उपर tax नहीं लगाएंगे, आप सिर्फ tax लगाएंगे कि इस पर समान के उपर, ठीक है ना, समान के उपर tax लगाएंगे आप, तो उस situation के अंदर जब GST आया, तो GST से एक यह भी बहुत बड़ी problem है, अगर पूछा जाए कि भई यह GST के फाइदे क्या है, तो सबसे पहली बात बोलूँगा, simple है, ठीक है ना, लोगों की सुनी बातों में नहीं जाना आपने, आप भी देखोगे कि सारे tax cut गए, फाइदे क्या है GST के GST बड़ा simple है, दूसरा GST के और फाइदे क्या है कि, यहाँ पर टेक्स चोरी होने के संभावना खतम हो गई, पहले यहाँ पर क्या होता था, टेक्स चोरी, वैसे टेक्स चोरी अगर मैं बताओ, तो इंडिया के अंदर अगर बोले, इंडिया के कहीं भी, हर जगह पर अपने अपने कुछ न कुछ ड्रो बैक है, तो चोरी तो अब भी जैसे भी करना है, कर लेते हैं, लेकिन पहले की comparatively बहुत कम चोरी होने लगा, बहुत कम, क्योंकि चोरी और टेक्स के अंदर चोरी होने का main था, reason, government ने समझा, जो कि पहले की government नहीं समझ पाई, कि लोगों से मिलने ना दिया जाए, यानि पहले हम जाते थे मिलने के लिए, एक करोड़ रुपे का टेक्स है, जिस इंस्पेक्टर्स के पास जा रहे थे मिलने के लिए, जो हमारे GST का टेक्स का का काम देख रहा था, उन्हें बोला भी है, एक करोड़ रुपे का टेक्स भरो, यानि बोला कुछ देख लो, कुछ करवा दो, थोड़ा कम हो जाए, उसने ठीक है, चालिस लाख रुपे देदो बात बन जाएगी, अब एक सरकारी नोकरी के अधिकारी को एगर एक साथ चालिस लाख रुपे, जिसके चालिस लाख रुपे की तनख्वाए है, चालिस लाख रुपे एक बार दिखेगा, तो वो गवर्मेंट के रिपोर्ट बना के देगा रहे, यह फ़ड़ा गलत प्रिंट हो गया था है, गलती हो गई थी है, तो उस तरीके से क्या हुआ, कि उसके भी पैसे बच गए, और उसके, तो यहाँ पे क्या हो गया, एक तरके से आपका रिस्वत खोरी जाजा था, गवर्मेंट ने कहा दिया, अगर आपकी फीस लेते हैं, तो आप मान लेते हैं कि कोई भी सर्विस लेते हो, अगर ऐसा हो ना, जैसे कि फोन रिचार्ज, फोन रिचार्ज का अगर सर्विस अफलाइन था, तो आप दुकानदार से बोल भी देते थे, कि भाईया थोड़े से कम पैसे लेलो, बाद में लेंगे, दुकानदार अगर सामने face to face उसी का honor हो, लेकिन अगर वही चीज ऑनलाइन कर दी जाती है, तो आपके पास कोई चारा ही नहीं है, किस से बोलोगे जाके, रिक्वेस्ट करने के लिए कोई है ही नहीं, यानि जो आपको पोर्टल में दिख रहा है, वही करना नहीं को लगता है कि इसके में fraud की concept जादा लग रहे है, फिर government उसको phone करके बुला लेती है, अब भाई आजा, अब क्या काम करना है, तो वहाँ पर अभी भी fraud खोड़ा बहुत चल जाता है, तो सबसे पहले क्या था हमारा benefit, सर benefit यह है कि tax का cash cadding effect, जो बोलते है na tax के उपर tax लग ज GST आने के बाद लोगों को रोजगार जादा मिलने लग गया, GST आने के बाद FDI यानि foreign investment जादा आने लग गया, GST आने के बाद हम एक point add कर सकते हैं कि सरकार के पास collection जादा होने लग गये compare to before, क्योंकि पहले सरकार को tax 15 दिख रहा है, लेकिन वो क्या करते थे, face to face मिलके settlement क कर लेते थे 5 रुपे में जाके, तो government के पास तो कितना गया, 5 ही गया ना, और बाकी तो जा ही नहीं पाया, लेकिन यहाँ पर settlement करने का कोई option नहीं है, 10 है तो भीया, 10 ही जा रहा है, तो यह कहानी आई total GST का, अब जो इसने किया ना, 14 रुपे में से 10 रुपे को जो minus कर लि input credit, ठीक है, तो आगे हम चलते हैं सर GST, यानि सर GST की बात करें, तो हम CGST और GST की बात करें, तो अब किस पे लगेगा सर, यह समान को खरीदने पे भी लगता है, और समान को बेचने पे भी, जैसे कि मैं retailer की बात करूँ, तो जब मैंने समान खरीदा था, अगर आप देखत हो, मैं retailer हूँ, तो मैंने समान खरीदा था, तब भी मैंने text दिया था, और जब मैंने समान बेचा, मैंने तब भी text दिया, यानि समान को खरीदते टाइम पे भी text देना पड़ रहा है, तो जब समान को खरीदते टाइम पे, यानि जब समान हमारे पास आ रहा है, तो इसको बोलते हैं, Input GST, क्या बोलेंगे इसको? Input, और जब समान को बेचते टाइम पर टेक्स लग रहा है, उसे बोलेंगे Output GST, अगर देखा जाएं यहाँ पे तो GST के भी दो पार्ट हो गए यहाँ पे, सर एक होगा हमारा Input, CGST, और एक होगा Input Output, CGST, यानि सर समान को जब खरीदेंगे, कब लगेगा Input, कब लगेगा Output यह समझिएगा, जब कभी आप Purchase करेंगे, जब कभी भी आप Payment करेंगे, Maximum टाइम पर Payment का मतलब नहीं है, आप Payment का मतलब है, आप Rent Payment करेंगे, तब भी आपको GST Input रहेगा आपका, मैंने Input लिखना, हाँ Input, तो जब कभी भी आप कोई जीज परचेस करतें या कुछ Payment करतें, जहां GST लगता है, तो वहाँ पर कौन सा रहेगा हमेशा, Input, सर Output कब लगने वाला है, जब आप क्या करेंगे सर, Sales करेंगे, और Number 2, जब आप क्या करेंगे, Receive करेंगे, तो ये Input वाले GST लगा होगा, Output वाला लगा होगा, मैंने कहा, मैंने Interest को क्या किया है? पेड किया है, तो Input वाले लगा होगा या Output वाला, तो आपने Payment किया, तो कौन से वाले लगा होगा? input, आपको एक ब्याज मिला वहाँ पे भी GST involved था तो आप कौन से वाला होगा output वाला, तो आपको यह याद रखना है कि input कब लगेगा और output कब लगेगा सेम अगर हम बात करें तो सेम कहानी हमारा आ जाता है सर सेम कहानी हमारा निकल के आ जाता है cgst पे तो है utgst पे भी आ जाता है सेम कहानी, लेकिन सर utgst की अगर हम बात करें तो यहाँ पे cgst के जगा पे input input utgst आ जाएगा और यहाँ utgst आ जाएगा अगली बात करते हैं सर, state का रहे गया मेरे पास space नहीं था मैं state का लिख देता हूँ state में भी सेम रहने वाला है सर एक रहेगा आपका input और एक रहेगा output एक रहेगा input एक रहेगा output IGST के अंदर भी रहने वाला है input and output यानि IGST भी input रहेगा और output रहेगा सर कब input लगेगा कब output लगने वाला है कहानी सेम है बिल्कुल कि input तब लगेगा जब आप purchase करोगे और output कब लगेगा सर जब आप क्या करोगे सर sale या receipt बड़ी basic सी बाते हैं यह सारा कुछ हमारा GST के process है यानि सर हमारे GST के अंदर input भी होता है output भी होता है इन केस डेली और चंडीगड टू विल अपलाई देखो डेली और चंडीगड चंडीगड में तो IGST लगता है डेली को ना एक स्टेट का मतलब ऐसा है डेली के साथ कि थोड़ा स्टेट और थोड़ा यूटी का दरजा दिया गया है डेली के अंदर ना मुख्यमंत्री नहीं हुआ करते हैं तो गूगल करके देखेगा डेली फॉस्ट आपका चीफ मिनिस्टर तो आपको पता चल जाए जएक अच्छा पहला चीफ मिनिस्टर इस सन में आया था इसके पहले था ही नहीं पहले यूटी का पार्ट हुआ करता लेकिन पबलिक की अभादी बढ़ने के साथ के सासेंटर ने देखा UK मुख्य मंत्री के लाया गया और आपने देखा कई बार government कहती हमें करने नहीं देते हैं करना चाहते लेकिन government हमें करने नहीं दे रहा तो main power रहता है central के पास ही यानि डेली के अंदर अगर वो डेली पुलिस के अंदर जॉब कर रहा है, तो वो भी सेंटर की जॉब मानी जाती है, लेकिन कुछ चीज़े स्टेट की भी है, तो डेली के अंदर IGST ने लगेगा, डेली भी आपका CGST और SGST में आएगा, पार्ट, तो GST परपस के लिए UT अलग डिफाइन किया गया है, ब मान लेते हैं, आपने पर्चेज किया, सर पर्चेज किया आपने 1000 रुपे का समान, इसके उपर आपने क्या दिया सर, टेक्स दिया, मान लेते हैं 100 रुपे का, तो सर ये 100 रुपे, अगर मैं कहूं कि दिल्ली में ही मैं खरीद रहा हूं, और दिल्ली का ही डीलर है, दिल्ली सही खरीद रहा हूं तो यहां टेक्स जरूर लगा होगा अब यहां पर टेक्स कौन सा लगा होगा बता सकते हैं यानि दो लगे होगे एक लगा होगा और एक लगा होगा लेकिन इंपुट वाला लगेगा आउटपुट वाला हुआ हमने क्या करा है तो कौन सा लगने वाला ह सर इंपुट अब मैंने क्या करा है फिर डेली के अंदर ही बेच दिया कि सेल्स कर दिया मैंने 1200 रुपए का और इसके उपर टेक्स बना 120 रुपए और डेली में ही मैंने बेच दिया तो यहां पर भी दो तरीके का टेक्स लगा होगा होगा cgstb और sgstb बट यहां पर इनपुट वाला नहीं होगा आउट्पुट वाला होगा अब हमने क्या करा सरकार को फाइनली टेक्स पेमिंट करने का ठाना और सरकार को जब पेमिंट करने करें तो कितने रुपए पेड करना है को गवर्मेंट को 20 रुपे इसको हम बोलते हैं इस process को बोला जाता है set of इस process को बोला जाता है setup process और setup क्या इन्पूट से आपने output कर दिया तो इससे बोला जाता है input setup और जो प्रेक्स आप पहले advance में सरकार को दे देते हैं उसको बोल दे जाता है tax credit, यानि आपके account में पहले से पैसा पढ़ा हुआ है, उसे क्या बोला जाता है? यानि सर इस tax के देखो एक नाम हो गया हमारा input भी, वो तो पहले ही clear हो गया, एक बोला जाता है tax credit, जो हमारा पैसा सरकार के पास पढ़ा हुआ है, कुछ बच्चों के मन में doubt भी हो सकता है, सर मालो हमने समान बना लिए आप बेचने का मन नहीं बन रहा, तो जो पैसा हमने payment करा है सरकार को वापस ही मिलेगा, तो कभी भी आपका पैसा वापस नहीं आता, income tax में वापस मिल जात आप cloth खरीद करके आप सबजी बेच दीजे, कोई भी ऐसा product बेच दीजे जिस पर GST लगता हो, उसको यहां से minus करके आप allowed कर देंगे हम, तो यहां पर एक है हमारा input और output का concept जो कि मैंने यहां बताया, तो यानि सर अगर इसे बोला जाए तो क्या बोला जाएगा, यह हमारा tax liability, यानि यह payment, हलाकि मैंने ग्रहांक से वसूला कितना है सर, ग्रहांक से मैंने वसूला कितना है, 120 रुपे, यानि 20 रुपे tax का नाम का, लेकिन मैं 20 रुपे सरकार को नहीं दूँगा, क्योंकि 10 मैं पहले, sorry, 100 रुपे, मैंने ग्रहांक से कितने वसूले, 120 रुपे, लेकि में 120 रुपए government को नहीं देने वाला क्योंकि सौतों में पहले ही paid कर चुका हूँ खरीदते टाइम पे तो मैं net में कितना दूँगा 20 रुपए का payment करने वाला हूँ तो जो हम खरीदते टाइम पे tax दे रहे हैं और बेशते टाइम पे इन दोनों के tax को जो हम impact को adjustment कर रहे हैं इसको बोलते है input setup और input setup के बाद जो balance बचता है हमारा tax liability वही पैसा सरकार को payment करना होता है ना कि मैं यहां पे जाके 120 दे दूँगा तो ऐसे देखा जाए तो मैंने सरकार को 120 यहां और 100 पहले भी 220 चला गया उनके पास सरकार के पास total में जाना कितना चाहिए जितना value एड़ हुआ है उतना पहले में 100 रुपे चला गया यहां पे आपने 20 रुपे का कितना profit एड़ किया 200 का तो 200 रुपे कितने जाएंगे आपके 20 रुपे जाएंगे 10% के हिसाफ से देखा तो 100 यहां चला गया 20 आपने दे दिय को देखेगी 120 आए नहीं देखा हां 10 उससे 100 उससे आए थे और 20 इससे आए मेरे पास भी 120 आ गये और पड़क्त के उपर भी 10% लग जो कि कितना बन गया हमारा 120 तो गवर्मेंट का यह सारा प्रॉसेस रहता है लेकिन इसके अंदर पता है क्या होता है गवर्मेंट ना कई बार पहले यहां तक देखें कोई दिक्कत है यानि इनपूट और आउटपूट अब मुद्दे की बात है सर यहां पर आप देखेंगे इस पॉइंट पर फिर से आ जाते हैं आप देखेंगे यहां ध्यान से तो जब कभी भी आप समान खरीदेंगे त तो जब पेड करके आएंगे तो आप यह पैसा सरकार से आगे इनपूट में सेट अफ करेंगे यानि जब हमारे पास टेक्स का पैसा आएगा तो हम सरकार को देंगे नहीं पहले अपना काटेंगे फिर यह हमारे लिए एसेट होता है यह हमारे लिए क्या होता है और जो adjustment करके करवाना है तो यह हमारे लिए क्या होता है liability तो अगर मैं बोलू accounting perspective से बोलू कि बताओ भया input tax अगर आपका हो तो वो liability side में दिखाओगे या asset side में दिखाओगे तो input होगा तो asset side में और अगर output हो तो liability side में दिखाएंगे net amount करके क्या बनता है अगर यहां पर देखा जाए अभी वाले example में तो sir यहां पर क्या है sir यह net amount बनाए आपका तो net amount क्या है यह sir net amount है आपका output और मैंने कहा text liability है यह समझ मैं आए क्यों कहा text liability क्योंकि output वाला क्या करना होता है हमें सरकार को देना पड़ता है और यह तक कि कहाणी में कोई दिक्कत क्योंकि एक कॉंसेप्ट भी और रहता है है कि अब हुआ है कि वो सिर्फ पता चले मैं सीधा इन्पुट और आउटपुट पे अगर आ जाओं पता ही नहीं चलेगा फिर वो बस एक कॉंसेप्ट के लिए सारी बात है अगर आपको क्लियर है तो फिर आगे मैं एक बार शॉट रिवीजन भी करा दूँ आपको तो एक शॉट रिवीजन अगर मैं स्टार्टिंग से लेके चलूँ तो हमारा GST basically क्या है पुराने टाइम पे भी ये सारे टेक्सिस थे लेकिन सभी टेक्सिस को मिला के एक टेक्स बना दिया गया मतलब एक डिपार्टमेंट बना दिया गया सभी टेक्स को मिला के और उसको नाम दे दिया गया GST लेकिन रेट जो पहले हुआ करता था अभी भी उसी तरीके से रेट क्या है डिफ्रेंशियेट है अगर हम बात करते हैं GST की हिस्ट्री की तो सबसे पहले किसने GST को आप्ट किया था फ्रांस ने आप्ट किया था कब किया था 1954 के अंदर उसके बाद धीरे-धीरे सभी कंट्री ने आप्ट करना चालू किया था इसन क्या था उप्ट करने का? क्यूंकि फ्रांस और यूके के अंदर कोई भी स्टेट गवर्मेंट नहीं होती है, वो जो कानून बनाना चाहते हैं, वो बना सकते हैं. इसके बाद 160 कंट्री में धीरे-धीरे ये अपलाई हो चुका है, अब तक इससे भी ज्यादा धीरे-धी क्या हो, बेटर हो, लेकिन उस टाइम पे वो जिस्टी नहीं लेके आप आये थे, उसके बाद सेकेंडली रिकममंडेशन केलकर के द्वारा दिया गया था, केलकर के आये सर, एक कमेटी है, जो की रिकममंडेशन करती है, दूसरी बार जो गवर्मेंट थी कौन थी सर, पी च पी चितामरम, पी चितामरम जो की UPA यानि कॉंग्रेश सरकार की गवर्मेंट थी, उन्होंने भी कोशिस करी थी कि GST को लाया जाए 2006 के अंदर, लेकिन फाइनली GST नहीं आ पाया, और इसनोंने सोच लिया था कि 2010 के अंदर तो हम GST को अपलाई कर देंगे, लेकिन वहां प सकते हैं क्योंकि बीच के साल हमारे पास तो थे नहीं, तो GST को हम लेके आएंगे और इसको अमेंडमेंट कर दिया और GST लाने का इन्होंने सोचा, अब इसके साथ साथ देखा जाए, GST की अगर हम बात करें, तो 2016 में फिर से अमेंडमेंट हुआ, 2014 से लेके 2019 तक का इनका क तो इन्होंने सोचा कि जो हमारे पास वक्त है, इसके अंदर जतने भी कमियां, उसको अगर ठीक कर लिया जाए, हम आगे जीतेंगे या नहीं जीतेंगे 2019 में वो जानते नहीं, तो इन्होंने जतने भी काम निप्टा है ना मुद्धे, 2019 से पहले ही पहले सारा मुद्ध क्य भी सिगनेचर कर दिया हर जगह से मिल जूल के बिल पास करा लिया इसके बाद फिर एक जुलाई 2017 से पूरे हिंदुस्तान के उपर GST अपलाई हो गया एक्सेप्ट जमू इंड कश्मेर वहाँ पे भी 7 जुलाई से स्टार्ट हो गया तो हम बोल सकते एक तरीके से GST डे एक जुलाई मनाया जाता है इसके बाद बात करें के सर GST को जब लाया गया था तो उन्होंने जो स्टेट थे कुछ ऐसे जगह थे जहां पे यूनियन टेरिटरी को बताया गया था अब हमने देखा सर GST के ओ चार भाग में बाटा गया कहने को चार भाग सा उसके अंदर भी कॉम्पोनेट्स निकल गए GST में था सर सेंटर का C GST स्टेट का SGST और इसके साथ किसका था सर आपका यूनियन टेरिटरी का UT GST और जहां पे एक स्टेट से दूसरे स्टेट में चला जाते है वहाँ पे क्या लगता है IGST लगता है लेकिन इसके अंदर भी concept आगया input और output का output GST जो होता है वो हमारे लिए क्या होता है सर वो liability होता और input GST क्या होता है output GST कब लगेगा जब कोई समान बेचेंगे और जब कोई पैसा receive कर रहे होंगे और input कब लगता है जब कोई समान खरीदेंगे और जब कोई payment कर रहे होंगे तो क्या लगेगा input अब किस process को सर जब हम एक tax हमने पीछे payment किया और एक tax हमने आगे से receive किया तो net no-off करके सरकार को जो payment करते हैं उसको क्या बोला जाता है input set off या फिर tax credit भी बोला जाता है और finally जो हमारा set off होता है वही पैसा हमें government को जमा करवाना पड़ता है बताईए कोई doubt यहां तक clear है कोई doubt question जो होगा हम आभी देखेंगे जैसे question होगा तो कल Saturday है Sunday किसी की class है बताईए most probability है मैं Sunday सुभे 10 बजे class रखूँगा कल कल मेरी class है न एक नया बैच्चर कल Sunday रखते हैं कोई दिक्कत नहीं है Sunday भी 10 से 12 के class रखेंगे ठीक है और 10 से 12 की class के अंदर full facility रहेगी के maximum part हम उसके अंदर जो numerical part है वो cover कर लें चलिए ठीक है न कल मैं message करते हूँ आसा भी को चलिए ठीक है मिलते हैं फिर से next class के अंदर good night चलिए एक बार फटा फटा सा जी एस्टी का topic चल रहा था आज भी जी एस्टी का ही topic खेचेगा थोड़ा सा जी एस्टी के अंदर हमने क्या करा था के सर basically हम जी एस्टी कर क्यों रहे हैं कुछ बच्चों के mind में ना सवाल आ रहा है सर हम जी एस्टी क्यों पढ़ रहे हैं हमें तो accounts पढ़ना है तो जी एस्टी कहां से आ गया तो accounts के अंदर ना अगर मैं बात करूँ तो एक topic है हमारा जो हम chapter अभी कर रहे है फिलाल के लिए वो chapter है हमारा सर final account final account वो chapter क्या है सर final account और final account की हम बात करें final account के अंदर जब आप बनाओगे ना balance sheet तो balance sheet के अंदर आपका ना liability side में या asset side में क्योंकि GST के दो part बताये थे एक GST हमारा liability होता है जब हम customer से GST अपने पास receive कर लेते हैं तो सरकार को payment करना है तो वो liability होता है तो हमें liability में भी दिखाना पड़ेगा अगर हमने सरकार को advance में payment कर रखा है that is assets तो वो कहां दिखाना होगा assets के लिए तो इसलिए थोड़ा GST का background हम देख रहें के सर GST है क्या फटा-फट quickly एक बार बता देता हूँ जो last class में हमने cover किया था और जो बच्चे नए हैं जितने भी बच्चे नए हैं उनके लिए ये तो simple सी बात है कि आपको पता होगा नहीं पता तो recorded section में live में जाईएगा आपको मिल जाएगा ये वीडियो कहता है सर GST के अंदर एक direct text था और एक indirect text था direct text की बात करें तो वो income tax है वो आप semester 3 में पढ़ोगे अभी आपका नहीं है सर इन में फरक क्या है direct text का मतलब जब आप पैसा कमाते हो तो सीधा government को आप अपने खाते से पैसे देते हो यानि सीधा directly अपने account से पैसे देते हो इसे कहते हैं हम direct text अब यानि आपका और government का यानि जो आप हो और आपका और government का सीधा relation होगा अगर आपने पैसे नहीं दिये text के तो government आपके घर पे आएगा और आपसे demand करेगा आपके उपर read कर सकता है एक होता है sir indirect tax, indirect tax का मतलब tax आपको ही देना है लेकिन आपका government का कभी connection नहीं होगा जैसे आप chips खरीदते हो या कोई product खरीदते हो उसके उपर लिखा होता है inclusive taxes तो आप अगर 10 रुपे का chips खरीदते हो, माल लेते हैं 50 पैसे का उसके उपर tax है तो आपने दुकांदार को दिया, अब दुकांदार की responsibility के आपके उस 50 पैसे को government तक पहुचाना अगर आपके government तक नहीं पहुचा पाया in case, तो वो दुकांदार को government पकड़ेगा ना की आपको तो वो था हमारा indirect tax that is GST पहले indirect tax के अंदर बड़े सारे tax हुआ करते थे, state में total 20 हुआ करते थे, center में total 15 हुआ करते थे जैसे service tax हो गया, wet हो गया, sales tax हो गया, entertainment tax हो गया, exercise duty हो गया और भी बहुत सारे tax इन सभी tax को देखा government ने के भाई इतने सारे tax है, इन सभी tax को combine कर दिया एक और उसको नाम दे दिया इन्होंने GST, goods and services tax जो GST का part था, ये हमारे पास कब आया था, हमारे वैसे हमारे country ने तो अब opt किया था इसे हाला कि GST की history देखें तो 1954 में, सबसे पहले 1954 में France के अंदर GST apply हुआ था और France के अंदर जब GST apply हुआ था, तो साथ के साथ 160 other country ने भी apply कर दिया अपने उपर यानि text का mechanism वही है सर, देखो GST simple सी बात है, जब हम goods खरी देंगे तो उस पर text देंगे service लेंगे तो उस पर text लेंगे, तो goods के उपर text यानि goods हो गया G4, service के उपर तो service हो गया तो G और S उठा लिया पहला पहला alphabet और text तो बोलते ही हैं, तो इसलिए नाम पढ़ गया था GST, लेकिन साथ के साथ अगर देखा जाए तो इसका 2000 के अंदर, भारत में GST का history देखे न, वैसे 1953 में आ गया था, बट इंडिया के अंदर अटल बिहारी वाचपई के जब government थी, तब GST को लाने की कोसिस की गई थी, लेकिन वो कोसिस कामियाब नहीं हुई, उसके बाद साथ 2004 में, जिस कमेटी को सौपा गया था भाईया, तुम्हें लेके आना है, वो भी नहीं लेके आपाए, फिर 2006 में पीच इताम ब्रम, Congress की government भी कोसिस कर रही थी, वो भी नहीं लेके आई, फिर उसके बाद 2014 के अंदर जो फिर से दुबारा government बनी, किसकी government बनी 2014 के अंदर BJP के, तो उन्होंने फिर, उनका क्योंकि बहुत जादा सीटे आ गई थी, कोई भी टेक्स या कानून बनना पता है क्या है, सिंपल सी बात है, लोक सभा और राज्य सभा में दोनों चीजे पास हो जाए कानून बन जाता है, उस कानून को आपको मानना ही पड़ेगा, नहीं मानोगे, तो उसके लिए आपको जेल भेजा जाएगा, और जो भी उसके अंदर प्रावधान होगे, आपको punishment करने का चाहे, पैसे के माम साथ पनिस्मेंट चाहे आपको, आपका फिजिकली कोई punishment किया जाए, वो मानना पड़ेगा आपको, तो पहले इतने सालों में इसलिए लटका रहा, क्योंकि कोई भी एक government इतनी powerful, पहले सबसे पहले government की मात करो, तो इंदरा गांधी के time पे, राजेव गांधी के time पे, government बहुत powerful तरीके से, यह मतलब powerful का मतलब क्या है, एक कोई भी आपका party है, उस party के सारे MPML भी जादा है, और उस party का राज्य सभा और लोक सभा में भी दवदबा है, तो ऐसा ही था आपका कहां पे सर, यह था हमारा इंदरा गांधी के time पे, जब emergency लगा आपा था, क्योंकि उस time पे सब party थे, तो कोई दूसरा कुछ नहीं है, फिर दुबारा कब आए, जब BJP की government आई, 14 में, तो 14 में BJP की government के पास इतना दवदबा नहीं रहा था party में, क्योंकि उसमें लोक सभा में तो दवदबा था, राज्य सभा में नहीं था, तो फिर दीरे दीरे दो साल में उसने बहुत सारे चुनाओ भी आते हैं, वो चुनाओ जीत गए, तो 2016 के अंदर वो देखा जाए, तो उनका center के अंदर भी पार्ट आ गया था, और state के अंदर भी पार्ट बहुत सारा आ गया था, तो फिर GST, 2016 के अंदर वो ले के आए, 2016 में, कब सर 2016 में इन्होंने August में करा, September में चला, March के अंदर final sign wine हो गया राष्ट पती के, April के अंदर सब कुछ हो गया, bill act बन गया, उसके बाद 1 जुलाई 2017 से GST पूरे भारत पे क्या हो गया, लागो हो गया, एक जुलाई 2017 से पूरे भारत पे लागो हो गया, इसके अंदर जब GST का बटवारा किया गया, तो बोला भी है, GST को जो हम बाटेंगे ना, वो SGST और ये चार भाग में बाटा गया, तो पहले हमने ये समझा सर, PGST क्या होता है, क्योंकि GST एक टेक्स है, भारत को चलाने के लिए दो तरीके का परसन है, एक तो सेंटर भी चलाती है और एक स्टेट भी, तो भई घर तो तबी चलेगा ना जब आपके pocket में पैसा होगा, तो स्टेट के पास भी पैसा होना चाहिए और सेंटर के pocket में भी पैसा होना चाहिए, तो बोला जो भी टेक्स होगा ये आपस में बराबर बराबर बाट लेंगे, तो जो सेंटर के पास जाता था, उसको CGST नाम दे दिया गया, जो स्टेट के territory कौन-कौन से हमारा अंडमान निकोबार है चंडिगठ है दादा नगर हवेली है दमनेंदिव अब इनको ना कमबाइन कर दिया गया जमू इन कश्मीर पहले नहीं था अब हला कि हो गया ले लद्दाक भी है यह तो इनको यूनियन क्लास के अंदर पढ़ा होगा थोड़ा ना थोड़ा अब बात करते हैं जी स्टी तो एक सेंटर के पॉकेट में जाएगा कितना उसको क्या बोलेंगे जो स्टेट के पॉकेट में जाएगा जो यूनियन टेरिट्री के पॉकेट में जाएगा और जो डिस्प्यूटिट होगा उसे बोलेंगे IGST यानि सर जब आप एक स्टेट दिल्ली में समान बेचोगे तो दो चीज़े लगने वाला है एक लगने वाला है CGST और एक लगने वाला है SGST मान लो 10 रुपे का टेक्स लगा तो 5 मोधी ले लेगा 5 केजरी वाल ले लेगा लेकिन वही बात करते हैं Union Territory अंडर्मान निकोबार में तो वही Union Territory के वहाँ पर गवर्नर चलाते हैं उनको चलाने का पता है किनका होता है गवर्नर का तो 5 रुपे गवर्नर को दे दिया जाएगा UTGST के नाम से लो भीया अपना स्टेट चलाओ और 5 रुपे सेंटर ले लेगा अब जब हम एक राज्ये से दूसरे राज्ये में जंप करते हैं माल लेते हैं दिल्ली का समान यूपी में बेचा जाएगा तो दोनों सरकार लड़ लेती है दिल्ली वाल भोलता है इसका टेक्स हमें मिलना चाहिए यूपी वाल भोलता है हमें मिलना चाहिए तो government ने क्या कहा भाया जब ऐसा dispute होगा तो ये सारा center रख लेगी जिसको कह दिया गया integrated goods and services बहुत जिसका नाम क्या रखा गया एक ही परकार का text लगेगा, that is कौन सा है हमारा IGST, अगर मैं बोलू 10% का rate है, within a state है, तो 5-5 बट जाएगा, लेकिन अगर out of state है, तो क्या बट जाएगा हमारा, पूरा 10% ही रहेगा, 5 नहीं, पूरा 10% रहेगा, within a state को बोलते हैं हमें intra state, और एक state से दूसरे state में जब jump कर जात हैं, तो उसे क्या बोलते हैं सर, out of state, जिसको बोलते हैं हम inter state, जिसको हम बोलेंगे inter state, तो एक था intra state और एक कौन सा है हमारा, inter state, तो यहां तक हमारा GST का था provision, इसके बाद हमने क्या देखा सर, और भी थोड़ा detail में गए, कि सर, GST के कितने part से नहीं है, सारी चीजे उसको भी देख लिया हमने, इसका मतलब सर, क्या कहने का मतलब क्या है, मैंने बोला, कि भाया, GST या तो intra state होगा, या तो inter state होगा, intra state का मतलब सर, एक ही राज्ये में बेचा और खरीदा जा रहा है, अगर intra state की बात करें, तो वहां पे हो सकता है हमारा, cgst, sgst, cgst, utgst, दो ही बात बन सकती हो, वहां पे, अगर out of state की बात करें, तो सिर्फ क्या बनेगा, IGST, अब GST के अंदर भी दो पार्ट आगे, या तो input होगा, या तो output होगा, input कब लगेगा, जब कभी भी समान को खरीदोगे, तो क्या लगने वाला है, input और जब समान को बेचोगे, तो क्या ये क्या है, liability, same आपका CGST, UTGST और IGST के case में भी applicable होगा, हमने एक example से समझ लिया था कि भीया, अगर आप पहले क्या हुआ करता था, कि 100 रुपे का समान, अगर आप किसी को 10 रुपे टेक्स दे के बेचोगे, तो अगले के पास 110 जाएगा, और फिर finally customer पे 165 पहुँचेगा, लेकिन GST आने के बाद customer के पास finally कितने का पहुचा, 154 का, GST से पहले समान महंगा हो जाया करता था, GST के बाद समान महंगा नहीं हो रहा, लेकिन जितने भी दुकानदार थे, इन्होंने चला की क्या करा, बोला भीया, tax का तो benefit मिल रहा है, हम customer को क्यूँ दूँ, जो लक्स सारे दुकानदारों ने तो GST के नाम पे आपसे एक्स्ट्रा पैसे भी वसूले हैं, फाइदा तो नहीं पहुचा अलग और एक्स्ट्रा पैसे भी वसूले हैं, जबकि सच्चाई यह है कि government का जो अब पढ़ होगे ना, तो बोलेगा GST लगने से समान क्या होगा, सस्ता, तो समान सस्ता तब होगा ना, जब दुकानदार उसी समान पे price पे बेचने को तयार होगा, तो वो चीज़े हमने इसमें समझ लिया था, इसके बाद हमने देखा था सर, कुछ एक example कि input और output setup, जैसे कि मान लेते हैं मैं समान खरीदूँगा, सौ वाला समान मैंने खरीदा 110 10 R, 10 रुपे सरकार का text मैं advance payment कर चुपा हूँ, मैंने खरीदा भी बेचा नी तो एक तरीक से मैंने सरकार को पहले ही tax कर दिया, अब मैंने क्या करा 115 रुपे सौ वाला समान 115 रुपे का बेच दिया, तो सरकार को मैं पहले ही 10 रुपे दे चुपार 15 रुपे ले चुपा तो इससे tax credit भी बोला जाता है, आपका इस तरीके से ये 20 रुपए मैंने कुछ example लिया था, तो पिछली class, जो भी 2 घंटे की class हमने पिछली class ली थी, उस 2 घंटे की class में सरिफ हमने यही समझा था, कि ये क्या है, background क्या है, सारा, आज हम इसके बाद की कहानी देखते हैं, और उसको आगे to be continue करते हैं, सर, उसके बाद की कहानी क्या है, मैंने for example, अगर देखा जाए, तो मैंने GST के बारे में basic basic knowledge ले लिया है, अब ध्यान देना, जो हमारा GST है, फिर से दुबारा से बड़ी simple सी बात है, कौन-कौन सा पार्ट होगा GST का, GST के बात करें, कितने परकार का GST था, काफे सारे थें, ठीक है, एक था हमारा CGST, चारी थे basically, एक था हमारा, एक है हमारा, और एक है हमारा, यह अलग-अलग है, अब एक चीज को समझना, में दिक्कत आती है बच्चों को यहां पर, set up करने में, यह पैसा जाएगा सर, किस के पास, मोधी के पास, मिस्टर मोधी, यह पैसा जाएगा समझो केजरी वाल के पास, ठीक है न, यह पैसा मान लेते हैं, जमू इन कश्मिर, इसको एक पल को अलग कर देते हैं, हम हटा देते हैं, इसको स्टेटी मान लेंगे, और यह पैसा भी जाता है, किस के पास, मोधी के पास, तो होता क्या है, नॉर्मली, जैसे कि मान लो, मैं डेली में हूँ, मैं डेली के अंदर हूँ, और मैंने कोई समान खरीदा, सर समान खरीदा मैंने यूपी से, तो जब मैंने समान खरीदा होगा, तो मैंने बट ओवे से टेक्स पेमिंट किया होगा, तो मैंने tax payment Delhi से करा होगा क्या IGST payment किया होगा है ना जब मैंने IGST payment किया होगा तो किसको गया होगा माल लेते हैं 100 रुपए का IGST दिया तो किसको दिया होगा मोदी ठीक है ना अब मैंने एक और समान खरीदा suppose करो Delhi से खरीदा तो अब मैंने दो चीज़े दिया होगा CGST SGST तो ये चला गया होगा सेंटर को यानि मोदी को और ये चला गया होगा किजरिवाल को अब ये पैसे तो मैं एडवांस में दे चुका हूँ तो मेरे लिए यहाँ पे मान लेते हैं कि सर ये जो 100 रुपए का पेमिंट किया IGST और ये मान लेते हैं 30 रुपए और ये 30 रुपए तो यहाँ पे IGST जो है IGST 100 रुपए मेरे लिए मैंने एक्स्ट्रा पेमिंट कर रखा है तो क्या बोलें Assets या लाइवलिटी Assets CGST भी मेरे लिए क्या होगा सर जो 30 रुपए का पेमिंट किया है क्या होगा Assets इसके बाद SGST भी क्या होगा जो कि 30 का पेमिंट है क्या है हमारा Assets है अब बात आई हमें कस्टमर को बेचने का मैं कहां बैठा हूँ सर मैं डेली में बैठा हूँ और डेली में अगर मैं बैठा हूँ तो मैंने डेली में ही सोल्ड आउट कर दिया सारा का सारा Assets जो सारा Assets मैंने बेचा डेली के अंदर ही क्योंकि मैं दिल्ली का ही निवासी हूँ और मैं दिल्ली में ही समान बीच रहा हूँ ही payment कर रहा हूं, total tax कितना आया, 150, तो मैं दिल्ली का ही निवासी हूं, total 150 रुपए, तो दिल्ली में ही हो रहा है, within state, तो दो परकार के tax लग जाएंगे, एक मोधी के पास चले जाएगा, that is CGST, मोधी के पास कितना देना है मुझे, मोधी को कितना देना है मुझे, 150, यानि 75, और केजरिवाल को कितना देना है, SGST, केजरिवाल को देना है 75, यानि अब देखा जाए तो मैं पहले कुछ advance भी सरकार को payment कर चुका हूं, और कुछ मुझे payment भी करना है, तो अब यहाँ पर मुझे सरकार को अगर देखा जाए ना, तो center से मुझे मिलने चाहिए कितने है, 30 रुपे, मुझे मिलना चाहिए center से कितना, 30 रुपे, और मुझे center को payment कितना करना है, 75 रुपे, तो इसका मतलब अब यहाँ पर कितना है, 25 रुपे, और मुझे center și government को कितना पेमेंट करना है टूटल, 75. तो मैं सेंटर गवर्मेंट को बोलूँगा भाईए मैंने तुम्में में 30 रुपए दे रखें उससे बोला हाँ भाई 30 दे रखें और 75 मुझे देने हैं तो इसका मतलब ये कितना बचा सरी 45 रुपए लाओ तो इस सिच्वेशन में आपको क्या करना पड़ेगा गवर्मेंट को 45 रुपए देने पड़ेंगे तो इस स्टेटेजी में सर हमें क्या करना चाहिए समझ रहो क्या कॉंप्लिकेशन आ सकता है बेचने और खरीदने पर कई बार हो सकता है कि सेंटर वाले यह बोला गया वही एक यह thousand का यानि सर एक तरीकर से देखा जाए तो लिमिटेड है मोगा अगर मोदी की बात करें तो वह मोदी वाले टेक से ही seem बोसकता है ना और केज्री वाल का के जिए के दिए से सेट आप हो सकता है तो इसको तो समझाने के लिए मान लेते हैं IGST IGST बहुत free है IGST को किसे setup करना है तो government tech आप ही है IGST से एक काम करेंगे कि IGST को minus plus करने के लिए इस्तेमाल CGST में किया जा सकता है और सर SGST में किया जा सकता है और IGST में भी किया जा सकता है यानि सर ये एक ऐसा है ना जैसे कि आपने blood group सुनाओगा O blood group O blood group क्या होता है वो किसी का भी blood ले सकता है ऐसा ही होता है या दे सकता है किसी का हाँ मतलब जोस्मर्जी को तो चलेगा थेक है तो same ऐसा IGST है किसी को भी text देना हो आपस में minus plus क्या कर सकते हैं simply कर सकते हैं अब यह एक्जाम्पल भी लूँगा। लेकिन अब बात करते हैं सर CGST अब बात करते हैं CGST तो CGST माइनस प्लस करने के लिए कहां कहां जा सकता है सर? CGST को CGST चाहिए और किसे हो सकता है? मैंने कहा है ना IGST CGST से जाएगा तो CGST IGST से भी आ जाइगा minus plus करने के लिए अब S, G, S, T किससे जाएगा C, G, S, T के दो ही part बनेगे हमारे अब आ जाते है S, G, S, T तो सर S, G, S, T भी दो जगा move हो सकता है एक कहा हो सकता है एक तो I, G, S, T से तो जाी सकता है और एक कहा जा सकता है सर S, G, S, T SGST से यानि अगर हम बात करते हैं सर किसकी बात करें IGST की तो IGST कहीं से भी माइनस प्लस हो सकता example देखिएगा मेरे पास input मैं पिछले वाला example ले लूँ पिछले वाले का exact answer पता चल जाएगा IGST हमारे पास था input वाला कितने रुपे था सर 100 रुपे और CGST भी मेरे पास था input वाला 30 रुपे SGST भी था हमारे पास input वाला कितना 30 इसके बाद हम बात करते हैं सर इसके बात करते हैं हमारे पास CGST है कौन से वाला output वाला CGST output वाला कितना था हमारा 75 और SGST आउटपुट वाला क्या था 75 मैंने पिछले एक्जामपल में बताया था सर केजरीवाल को 45 रुपए देने पड़ेंगे लेकिन ऐसा नहीं है ये तो आपको एक कैलकुलेशन समझाया था आप एक्जामपल में देखो केजरीवाल को देने भी है नहीं देने वो चेक करेंगे हम सबसे पहले CGST और SGST को नोक आउट करेंगे रूल क्या कहता है भाईया पहले CGST को किस से कर दो CGST से पहले CGST को किस से ले जाओ फिर नंबर दो आप ले जाओ CGST को किस से SGST पहले सेम सेम हेड को निफ्टारा कर लो उसके बाद अब इस पे आ जाओ किस पे आ जाओ सर अब आ जाओ IGST IGST की बात करेंगे ना तो सबसे पहले नंबर तीन पे IGST को पता है किस से करना SGST से ये बेनिफीशल रहेगा क्योंकि CGST तो पक्का है होई जाना है तो पहले IGST को किस से निफ्टारा कर लेना SGST से दोनो माइनस प्लस कुछ भी होगा फिर आप जाना IGST को लेखे कहां पे और फिर IGST को लेखे जाओगे IGST को पाद ठीक है मेरे वाले एक्जामपल के अंदर इस रूल को फॉलो करें तो भाईया सबसे पहले स्टेट गवर्मेंट को रफा रफा करते हैं SGST हमें 30 रुपे ये इन्पुट है इन्पुट का मतलब सर लेना है और SGST 75 का आउटपुट है आउटपुट का मतलब सर सरकार को देना है अगर देखा जाए तो केजरीवाल सरकार को और मुझे कितने देने है 45 तो केजरीवाल को 45 देना है तो बेटर है कि मैं इसको IGST से केजरीवाल को सांथ कर सकता हूँ मैं केजरीवाल को मैंने क्या करा भाईया IGST से हम आपको knock off कर रहे हैं IGST में क्या हमारे पास ये चेक करो 45 रुपए है भी या नहीं है तो आप देखो कि IGST में कितना पढ़ा हुआ है हमारे पास 100 रुपए पढ़ा हुआ है तो मैंने केजरीवाल को बोला IGST हमारे पास है 45 रुपए knock off और आपका बड़े कितने 0 केजरीवाल खतम अब कोई दिक्कत नहीं है समझ में आ रही है बात आपको अब इसके बाद आ जाते हैं सर सेंटर के पास चलते हैं क्योंकि आपको पॉकेट से पेमिंट करना नहीं है अब आ जाते हैं सेंटर के पास सेंटर के पास बोले भईया सीजीएस्टी हमारे पास अल्रेडी है कितने का 30 रुपए क्या है इंपुट इसके बाद बात करते हैं सर सीजीएस्टी हमारे पास देना भी है कितने 75 यानि 45 रुपए में और सरकार को देना है सेंटर को लेकिन हमारे पास total कितना पड़ा हुआ था 100 100 में से हम खर्च कर चुके है 45 और कितने है पच्पन है तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा 45 रुपे वो वाला खतम कर दूँगा यानि मोदी वाला भी काम खतम अब और मुझे मोदी से लेने रह गए क्या रह गया IGST कितने रह गए 15 रुपे मोदी से लेने कितने है तो जब हम बैलेंस शीट बनाएंगे न तो एसेट साइड में सिर्फ 10 रखेंगे कोई बात ने 10 कर देते है यहाँ तक समझ में आ रहा है 10 रुपे लेना है जब हम बैलेंस शीट बैलेंस शीट में सिर्फ और सिर्फ IGST एसेट साइड में बात खाता यानि आपको एक्जामनर इतने सारे GST दे देगा बैलेंस शीट ट्राइल बैलेंस के अंदर लेकिन जब आप बैलेंस शीट पर पेयर करोगे तो एक पर्टिकुलर एक ही GST आने वाला और वाला एसेट तो नहीं मार्क्स नहीं मिलेंगे आपको ठीक है इसी तरीके से एक और एक्जामपल लेते हैं एक और एक्जामपल लेते हैं देखिए पहले मैं इन्पुट वाली बात बता रहा हूँ इन्पुट की बात कर रहे हैं CGST है सर 100 रुपे SGST है और हमेंसा याद रखना है 100-100 ही होंगे बराबर ही होंगे IGST 500 रुपे अब आउटपुट की बात करते हैं सर आउटपुट की बात करें SGST 50 रुपे 50 की जगह पे हम कर देते हैं थोड़ा ज़्यादा 150 CGST 40 रुपे अब फटा फटा हमें ये चेक करना है ये टेक करना है कि भाईया नेट में हमें सरकार से लेने है या फिर देने है ये डिसाइड करना है सीक्वेंसिंग मैंने बता रखा है कि आप ये सीक्वेंसि फोलो करें पहले SGST, SGST, CSGST in fact एक काम ये भी कर सकते हो इससे पहले आप ये वाला काम कर सकते हो अगर मैं बोलू तो फरक नहीं पड़ता सर ये वाला जो पार्ट है न हमारा इस पार्ट को आप पहले नमबर इस पे ले जा सकते हो यानि आप जो SGST है IGST को पहले IGST को तीन नमबर पे रख सकते हो यानि सिंपल सी बात है ध्यान से सूचना पहले हम CGST, CGST, SGST, SGST, NOCOP और IGST, IGST, NOCOP जो भी लेना देना है बराबर करेंगे इसके बाद अगर IGST बचा तो सबसे पहले हम जंब मारेंगे SGST पे फिर भी IGST बचा तो फिर जाएंगे किस पे हम CGST पे ये चीज़ ध्यान रखना है क्योंकि CGST को सोचोगे निकि SGST से NOCOP करना तो नहीं हो सकता वो मना है, गवर्मेंट बोला ऐसा लाउड नहीं है, तो अब फटा-फट से आ जाते हैं, इसी question को करने में सबसे पहले हम कर लेते हैं, सर एक कॉलम बना लेते हैं, इसको solve करने का नहीं एक कॉलम बना लेते हैं, प्रॉपर जिससे कि आपका फटा-फट से हो जाएगा ये और आपके exam में न इस बार question ये आएंगे ये एक मिनट पहले कॉलम से अच्छा है कि मैं पहले roughly बता हूँ आपको, फिर कॉलम समझना आएगा सर देखिए पहले हम बात करते हैं, cgst का ठीक है? क्या होने वाला है? पहले input पढ़ा हुआ कितना है, सर? cgst हमारे पास पढ़ा हुआ है, 100 रोपे इसके बाद output लेस कर दो output कितने देने हैं भई? यानि center को देखा जाए तो 50 रुपे और देने हैं यही कहानी है? center को 50 रुपे और देने हैं चलो पहले इसको निप्टा लिए, अब हम sgst को कर लेते हैं sgst में देखा जाए तो input input कितने का है? तो और output कितने का है? कितने का? यानि state government को भी 50 रुपे देने हैं अब आजाते हैं IGST input कितने? 500 output कितने? 500 था गया अच्छा, output चालेज ये कितने बने? ये 500 न ज्यादा लिख दिया मैंने लगता है मुझे ये इसको कम कर देते हैं इसको कर देते हैं 90 कर देते हैं ठीक है? कितने बचे? तो सर यहाँ पे ध्यान से देखोगे ना कहानी क्या बन रही है? यहाँ पे समीकरन बन रहा है ये तो सरकार से लेना है खीक है न? और ये दोनों देना है तो अब आपके पास option है या तो पहले इसको SGSC से बराबर कर दो या फिर किस से बराबर कर दो तो मैं कहुँगा पहले केजरिवाल को संथ करना चाहिए law यही कहता रूल क्योंकि वो ज़्यादा चिलाएगा फिर फायदा है ने उसको कुछ तो पहले हम इसको minus कहा कर दे? खीक है? अब ये वाला जो payment बच गया न ये paid करेंगे सरकार को ये क्या करेंगे हम? paid करेंगे although यहाँ पे अगर आप पहले इससे set up कर देते तब भी आपको ये वाला पहले क्या करना पड़ता? paid वो आपके उपर इच्छा है कि क्या करना चाहते है खीक है न? चलिए एक और सवाल देखते है input बात करते है input के अंदर पचास चालिस और ये तो पचास ही होगा output के बात करते है तीस ठीस ठीक है? हमारे पास ये situation है चलिए पहले हम CGST को निप्टा लेते है CGST क्या कहता है सर? CGST कहता है पहले हमारा input input में कितने है CGST? पचास यानि सरकार से लेने है अब output minus करते हो सरकार को देने कितने है? तीसी देने है यानि 20 रुपय हमारे pocket में पड़े है ये हम सरकार से लेंगे लेने का मतलब ये नहीं कि सरकार से आप पैसे ले सकते हो सरकार कहती है फिर बेचो customer से वसूल करो और minus adjust करो हम नहीं देगे आप customer से ले लो मेरे नाम का वो देदेगा अब SGST SGST में सर output सर पहले input सर input कितने का है और output कितने का है अब यहाँ पर क्या बचे 20 रुपय मुझे किस से लेने गौर्मेंट से लेने है अब आ जाते हैं IGST पर सर IGST का input 50 और output input 40 है ओके 40 आउटपुट 100 आउटपुट 100 है सर यानि यहाँ पर मुझे 60 रुपय देना है 60 रुपय देना है तो देखा जाए तो 20 हमें स्टेट से लेना है और 20 लेकिन देना किसको है center को देना है मोदी को देना है अगर मैं केजरिवाल से बोलूँ के मैं मानेगा है मैं मानेगा है लगता है आपको नहीं मानेगा वो oral मेरे को देना है तो ऊससे क्यों माइनस कर रहा है उससे समझ तू यानि यह वाल आउटपूट है वो किससे set up हो सकता है सरक इसते तो नहीं हो सकता है यानि इसका अब final answer में nike पाइनल आंसर निकालें तो CGST हमें देने थे 20 रुपए लेने थे 20 रुपए और IGST सेंटर को देने कितने है सर अब सेंटर को मुझे 40 देना है बिल्कुल यहां इसलिए नहीं हुआ यहां पर जो मैं बोल रहा हूँ ना SGST जो है कि IGST से सेटप हो सकता है जब केजरीवाल बड़ा चलाक है जब उसको लेना होगा ना तो वो बोलेगा हम सेटप नहीं कर रहे हैं जब देने की बारी आएगा तो वो बोलेगा हम एगरी है, ठीक है ना? तो बड़ी सिम्पल सी बात है केजरीवाल का पैसा अगर निकल रहा हो यानी आप IGST से जाओ, setup कर लो, जिब मुझे पैसे लेने हैं, जैसे कि मान लेते हैं, मैं customer हूँ, मेरे सामने दोने खड़े हैं सर, केजरीवाल भी और वो भी, मैंने केजरीवाल को बोला आप से भी पैसे लेने हैं, center आप से भी पैसे लेने हैं केजरिवाल भॉल हुआ है और मुझे सेंटर से लेने है आप उनसे सेठ लो बोलेगा नहीं वहीं नहीं मेरे पैसे तो तुम ही को देने होंगे। तो IGST सब तरफ move हो सकता है, लेकिन यही condition में समझाने की कोशिस कर रहा हूँ, जैसे कि पिछले वाले सवाल में तो हुआ था, लेकिन इस वाले सवाल में देखोगे, तो net to net state मानेगा क्यों, आप यहां पर बोलना चाह रहे हो, कि state को जो मुझे पैसे state से क्या करना है, output का है, तो मुझे क्या करना है state से, लेने है state से मुझे पैसे, तो वो knock-off करने के लिए देखा जाए, तो सबसे पहले अगर इसको, यह state को लेने, output कितने का है, 30 का है, input 50 का है, state से है, और central government का हमारा क्या निकल रहा है, यानि central government को हमें payment करना है, तो central government के payment करने जाएंगे, तो हम बोलेंगे के, भीज, IGST के तुमारे कितने निकल रहे है, 20 रुपे तो मुझे है, तो 40, 40 रुपे अब हमें देने है, किसको देने है, center government को, center government को हमें 40 देने, मैं बोलूँ है, केजरिवाल तुमारे pocket से निकल के center को दे दूँ क्या, यही कहानी होगे न, अगर मैं इस SGST को, इस देने किसको है, अब मैं केजरिवाल से बोलूँ, मैं तुमारे pocket से पैसे निकल दूँ, क्योंकि मुझे तो लेने थे तुमसे, तुमारे pocket से पैसे निकाल के मैं क्या करूँ, उसको दे दूँ क्या, तो केजरिवाल नहीं मानेगा, बोलेगा, नहीं भाई, नहीं, मेरे पैसे मोदी के पास क्यों जाएंगे, यानि एक और simple सी बात समझो, IGST है न, यह SGST से, तभी set of हो सकता है, जब आपकी, मतलब आपका न आउटपुट बन रहा हो, आपका क्या बन रहा हो, अगर आपका input बन रहा होगा न, तो नहीं होगा हो, अभी कुछ questions और देख लेंगे, पहले यह वाला समझ में आए, यहाँ पर देखा जाए, तो 40 रुपए net to net मुझे क्या करना पड़ेगा, मोदी को देना पड़ेगा, और यह वाला SGST, S80s 20 रुपीज मेरे पास क्या पढ़ा रह जाएगा, क्रेडिट पढ़ा रह जाएगा, क्रेडिट में उसमें कोई भी changes नहीं होने वाला है, और भी देखो example, अब किताब के example ले लेते हैं सीधा, ठीक है, बुक दिखाने एक बार, देखने कितना समझ में आ रहा है, बुक का example ले लेते हैं, अभी दो स्रीफ हम trial balance को setup करना सीख रहा है, देखते हैं, झाला है, इसके अंदर ना अज्जस्मेंट में भी है तो अला कि जीस्ट टॉपिक इसमें नहीं डाला जो मैंने टैनियर भी बनाया उसके इंदर तो डाल दिया मैंने पूरा जीस्ट आएगा आपको मिलेगा यह एक्जामपल नंबर उननिस आपकी किताब में एक्जामपल नंबर उननिस पेज नंबर 11.47 मेरे पास अभी मेरे हाथ में प्रोग्राम ओनर्स है प्रोग्राम है ओनर्स में भी मिल जाएगा मैं सवाल सामने लिख देता हूँ क्या कहता है सर आउटपुट आउटपुट ओनर्स में भी होगा ऐसा नहीं के नहीं होगा आउटपुट आई जी एस्टी आउटपुट सी जी एस्टी कितने सत्तर हजार आउटपुट ओनर्स जी एस्टी ये तो दे रखा है सवाल में कितने ऊपर कहता है एंटरप्राइज सी सम इनपुट क्रेडिट पढ़ा हूँ है सी जी एस्टी में इनपुट सी जी एस्टी में पढ़ा हूँ है सर कितने एक लाख पंदराज़ जार रुबे कहता है बताओ आप सरकार को कितना पैसा देना और कितना लेना सी डिसी बात है हमारे पास इनपुट में सिर्फ नाम पे CGST में पढ़ा हुआ है और ये सरकार को इतना देना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे input और output same same head को करेंगे तो पहले तो बारी आ जाती है किसका same head की बात करें तो CGST का number आ जाएगा सर अगर मैं यहाँ पर solve करूँ तो CGST सर CGST में input कितना पढ़ा है एक लाख पंदरा जाओ और इसी के अंदर output कितना है सत्तर हजार मतलब हमारे यहाँ पर पैसे बच रहे हैं कितने बच रहे हैं सर 45,000 रुपे है मेरे पास अब CGST के अंदर देखा जाए तो SGST को पैसे देने कितने पैसे देने हैं SGST को 25,000 देना क्या माइनस हो जाएगा इससे CGST, SGST से माइनस हो सकता है नहीं हो सकता CGST IGST सबसे हो सकता है कहां गया देखो जो CGST है या तो IGST से होगा या SGST तो हो इनी सकता तो यहाँ पर देखा जाए लेखिन क्या CGST और IGST आपस में नौकाउट हो सकते हैं यह IGST का 25 कितने बचे अभी भी स्टिल 20,000 रुपे हमारे पास क्या है IGST का कितने है यहाँ पर तो 20 अच्छा अच्छा 30 है न कितने बचे पहले आप एक बड़ सवाल भी देख लेगे यह 15,000 रुपे हमारे पास बचे हो गए अब हमारे पास क्या है SGST बच गया तो यह तो किसी से सेट अफ हो का नहीं तो यह तो हमें 25,000 सरकार को एक यह देना है और यह 15,000 रुपे हमें सरकार से लेना है तो ultimately जब हम balance sheet बनाएंगे तो balance sheet के एक तो liability side भी दिखेगा और asset side भी दिखेगा यह तो दिख जाएगा balance sheet के कहां पे और यह वाला दिख जाएगा तो वही आप इस column में देखेंगे तो इन्होंने क्या कहा SGST में हमारा net payable कितना करना है 25,000 रुपे देखो यहाँ पर लिख रखा है net payable कितना करना SGST में 25,000 सवाल में कहा रहे है remaining balance ITC ITC का मतलब होता है input tax credit यानि remaining balance जो 1500 रुपे हमारे पास available है हम इसको कभी न कभी use कर सकते है समझ में आई ही बात आपको ठेक है न तो यह ITC भी बोलता है एक नया word है इसके अंदर input tax credit होता है और भी देखने कोई ऐसा चोटा चोटे सवाल देने चाहिए थे 10 बारा चलो कोई नहीं यह सवाल तो आपको समझ में आया मोटा मोटा कैसे कैसे करना है अगली क्लास के अंदर अगली क्लास मतलब जो मैं नया question अभी तो adjustment करेंगे और GST को पर छोटे छोटे कुछ दस बारा question में डाल दूँगा जिसके answer भी मैं नीचे लिख दूँगा आपको PDF format दे दूँगा और उसके अंदर आप बस क्या करोगे अपना set of input करके और चेक कर सकते हैं तो चलिए हम आगे हम adjustment पर चलते हैं जितने बच्चे live में किसी को कोई doubt है यहां तक जो बच्चे नहीं जुड़े हैं मैं कहूंगा again कि वो पिछली वी classes भी देखने पहले हम बात करते हैं adjustment की कितने adjustment हो गए थे हमारे 22 हो गए कि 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 हमने 22 अभी तक कर लिए हैं आते हैं 23 अजिस्मेंट पर कि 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 अगर आपको ओवर वेल्यूट समझ में आ जाए ना तो अंडर वेल्यूट खुद खुद समझ में आ जाएगा और वेल्यूट ऑफ स्टॉक अब ओवर वेल्यूट का मतलब क्या होता है आपने जादा जादा दिखा दिया है अब इसको rectify कैसे किया जाएगा एक example देखना सपोस करो कि मैं आपके सामने न एक trading account बना रहा हूं एक trading account में बना करके दिखा तो आप सीधा connect करिएगा आपको समझ में आ जाएगा सर हमें करना क्या चाहिए यहां लिखा मैंने उपनिंग स्टॉक पचास अजार यहां लिखा मैंने closing stock 40,000 यहां लिखा मैंने sales एक लाग यहां लिखा मैंने purchase पेस अजार तो बताओ जीपी क्या आएगा जीपी बताओ एक चालेस और यही आ जाएगा एक चालेस में से सतर जाएंगे तो सतर अजार जीपी है मान लेते हैं पी एंडल में कुछ नहीं है तो यही एनपी बनेगा अब अगर मैं balance sheet बनाऊंगा balance sheet में capital आएगा और capital मान लेते हैं पहले से दो लाग का है इस capital के अंदर जीपी एनपी कुछ भी जोड़ दिया हमने कितना जोड़ेंगे यानि यह कितने को हो गया अगले साल की कहानी देखो अगले साल क्या हुआ सर अगले साल opening stock होगा तर अगले साल जो होगा ने यह मान लेते हैं 2020 की कहानी है और हम आगे हैं अब 2021 में अब opening stock opening stock क्या आएगा जो पिछले साल का क्या होगा वही अगले साल क्या बनने वाला है opening that is आपका 40,000 और capital क्या आएगा capital कितना आएगा दो लात सतर अजार profit add हो गया तो 270 मैंने एक adjustment जैसे ही आपने यह लिखा ना है मैंने आपको एक जानकारी दी कि भाईया last year का ना closing stock 5000 से overvalued है यानि last year का जो closing stock आपको यहाँ दीख रहे हैं वो गलत है और वो 5000 ज़्यादा दिखाया हुआ है तो हम पीछे तो जानी सकते सर backdate पे तो जानी सकते अब एक पल को सोचो आप जा रहे हो तो अगर आप backdate पे जाते ना तो पता ही क्या करने वाले थे backdate पे जाके आप सर बड़ी सीधी सी बात है यहाँ पे आप कितना करने वाले थे इसको सही value लिखते आप error देखो क्या है महाँ पे क्या बोला error में 5000 जादा है तो भी आप पिछले साल अगर मैं ठीक करने का मुझे opportunity मिले backdate पे तो मैं क्या करता है यहाँ पे 35 लिखता अब जिसकी वज़े से मेरा जीपी कितना आता और जिसकी वज़े से मेरा capital कितना होता ठीक है ना यही होता ना यहाँ अब यह चीज आपको current year में पता चला तो हम अब backdate पे जाते तो यह सही करते अब current year में चाहिए करना ओ तो जो हमारे backdate पे सही करते तो पता है किसमें impact करते हैं closing में और फिर किसमें करते हैं दो ही जगए तो impact मारा आपने कहा मारा और एक कहा करा तो वो current year में भी कर सकते हैं जरूरी थोड़ी ये पिछले date पे जाए तो हमें क्या करना चीए closing को न छेड करके क्योंकि यही तो वापस आया है यही वाला तो यहां पर आया है उठके तो हम यहां से क्या कर दे minus minus कर दे ना कितना minus कर दे बात बन जाएगी same और यहां capital क्या कर दे 5000 से बात same बन गई तो in case of closing stock overvalued हुआ तो हमें दो entry करनी पड़ेगी current transaction में क्या करनी पड़ेगी opening stock को कम करिए और दूसरा capital को minus करिए यह बास समझ में आई नहीं clear हो गया लेकिन अगर मैं इसका opposite बोलता कि सर पिछली बार का वैसे आएगा नहीं मैं अगर बोलू कि पिछली बार का इक गलती में बताता हूँ आप बताने क्या करोगे मैं बोलू कि last year का opening stock जादा है 2000 से अब imagine करो last year का opening stock जादा रहा होगा तो हम ठीक करेंगे पहले opening stock को opening stock को ठीक करेंगे और जब opening stock सही होगा मतलब मैंने कहा सर पिछली साल का opening stock जादा है कितने से जादा है तो automatically ये भी जादा होगा ये भी समझना होगा आपको क्योंकि opening stock जादा बढ़ा है मेरे पास माल लेते हैं कि 10 रुपे का समान है 5 रुपे का खरीद के लाया कितने का समान हो गया मिरे पास समान हो गया 15 उसमें से 13 का बेच दिया 2 का बचा है मैं बोलू यार मैंने जो 5 रुपे का समान पढ़ा हुआ है 10 का खरीदा ये गलती लिख दिया ये 4 का होना चीए था तो actual मिरे पास समान कितना होना चीए से 14 और 13 का बेच दिया तो closing कितना होना चाहिए जबकि मैं कितना बोल रहा हूं तो कहीं ने कहीं अगर opening stock के अंदर impact डालोगे तो closing पर पढ़ेगा पढ़ेगा यह नहीं पढ़ेगा वोईस क्लियर नहीं है एक मिन्ट अब चेक करिए वोईस क्लियर है मैं एक बार दुबारा बता देता हूं दुबारा से एक बार ले लेते हैं पहले यहां तक समझ में है एक बार फिर से देख लिए कुछ बच्चे कह रहे हैं सर्डाउट है अभी तक समझ में नहीं आ रहा कि क्या चल रहा है आपे हाला कि मैं देखो opening में बात नहीं करूँगा exam में आपके सिर्फ और सिर्फ closing वाला part है मैं एक पूरा scenario दुबारा बताता हूँ ताकि मैं जब adjustment लिखो न तो बस आपको लगए यही तो होना था आपके सामने में बात करने वाला हूँ ध्यान से सुनिएगा 2022 की latest figure की बात करते हूँ यह हमारा P&L जिसे trading account गोल दो साथ के साथ यह हमारा balance sheet ध्यान दीजिएगा मैंने लिखा यहाँ पे sales जिन बच्चों को समझ में नहीं आए वो देख लिजिएगा मैंने लिखा यहाँ closing stock और यहाँ लिखा मैंने opening stock यहाँ लिखा purchase तो हमारा यहाँ पे जो GP या NP कह लो क्योंकि कुछ है नहीं net profit like तो यह 140 140 माइने पचास अजार कर दोगे तो GP आ गया 90 और यहाँ मैं मान लेता हूँ मेरा capital है 2,00,00 तो आप क्या करोगे सर इस GP को उठा के कहां ले जाओगे add कर दोगे अब बच्चे प्लीज यह ना कहें कि सर GP थोड़ी NP add होता है मान लेते हैं कुछ है ही नहीं हमारे पास तो यह यह add हो गया यह आपका पिछली बार की total कहानी है आपके सामने given है जो यह यह पिछले साल की total कहानी मैंने आपको बता दिया यह समझ में आ रहा है अब इस कहानी के अंदर एक गड़बड़ी है क्या गड़बड़ी है जो कि आपको इस साल तो नहीं पता लगा इस साल पता लगता तो ठीक ही कर लेता है, आपको next year पता चला, और next year क्या पता लगा सर आपको? next year पता लगा, closing stock, found, off, found, overvalued, by 2000, on 31-3, 2022, date पर ध्यान दिजेगा, यह 2000, तो सर यह भी तो 23 ही होगा, आप बताओ हम 23 का काम कर रहे हैं, यानि सर यह 23-24 है, और यह क्या है 22? तो अब मैं पिछले साल की बात करूँ, आपके परस दो साल है, एक 22-23 का साल है, और एक 23-24 का, तो पिछले सालों का 22-23, adjustment में मैंने क्या लिखा के closing stock को पाया गया, कि वो 2000 रुपे से ज़्यादा है, और किस date पे पाया गया, 31-32, 2000, यानि इस date पे जो closing है, उसके अंदर पाया गया, आपको ये नहीं बताया है, कि आपको क्या है, तो आपको समझ में आगया, कि अगर मैं closing नहीं बोलता है, तो आप date से समझ जाओगी, कि इस बार के closing का, यानि बड़ी सी बात है, अगर मैं मेरे पास option होता, कि back date पे जाके मैं चीजों को सुधार लो, तो बड़े आसानी से मैं सुधार सकता था, जैसे अगर मुझे ये option दे जाए, कि back date पे जाके सुधार ले भाई, तो मैं ये closing stock जो ज्यादा लिखा था नहीं, यहां पे मैं घटा देता, और कितना घटा था पता है, और इस से मेरा closing stock result में निकल के आता ना, वो आता 38, जैसे ये 38 आता तो मेरा total भी 138 हो जाता, और जैसे ही total 138 आता तो automatically हमारा profit भी reduce हो जाता और ये आ जाता हमारा 80, 88 होता ना, और जैसे ही 88 होता तो यहां पे भी जो होता ना हमारा capital वो हो जाता पता है, कितना 288, यानि सर एक गलती के वज़े से दो ज इंपक्त आया है, एक closing stock पे आया है और एक capital पे आया है, अब मुझे current year के अंदर देखा जाए, तो मैं इसको फिर से हटा देता हूँ यहां पे, अगर ये scenario पे हम आए, तो current year में देखा जाए, अगर आपको कुछ ये जानकारी ना पता हो, तो आप इस साल के data को अगले साल यूज करते हो, इस साल के data में एक तो closing stock है, इस साल यूज करोगे जिसको क्या बनाओगे सर, opening stock, और opening stock कितना बना दोगे आप, 40,000, और इस साल के data में आप capital यूज करोगे, और capital क्या लिख दोगे, अगर आपको error ना पता हो, तो आप capital लिखोगे सीधा, 290 का, अब आपको error पता चल गया, अब इस साल हमें error को सुधारना है ना कि पिछले साल, examiner बोलेगा कि अब आप इस साल rectify entry करो, तो जब आप इस साल rectify करोगे, तो अगर पिछले साल को ध्यान पूरवक देखो, ध्यान से देखो, तो दो ही जगा फरका रहा है, में लिए closing stock के उपर फरका र करेगा, क्योंकि पिछले साल के closing stock पर फरका आया है, तो इस साल कहां पर फरक पढ़ रहा होगा, opening पर, इसका मतलब सर ठीक overvalued है, तो हम इसको क्या करें यहां से, minus कर दे, कितने से minus कर दे सर, 2000, एक तो यह adjustment लग गया, और capital को भी minus कर देते हैं, किस नाम से, overvalued, कितने से minus कर दे सर, 2000, तो अब जाके rectify हो गया, बाकी finally हमारे जैसे काम चलता है, चलता रहेगा, पहले यहां तक देखिए, अगर मैं यही थोड़ा सा situation, पहले यहां तक देखिए, जितने बच्चे लाईव है, किसी को कोई doubt, अगर यही situation मैं change कर दूँ सर, क्या change कर दूँ इससी situation की मै बात करूँ, कि मैं overvalued के जगह पर यहां पर लिख दूँ undervalued, तो आप क्या बता सकते हैं, इसका क्या result होगा, इस overvalued को मैं कर दूँ undervalued, undervalued by 1000 कर देता हूँ, suppose करो, तो जब पिछली बार का closing stock undervalued है, तो आपका GP कम आ रहा होगा, और GP कम का मतलब capital भी कम, फिर यही capital यह यहां उठके आया होगा, तो आप यहां पर क्या करोगे plus, और यहां भी plus, तो दोने concept clear हो गया, अगर overvalued हो तब भी क्या करेंगे, और undervalued हो तब भी क्या करेंगे, यह 11 वी class में यह concept नहीं था, जो कि आपके first year के अंदर है यह concept, तो आपको पता चल गया, अब यहां पर सम adjustment है, वो अलग से बता दूँ, अभी जितना-जितना slaves का पार्ट चल रहा है, उसे मैं चलने देता हूँ, तो यानि सर, यहां पर अगर मैं treatment की बात करूँ, कि अगर stock के ऊपर treatment की बात करें, तो सर, stock के ऊपर adjustment number कौन सा बन रहा है, यह 23 यह 22, 23, adjustment number 23 बन सकता है, कि सर, हां, य 24 हैं, नहीं, overvalued नहीं, इसी में cover कर लेंगे, अगर हम इसकी बात करते हैं, देखिए, या तो आपका stock जो होगा, और सर, stock कौन सा सर, closing, या तो stock आपको बोलेगा undervalued, या stock आपको क्या बोल सकता है, सर, overvalued, या तो undervalued बोल सकता है, या overvalued बोल सकता है, अगर मैं undervalued की बात करूँ, तो अभी अभी आपके सामने example था, आपने बताए कि दो जगए entry कर देना, सर, बिल्कुल ठीक हो जाएगा, मैंने का सर, दो जगए कहां कहां करोगे, जो ठीक हो जाएगा, तो आपने बोला, स यानि सर, आप दो जगए entry कर देना, एक opening stock में, और एक कर देना, सर, कहां पर ले जागे, capital में, तो अगर मैं बात करूँ, सर, opening stock की, तो opening stock में आपने क्या करना है, सर, और capital में क्या करना है, आपने बोला, सर, undervalued है, तो opening stock में भी क्या कर दीजी, आप plus कर दीजी, और capital में भी क्या करिए सर प्लस प्लस यानि एड़ भी मैं लिख देता हूं आप जब नूटिंग करोगे तो आपको ठोड़ा ठीक रहेगा बताए कोई दिक्कत लेकिन यही कहानी मैंने बोला सर अगर वर्वेल्यू दुआ तो क्या होगा बोला आपने यह भी सॉल्व कर सकते तो सर अ और वर्वेल्यू दुआ तो यहां पर भी दो जगए दिखाए जा सकता है कहां कहां दिखाए जाएगा सर एक ओपनिंग स्टॉक में दूसरा सर क्या प्ताम में लेकिन यहां कहानी अलग है यहां पर हो जाएगा यहां पर कर दोगे सर आप आपकी किताब में एक सवाल है ऐसा माइनस कर दोगे यानि लस और यहां भी कर दोगे आपकी किताब में कुश्चन है कौन सा कुश्चन मिलेगा आपको हेडिंग देखिए कि आपके लिखा होगा ओवर वेल्यूट ऑफ स्टॉक कहीं मिले तो आप भी मुझे बताना कि यह रब 21 नंबर प्रोग्राम में 21 नंबर के है 11.78 अभी मैं कुश्चन सामने दिखा नहीं रहा अगली ग्लास में सारे कुश्चन मैं दिखा दूँगा जब मैं करूँगा तो हां क्या पटल कितने है क्या पहले दे रखा डेटर एंग क्रेटर तीस अजार छेसो साइद ये ओनर्स में हो या ना हो उसकी चिंता मत करो मैं बता देता हूँ इसमें क्या लिखा है आज पास देख लो जिनका है बागी मैं दिखा दूँगा क्या लिखा हूँ है कहता है इट वोज डिस्कवर्ड फॉर्स अप्रेल टूज़न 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 टूज़ या ओवर्वेल्यूड बाई 1000 हाउवर नो एंट्री पास्ट ने अप्रेल 2020 क्या पाया गया कि यहां पर जो स्टॉक था वो ओवर कास्ट था कितने से ओवर कास्ट था यहां पर नहीं मेरे पर 10,000 रहा है 1000 है सब्सक्राइब बुक में कितना देखो आप में भी 1000 है हाँ 1000 तो पांच जर क्या था कुछ भी नहीं है ओनर्स में है कुश्चन कुश्चन नमबर 19 है भाई ओनर्स में पेज नमबर 11.76 पे यही है ना सेम तो अब आपको यह adjustment दे दिया और देखो पेपर में आया हुआ कोश्चन है यह adjustment दे दिया तो आपका दिमाल क्या कहता है 1000 रुपे से हमारा closing stock ज़्यादा कर रखा है तो ज़्यादा वाला यह वाला concept आ जगा यह तो मैंने under वाला बता है था एक आप capital में क्या कर दोगे add और एक closing stock में opening stock में क्या करोगे अच्छा हाँ capital में minus और opening stock में भी तो आप इसके answer को check कर सकते हो देखो आपको purchase में से minus कर रखा because आप वो adjusted purchase दे रखा है और एक check करोगे तो capital में से भी आपका क्या हो गया less हो जाएगा तो ये बात समझ में आया आपको adjusted purchase भी मैंने पहले आपको बताया था न adjusted purchase में already opening stock और closing stock add less हो चुका होता है तो इसलिए आपको closing stock ढूंडने से तो वहाँ पे opening तो मिलेगा नहीं तो इसलिए उसने किस से minus कर दिया सीधा सीधा purchase से समझ में आगई बात आपको ये adjustment नंबर था 23 कोई दिक्कत इसमें एक बार फटा फट नोट कर लिए इसको फिर यहां पीछे तक सबने नोट कर लिया है यहां तक सबका नोटिक है एक बार यह करिए बिले जी इस ते वाला में पीडिया भीजूँ हूँ हूँ हाँ जी वोईस चेक करिएगा प्लीज वोईस आ रही है आपको सर किसको पता है कि एप में नेम कैसे एडिट करते हैं ठीक है आप request डाल देना साजित सहजाद सहजाद आप request डाल देना मैं चेंज करवाद हूँ आप चैट में डाल देना कि आपका नेम कैसे चेंज हो गए है अप एडिट कैसे हो जाएगा जो भी नेम करना हो जाएगा अभी हम एक question स्टार्ट करेंगे पहले और उससे पहले एक adjustment फिर question कर अपका टे लाएगा पिस का का अपका य। अग दो दूजय है कि अज़त अबाद कि अज़ जब लुग देख। झाल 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 इसलिए मैं थोड़ा स्लो चला रहा हूँ डेप्रीशेशन ज्यादा टाइम नहीं लेने वाला मैं आपका इसके बाद हम बात करते हैं अज़िश्टने अज़िश्टने कुर्टने कर चुके थे हम से हम सब्सक्राइब अज़िश्टने कर चुके थे हम 24 कि पहले मैं सोच रहा हूं कि adjustment करा दू फिर एक questions करेंगे नहीं पहले question कर लेते हैं हटाइए पहले एक सवाल कि आपके किताब का national rent के नाम से topic होगा important है कि आप सभी मुझे यह भी बता दीजिए का question विज्वल होना चाहिए format बना लेजिए फटाफट ताके हम आगे question कर पाएं कि मुझे तो यहां screen पर विज्वल दिख रहा है आपको भी विज्वल होना जरूरी है फटाफट से एक format बनाईए सभी बच्चे हांजी बाते नहीं करना आपने फटाफट एक format बनाईए हम आपको बनाईए झाल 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 बढ़ा है झाल झाल चलिए सर थोड़ा कंजिस्टिड रहेगा लेकिन डोंट वरी अबाउट इट सारे चीजे क्लियर दिखेंगे आपको टॉपिक का नाम दिखने रहा है नोशनल रेंट कैसे करेंगे नहीं करेंगे फटा फट से देख लेंगे हम ध्यान दीजिएगा अब सीधा फोकस सबसे पहले हमें एक एक करके आइटम क्या करना यहां पर ट्रांसफर करना है जिन बच्चों की पहली क्लास भी होना तो वो नोटिंग से ज़्यादा ध्यान आपको देना है फोकस के सार कैसे कैसे काम चल रहा है काम करने का तरीका एक है कि इस पेज़ पे आपको रखना है प्रॉफिट एंड लॉस तो अब कुछ बच्चे बोल सकते हैं परचेज एंड सेल तो जो डेविट वाला है वो क्या माने के हम परचेज और क्रेडिट वाला सेल लेकिन परचेज से पहले मैं एक पॉर्मिट बना लेता हूँ यानि एक बात लिख लेता हूँ ओपनिंग स्टॉप हमारा होगा ओपनिंग ये तो हर सवाल में होता ही होता लग बगए नहीं होगा कोई बात नहीं लिख लेते हैं तो परचेज परचेज हमेशा अंदर लिखेंगे इस पर अड़्जस्मेंट रहता है और सेल्स बाइ साइड में आ जाएगा बाइ सेल्स अगर टू परचेज की बात करें शिक्स नाइन्टी नाइन टू हंड्रेड अगर हम सेल्स की बात करें तो सेवन फॉर्टी ये आ गया अगली बात करते हैं वेजेज वेजेज नौ सो रुपए इस पे अजजस्मेंट है इसलिए मैं अंदर लिख रहा हूँ सर आपको कैसे पता चला इस पे अजजस्मेंट है मैं पहले अजजस्मेंट एक वार रीड भी खर देता हूँ कहता है RENT and insurance include यानि RENT and insurance पे अजजस्मेंट है सर और कहता है 30 सेप्टमबर आप देख लेंगे नेशनल इंस आपका गीवन है उसके उपर भी कुछ अजस्मेंट आगे कहता है वेजिस आज सो नेट आफ्टर देड़ेक्टिंग अब देड़ इंप्लॉई मतलब वेजिस जो है कुछ माइनस प्लस करके बता रहा है ओइंग नेचर इंप्लॉइमेंट प आगे बात करते हैं depreciation building by 5% आज इसी सवाल को करेंगे इस सवाल के अंदर हम काफी time use करेंगे और साथ के साथ एक दो adjustment भी cover up हो जाएगा ठीक है सार तो यह मोटी मोटी बाते चलेगी building अब हम पहले transfer कर लेते हैं उसके बाद धीरे-धीरे करते जाएंगे national insurance national नेशनल क्या है सर नेशनल नाम दे दिया सर company का नाम है आपका national insurance तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं two national insurance या सिर्फ आप insurance लिखोगे तब भी चलेगा और इस पर बहुत सारे adjustment है that's why मैं इसको inside में लिखूँगा और inside में amount जो आ जाएगा कितने रुपे का है हमारा नहीं नहीं वो तो capital है तीन सो रुपे का है तीन सो एक point मैंने छोड़ दिया है capital यहाँ आ जाएगा सर capital हमारा है 48500 48500 ठीक है थोड़ा इसका thickness कम कर लेते हैं इसके बाद सर क्या given है carriage inward carriage inward is 400 तो यहाँ पर आएगा तो wages के बाद जगह छोड़ देते हैं two carriage कितने रुपे 300 रुपे 400 रुपे 400 रुपे 300 रुपे अच्छा अब आउटवर्ड का 500 रुपे तो सर इसका हमारा 400 रुपे और आउटवर्ड भी है तो आउटवर्ड यहाँ जाएगा सर आउटवर्ड यहाँ जाएगा थोड़े लाइन छोड़के लिख देते हैं तू क 200-ब आउटवर्ड कितने रुपे 500 रुपे 500 रुपे 500 रुपे embarrassed त्र आउटवर्ड यहाँ ज्य isto pa लृट इंग जूब्र आइज़्यौ 1000 रुपे लाइट नदू में डाल देता हो लाइटिंग two lighting कितने रुपे सर 600 इसके बाद क्या है मारा rate rent and insurance बहुत सारा adjustment है 400 रुपे तो मैं rate rent and insurance इसको मैं rent कर देता हूँ ठीक है कितने रुपे 400 रुपे इसके बाद देखा जाए तो stock यहां पर stock जो है वो साल का ending date है तो इसका मतलब closing है ये तो closing stock है तो सिर्फ balance sheet में आएगा आपका stock कितने रुपे का है आपको करवाया था कि closing stock अगर sir adjustment में होगा तो कहां जाएगा सिर्फ और सिर्फ जाएगा इसमें trial balance अगर ट्राइल बैलेंस के अंदर होगा तो सिर्फ एक जगह जाता है वो कहां जाता है balance sheet के asset side cash in hand भी यहीं आ जाएगा sir cash in hand देखा जाए आपके सामने 1750 रुपए इसके बाद sir यहां पर discount है debit में भी credit में तो debit वाले discount sir यहां जाएगा two discount two discount कितने रुपए और credit वाला इधर आ जाएगा by discount by discount 600 रुपए इसके बाद discount भी हमने कर लिया done discount के बाद है आपका building building 30,000 रुपए का है इस पर adjustment भी यह साए 30,000 debtor और creditor sir debtor को debtor की जगा पहुचा जेते हैं debit वाले sir debtor होगा that is 6,000 और यहां creditor होगा कितने रुपए 30,000 furniture केता है आठ हजार है furniture कितने का है 8,000 केता है dividend 300 dividends और income होता है इसलिए कहा जाएगा P&L के credit side में dividend 300 पहले तो आप मुझे सभी बच्चे जितने बच्चे लाइव हैं वो भी बताएंगे comment में कि जो मैंने item को transfer किया है transfer का मतलब जो trading में जाना था trading में लिखा P&L में जाना था P&L में लिखा balance sheet में जाना था तो भी balance sheet में लिखा किसी को इसमें दिक्कत है गया यह तो बड़ा basic सा था सबको समझ में आता है 11 वी में अगर नहीं पड़ा तो 12 वी में इतना तो हमें पता चली जाता है सर यह assets है तो assets में जाएगा यह liability है तो liability में भी जाएगा आगे बात करते हैं सब्सक्राइब का एक एक करके adjustment हम पढ़ते जाएंगे और उसको हम करते भी जाने वाले है तो सब्सक्राइब क्या है देखते जाईए पहला कहता है rates and insurance include premium 300 रुपे पर एनम अप्टू 30 September 2021 तो पहला adjustment है rates का rates और insurance कहता है rates और insurance जो है rates और insurance देखो यह national insurance है और यह rent rates और insurance दोनों अलग अलग चीज़ें ध्यान देना एक है national insurance शिर्फ insurance एक rent rates and insurance है तो आप मुझे बड़ी सीरी सी बात बताईए कहता है rates and insurance आप देखिए न यहाँ पर एक है national insurance और दूसरा है rates and insurance और हलाकि मैंने यहां रेंट लिखके गलती कर दिया, मुझे रेट्स लिखना चाहिए है आपर, ठीक है ना, रेट्स लिख देते हैं, तो कहता है कि जो रेट्स हमारा 400 रुपे गीवन था ना, उसके अंदर 300 रुपे वाला वो अमाउंट जुड़ा हुआ है, कहता है रेट्स इंकलूड प्रीमियम 300 रुपे पर एनम पेड अप टू 30 सेप्टमबर 2021, कहता है यह वाला जो 300 रुपे जुड़ा हुआ है ना, और य हम पर एनम यानि हम एनुवल कहता है कि पर एनम मतलब कहने का मतलब है सर यह बारा महीने का ही है, आप समझ यह बात को, जैसे की, इन सॉरेंस, और आपके सामने मैं यह पूरा एक साल बना देता हूँ, ठीक है न, यह साल मेरा यहां खतम होगा, इसके बाद एक न्यू यू स्टार्ट हो जाएगा सर, इसके बाद न्यू यू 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 स्टार्ट हो जाएगा, जब भी यह साल स्टार्ट होगा, वाटेबर नेम कॉल, वाटेबर एयर, एक चार से स्टार्ट हो जाएगा, या एक जनवरी भी हो सकता है, और सर, खतम कब होगा हमारा, एक अत्यस तीन यह एकानी है जो हम profit and loss या पीएडल बनाते हैं जो profit and loss या पीएडल बनाते हैं कोई है जो profit and loss और पीएडल बनाते हैं इस profit and loss पीएडल के अंदर कितने साल का होता है सर एक साल का यानि profit and loss और जो पीएडल बनाएंगे वो एक साल का होता देट इस यहां से यही तक का होना चा और ऐसा भी हो सकता है less than 12 month का हो लेकिन ऐसा कभी नहीं होगा कि 13 महीने का खर्चा दिखा दो सर 12 महीने का समझ में आता है less than 12 month का क्या हो सकता है मान लेते हैं कि मैंने एक employee को इस date पे hire किया मान लेते हैं एक जनवरी को नए साल को एक employee hire किया तो भी या उसका salary जो P&L में आएगा वो March तक कहीं आएगा तो कितने महीने का दिया salary तीन महीने का अगर मैं यहाँ पे employee को रखता तो कितने महीने का होता लेकिन मैं employee को 13 महिने का तो नहीं कर सकता इस बात को समझना कि हमारा जो भी P&L बनेगा सर वो P&L ना हमारा हो सकता है possibility कि 12 महिने का P&L खर्चा जाए और ये भी possible है कि 12 महिने से कम का जाए लेकिन 12 महिने से ज़्यादा का तो हो नहीं सकता question में कहना है सर हमने न एक यहाँ पर हमें एक insurance दे रखा है सर 400 रुपए का एक insurance गीवा ने कितने का 400 कहता है सर इस 400 में एक ऐसा खर्चा है included एक ऐसा खर्चा included है यानि एक ऐसा amount included है that is 300 ये 300 जो है वो belongs करता है कहां से कहां तक date देखिएगा एक बार को date दियान से देखिए 31 मार्च 2021 को हमारा साल ही खतम हो जाता है लेकिन ये कहां जा रहा है 30 सेप्टेंबर 2000 यानि कहीं न कहीं साल को cross करके जा रहा है यानि इसका कहने का मतलब है सर के हमने जो ये खर्चा किया है ये 30 सेप्टेंबर अगर मैं बात करूँ यहां पर 2021 में हमारा साल खतम है सर लेकिन ये चला गया कुछ आगे 30 सेप्टेंबर 30 सेप्टेंबर 2021 यहां तक पहले बात समझ में आ रही है यानि बट अब्वेस है कि ये जो खर्चा दे रहा है ना ये हमारे साल से अंदर नहीं है साल के बाहर भी जा रहा है क्योंकि हमें खर्चा कहां से कहां तक लेना चाहिए ता सर सिर्फ हमें खर्चा यहां से लेके यहां तक का लेना चाहिए लेकिन ये खर्चा क्रॉस कर रहा है अब यहां दो कहानी हो सकती है या तो यह 300 रुपे जो relate करता है वो यहां से लेके यहां तक करता है यह कहाँ नहीं हो सकती है समझना बात को वैसे मैं question पीछे नहीं जा रहा है या तो यहां से यहां तक का आपको examiner दे सकता है यहां से यहां तक अगर examiner ने दिया आप count करो April, May, June, July, September, इसका मतलब सर ये 300 रुपए का जो खर्चा है वो 18 महीने का है, 18 महीने से divide करते ही आपको कितने महीने का खर्चा मिल गया, बताइए, एक महीने का, कितने महीने का खर्चा मिला, क्योंकि आपने बोला 300 रुपए सर 18 महीने का है, मैं बोलू 600 रुपए 2 मह महीने का, तो एक महीने का बताओ, फट से 200 रुपए सर दिवाइड करके बता दो, ऐसे ये 300 रुपए है, बोला कितने महीने का है, तो कितने से divide के, 18 से, तो कितने महीने का रिजल्ट मिला, तो आप क्या चाते हो, पी एंडल में कितने महीने का डले, 12 महीने, एक तो तरीका ये, सर पी एंडल में 12 महीने का डाल लेंगा, और 12 से अगर हम इंटू कर दें इसको, तो हमारे पास जो भी रिजल्ट निकल के आता है, मैं एक बार रिजल्ट बताता हूं, यहां पर क्या आता है, निकल के, सर 300 डिवाइड बारा इंटू में 3, और सरी, 275, यही आ रहा है, नाव, 275 रुपए हमारे पी एंडल में जाना चीए, सर वट अबाउट एक्स्ट्रा आमाउंट, 275 में, 225 आएगा शाए, 300 डिवाइड बाइड बाइठारा, गलत बता दिया, एक में रुख जाओ, रुख जाओ, घबराओ मत, 200 रुपए आएगा, हाँ, 200 रुपए बारा इकरा, दो मेने का कितना हो गया, मतलब 12 मेने का कितना हो गया, 300, 200, तो सर आप 300 रुपए खर्चा पी एंडल में नहीं ले जा सकते, इसी साल का ले जा सकते, इसका मतलब जो 100 रुपए का खर्चा आपका बच रहा है, वो कौन सा है, वो यहां से यहां तक का है, अगर मैं य से यहां तक का खर्चा निकल भाओं तो एक यह तरीका निकालने का 1800 इंटू में कितने कर तो 6, 3 कह दिया मैंने गलती से 6, यह बनेगा कितना 100, दो तरीकें आपको खर्चे को बाइफिकेट करने का है, या तो इस 300 में से मुझे 6 महिने का बता दो, तो मैं निकाल लूँगा, या 300 में से 12 महिने का बता दो, तो निकाल लूँगा, अगर आप गोलते हैं सर, 300 में से 6 महिने का 100 है, तो मुझे समझ में आ गया है, 200 में से बाहर वाले का 100 है, तो बाकी इधर का होगा, जो कि कितना बनता है हमारा, 200, कहानी यह समझ में आ रही है, तो ऐसे situation में हम क्या करेंगा, जो हम P&L account बनाते हैं, P&L account के अंदर हम क्या करेंगे, सबसे पहले insurance लिखेंगे, insurance 400 रुपए है, 400 में से हमारा 300 की कहानी बोल रहा है, गड़ बड़ी है, लेकिन 300 में से पूरा 300 गड़ बड़ी है, 300 में से 100 रुपए का गड़ बड़ी है, तो स यह क्या करा, उसमें से वो पॉइंट निकाल के बाहर कर लिया, जो कि इस 12 मंत के अंदर आई नहीं रहा, जो कि आपने बोला, सर 100 रुपए सरिफ ऐसा है, जो कि नहीं रहा, that is, आप advance खर्चा करके चल रहा है, जिसको क्या नाम देते है, प्री पेड, जिसको क्या नाम देत है सर, क्या वार्ड लगा देता है, एन्वल, जैसे कि पिछले सवाल में है, अगर कोई वार्ड नहीं लगाया ना, सिर्फ बोलता है 300 रुपए related to the 30 September 2022, तो मैं माल लूँगा, कि ये 300 रुपए सर, ये 18 महीने का है, ये 300 रुपए कितने महीने का है, अगर कुछ ना बोला ज तो सर, जो पीछे लेके चल रहा था, उसके अंदर क्या डेट गीवन था, देख लेके, अगर हम पीछे की बात करें, चलिए आजएगे, पीछे सवाल में देखते हैं, पीछे कहता है, ध्यान से पढ़िया है, rates and insurance include premium 300, हाँ भाई, rates and insurance से 300 रुपए जुड़ा हुआ है, पर annum paid, पर annum paid का मतलब ये एक साल का ही paid किया गया है, लेकिन ये हो गया 30 September 21 का, सर इसका मतलब समझ में नहीं आए, कहने का मतलब है सर, कि आपको जो मैं ये खर्चा दे रहा हूँ न, जो आपको ये खर्चा दिया जा रहा है, that is आपका, इसके अंदर 300 रुपए एक ऐसा खर्चा है, जो की annual है, जो की annual है, annual का मतलब एक साल का ही है, तो that is एक साल का सर, अगर मैं यहां से लेके, अगर मैं यहां से लेके यहां तक के डेट की बात करो, तो साल भर का तो होई नहीं सकता, अठारा मैन हो जाता है, लेकिन जब यह बोल रहा है कुर्शन, यह साल का है, तो इसका मतलब साल का है, तो यह इतनी दूर कैसे जा रहा है, उसे तो इहीं पर रुख जाना चाहिए था साल का बोल रहा है तो, अब इसके एक possibility बन सकती है, क्या पता आपने insurance यहां कराया हो, 12 महीने का paid करोंगे, तो 12 महीने जब count करोंगे, तो यह वाला साल तो cover होगा, इसको आगे निकल जाएगा यह ओर, समझ रहे ही बात को, तो जब यहां पर बोला इसने के 12 महीने का है, तो ऐसे situation में क्या है, कि 12 महीने का तो रहेगा और आगे निकल जाएगा, यहां पर देख खर्चाओना चाहिए नेक्स्ट येर का तो यहां पर प्रीपेड अगर निकाला जाएगा तो मैं क्या करूँआ सर छे तीन सो को हमें डिवाइड किससे करने वाला हूँ पिछले वाले एक्जामपल में मैंने तीन सो को किससे डिवाइड किया था 18 से क्योंकि वहां पर पता ये नी था कि यह annual है या क्या है जब हमें नहीं पता था कि यह annual है क्या है तो हमने मान लिया थाव यह 18 महीने का है और इसके लिए ना एक्जाम में नोट दे के आने पड़े गाएगा अगर आपको बता देता है particular date तो that means sir, यहां से यहां तक का 12 महिने है, और आपका इस साल के अंदर कितना आ रहा होगा, 6 महिने, या आप इसका निकालोगे कैसे, मार्च के बाद देख लो, मार्च के बाद तक जा रहा है, तो that is sir, एडवांस है, एडवांस कितने महिने, 6 महिने, इसमें से आप एडवांस तो that is आएगा 150, यानि 1.500 रुपए का हिस्सा जो है, वो इस साल से रिलेटिड ही नहीं है, वो किस साल से रिलेटिड है, तो इसका मतलब वो क्या हो गया, प्रिपेड हो गया, तो मुझे क्या करना होगा, पी एंडल बनाके, पी एंडल बनाने के बाद मुझे यहां पर जो एंडल वाला पार्ट था, तो मैं यहां से माइनस करने वाला हूँ, और यह प्रिपेड मैं दिखाने वाला हूँ, एसिट्स में, पहले यह बताईए किसी को दिक्कत, समझ में आया है, मैंने दोनों आस्पेक्ट ले लिया यहां पर, एक जो सवाल में कह रखा था, वो तो क सब्सक्राइब, किसी को दिक्कत है यहां तक बताईए, नहीं यहां तक सब को समझ में आ रहा है, बिलकुल, चलिए, section of the above employee contribution पहले समझते यह employee contribution होता क्या है आपका business law है देखिए होता क्या है generally देखिए यह हमारा business है यह business है इस business को चलाने वाला होगा मालिक जो इस business को चलाएगा वो होगा मालिक और इस मालिक को हम अगर individual है तो proprietor बोल देते हैं इस honor बोल लेते हैं लेकिन इसे हम एक और बहुत ही नाम देते हैं employer इसको सर हम employer भी बोलते हैं चीक है ना अगर employee बोलेगा तो employee मालिक बोले या फिर employer बोले हिंदी का शब्द है मालिक और थोड़ा सा अगर हम टेक्निकल शब्द में चले जाए तो employer अब इसके अंदर बहुत सारे इसके पास बहुत सारे लोग बाग काम करते होंगे इसके अंडर में या इसके साथ माल लेते हैं यहां पर काम करता है यह एक्स काम कर रहा है वाइप काम कर रहा है जेड काम कर रहा है तो यह जितने भी पॉइंट है इधर ध्यान दिजी आप जितने भी पॉइंट है इन सभी को बोलेंगे हिंदी शब्द में नौकर अच्छा नहीं लगता तो थोड़ा standard word दे देते हैं employee क्या नाम दे दिया थाय है एंप्लॉई है एक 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 एकके ए थायर आ यह इंप्लोई ना बिजनस के लिए इतना डेडिकेटीड होता है कि अपने स्टार्टिंग से लेके यानि सर अपने जवानी से लेके बुढ़ापे तक का सारा एनरजी इसी के लिए काम करता है 25 साल के उमर में नौकरी करता है मान लेते हैं एक बार को, पहले भी से भी कर सकता है और 60 साल तक इसी के पास काम करेगा इसका मतलब सर इसका सारा मेहनत सारी चीजे जो है इस इंप्लॉयर ने बेनिफिट उठा है अब इंप्लॉयर क्या करे कि भाईया तू साट साल का होगी अब यहां से निकल चल तेरा कोई काम नहीं तो साट साल के बाद इसके हालात वो हो जाएगा जिससे की ना तो यह काम कर सकता है ना तो कुछ कर सकता है ऐसा भी नहीं है कि भाईया इतनी ज़्यादा ताकत बची इसके पास कि कोई ऐसा काम कर ले हार्ड वर्किंग वाला इसने तो इसको निकाल दिया गौर्मेंट इसी चीज़ के लिए बनाती है हमारा लेबर लॉव एक्ट आप इसको नौकर मानिए एम्प्लॉई मनिए लेकिन इसका आपको अगर काम कर रहा है आपके पास तो अभी से लेके बुढ़ापे तक का आपको इसका अबताजाम करना पड़ेगा और बुढ़ापा छोड़ो मरने तक का आपको देखना पड़ेगा लेवर लॉग यह कहते हैं लेवर लॉग उसी में से एक पॉइंट आता है प्रोबिडन फंड उसी में से पॉइंट आता है क्या जिसको बोलते हैं इप्येफ एंप्लॉई प्रोबिडन फंड चाहे एंप्लॉई सरकारी हो चाहे एंप्लॉई प्राइबिट हो यह सब के उपर अपलाईगा तक है गौर्वर्मेंट कहता है भाई जो इंप्लॉई है अपने कम एज के अंदर अपने फ्यूचर की चिंता नहीं करता है वो सबस्ता देख लेंगे ना हो जाएगा ना कर लेंगे ना और जो बुढ़ापा आता है तो उस ताइम पे इसके पास कोई आप्शन बचता नहीं है तो ऐसे सिच्वेशन में गौर्मेंट ने इंस्ट्रक्शन दिया है किसको इंप्लॉई काsm करता है क्या इस ने भूला ऐक्स नहीं धेरों सारे उppers काम करते हैं बहूते बात कि जिस औरुगनाइजिशन के अंदर 20 से जचाद़ इंप्लॉई काम करते हैं उसको wages act apply होता है आपका EESI act होता है employee provident fund act होता है उसके उपर apply होता है इसके पास बोला भाई आ तेरे पास x काम कर रहा है छोटे मोटे दुकान जिस पर एक-दो employee उस पर apply नहीं होता हम मान लेते हैं कि इसके उपर कोई काम कर रहा, उसने बोला, हाँ, X काम कर रहा और भी बहुत employee है, बोला, X का बता salary क्या है, उसने बोला, X का salary जो है, वो है 10,000 रुपए, बोला, आज के बाद उसे 10,000 मत दियो, मैंने इसे देखा है, कि ये कितना खर्चीला है, इसके 10,000 नहीं देने, इसमें से तू 10% काट ले, और इसको कितना देना, अगर वो ज़्यादा कुछ बोलता है, तो उसका address मुझे भीज देना, मेरा address देना, मेरे से बात कर लेगा, कि ये 9 क्यों मिलता है, employee ने बोला, employer से, Sir, आपने तो 10,000 की बात करी थी, आप नौ दे रहे हो, बोला, मेरे उपर कोई नहीं है, ये government की policy है, आप government से बात करिएगा, अब ये employee बोलेगा, मैं छोड़ दूँआ, ये काम ही नहीं करूँगा, तो जहां भी जाएगा, उसके साथ ये ही होगा, ये कि wages act जो है, वो हर जगा अपलाई होता है, या इस पैसे को हम जमा करेंगे, इस पैसे को हम जमा करेंगे, तो हजार रुपे जो कि किस के पास पढ़ा हुआ है, सर, हजार रुपे पढ़ा हुआ है, मालिक के पास, ये हजार रुपे इसे किस को जाके दे देना चाहिए, यह 1000 रुपए तो यह जाकर देदेगा गौर्मिंट को गौर्मिंट कहता है सर इस 1000 रुपए को जो दिया जा रहा है इस 1000 रुपए को आप मेरे पास दीजिए मैं ब्याज के साथ मुसीबत के समय पे मैं लौटा हूँगा एक्स को ब्याज के साथ इंप्लॉयर ने बोला ठीक है सर मैं हर साल कर दिया करूँगा हर महीने हर महीने इसके सेलरी में से काट लूँगा आपको जमा करा दूँगा बोला ठीक है बढ़िया बात है इंप्लॉयर जाने लगा गौर्मिंट कहता है इंप्लॉयर अभी तो सुन ये तो employee की बात थी अब तू 1000 रुपे अपने pocket से भी निकाल और ये 1000 रुपे भी तू उसकी भलाई के लिए ये मज़ सोच के तू पूरे साल उससे काम करा लेगा पूरी जिंदगी उसकी खराब कर देगा तू काम करवा करवा के अब 1000 रुपे तू अपने pocket से भी डाओ और कहां डालना है सर गवर्मेंट के पास और ये गवर्मेंट कौन है सर provident fund जिसको EPF बोलते है employee provident fund मैं डेली की बात करूँ तो डेली के अंदर यहीं पे भी बना हुआ है बजीरपू, डीपू के अंदर और भी जगह हर स्टेट के अंदर बना हुआ लता है EPF बोलते है तो यानि एक employer क्या करता है अपने employee की salary में से पैसे काट लेता है और वो पैसे काट के कहां जमा करवा देता है गवर्मेंट को, सिर्फ वोही पैसे जमा नहीं करवाता है, उसके साथ और पैसे मिला के जमा करवा देता है किसको इसे बोलते है employer contribution जो ये हजार है न ये ये जो हजार है, ये red कर देता हूँ जो ये हजार है न, red वाला ये किसका है किसका contribution है जिसको employer, er लिख दिया और ये किसका है employee का अब P&L बनाते हैं, थोड़ा समझिएगा बातों को ये बनाए हैं आपके लिए P&L ठीक है अब employee के pocket में कितना गया नो हजार employee के pocket में salary के नाम का कितना गया और एक हजार तो उसी का कटा तो मैं अगर salary यहां पे दिखाओं तो salary तो मैं यहां पे 10,000 दिखा दूँगा बोलूगा भाई, तेर को तो मैंने 10 ही दिये, तेरे पैसे वहां पढ़े जाके ले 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 ना अपने पैसे लेकिन मेरे pocket से भी इसी की वज़े से चले गया हजार जिसे बोलेंगा contribution दे दिया हमने कितना हजार यानि मैं अपने पी एंडल में कितना दिखाऊंगा मेरे को एक employee X को रखने का मेरे लिए खर्चा कितना पढ़ रहा है नो उसके pocket में गया employee और दो government के पास गया तो कितना हो गया ग्यारह हजार लेकिन अगर मैं एक mistake कर दूँ कि मैं अगर employee को बात करूं कि कितना payment कर रहा हूं employee को payment कितना कर रहा हूं तो मैंने बोला सर सेलरी जो payment जा रही है न वो सिर्फ 9000 रुपे जा रही है employee को salary इसको बोलते हैं net कि नेट गया ना इसके पास नेट में जाते तो ने अगर मैं यहां पर 9000 रुपे दिखाता हूं तो मेरा पी एंडल गलत है सर आपको कितना दिखाना चाहिए क्या रहा दिखाना चाहिए ना क्योंकि एक हजार तो उसका जो हमने जमा करवाए अल्टिमेटली जो मेरा कॉस्ट होगा वही होगा यानि सर यहां पर वेजिस या सेलरी जो भी वटेवर नेम हो यहां पर 2000 रुपे और एड हो जाना चाहिए यही कहानी है मैंने गलती से क्य क्राकर लिया कहानी सुनना यहां तक आपको इंप्लॉयर कंट्रीवूशन इंप्लॉई कंट्रीवूशन क्लियर है एपइफ क्लियर है किसका खर्चा पड़ेगा मैंने 9000 रुपे का वेजिस दिया मैंने यहां लिख दिया और इंस इन सॉरेंस में मेंने 2000 रुपे गलती से म दो रहाना है यह प्रेइडिंग बन चुका है तो आप कहां से छेड़ खानी करूं यहीं पर जोड़ देते हैं क्या जोड़ देते हैं सब्सक्राइब करो क्या फरक पड़ता है नेटप्रोफिट तो वही आएका मैंने यहां आठवाधार कर दिया नेट प्रॉफिट पर कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन टेक्निकली क्या हो गलत हो गया अब इसको सुधार ना है कैसे सुधार को गताओ गलती क्या है गलती समझ में आई आपको कि यह वाला जो वेजिस का पीफ का कॉंट्रिबूशन वाला था नेट करके उपर हमने कम लिखा है और हमने उस चीज को यहां ना दिखा के मैंने कहां दिखा दिया पीएंडल में दिखा दिया इसको कैसे सुधार जाए यहां से क्या क वार आ जाते हैं उसी कम टू दा पॉइंट उसी अजस्मेंट पे जो कि अजस्मेंट कह रहा था क्या कह रहा था सब्सक्राइब देख लेते हैं कि क्या कह रहा था अब आपको समझ में आएगा चला यह कहता है कि सर नेशनल इंसारेंज बैलन्स इंक्लूड एंप्लॉई क्ट्रिवशं इंप्लॉई क्ंट्रिवुशं समझ में आ रहा है यह मालिक वाला ए या फिर नौक पर भाला है नो करके सेलरी में सो जो कटता है employee contribution का डेड़ सो रुपए insurance में एड़ कर रखा है बाई insurance तो P&L में है और employee contribution है डेड़ सो रुपए also wages are so net after the reduction employee contribution और यहाँ wages का जाना कहां था यह यानि एक worker था उसको wages देना था उस wages को मैंने net दिखा रखा है net का मतलब मेरे वाले example में समझो 10 के जगा कितना दिखा रखा है नो यहाँ पर net दिखा रखा है तो गलत हो गया ना यहाँ पर वो भी 1000 जोड के रखे और employee contribution भी दिखाना चाहिए यह कहता है सर net दिखा रखा है और गलती से जो contribution इससे काटा था ना वो मैंने contribution 150 रूब है कोई दिखत यहाँ तक देखिए यह adjustment यही कहता है एक बार पढ़ लेजिए यहाँ पर employee का मैंने एक extra point भी यहाँ discuss कर लिया सर कौनसा employer का paper बड़ा ही technical सकता है आपका ऐसा मत सोचेगा तो इसलिए आपको जिस बच्चे को जो पता है ना कि यह ऐसा होता है क्योंकि school के अंदर क्या रहता है fix है यह 8 का आएगा यह 6 का यहाँ कुछ fix नहीं है यहाँ कुछ भी हो सकता है हो सकता है कि final account के 15 नंबर के MCQ दे दे हो और हो सकता है final account पे 15 नंबर का पूरा question हो जाए तो कुछ भी fix नहीं है बच्चा पेपर वही attempt कर सकता है जिस बच्चे को depth में knowledge है otherwise नहीं कर पाएगा B.com का पेपर कुछ भी हो सकता है income tax का भी मैं बताओ परसो का मैं पिछले 10 या 12 साल से अगर मैं देखू मैं पढ़ा रहा हूं तो हर बार question number two salary का आता था इस बार salary का कुछ नहीं दिया income tax के अंदर 15 नमबर का आता था हर बार वो fix रहता कर दे जी 15 का तो आए गई आए गई इस बार वो question ही नहीं दिया उसके जगह पर दे दिया salary का पूरा theory ठीक है ना यहाँ पर ऐसा भी आपके साथ situation हो सकता है इन adjustment को दे दे और बोले explain करो क्या करोगे treatment मैं कहे रहा हूँ नहीं सीक्यों दस पॉइंट दे दिये और बोले explain करो इसका treatment क्या होगा और वो आपको लिखना पड़ सकता है तो हर किसी के इसाब से प्रिपेर रहे हैं लिखना का मतलब कि बोल देंगे सर यह employee contribution है यह wages के अंदर add हो जाएगा और यह minus हो जाएगा हमारा insurance that's it एक नमबर का equation एक नमबर मिल जाएगा तो पेपर आप प्रिपेर जब तक आप चीज़े को सीखोगे नहीं न इसलिए मैं थोड़ा सा बता रहा हूं आपको ताकि आपको पता चल जाए यह employee दे रखा एक्जामनर ने ट्विस्ट करके वहाँ पर क्या दे दिया employer तो पता हो भाई समझ रहे बात को आप यहां तक क बिजनस रेंटिड वेल्यू 500 रुपे पर एन्नम दुबारा लाइन पढ़ते हैं ओइंग मतलब खुद का तू दा नेचर आफ इंप्लोईमेंट मतलब जो इंप्लोईमेंट का नेचर मतलब मालिक और नौकर का रिलेशन से रिलेटिड हैं सम इंप्लोई कुछ इंप्लोई कुछ एंप्लोई घर में रह रहें इन दा बिल्डिंग ऑफ दे बिजनस के बिल्डिंग में रह रहे हैं और रेंटीड वेल्यू आफ रुपीज पाइकर काहां नहीं समझेट यह क्या कहना चाह रहा है बड़ी सिंपल सी बात कहना चाह रहा है लेकिन वर्ड कुछ इतने भारी-भारी यूज़ कर लिए है इनोंने मान लिजिए ये घर है घर ने बिल्डिंग ओफिस सर ये फैक्टरी है और आपने देखा होगा फैक्टरी के आज पास के काफी सारा एरिया होता है अब इस फैक्टरी के अंदर बड़े सारे इंपलॉई काम कर रहे है अगर आप देखोगे इस फैक्टरी के अंदर बड़े सारे इंपलॉई काम कर रहे है और इंपलॉई इतने सारे काम कर रहे है इस फैक्टरी के अंदर कुछ इंपलॉई का घर कहा होगा मतलब मान लेते हैं हमेशा फैक्टरी होता है आउटर एडिये में अगर मैं बात करूँ गुडगाओं तो कुछ एम्प्लॉई जो है वो जो गुडगाओं में गुरुगराम में रहते हैं वो तो फटा फट फैक्टरी पहुंच जाते हैं समय से वो रहते हैं अगर मैं किसी worker को बलूं भई लेकिन तुम्हें जाना पड़ेगा हिसार गुर्गाओं जाना पड़ेगा काम करने के लिए गुर्गाओं से आगे मैं गुर्गाओं की बात कर लेते हैं गुर्ग्राम जाना पड़ेगा तो उसको कितने जाने आने के लग जाएगा देखो मेट्रो से जाएगा तो 50 जाने का 50 उसके बाद भी बस कुछ भी लेना पड़ेगा तो वहां भी 50 खर्चा तो तो लगी गए मैंने 500 दिहारी देश बचे कितने साढ़े तीन सो के पाइंट करेगा दो ढईगान आने में गटे काम करेगा दसके पासर अजी मैंने पेरे जीध άड़े पिल्डिंग बना रहा हूं और आपिस के अंदर ही बिल्डिंग मैं तब ढ़ा दिया तुम रहो तुम अपने परिवार के साथ रहो कोई फरक नहीं पड़ता अब यहां पे आपको एक बिल्डिंग दे दिया गए रहने को तो यह जो घर है वो कहां पे फैक्टरी के एरिया के अंदर ही है अब employee से पूछते हैं कि भाई employee बता अब थीक है अब तु काम कर लेगा बोलेगा हां कर लेगे हम तो काम अब मैंने employee को बोला एक बात बता अगर तेरे को जैसे बाकी के employee आते हैं एक दूसरे जगह से जैसे बाकी के employee एक दूसरे जगह से आते हैं एक बात बता, अगर तू भी वहीं से आता, तो घर वहाँ पर भी किराये पर लेता हुआ, जनरली देखा जाए, तो तू दो हजार रुपे किराये पर लेता ही लेता ना घर, तू फैक्टरी के अंदर रह रह रहा है, हम तुमारे लिए काम खर्चा कर रहे हैं, तो हम तुमसे प्रॉफिट थोड़ी खमाएंगे, बस तुमसे हम पता है कितना किराये लेने वाले हैं, 500 रुपे, कितना किराये लेंगे, जिसे बोलते हैं, नाम मातर का, जिसे क्या बोलते हैं, जिसको क्या बोलते हैं, नाम मातर को क्या बोलते हैं, बहुत कम, बस नोशनली, तो नोशनल rent लिया जा रहा है इससे अब जब business अपना PNDL तयार करेगा business जब अपना PNDL को तब business ये rent उसे लेगा या देगा बताओ rent उसे लेगा तो business के लिए क्या है profit है अब business का जो मालिक है बताओ माल लेते हैं इसकी salary है 5000 तो इसको बोले ला 500 रुपे वापस तो फिर ये दूसरे जेव से 500 रुपे निकाल के दे कैसा होगा नहीं होना ऐसे उसको कितना देगा 4500 देगा यानि इसको नेट वेजिस देगा इसका मतलब अगर किसी को वेजिस नेट बोला जा रहा है तो उसमें सब कुछ कट किया है अगर मैं इस से 4500 रुपए वेजिस दे देता हूं कि बोल चल ठीक है तेरे 4500 रुपए वेजिस से तो बताओ इसकी सेलरी कितनी है क्या 4500 या 5000 है 5000 ही इसकी सेलरी है समझ रहे बात को और अगर मैंने नेट लिख रखा है तो इसका मतलब तुमने उसका सेलरी पहले से क्या दिखा रहे है कम अगर मैं अपना पीएंडल बनाओ और पीएंडल के अंदर इसका वेजिस लिखू 4500 रुपए सर ये गलत है 4500 तो ही नी कितना लिखना चाहिए एक तो बोला जाता है national rent तो अगर कोई factory के अंदर ही कोई house employee को देते हैं उसका rental value है और wages में से net हो गया है तो हमें दुबारा उसके wages को पीएंडल ट्रेडिंग के अंदर बढ़ा के दिखाना पड़ेगा और साथ के साथ जो rental value मिलेगा उसे पीएंडल के अंदर क्या दिखा देना पड़ेगा credit क्योंकि यह क्या है मेरी income है जो कि आपको यह वाला point कहने की कोशिस कर रहा है अब पढ़ लेते हैं एक बार point को सर क्या कहता है point कहता है owing the nature of employment some employee are house in the building of business समझ में आ रहा है कुछ employee है house building in the business के अंदर ही घर है जो बनाया था कि the rented value of 500 बोलता है rented value 500 इसका मतलब ठीक है भाईया मेरा income है rented लेकिन जैसे यहां पर इसने बोला जो employee है उसको क्योंकि यहां कहीं कोश्चन में salary ही नहीं पूरे point में क्या नहीं है तो यहनि वेजिस की बात चल रहा है और वेजिस यहां पर कह दिया उसने show net after the deduction above employee contribution net जैसे भी बोल दिया इसका मतलब सब कुछ कर लिए होंगे कितने रुपए 500 रुपए और यह rental income by side में आ जाएगा किस नाम से सर रेंट हमारा 500 या फिर नोशनल रेंट लिख दो आप है जो कि टॉपिक का नाम है यह जो टोटल वेजिस आएगा ना हमारा नोपांच चौदा पंद्रासों पचांस रुप है और ढॉपिक किसी को कोई दिक्कत है तो बताई तीन अजस्मेंट क्या कर चूके हैं तो बताईएगे ऑगे देखें के चलिए सर अज्जस्मेंट नमबर चार कहता है सेंच आर सो जो सेंच चोन करता है ट्राइल बैलिंस की अंदर old फरनीचर तीस सेप्टेंबर दो हजार वीज दो सो रुपए टुक दा बुक वेल्यू फर नीचर तीन सो रुपए कनेक्टेड विद रेट ऑफ डेप्रिशेशन ऑन दे एसेट्स ओल अलॉंग विर 20 परसन यानि बड़ी सारी बाते इसने कर दी सेल्स से रिलेटेड समझते हैं सर यह सेल्स रिलेटेड क्या ऐसा समझते हैं समझाने वाला है यहीं पर बात करने थे बड़ी चोटी सी बात है कहता है भाई जो तुम्हारे ट्राइल बैलेंस में सेल्स है ना और सेल्स कितने का है साथ लाख कहता है sales so in the trial balance include sale of old furniture 30 September 2020 यानि 30 September को एक पुराना furniture बेचा गया था उससे जो पैसा आया वो इसके अंदर जुड़ा हुआ है तो भाईया sales तो यहां goods का होना चाहिए furniture बेचा वो sales यहां पे नहीं होना चाहिए वो तो अलग बाते हैं तो इसका मतलब सर वो गड़बड कर दिया realizing the assets कहता है कितने का है वो सर 200 रुपे इसके अंदर included है कहता है sales so the trial balance include old furniture जो 30 September को बेचा था realizing मतलब कितने का बेचा था सर 200 रुपे का इसको हमने sold किया था जुड़ा हुआ है तो सर साथ लाग चालिस जार में सर 200 घटा देंगे हमारा sales क्या हो जाएगा perfect हो जाएगा आगे कहता है the book value of the furniture 300 रुपे at the commencement rate of depreciation बोलता है कि यह जो 200 रुपे का बेचा ना यह असलीयत था 300 रुपे का पुक वैल्यू का मतलब उतने रुपे का था यान आपको जाना सेil्स में तो यह से邊 से माइन अवान अपका ़्याने से एसिटस चाहिए था यहां पर किया था यहां यहां पर आपने गलत डिखा दिया, यहां पर नहीं होना चाहिए था, आपको क्या करना चाहिए था सर? यह फरनीचर जो है हमारा कितने रुपे का था सर? 8000 का, आट हज़ार में से माइनस हो जाना चाहिए फरनीचर, सुल्ड, समझे बात 8000 क्या हो जाना अची है माइनस होना जाए इसका मतलब सर मेरा सेल्स ना गलत है मैं सेल्स को ठीक करूँगा सेल्स में 200 रुपे जुड़ा हुआ है उसको तो पहले हटा हुआ उससे पहले मुद्दे की बात सर तीन सो वाला समाना अपने 200 में बेच दिया तो नुकसान भी वह होगा लेकिन बेचा है आपने साल के बीच में तो डैब भी लगा होगा यानि कहने का मतलब है सर कहने का मतलब है कि आपका ये पूरा साल है सर इस डेट पे आपके पास फरनीचर आठ हजार का है ओके और आपने बीच में साल के बीच में जिसकी कीमत 300 रुपए था उसको बेचने जा रहे है तो सर इसकी कीमत 300 बचा ही नहीं ना यहां से यहां तक 6 मेने इस्तमाल कर लिया तो डेप्रीशेशन तो लगी गया तो 300 वाले समान पर अगर 20% का डेप्रीशेशन कॉल करते हैं और वह भी 6 मेने का सर तो कितना आता है इसका 60 यानि 30 रुपए तीस रुपए बनते हैं इसका मतलब सर इस डेट पर जिस दिन बेचने गए ना इसका रियल वेल्यू जो बना था ना वो बना था 200 और उसको आपने बेच दिया तो नुकसान हो गया कितने का कितने रुपए कितने से तीन सो फरनीचर तो मेरा पूरा बुक वेल्यू निकलेगा ना तो कितना माइनश हो जाना चाहिए तो इसका ट्रीटमेंट यह रहगा तीन सो से क्या माइनस फरनीचर माइनस अब पी अडल के डेबिट में कितना चला दे गया सो रुप है आप एक बार अकाउंटिंग ट्रीटमेंट भी समझना सर कहने का मतलब होता है सर सीधी सी बात है जिसने भी बनाया उसने एक ही बात बोला अकाउंट खतम यह बात लिख कितना हो गया सो हो गया है यानी डेबिट और दोस्टॉ करना है सेल्स में से अगर हम माइनस कर दे दोसौ रुप है यह भी क्या हो गया तो सेल्स क्रेड़्ट इस एडश्मिंट में करना क्या होगा करना यह होगा मैंने पीछे calculation बता दिया है सबसे पहले तो आपको sales minus करना पड़ेगा sales minus करना पड़ेगा किसके नाम से old furniture कितने रुपे का sales आपका 200 रुपे का हटा दे इधर आपको loss book करना पड़ेगा loss on sale कितने सतर और depreciation 30 रुपे और बाकी वाले furniture पर मैं इहीं पर जोड़ के दिखा दूँगा क्योंकि अभी हमारा पूरा भी मैं बेच आटा स्वैं माइनिस जब डेप करेंगे सतर सो पर 20 परसंट तो कितना अता सर सेवेंटी सेवन हैंड़ेट पर बीस परसंट है सर यहात है पंदरा सो है चालिस इसमें से माइनिस करेंगे पंदरा सो चालिस देट इस 1540 रुपीस आपका कहा जाएगा यहां लेंग्विज थोड़ा सा मुस्किल दे रखता है वस यहां भी मैंने माइनस कर दिया यही बताया था पहले यह देख लो एक पर तसलिस अरजस्मेंट क्या क्या हुआ है यानि सार हमें सारी चीजे सोच नहीं होती लॉस भी होगा बेचने के बाद ही हां से भी हटेगा वो सार में से माइनस कर देते हैं 200 और नुकसान और यह सोच लिए आपने फरनीचर में से माइनस नहीं कहते है तो गलत ही आएगा आपका कभी भी बैलिंशीट महची नहीं होगा यहां तक क्लियर है यानि हमने यह भी अड्जस्मेंट कर लिया कि कहता है मैनेजर वाला भी देखें पीटरिसीयशन फाइफ पर से और बील्डिंगहएं और वें पांच पर संट का सब्सक्राइब थे से तो बिल्डिंग के ऊपर माइनस कर देते हैं डिप्रीशीशन सर्पांच पर संट का तो 5 पर संट बोले तो कितना बनता है- तीस हजार पे- कि पंदरा सो रुपे और इस डिखा देते हैं यहां पर बच रहे हमारे पास और यहां पर दिखा देता हूं टू डेप्रीशेशन को तू डेप्रीशेशन जहां जहां जगे मिलेगा मैं दिखाता जाओंगा ठीक है ना अब एक अच्छेस्मेंट बच गया क्या मैनेजर कमीशन तो सर आज आते हैं हम अच्छेस्मेंट नमबर हमने तईस किया था तईस के बाद एक अच्छेस्मेंट कहा है डोगे यह चलिए मैनेजर कमीशन यह मैं बड़ी सीधी सी बात थोड़ा सा मैंना एक पॉइंट में कवर करना चाहता हूं कमीशन तू मैनेजर और सर अब यहां पे न हलाकि पहले भी मैनेजर कमीशन हमने देखा हुआ है लेकिन यहां कुछ अलग होने वाला है यहां पे अब दो मैनेजर होंगे पहले हम सिंगल सिंगल वाला कर लेंगे फिर दूसरे वाला देखेंगे नहीं तो थोड़ा सा फिर वो मुश्किल सा हो सकता है हो सकता है आपका मैनेजर कमीशन और नेट प्राफिट विफोर चार्ज कमीशन सर सबसे पहले मैं बात करूँ ना मैनेजर कमीशन की तो मैनेजर को कमीशन देते क्यूं है क्यों कि जर्णली हमारा काम हो सके कमीशन देने का एक ही मुट्र वोता है कि हम क्या कर सके उससे काम ज़ादा से ज़ादा ले सके और वो लापरवाई ना करे, वो काम के लिए dedicated है कि आपको जब पता चले नहीं कि आपको इस काम को करने के वाज़े से आपको पैसे मिलेगा, एक लालच हो, तो आप यह नहीं सोचोगे कि आपके कितना time जा रहा है आप सोचोगे कि चलो और 10 रुपे आ जएंगे और 10 रुपे आ जएंगे, इस तरीके साब पूरा काम करने की कुछिस करोगे, तो मैनेजर का कमीशन, अब मैनेजर को कमीशन हम दो तरीके से determine कर सकते हैं, बोलते हैं ब plaster आयंरों नों को समझेगा, अभी ना, इसके अंदर न, वर्क manager आया नहीं है दो टरीके मैनेजर होते हैं जिसको कमीशन दिया जाता है, इक होता हमारे manager, जीसे general manager कहते हैं, एक होता हम अब कर कर दो, जे अई,エंज रूर्ले manager को commission दो, चायए work manager को commission का treatment यही रहेगा लेकिन जब दोनों को 7 में देने लग जाते हैं न दोनों को 1-8 तब हमारा treatment बदल जाएगा अब मैं एक simple सा example ले लेता हूँ आपके लिए एक मैं बना लेता हूँ आपके लिए P&L और यही P&L मैं दोनों के लिए इस्तमाल करने वाला हूँ P&L के अंदर मैंने लिखा यहाँ पे सर जीपी माल लेते हैं जीपी कितने का है एक लाग दस हजार का यहाँ पे मैंने लिखा सेलरी सर सेलरी कितने का लिखा तो फाइनली हमारे पास रिजल्ट आ गया है net profit कितना profit आ गया net profit और वो net profit कितने का आ गया एक लाग मैंने manager को promise कर दिया कि आपको commission देंगे before charge say commission 10% मैं आपको जो commission दूँगा वो 10% देने वाला हूं आप 10% जो मैं commission देने वाला हूं जो भी profit आएगा उसमें से कमیसन वाली बात बात में कर लेंगा यानि बेना कमीशन के जो प्राफिट आएगा ना उसमें आपको 10% देगा अब बेना कमीशन वाला प्राफिट और विद कमीशन वाला प्राफिट कुन सा होता है अगर P&L के डैबिड में आपने कमीशन दिखाए यह नहीं तो यह बीना कमीशन का profit है यानि कमीशन बीना माइनस करे वे profit है अगर मैं यहां कमीशन दिखा दूँ और फिर जो profit निका लूँगा उसका मतलब क्या होगा सर कमीशन माइनस करने के बाद जो profit है तो इसने बोला भीया मैं सिर्फ 10% आपको दूँगा तो इसका सजार रुपे कमीशन दूजगे चला जाएगा एक तो चला जाएगा profit and loss के debit में रेक चले जाएगा balance sheet के liability में एक balance sheet के liability में अगर मैं profit and loss की debit की बात करूँ तो profit and loss की debit में तो net profit आपने निकाल लिया तो फिर कैसे दिखा होगा फिर तो गडबड हो जाएगा आपका इसका डिरेक्ट निहां नहीं लिख दिना net profit कहीं रफली निकाल के रख लो इसके बाद सर हम सबसे पहले manager commission जो निकाला है न हमने वो लिखेंगे manager commission 10,000 अब finally हम total करेंगे दुबारा दुबारा total करेंगे क्या आया एक लाक एक लाक और यह आ गया कहान यह है तो देखो क्या मैंने commission निकालने के बाद P&L के deputy में दिखाया नहीं दिखाया दिखा दिया दूसरा कहां चले जाएगा balance sheet के liability में यह सर हमारा है profit and loss यह कहानी किसके लिए है before के लिए लेकिन after के case में क्या होगा after के case में क्या होगा मान लेते हैं 10% है सर यहां पे न मैं एक और आपके लिए पी इंडल बना लेता हूँ यहां पे मैं आपके लिए एक और पी इंडल यह एक छोटा सा पी इंडल बना लेता हूँ मैंने लिखा by side में by GP 120 और two side में लिखा मैंने salary 10,000 बोला गया manager तेर को हमने 10% commission देंगे और net profit पे देंगे तो sir भाई मैंने बोला manager ने बोला net profit जो आ रहा है न वो तारह एक लाग 10,000 दो आप एक दस पे बोला नहीं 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 तेर को हम commission देंगे लेकिन पहले तू अपना commission तो कर फिर जो profit आएगा उस पे देंगे तो इसका मतलब यहां confusion ने बोला भईया जब मेरको मेरा commission पता ही चल जाएगा तो मैं फिर profit वहाला क्यों निकालूँगा यानि सर यह जो हमारा employer है वो कहना चाहता है कि यहां पे तेरा पहले commission लिख उसके बाद जो profit आएगा उसके उपर तुझे commission देंगे यानि सर अगर मैंने यहां commission लिख दिया तो फिर commission calculate क्यों करूँगा इसका मतलब सर जो यह वाला profit आया है अभी इसमें से commission minus नहीं हुआ तो सर कितना commission minus नहीं हुआ 10% यानि सर इसके अंदर 10% commission जुड़ा हुआ है यानि कोई भी value एक है मैंने बोला इसके अंदर 10% extra जुड़ा हुआ तो 110% के बराबर हो जाएगा या तो simple सी value सर आप इसको x मान लीजिए ना फिर x मान के करेंगा पूरा वह बहुत lengthy process हो जाएगा तो यानि सर मैंने आपको commission की बात करा तो बोला अच्छा है इसका पता है कैसे निकालेंगा बोलेंगा ठीक है मैं अभी prove करता हूँ मैंने बोला कि जब भी ऐसा case आ जाए नहीं तो आप इस commission को यहां पर मत लिखिए इसको निकाल के कहीं बाहर रख लीजिए मैं यहां रख ले तो मैं पर यहां जगा था मैंने यहां रख लिए अब commission 10% है ना तो सर 110 से divide करिए और 10 से multiply करिए that is आपका आएगा अब मैं लिखता हूँ यहां पर अब profit निकल के क्या आया एक लाख आया निकल के अब इस एक लाख पर 10% निकालो कितना बनता है 10,000 अब मालिक क्या कह रहा है था मैं उस profit पर commission दूँगा जिसमें से 13 commission पहले से तो यह वह वाला profit है जिसमें से इसका commission पहले से और जो कितना बन रहा है और जो इसने लिया भी कितना दोनों की बाते समझ रहे बात है तो ऐसे situation में जब percentage निकालना होगा न तो क्या करेंगे commission कैसे निकलेगा सर कमीशन निकलेगा हमारा net profit इंटू में rate divided by rate और प्लस 100 सरी बिल्कुल यहां का commission कैसे निकलेगा सर कमीशन इस इकल टू net profit into rate by 100 और यहाँ पर commission कैसे निकल रहा है? net profit into rate by फिर से rate plus 100 यानि अगर 2% है तो 102 कर देना 3% है तो 4% है तो उसके एसाब से निकल देना समझ मैं हरी बात? इसके बात सर यह commission चलो हमने निकल लिया यह commission कितने जगे जाएगा? सर यह commission जाएगा पी एंडल में? मैं थोड़ा यहाँ पर चेखे congested इसलिए लिख रहा हूँ एक चला जाएगा पी एंडल में और एक चला जाएगा बैलिंस शीट में पी एंडल के कहां चला जाएगा? और बैलिंस शीट के? अब बड़ी सिंपल सी बात है commission कोई भी हो सकता है या तो after charge वाला हो सकता है या फिर before charge वाला हो सकता है अगर after charge वाला हुआ तो आपको rate को नीचे प्लस करना पड़ेगा अगर before charge वाला हुआ तो rate का कोई मतलब नहीं बना समझ में आए? यानि before charge का कमीशन होगा दो जगा एंट्री होगा चाहिए after charge का commission है वो भी दो जगा एंट्री होगा लेकिन before charge वाले में simple net profit को उठाएंगे उसके उपर percentage apply करेंगे before और after charge वाले के अंदर net profit उठाएंगे सीधा percentage apply नहीं करना rate divided by आपको 100 में वो rate प्लस करना ठीक है चलिए अब आते हमारा सवाल क्या कहता है यह adjustment number कौन सा बनता है 24 हमारा सवाल क्या कहता है यह सबसे नीचे आ गया अरे मैं वही देख रहा हूँ वो गया कहा यह थोड़ी है नहीं यह नहीं है मैंने एक बीच में page आइड कर दिया था साइड यह नीचे आ गया था यह पढ़ें इस adjustment को कहता है the manager get commission 10 by 1 by 10 1 by 10 का मतलब भी 10% होता है क्योंकि 10% को solve करोगे तो 1 by 10 बनेगा 1 by 10 net profit after charging his commission फिर हम यहां manager का commission दिखाएंगे और फिर P&L में जाएगा फिर final हमारा net profit निकलने वाला है यहां पर बात समझ में आगई आपको यहां पर क्या करना है चलिए इसलिए इसका मतलब सर एक बात तो इससे प्रूफ हो जाता है कि जब भी manager commission वाला point आएगा ना तो वह हम सबसे पहले करी नहीं सकते वह सबसे कपों का adjustment apply सबसे end में क्योंकि जब तक हमारे पास वह आएगा नहीं तब तक हम कर नहीं सकते बड़ी सीरी सी बात है चलिए तो हम पहले gp निकाल ले है almost सारा adjustment done हो चुका है अब gp निकाल के फटा फट से calculation start कर देते है sir calculation के लिए white में use कर लेता हूँ साथ लाग चालीस अजार माइनस में 200 that is 798 39 39 800 699 200 739 739 माइनस में 699 200 1550 400 sir 38 check कर यह 38 650 आपके किताब में answer होगा सही है by gp चेक कर लिया 4 0050 अब इसमें से माइनस करते हैं साड़े 300 में से माइनस होगा तो देड़ सो और यह भी माइनस होगा तो कितने बचेंगा 200 हो 32 आ रहा है अ कि अ-ब अ-ब ता-ब आइ-ब अ-ब कर दो तो 35,310 अ रहे हैं तो अ-ब अब अ-ब अ-ब 330310 पर 10 बट्ट 110 करते हैं कि कमीशन देखो 3210 आ रहा है कि कमीशन आ गया 32 कैसे निकाला है इसको मैंने सॉल्व किया अब इसके बाद अब फाइनली क्या आएगा और इस कमीशन को यहां भी तो दिखाना है अब फाइनली आएगा नेट प्रॉफिट निकालने का दू तरीके या तो फिर दुवारा से आप कैल्कुलेशन कर लो या 35310 में से सिर्फ 3210 गटा दो है 35310 में से 32 एक सो ठीक है यह नेट प्रॉफिट यहां एड हो जाएगा कुछ बच्चे 32 एक सो बता रहे थे देख के बता रहे थे हूं कि बैलेंस इट का टोटल 10 कि बैलेंस इट का टोटल चेक कर लें आप चलिए सर इस सवाल को हमने भले ही थोड़ा टाइम लिया हो लेकिन इस सवाल में कुछ अर्जस्मेंट भी कवर किये हैं याने एक अर्जस्मेंट कराता तो मैंने इसी सवाल के अंदर कवर करके वो कर दिया बताए कोई डाउट इसमें आपके सामने अर्जस्मेंट है देखो अभी मैं कह रहा हूँ कि डाउट नहीं आएगा ऐसा भी पॉसिबल है लेकिन घर पे करने जाओगे तो शाहिद डाउट आ जाए इसमें तो सबसे पहले आप एक बार अजस्मेंट आपके पास किताब एक बार पढ़ लीजिए और इसको क्रॉस व सब बताईए कोई डाउट है तो कमेंट पर लिखे फटाफार करें करें झाल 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 कोसी डाउत है फटाफट मताए आप में से किसी का कोई डाउट एक बार सानागे घ्र्जश्मेंट एक्सप्लें कर दूह कि देखिए जाने किसे acord फटा इंश्मेंट का था थै था फटाफट देख लीज्याएम पहला था ओर दा आप 25,000-000-000,000-000,000-000,000- 600,000-000,000-000,000-000,000-000,000-000,000-000,000-000,000-000,000-000,000-000,000,000-000,000,000-000,000,000-100,000-000,000.000- the तो अग्ले सहूं कि द्रत आदा है न्हें च्की इन्हें जर। इंप्लोई का अदिया साथ आपका किसके नाम से इंप्लोई को मैंने रहने के लिए घर दिया कहां रहने के लिए घर दिया अपने प्रेमिसिस के अंदर ही दिया और उससे एक नौशनल रेंट लिया करते हैं कितने रुपए 500 रुपए तो सर 500 रुपए यह आपके बिजनस का इंकम होगा जो कि कहां चले जाएगा आपके पी एंडल के क्रेडिट साइड में यह 500 रुपए दूसरी बात नेट वेजिस दे रखाता तो यह वेजिस में भी प्लस होगा तो इसलिए मैंने कहां कर दिया इसको वेजिस के अंदर फ्लस कर दिया इसके बाद अगला अग्ला अजस्मेंट कहता है चले यह चले बैंप अच्छी और स्टार्टिंग में 300 था बाद में इसको मैंने बेचा एची है मैंने यूज करके तो मैंने पता लगाया यह था कितने का तो पता लगा भी यह इस पर 30 का डेप्रिशेशन लग गया था 200 का बेच दिया और 30 रुपए का डेप्रिशेशन हमने दिखा दिया पींडल के डेबिड में फरनीचर हमारा पूरे 300 रुपए से चला गया क्योंकि बिग दिया बाकी जो फरनीचर बचा उसके उपर 20% डेप्रिशेशन लगा दिया जो कि हमने यहां पर लिख दिया अगला पॉइंट कहता है बिल्डिंग पर डेप्रिशेशन 5% 5% बिल्डिंग पर माइनस करके पींडल के डेबिड में अगला कहता है मैनेजर का कमीशन कितने परसेंट है 5% आप्चर चार्ज कमीशन के बाद तो हमने जो नेट प्रॉफिट निकाला इसको जो वाइट वाला मैंने यहां लिखा इसक क्योंकि examiner ने इस question को बनाया ना तो जो हम सीखते हैं बैड डिट का कोई मतलब नहीं दिया जो की major major adjustment था हमने देखा था sales on approval basis नहीं दिया loss by fire नहीं दिया कुछ भी नहीं दिया सिर्फ logical base पे बना दिया तो यह question काफे सारे बच्चों ने एक्जाम में गलत भी कर दी होंगे क्यों कर दी होंगे पहला adjustment चलो समझ में आया दूसरा आया तीसरा coordinate करना तो इसलिए question इस तरीके करा दिया मैंने हाँ बिल्कुल manager commission balance sheet में भी show होगा मैंने देखो यह commission के नाम से दिखा दिया बिल्कुल अभी समझ में आ गया है तो definitely इस question को आप दुबारा एक बर self भी करके देखेंगे बागी book दिखाईए मैं पहले का अब्डीवत्र को अब्ड़ा तो आ एक वील्ड आप आए तो इस तो यह जाए फिर दूभाब के देखेंगे 21 तक अगली ग्लास में कुश्चन करके हैं 21 तक GST से पहले के कुश्चन 21 तक कुश्चन कर ले आप फटा फट नोट करिए आप बाकि जो बच्चे लाइब है उनको ये वीडियो मिल जाएगी और PDF पी कल मिल जाएगा 21 तक कितने कुश्चन है टोटल किताब में मेरे क्याल 30-35 होगे देखना कितने इलिस्ट्रेशन कितने किताब में बस 29 प्रोग्राम में भी 29 21 तक करिए अगली क्लास रहेगा इसके डाउट में बीच में कुछ एक अजस्मेंट आ सकता है उसको करने के बाद उसको अजस्मेंट को सॉट आउट करेंगे और कुश्चन भी कर लेंगे यह चैप्टर मानके चलिए हाडली आपका दो से तीन क्लास के अंदर में खतम कर दूँगा दो क्लास मानके चलिए इस चैप्टर को खतम करेंगे फिर कुछ बच्चे कह रहे थें कि सर डेप्रीशेशन वाला करा दीजिए जो प्रपटी प्लांट है डेक्यूपमेंट है यह इस तेन उसके अद्वो इस्टार्ट करेंगे वह ज्यादा लेंदी चैप्टर नहीं बहुत जल्दी खतम हो करूँगा जैसे जैसे कोश्चन होगा इस कोश्चन को मैं अड्जस करता जाओंगा जिनके पास किताब है किताब में कोश्चन नंबर गीवन है हाँ हो सकता है में भी कुछ बच्चों के किताब में ना हो तो मैंने सामने अल्रेडी कोश्चन डिस्प्ले कर दिया उसके अक सर इसके अंदर क्या सीखने वाले हैं? अब थोड़ा सा adjustment PPT का है और एक adjustment important है जो कि हम करने वाले हैं सवाल के अंदर क्या कहता है सर सबसे पहले सबसे पहली बात करता है capital दे रखा है आपको एक लाख रुपए तो इस साइड मैं सबसे पहले लिखने जा रहा हूँ capital आप भी format जैसे बना लिया होगा आपने एक लाख रुपए plant and machinery कहता है आपका 78,000 important point plant and machinery 78,000 इसके बात कहता है furniture सर 2000 का है थोड़ा gap देखे furniture 2000 रुपए इस पर तो काफी adjustment है purchase and sales आपका purchase 6000 है सबसे पहले two opening stock two purchase sir purchase जो दे रखा है साथ हजार है और buy sales और sales इस सवाल में देखें तो कितने का एक लाख 27,000 आगे देखा जाए तो return, return की बात करें 1750 तो sir यहाँ से जो return होगा अब मुझे बताईए purchase return और ध्यान दीजिए sales return purchase return और sales return यहाँ यह तो नहीं बताया सवाल में कि आपका purchase return है कि sales return just इसने एक word बोल दिया return नहीं पता purchase return तो अब आपको देखना पड़ेगा जो debit में है न जो debit वाला है हमारा that is हमारा क्या होगा sir यह sales return और जो credit वाला होगा वो purchase return return के case में इनका side उल्टा हो जाता है तो debit वाला हमारा क्या है sir purchase return that is 1000 रूपेज और credit वाला sales return that is 750 रूपेज 1000 debit वाला हम मैंने उल्टा लिख दिया है debit वाला sales return तो यह हमारा 1000 और यह 750 आगे आजाते हैं stock तो stock आपको देता है 30,000 का मैंने stock लिख दिया stock के बाद बात करते हैं discount अब देखें यहाँ पे सवाल में ना सिर्फ discount बोला हुआ है तो आप यहाँ पे देखेंगे discount दोनों तरफ है debit में भी credit में भी जो debit के अंदर discount है न that is आपने discount किसी को दिया है और जो credit में आपने लिया है तो debit वाले discount को हम लिख देगे P&L में मैं यहाँ से यहाँ तक पार्ट छोड़ देता हूँ trading का इसके नीचे P&L है तो 2 discount तो discount कितने का है discount है 425 का सिर्फ debit में ही नहीं आएगा यह credit में भी आएगा buy discount और यह हमारा 800 रुपेज इसके बाद debtor and creditor है तो सर जो debit में है debtor और जो credit में है creditor तो फहले मैं creditor लिख दूँ सर creditor कितने का है creditor हमारा given है 25,000 debtor भी लिख देता हूँ मैं यहाँ पर although लिख देता हूँ नीचे लिख देता हूँ buy debtor बाद में इसे उपर कर देंगे buy मैंने क्यों लिख देता है buy तो आए गई नहीं सर्फ debtor बाद में इसे उपर shift कर दूँगा तर debtor MR है कितने का 45,000 बाद में उपर करेंगे इसको salary देता है 7550 two salary 7550 देखो जैसे मैं question कर रहा हूँ मुझे एक tension हो रही है कियार किस पर adjustment है किस पर नहीं है इस tension को दूर करने के लिए पहर है एक बाद एडिजस्मेंट थोड़ा से overview ले देते है फटाफट सर क्लोजिंग स्टॉक पे है डाउटफुल डेट्स पे है ठीक है इसे भी अंदर लिखना था बाहर लिख दिया plant and machinery पे भी है और personally used addition ये किसकी बात कर रहा है purchase के उपर भी है goods taken by the proprietor purchase furniture के उपर भी है सर सेप्टमबर को management ने decide किया हमारा balance machine के उपर भी है तो overall idea लग गया सर इसके उपर तो नहीं है salary के उपर तो इसको हम 75,00 कहां लिख देंगे सर ये थोड़ा gap कम कर दूँ हमे और मैं यहां लिखने वाला हूँ to salary सर 75,00 पचांस का ठीक है manufacturing wages पे भी नहीं है 10,000 तो मैं two side में purchase के नीचे लिखूँगा manufacturing wages short form लिख दिया थादा w कर दिया wages carriage outward 1200 आउटवर्ड पी हिंडल का part होता है 1200 रुपे carriage outward के बाद provision for doubtful debts अब ये वाला पता है provision for doubtful कहां जाएगा कहां गीवन है पहले तो ये चेक करो trial में अब trial में लिखा था तो कहां लिखते है credit side by provision कितने रुपे सर 525 rent rates and taxes 10,000 रुपे इस पे भी कोई adjustment था ही नहीं liability थोड़ी है अच्छा लिख दी है मैंने liability में पीछे से नहीं आनी चाहिए 2000 इसके बाद advertisement के बाद है cash 6900 रुपी that is also assets है तो मैं इसके उपर थोड़ा सा ना circle लगा लेता हूँ star लगा लेता हूँ बाद में लिख लेंगा कोई बात नी जब मैं इस question को हटा हूँआ तो फिर पीछे लिख लूँँगा ठीक है न अब adjustment कहता है closing stock है तो sir closing stock तो यहाँ जाएगा adjustment फटा फट कर लेते हैं तो buy side में आ जाएगा buy closing stock कितने रुपे का 34,220 34,220 एक closing stock यहाँ पर भी आ जाएगा अब मैं थोड़ा सा question को shift कर देता हूँ मतलब कहाँ shift करें इसको छोटा कर देते है question को although आपको देख गया होगा है ठीक है debtor भी दुबारा लिख लेंगे और closing stock भी सबसे पहले लिख लेते हैं closing stock closing stock 34,220 इसके बाद अगला point आ जाता है provision for doubtful debt तो पहले debtor लिख लेते हैं तो debtor कितने हैं का debtor 45,000 minus PFD अब कहता है कितने percent है यह percentage ना देके इसने amount दे दिया 500 रुपे तो अब इस PFD को हम इधर दिखा देते हैं बुक वाले कुछ अलगी करते हैं बुक वाले पता ही क्या करते हैं इस 500 में से ना कभी इधर minus कर देंगे वो कभी इधर कर देंगे तो थोड़ा बच्चा ना confused हुजाता है साथ debit में minus करें कि credit में एक जगा बताओ ना वहीं कर लेंगे हम इसका मैंने simple सा solution निकाला कि जो भी trial balance में दे रखा है उसे credit में लिखो जो adjustment में उसे कहां लिख दो debit में सीधी से कहां नहीं है आब बुक में देखो कि कई बार वो trial वाला PFD इधर ले रहा होगा कई बार trial वाला PFD इधर ले रहा होगा लेकिन मैंने simple simple सा बोला जो trial वाला इधर लिखो इधर answer पर कोई फरक नहीं पड़ेगा कोई भी फरक नहीं पड़ेगा वो totaling में automatic adjustment लग जाएगा उसके चिंता करनी ही नहीं है आपने the depreciation plant and machinery बाद में देखेंगे अभी the proprietor has taken goods 5000 रुपे proprietor कहता है कि भीया हमने 5000 रुपे का goods taken किया है personal use के लिए additional distribution goods worth 1000 रुपे दो चीजे हैं सर सबसे पहले proprietor use कर रहा है तो drawing कितने का 5000 रुपे का तो आपको बताया था एक goods use वाला adjustment दूसरा capital में से minus हो जाएगा as a drawing 5000 और एक बताया था free sample है वो भी minus हो जाएगा कितने रुपे है एक 1000 रुपे इसकी double entry यहाँ जाएगी तू advertisement कर दो या फिर free sample कर दो आपकी इच्छ है दोनों में से कोई भी शब्द का इस्तमाल कर सकते है कोई marks नहीं कटने वाला इसके अंदर इधर हटा देते हैं फिर इसका total सीधा यहाँ चलेगा आगे दिखा जाए तो क्या कहता है सर purchase a furniture 920 pass through the purchase book इसका मतलब क्या है हमने कोई purchase furniture खरीद लिया और इसको मैंने entry कहां कर दिया purchase book के अंदर इसका मतलब मेरा furniture जो लिखा हुआ है मैंने कितने का खरीद है 920 का has been passed through the purchase book तो purchase गलत लिखा हुआ है यहाँ पर जो यह purchase लिखा हुआ है ना सर यह गलत लिखा हुआ है सर क्या गलती है इस purchase के अंदर इस purchase के अंदर हमारा furniture भी जुड़ा हुआ है हम बात करें ना इस purchase के अंदर हमारा एक furniture जुड़ा हुआ है तो मैं क्या करूँआ यहां से माइनस कर दूँआ फरनीचर कितने रुपे का 900 और दूसरा इस फरनीचर में एड़ कर देंगे फरनीचर 920 यानि जो आप हमारा फर्चेज होने वाला है कितने का होने वाला है 2900 यानि 2920 रुपे है सिंपल सी बाद अगला पॉइंट कहता है मैनेजमेंट ने डिसाइड किया कि भाईया हम जो है ना मसीनरी जो मसीनरी है उसकी वैल्यू 75,000 रुपे होनी चाहिए हमारे इसाफ से लेकिन हम तो बोलते हैं कितना है सर 78 यानि री वैल्यूएशन की वजए से मेरे एसेड की वैल्यू डाउन हो गई कितने रुपे का डाउन हो गया सर 3,000 तो यह नुकसान है तो मैंने एक री वैल्यूएशन एसेड्स वाला आपको अज़स्मेंट कराया था यहाद हो तो उसमें मैंने बताया था कि अगर बढ़ता है तो क्या ट्रीटमेंट है घटता है तो क्या ट्रीटमेंट है अगर आपका बढ़ जाता था तो हम रिजर्व क्रियेट कर लेते थे किधर लाइबलेटी साइड में और घट जाता है तो पी एंडल के डेबिट में दिखा देते थे तो यहाँ पे हमारा प्लांट इन मसीनरी री वैल्यूएशन हुआ है कितने रुपे का नुकसान हो गया बीच में तीन हजार का अब जो प्लांट इन मसीनरी यहाँ 78 लिखा है सर लिखने का कोई मतलम नहीं बनता आपका आपको यहाँ पे जो प्लांट इन मसीनरी लिखना पड़ेगा ना वो नई वाली वैल्यू दिखाना पड़ेगा इसके उपर माइनस करेंगे डेप्रीशेशन सर आप कितने 750 और यह डेप्रीशेशन आपका इधर आजाएगा टू डेप्रीशेशन 750 पहले आप यह देख लिजे एक बार यह देखिए adjustment कल से regular class होगी पच्चे पुछने कब से होगी कल से होगी मैं भी timing बता दूँगा कल की timing 11 बजी है सुबह की अच्छा 75,100 और लगे है ना चली हो कोई दिखकत में एक cash का balance लिखना छोड़ दिया था हमने that is cash का balance है 6,900 किसी को कोई दिखकत किसी को कोई दिखकत है कि यहां तक नहीं फटा फट से adjustment कर लेते हैं साथ हजार माइनस साथ सो पचास माइनस पांच हजार माइनस एक हजार माइनस नो सो बीज यहां गया 52 यहां गया 126 126 फ्लस में चौंटिस दोसो बीज 250 नहीं 126 34220 160 220 160220 160220 2GP सर GP की बात कर रहे थे GP माइनस कर लेते हैं न 30,000 52,330 चेक कर येगा GP 67 890 बाइ साइड में आ जाएगा GP 67,890 सर यहां से क्या निकालोगे N भी निकाल लेंगे यहां से जी 67,890 प्लस 800 प्लस 525 यहां गया सर 69 69,215 69,215 सर इसके बाद क्या आएगा है यहां पर 2 NP NP माइनस करते हैं 425 75,50 12,100,225,100 36,040 चेक कर ये NP यही आ जाएगा यहां पर प्लस NP यही है ना 36 अब एक चीज़ notice करना आपके पास book है जिनके पास answer में देखना PFD ऐसे नहीं किया होगा PFD उसने कुछ और कर रखा है लेकिन answer net profit same आएगा तो उसमें घबरानी की जुरत नहीं है मैं हर बार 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 repeat करता हूँ लेकिन बच्चे बार बार पूछ लेते हैं एक कुछन इसलिए बोल रहा हूँ है minus 5000 31 040 plus 25 balance sheet का total चेक कर यह 156 040 156 040 क्या यही total है question को अटा देते हैं हूँ आप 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 आ क्या हूँ? आप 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 मैंने भाई तीन बार पूछ रिया टोटल बताईए अब इसकी जर्नल एंट्री की बात करते हैं सर सेम है अभी क्लास का टामिंग का देख लेता है अब जर्नल एंट्री देखो मैं नए पेज पे चलता हूँ काले रेजिस्टर चेक करेंगे अफ लाइन वाले बच्चों के सारे कोशन के देखिए आज कोशन देखेंगे कल देखते हैं भी उस पर बाद में बात करते हैं कैसे क्या है नहीं है अब नए अजजस्मेंट कहता है कुशन की इसमें कह रखा था कुशन ने नीचे कि प्रिपेर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट एंड बैलेंस शीट वो तो हम बना चुके हैं एंड ने कहा दिया also pass journal also pass journal तो journal entry जो इसके अंदर होता है न इनका कभी भी journal entry pass नहीं होता क्योंकि journal entry pass हुआ था फिर laser बना और फिर वहाँ से उठके आया यहां trial में इसका journal entry pass हो ही चुका है ये वो item है जिसका journal नहीं हुआ laser भी नहीं हुआ trial balance के अंदर भी नहीं गया तभी तो trial balance के बहार रही है तो journal entry से इसका फांस होगा एक बात आपको ध्यान रखना exam में journal entry इसका without GST with GST वो सारी बाते कर लेंगे हैं closing stock का क्या होगा sir पहला journal entry sir closing stock का closing stock कहा जाता है trading में जाता है न और trading के जाता है buy side में trading के buy side में जाता है तो आप एक चीज़ द्यान रखिएगा general entry अगर कोई दिक्कत आती है न तो कई बार account से भी आप थोड़ा सा दिमाग लगा सकते हैं जैसे buy में क्या है हमारा closing stock तो buy वाले को आप debit में लिखेंगे हमेशा और two वाले को हमेशा लिखेंगे credit में तो मैं इसकी entry करने वाला हूँ closing stock two trading two trading और याद रखिएगा balance sheet के अंदर जो जाता है न उसकी कभी general entry नहीं होती जो P&L के अंदर होगा उसी की general entry होगी always तो पहली entry हमने done कर दिया जो की amount तो वही रहने वाला है किसी को दिक्कत 34,220 अगले point की बात करते है next point number two देखिए point number two provision for doubtful keep 5% provision for doubtful की वजह से हमेशा याद रखिएगा debtor में से minus हाला की कर देते हैं हम लेकिन normally debtor पे फरक नहीं पढ़ता है इस चीज़ का धियान रखिएगा debtor में से हम minus कर देते हैं लेकिन debtor पे फरक नहीं पढ़ता है तो provision for doubtful debts की entry क्या करूगे शराब provision for doubtful debts की entry वैसे यहाँ debtor से impact में हम लेंगे तो खर्चा एक तरीके से हमारा यानि debtor assets है debtor क्या हो रहा है हमारा कम हो रहा है न तो इसकी entry हो जाएगी हमारी debtor को कम करेंगे हम तो debtor हो जाएगा क्या हमारा credit हो जाएगा अगर आपका debtor कम होता है तो debtor क्या होगा credit होगा और PFD कहाँ चले जाता है profit and loss के debit side में चला जाता है बड़ी सिंपल सी बात है PFD यानि as a PFD को आप खर्चा मान लेते हो और debtor को आप reduce कर देते हो तो ऐसे ही entry कर देंगे हम provision for doubtful debt to debtor हाला कि आपने 12th class में ये entry नहीं करी होगी revaluation में जाता था महाँ पर तो वो entry यहां नहीं करेंगे हम सर जो भी adjustment से निकल के आया जैसे हमारा है 7500 तो 7500 तीसरा नहीं 500 आया था ना 7500 तो machinery का आया था 500 रुपे तीसरा depreciation plant and machinery 10% 7500 आया था तो depreciation debit to plant and machinery to plant and machinery 7500 सर डेप्रीशेशन डेबिट क्यों depreciation खर्चा है डेबिट plant and machinery घट जाएगा क्रेडिट हो जाएगा लेकिन planted में चलो आगे देखेंगे अगले point को देखते है प्रोप्राइटर ने goods taken कर लिया तो सर ड्रॉइंग अकाउंट डेबिट drawing account debit कितने अच्छा drawing account debit और एक और points इसने क्या करा था redemption free sample और two में क्या लिखें सर two में purchase मैंने बताया था जब कभी भी goods use होगा न तो एक ही कहानी आएगी purchaser इसका being क्या होगा जो adjustment वही being होगा जैसे कि closing stock और इसका being हो जाएगा provision made on the debtor इसका depreciation charge on plant and machinery goods used by the proprietor and distributed as a free sample तो ये कितने का है और और ये चौत्थी पाँचवी entry पाँचवी entry क्या कहरता है purchase furniture include in the purchase book तो सर पर्चेस को कम करो और furniture को बढ़ाओ तो entry होगा furniture account to purchase 920 रुपे 920 रुपे चलिए अगले point की बात करते हैं 6 number अगला कहता है कि revaluation हुआ assets revaluation के वाज़े से आपको नुकसान हुआ तो revolution debit और 2 किस पर नुकसान हुआ plant end कितने रुपे का बस ये general entry होगा इसका तो मैं 2 से 3 question बताऊँगा general entry वाले हला की तो आपने question देखा है कि इसके अंदर पहले हमने पूरा question कर लिया अब पूरा question करने के बाद फिर हमने इसका क्या देख लिया general entry तो examiner का point देखिए कभी भी ऐसा question नहीं आएगा कि आप से trading account बन भाई P&L और journal entry भी हो सकता है examiner क्या कर दे ये पूरा question देगा और इसमें से उसने बना दिये कितने 10 point 10 number का question दिये इसमें से बनाए उसने 10 point 10 point क्या बनाया कि net profit बताईए GP बताईए case study type का case point number one एक number का net profit बताईए GP बताईए आप plant and machinery पे after depreciation value बताईए जो कि हमारा क्या रहा है 3650 यानि आपको question तो solve करना ही पड़ेगा क्योंकि आप से NP पूछ लिया होसने तो अब यह NP कैसे निकालेंगे solve करना पड़ेगा GP कैसे निकालेंगे solve करना पड़ेगा 3 question 4 question पूछ लेगा adjustment क्या होगा ऐसे तरीके से 10 question पूछ ले 10 number में 5 number की 5 question दे दिया और उसके बोले general entry करके दिखाईए तो आपके देख रहे हैं पूरा सवाली change हो गया ना तो आपको trading बनाना है ना तो P&L बनाना कुछ नहीं बनाना final account आएगा paper में आएगा हम तो कौन से practice कर रहे हैं सर इस way में practice कर रहे है और paper में पता चला है M.C.U. आ गया है और दूसरा कुछ पार्ट क्या आ गया general entry का तो वहाँ पे हमारे क्या होता है हम यह सोचते के paper tough आ गया tough नहीं आ गया examiner ने थोड़ा सा trend चेंज किया है तो अब आपको ना उस trend के हिसाब सभी में बताता जाओंगा कि भाया इस question के अंदर ऐसे सवाल में क्या-क्या पूछा जा सकता है क्योंकि मैंने जो last time का paper था ना corporate account पे वहाँ भी final account है उनमें ये पूरा account ही नहीं पूछा वहाँ पे पूछ लिया उनसे related सिर्फ mcq तो इसलिए हर चीज को आप factor मान के चलेंगे और किताब को अच्छे से पढ़ेंगे किताब के अच्छे से question को भी solve करेंगे इस बात का ध्यान रखना है सरिफ एक चीज पर dependent होके जाओगे ना तो paper हो सकता है कि paper का pattern वही रहे जो कि पहले चलता आया था final account में तो कोई दिक्कत नहीं असर लेकिन जहाँ paper का pattern बदला ना तो result ही होता है बहुत सारे बच्चे क्या होता है उसमें फेल हो जाते हैं तो मैं यह नहीं चाहता आप सारी चीज़े करके चलना है आपको plant and machinery का क्योंकि valuation होके इसने बोल दिया था पिछात्तर हो गया तो revaluation वाली value लिखी है मैंने यह मैंने 3000 वहाँ घटाने की बज़ाए मैंने directly 75 कर दिया उसको नहीं तो होना यह था 78 फिर पहले माइनस 3 बसता 75 और 75 पर 10% का डेप लगाते हैं मैं इस space बचाने के लिए मैंने ऐसा कर लिया है कोई दिक्कत फटा फट से नोट कर लीजिए